आज हम जिस पुस्तक का सास्वर पठन करने वाले हैं वो शिव रचनत्रई की दूसरी पुस्तक नागाओं का रहसे हैं जिसके रचनाकार हैं अमीश्त्रिपाठी और अनुवादक हैं विश्वजीत सपन अध्याए एक विचित्रदानव शिव ने तेजी से तलवार निकाली और अपनी पत्नी की और दोड़ पड़ा दोड़ते हुए वो चिलाया सती और साथ ही अपनी ढाल आगे की और कर ली वो उसकी चाल में फंस जाएगी जिव उसने देखा कि आयोध्या के राम जन्म भूमी मंदिर की और जाने वाली सड़क के पास पेड़ो के चुन्ड़ की और जपटा मारकर सती पहुँच चुकी थी तो शिव जोर से चिलाया रुको और उसके साथ ही उसने अपनी गती और बढ़ा दी वो मुखोटा पहने चोगा धारी नागा सावधानी से पीछे हटता जा र लग गए उसने सुन्शित कर लिया था कि सती अब सुरक्षित थी उसके बाद दोनों मिलकर नागा का पीछा करने लगे शिव का ध्यान उस नागा की और चला गया वो भौँच अक्का था वो कुटा इतनी जल्दी इतनी अधिक दूर कैसे पहुँच गया सहजता के साथ आ मा मंदिर पर उसके पैरों की धीमी गती मातर युद्ध नीजी थी शिव ने पनी ढाल उलटकर पीट पर लटका ली ताकि उसे और तेज भागने में आसानी हो सके सती उसके साथ साथ उसकी गती से गती मिला कर बाईं और दोड़ रही थी सहसा सती ने एक संकेतिक धोनी नि ने सीरे से तीवर गती से भागा उसकी तलवार आकरमन करने की मुद्रा में बाहर निकली हुई थी और उधर सती भी पूरी ताकत के साथ नागा के पीछे पीछे उसी तरह भागती जा रही थी ने मार्ग में मैदान समतल था जिसके कारण शिव तेजी से उस दूरी को कम कर पाया था उसने देखा कि नागा ने अपनी धाल को दाहिने हाथ से पकड़ा हुआ था और बाया हाथ सुरक्षा के लिए मुक्त रखा था शिव की तेजी चड़ गई सती अभी भी कुछ दूरी पर थी नागा की दाई और तेजी से जाकर शिव ने बाया हाथ से चाकू नि ले आया चाकू धाल से टकरा कर सुरक्षित उचल गया उसके साथ ही नागा ने अपनी गती ज्यों कितियों रखते हुए धाल को पुना पीट पर सहचता से लटका लिया शिव विसमित था उसकी गती धीमी पढ़ गई थी उसने चाकू को बिना देखे ही रोक लिया ये कौ रहा दी तिरची ढलुआ पहाड़ी पर सीधे कोण के कारण वो नागा को और आगे तक देख सकता था जो पहाड़ी के नीचे की दीवार तक पहुँच रहा था पहाड़ी के नीचे की वो दीवार जानवरों के आकर्मण एवं अनधिकरत प्रवेश करने वालों से राम जन और हमला करने के लिए आवश्यक होंगे उस नागा को भी इसका बोध हो चुका था जैसे ही वो दीवार के निकट पहुचा अचानक अपनी एड़ी पर घिरने की तरह घूम गया उसके दोनों हाथ पहल गए जिन में दो तलवारे थी जो तलवार उसके दाएं हाथ में थी एक पारमपरिक तलवार थी जो संध्या के सूरी प्रकाश से दीबतिमान थी और उसके बाएं हाथ में थी वो मध्यमाकर की मूट पर चड़ी हुए एक वीचित प्रकार की दोधारी तलवार थी जब शिव नागा के निकट पहुचा तो उसने अपनी ढाल को आगे की और ख हटके के साथ मुडा जिसके कारण उस वार से बचने के लिए शिव को अपना सिर जुकाना पड़ा जैसे ही नागा की तलवार बिना कोई हानी के घुमित तभी आसर देकर शिव हावा में उचला और उसने उतनी उचाई से नीचे की और वार किया यदि प्रतिद्वंदी अ सफल करने के लिए निलकंट को तेजी से अपनी ढाल को हावा में लहराना पड़ा सती पुना आगे की और बढ़ी उसकी तलवार ने नागा को पीछे जाने पर विवश किया इसका लाब उठाकर सती ने बाए हाथ से अपनी पीट के पीछे से एक चाकु निकाला और नागा पर फेका उस नागा ने सही समय पर अपनी गरदन जुकाई और उस चाकु को बिना कोई हानी पहुचाए दीवार में जाने दिया शिव और सती दोनों को अभी तक नागा पर एक भीवार करने में सफलता नहीं मिली थी हाला कि वे उसे धीरे धीरे पीछे हटने पर विवश करते जा रहे थे बस कुछी समय की बात थी कि वो दीवार से चिपक जाने वाला था पवितर जील की सौगंध अंतता वो मेरी पकड़ में होगा और उसके बाद नागा ने अपने बाए हाथ से बहुत ही भयंकर तरीके से तलवार लहराई वो तलवार शिव तक पहुचने के वे पीछे की और जूल गया उस दोधारी तलवार में से एक धार दूसरी धार से जुड़कर लंबी हो गई जिसने उस तलवार की पहुच को दूना कर दिया उस धार से शिव का कंधा कड़ गया धार पर लगे विश्ने शिव को ततकाल ही गतिहीन करते हुए उसके शरीर मे नागा ने अपनी लंबी तलवार नीचे गिरा दी जिसके कारण सती को जटका लगा जब वो संतुलन बनाये रखने का प्रयास कर रही थी तो उसके हाथ से तलवार छूट गई नहीं शिव चिल लाया वो अपनी पीट के बल असहाय पड़ा कोई भिगती करने में आसमारता उसने देख लिया था कि सती क्या भूल गई थी राम जन भूमी मंदिर में एक पेड़ के पीछे चुपे हुए नागा को देकर सती ने उस पर जो अपना चाकू फेका था वो चाकू नागा के दाहिने हाथ पर बंधा हुआ था गिरते हुए उस नागा ने सती के पेड़ प लगी थी उस नागा ने अपनी बाई कोहनी से सती की ना को तोड़ते हुए और उसे धरती पर गिराते हुए एक कड़ा प्रहार किया दोनों शत्रों के गतिहीन हो जाने पर उस नागा ने तेजी से अपनी लंबी तलवार को दाहिने पैर से जटके से दबा कर उपर उपर घटा शिव अपनी पतनी की और भागता हुआ चिलाया सती ने अपने पेट को चकर रखा था उस नागा ने तेवरी चड़ाई क्योंकि घाव मातर सतही था उसके बाद नागा के आँखे चोड़ी होकर चमक उठी वो गर्वती है अपने अत्यधिक विशाल उदर को उपर क और सिकोड़ते हुए उस नागा ने पैर सरलता से उठाय और दीवार से पार हो गया कस कर दबाओ गहरा घाव समझते हुए शिव चिलाया शिव ने चैन की सांस ली जिब उसे एहसास हुआ कि घाव हलका था यदिपी रक्त की हानी एवं सती की नाग पर लगी ठोकर उसे च ली थी वो बड़ी तेजी से दीवार के ऊपर चड़ गया सती ने उसके पीछे जाने का प्रयास किया किन तू ना जा सके उधर शिव दूसरी तरफ भीर भरी गली में उत्रा उसने नागा को एक अच्छी दूरी पर देखा जो अभी बड़ी तेजी से दोड़ता चला जा रहा था शिव ने उस नागा के पीछे दोड़ना प्रारम बकर दिया लेकिन वो जानता था कि ये संगर्ष पहले ही हार चुका था बहुत ही पीछे था अब वो उस नागा से इतनी घृणा कर रहा था जितनी उसने कभी किसी से नहीं की थी उसकी पत्नी का उत्पीड़क उ वे वो बहुत ही उचा उचला उसका दाहीना हाथ पहला हुआ था अर वो उस अश्वski इप बहुत ही सरलता से जब एठा बैठने के साथ ये उसने दाहीने हाथ के चाकों से अश्वski रसी को काट कर उसे मुक्त कर दिया चैकित अश्व के अपने पिछले दोनों पेरो पर क खड़े हो जाने के कारण उसकी लगाम पीछे की और उड़कर आ गई नागा ने बड़ी सहज़ता से उसे अपने बाएं हाथ में पकड़ा ततकाल ही उसने अश्व की कान में कुछ फुसपसा कर उसे एर लगा दी अश्वने नागा के शब्दों पर फुर्टी से कूद लगा और सरपड भागने लगा एक आदमी दुकान से तेजी से बाहर आया और जोर से चिलाया रोको रोको चोर वो मेरा अश्व है उस नागा ने ये हो हल्ला सुनकर अपने परिधान की परतों में हाट डालकर कोई वस्दों निकाली और बहुत ही बल से पीछे की और फेकी जबक जा था कि वो गंभी रूप से खायल हो गया होगा जैसे ही वो उस अश्व वाले के पास पहुचा तो ये देखकर आश्यर चकित रहे गया कि वेक्ति दर्द के मारे अपने सीने को मलता हुआ धीरे से उट खड़ा हुआ और बहुत जोर जोर से गाली देने लगा भगवान क कर वो भैसे चुप हो गया उस वस्तु को उठाने के लिए शिव नीचे जुका जिसे उस नागा ने उहुण सवार पर फेका था वो एक थैली थी जो ऐसी शांदार रेशम से बनी हुई थी जैसा उसने पहले कभी नहीं देखी थी कोई घात समझकर शिव ने उस थैली को ब अशु चुराता है और उसके बाद परियापत मातरा में इतना सोना छोड़ देता है जिसे की पांच और अशु खरी दे जा सके हैं सोना वो अशु वाला धीरे से भुस्पुसाया फिर उसने शिव के हाथ से थैला जपट लिया और बोला ये मेरा है शिव ने उसकी और नही नहीं करना चाहता था शिव घ्रणा से फुक खारा उसके बाद उसने अपनी थैली से सोने के दो सिक्के निकाले और उस घुनसवार को दे दिये जो अपने इस आशातीत भागेशाली दिन के लिए अपने नक्षत्रों को धन्यवाद देता हुआ तेजी से एक और भाग नि ठीक नहीं लग रहा है वो देखने में जितना बुरा लग रहा था उतना है नहीं मैं ठीक हूँ तुम चिंता मत करो सती ने उस दिशा में देखा जिस दिशा में वो नागा भागा था उसने अश्वाले के उपर क्या फेका था इससे भरा हुआ एक थैला शिव ने सती को व विचीतर वेक्ति की मुखाकरती बनी हुई थी ये विसमित करने वाली बात थी कि नागाओं की भाद थी उसमें कोई विक्रती नहीं थी ये तो कहीं का राजा जान पढ़ता है अपने मुख से रक्त साफ करते हुए सती ने कहा लेकिन इन अनोखे अंकन को देखो शिव ने सिक्के को दूसरी और पलट कर कहा उसके उपर एक चैतेज नौचंदर का प्रतीक जिन था लेकिन जो विचीतर बात थी वो थी रेखाओं के जाल की जो सिक्के के आरपार बना हुआ था दो टेड़ी मेड़ी पंक्तियों मध में आकर जुड़ी हुई थी और एक अन्यमित क कोण बना रही थी तथा उसके बाद वे मकडी के जाल के समान वहां से फूट पड़ रही थी मैं चंदरमा को समझ सकती हूं लेकिन रिखाए किसकी प्रतीक हो सकती है सती ने पूछा मैं नहीं जानता शिवने स्विकारा लेकिन वह एक चीज इसपश्ट रूप से जानता थ उसके मन का बोध स्पश्ट था नागाओ को ढूड़ो बुराई की खोच के लिए वे ही तुम्हारे सूत्र है नागाओ को ढूड़ो सती अपने पती का मन पढ़ने में कुछ-कुछ सक्षम थी तो फिर हमें आने वाले विकर्शनों को अपने मार्क से दूर रखना चाहिए शिव ने उसकी ओर देखकर सिरहलाया लेकिन पहले तुम्हें आयर्वती के पास लेकर चलता हूँ आपको उनकी अधिकावशकता है सती ने कहा आपको हमारी लड़ाई से कुछ लेना देना नहीं है दक्ष ने अचंबे से पूचा आप समझ नहीं रहे हैं प्रभू आपने हमें अब तक की सबसे महान विजे दिलाई है अब हमें अपना काम पूरा करना है चंद्रवली शैली वाले बुरे जीवन को समाप्त होना है और इन लोगों से हमारी शुद्ध सूर्यवंशी शैली का अनुगमन करवाना है लेकिन महराज पीड़ा से छुटकारा पाने के ल खुड़ा हिलाते हुए फिनम्र लेकिन द्रण शैस्वर में शिव ने कहा मैं नहीं समझता कि ये लोग दुष्ट हैं मैं अब समझ चुका हूं कि मेरा लक्ष भिन्य है दक्ष के बाएं बैठा दिली बहुत प्रसंद हुआ शिव के शिब्द उसके लिए पीड़ाहारी ल भगीरत सच क्या है ये जानने के लिए हमें किसी विदेशी बरबर के प्रमार पत्र की आवशकता नहीं है भगीरत ने कहा चुप रहो दिलीप ने फुसपुसा कर कहा तुम नीलकंट का अपमान नहीं करोगे हाथ जोड़कर शिव की और मुड़ते हुए दिलीप ने कहना जारी रखा मेरे अभिवेकी पुत्र को च्हमा करें प्रभू वो बोलने से पहले सोचता नहीं है आपने कहा कि आपका लक्ष भिन्य है कृपे हमें बताए कि आयोध्या आपकी मदद कैसे कर सकता है प्रकट रूप से चड़े हुए भगीरत को शिव ने गौर से देखा और क्यों डूणना चाते हैं आपने प्रश्ण का उत्तर दे दिया है महराज शिव ने कहा वो दिलीप क्यों मुण गया मुझे विश्वास नहीं है कि आप नागाउ से मिले हुए हैं लेकिन आपके सामराज में कुछ लोग हैं जो मिले हुए हैं मैं जानता हूं कि मैं उन अध्य सामराज में किसी विदेशी का ही नहीं हमारा भी प्रवेश निश्यद है वास्तों में मुझे लगता है कि ब्रंगा हमें उनकी भूमी में प्रवेश ना करने के लिए ही शुल्क देता है इसलिए नहीं कि उन्हें युद्ध में हमसे पराजित होने को कोई भय है एक सामराज में उसके राजा के अपने अधिकार हैं उनकी अपनी विधी है और उनके अपनी जीवन शेली है वे आयोध्या को शुल्क देते हैं क्योंकि हमने उन्हें महान अश्वमेद यग के माध्यम से युद्ध में पराजित किया है अश्व बली हाँ प्रवू चेतर पर अधिकार कर लेते हैं यदि वे अश्व को रही रोक सकते तो वो सामराज हमारा उपनिवेश बन जाता है और हमें शुल्क देता है लेकिन इसके बाद भी उन्हें अपने नियम बनाए रखने के अनुमती होती है इस प्रकार हम मित्र राजाओं के एक राज संग क कि भाती प्रतीत होता है।। वे तुम्हें शुल्क देते हैं क्यूंकि यदि वे ऐसा नहीं करते तो तुम उनकी भूमी पर आक्रमण करोगे और उन्हें लूट लोगे। इसमें राजसी धर्म कहां है। मेलूहा में समराठ होना किसी को शुल्क प्राप्त करने का अधिका लोगों को तो वो करने के उनुमती होनी चाहिए जो वे करना चाहते हैं तो फिर उसके बाद अवेवस्था होगी दक्ष चिलाया तुम्हारे नैतिक मूल्यों की तुलना में तुम्हारी मुर्खता कहीं अधिक स्पष्ट है बहुत हो गया शिव ने अपनी जुझलाहाट पर नीलकंठी की भूमिका को स्विकार कर रहे थे बलकि उसमें जीने लगे हैं दक्ष का हरदय डूब गया परिवार का कोई सदर से पूरे भारत का समराठ हो और समस्त नागरिकों को सूरिमंशिय जीवन शैली प्रदान करे वो जानता था कि उसके पिता के इस सपनी की पूर् पर निहंतरण कर सके इसके लिए उसे उस आस्था ग्यावशक्ता थी जो स्वधीप वासियों की नीलकंठ में थी यदि नीलकंठ उसके सोचने के तरीके से नहीं चले तो उसकी योजना का असफल होना अवश्यम भावी था आप ऐसा क्यों कहते हैं कि ब्रंगा वालों की मि शिव ने पूछा वे किस से भाग रहे हैं आपने बताया कि बहुत ही संम्रध भूमी है अफवाएं हैं कि एक बहूत ही भायानक महमारी है जो ब्रंगा राजी को बार बार अपनी चपेट में ले लेती हैं लेकिन इस बारे में मैं पूरी तरह से सुनिश्चित नहीं backend lub बहुत ही कम ऐसे लोग हैं जो ब्रंगा राजी के बारे में कोई बात निश्चित रूप से कह सकते हैं। लेकिन फिर भी काशी नरेश इस बारे में अवश्य ही बहतर उत्तर दे सकते हैं। क्या मैं उन्हें यहां आने के लिए बुलावा भेज़नू प्रभू। नहीं शिव ने कहा। वो इस बारे में निश्चित नहीं था कि ये एक अन्य बेकार की दोड़ भाग थी या ब्रंगा राजी का नागाओं से सच्मुची कोई लेना दना था। सती के मन में एक विचार उबहा तो वो दिलीब की और मुड कर बोली। शमा करें महराज। लेकिन ये ब्रंगा राज ये वास्तों में है कहा। ये पूर्व में अत्यधी दूरी पर है राजकुमारी सती। जहां हमारी परम पावन नदी उत्तर पूर्व दिशा से आती उनकी पवित्र नदी ब्रह्मपुत्र से मिलती है। शिव को ततकाल ही कुछ समझ में आया। उसने मुसकुराते होई मुण कर सती की और देखा। उत्तर में सती भी मुसकुराई। robot वे रेखाएं नहीं हैं। वे नदियां हैं। शिव ने अपनी थैली टटोली और वो सिक्का निकाला जो उसे नागा से प्राप्त हुआ था और दिलीप को दिखाया क्या ये ब्रंगा राजी का सिक्का है महराज? हाँ प्रभू, आश्चर चकित दिलीप ने उत्तर दिया एक और राजा चंदरकेतु हैं और दूसरी और उनकी भूमी की नदियों का मांचित रहें लेकिन ये सिक्के दुरलब हैं ब्रंगा राजी अपना शुल्क कभी भी सिक्कों के रूप में नहीं भेशता है वो मात्र सोनी की इटों के रूप में होते हैं दिलीप ये सवाल पूछने ही वाला था कि शिव को वो सिक्का कहां से मिला लेकिन निलकंठे ने बीच में ही टोग दिया हम कितनी जल्दी काशी के लिए प्रस्थान कर सकते हैं अहा ये तो बहुत अच्छा है वीरभद्र को चिलम पकड़ाते हुए शिव मुस्कुराया मैं जानता हूँ वीरभद्र मुस्कुराया यहां की घास मेलुहा से काफी बहतर है चंदरवंशी निश्चित रूप से जानते हैं कि जीवन में उत्तम वस्तुव का आनंद कैसे लेते हैं शिव मुस्कुराया गांजा उस पर अपना जादू भी खेर रहा था आयोध्या के बाहर एक चोटी सी पहाडी पर शाम की ठंडी हवा का दो मित्र आनंद ले रहे थे द्रश्य अद्बुत था घास उगी हुई हल्की ढलुआ पहाडी नीचे मैदान में छितरे हुए ऐसे जंगल का रूप ले रही थी जो दूर जाकर एक चोटी पर समाप्त होता था प्रचेंड सर्यू जिसने हजारों साल पहले चोटी को काड़ दिया था वो भाव प्रवर्ता से घढगढाती हुई नीचे दक्षण की और प्रवाहित हो रही थी धीरे धीरे छितिज में डूपता हुआ सूरज उस प्रशांत छण की नटकी सुन्दरता को और निखार रहा था मेरा अनुमान है कि मिलूहा के समराट अंतता प्रसन है शिव को चिलम वापस देते हुए वीरभद्र मुस्कुराया एक गहरा कश लेने से पहले शिव ने वीरभद्र को आख मारी वो जानता था कि चंदरवंशियों के बारे में उसके बदले हुए विचार से दक्ष नाखुश था और नाकाओ को ढूरते समय वो स्वयम किसी भी प्रकार का भटकाओ नहीं चाहता था उसने एक अत्यंत ही चतुर समझोता किया ताकि दक्ष की विजई भावना तुष्ट रहे और दिलीब भी प्रसनता का अनुभव करे शिब ने निर्णे दे दिया था कि अपसे दक्ष को भारत का समराट जाना जाएगा ना केवल देवगीरी के राजसभा में प्रात्ना के दावरान उनका नाम पहले लिया जाएगा बलकि आयोध्या में भी इसके बदले में चंदरवंशियों के छेतर के भीतर दिलीब को सौधीब का समराट और मेलुहा में समराट के भाता के नाम से जाना जाएगा देवगीरी और आयोध्या दोनों इस्थानों में ही राजसी प्रात्ना में दक्ष के बाद उसका नाम लिया जाएगा दिलीप का सामराज मेलुहा को नाम मातर एक लाक सौन मुद्राइस शुल कुरूप देगा जिसके बारे में दक्ष ने घोशना की थी कि वही धन अयोध्या के राम जनुभूवी मंदिर को अनुदान में प्रदान कर दिया जाएगा इस प्रकार दक्ष का कम से कम एक सपना पूरा हो गया था भारत का समराड बन जाना तरप्त दक्ष विजई होकर देवगरी वापस लोड़ गया सदा से व्यावारिक रहा दिली बहुत खुश था कि सूरिवन्शियों से युद में पराजित होने के बाद अब ये सभी व्यावारिक प्रियोजनों हेतु उसने अपना सामराज और उसकी सुतंतरता बनाये रखी थी हम काशी एक सप्ता में जाएंगे वीरभदर ने पूचा हम तो ठीक है मैं यहां उब रहा हूँ चिलम वापस वीरभदर को देते हुए शिव मुस्कुराया ये भगीरत तो बड़ा ही मनुरंजक विक्ति प्रतीत होता है हाँ लगता तो है वीरभदर ने एक कश लिया तुमने उसके बारे में क्या सुना है आप जानते हैं शिव वीरभदर ने कहा वो भगीरत ही का सोचा था कि एक लाग सैनिकों के दल के साथ धर्मखेत में हमारे शिवर पर घीरा डाले पीछे की ओर से हमला करना वो बहुत ही शांदार विचार था हो सकता है कि वो काम भी कर जाता लेकिन द्रपकु के पराकरम ने ऐसा होने नहीं दिया वो निश्चित ही काम कर गया होता यदि भगीरत के आदेश का अनुकरण उस दिराहे स्थलता किया गया होता सच में चिलम से कश लगाते हुए शिवर ने पूछा मैंने सुना है कि भगीरत चाहता था कि मुख्य युद्भूमी से दूर लंबे रास्ते से रात में चुपके से सीना ले जाई जाए यदि उस ने ऐसा किया होता तो हम उस दल की गटिविदी नहीं देख पाते हमारी प्रतिक्रिया में हुई देरी युद्ध में हमारी पराजे सुनिश्चित कर देती तो फिर कहां चूपूई ऐसा प्रतीत होता है कि जब भगीरत ने बुलाया तो उस रात युद्ध परिशत उनसे मिलना नहीं चाहती थी पवित्र जील के नाम पर ये तो बताओ कि वे लोग तुरंत क्यों नहीं मिले वे लोग सो रहे थे तुम मस्करी कर रहे हो नहीं मैं मस्करी नहीं कर रहा अपना सीर हिलाते हुए वीर्भदर ने कहा और उससे भी बुरी बात क्या है कि जब वे सुबह अंतता मिले तो उन्होंने भगीरत को धर्मखेत और हमारे शिवर के मद्ध की घाटी में निकट ही रहने का आदेश दिया जिसने हमें उनकी गतिविदी को देखने में मदद की परंद युद्व परिशद ने ऐसा मुर्खता पूर निर्णे लिया है क्यों ऐसा प्रतीत होता है कि भगीरत अपने पिता का विश्वासी नहीं है और इसलिए अधितर सुदीब के राजाओं एवं उसके सेना पतियों का भी नहीं है उनका मानना था कि वो सैनिकों को लेकर आयोद्या भाग जाता और वहाँ स्वैम को राजा गोशित कर देता ये बहुत ही हास्या प्रद है दिलीप अपने ही बेटे पर विश्वास क्यों नहीं करता क्योंकि वो ऐसा मानता है कि भगीरत उसे बेवकूफ और निक्रष्ट समराट समझता है मुझे विश्वास है कि भगीरत वास्तों में ऐसा नहीं सोचता है बात ये है जैसा मैंने सुना है चिलम की राख जाडते हुए वीर्भदर बोला भगीरत अपने पिता के बारे में ऐसा ही सोचता है और वो गलत भी नहीं है, है ना? शिव मुस्कुराया और उसके बाद मामले को और भी बिगाडते हुए वीर्भदर ने कहना जारी रखा समस्त असफलता का दोश भगीरत पर मर दिया गया कहा गया चुकि वो एक लाख सैनिकों को लेकर चला गया था इसलिए वे युद्ध में पराजित हो गया शिव ने सिरह लाया वो इस बात से दुखी था कि मूर्खों से घिरा एक बुद्धिमान विक्ति कटू अलोचना जहिल रहा था मेरे विचार में वो एक शमतावान विक्ति है जिसके पर कतर दिये गये है वो प्रशांत छण अचानक एक तारसब तक चीक से चिन भिन हो गया शिव और वीर्भदर ने सामने देखा तो उनकी दरिष्टी एक घुरसवार पर पढ़ी जिसका अश्व सरपट भागा जा रहा था जबकि उसका साथी काफी पीचे चूड़ गया था और उचे स्वर में चीतकार कर रहा था सहायता कोई मेरी सहायता करो राजकुमार भगीरत भगीरत सरपट भागते अश्व पर नियंत्रल खो बैठा था और शिखर की और तेजी से बढ़ता जा रहा था वो निश्चित रूप से आसन ने मृत्यू के निकट था शिव उचल कर अश्व पर चड़ा और उसके पीछे भागा वीरभद्र भी उसके साथ हो लिया दूरी अधित थी लेकिन हलकी ढाल ने शिव और वीरभद्र को उसे शीगरता से नापने में मदद की शिव ने एक व्रत्ताकार मार्ग लेकर भगीरत को अश्व के बीच में ही पकड़ने की योजना बना ली थी कुछी चड़ में शिव भगीरत के मार्ग पर साथ साथ सरपड भाग रहा था वो प्रभावित हुआ कि संखारक परिस्थिती का सामना करते हुए भी भगीरत शांत एवं उसका ध्यान के इंद्रित पतीत हो रहा था अपने अश्व को धीमा करने के प्रयास में भगीरत लगाम को बहुत कसकर खीच रहा था लेकिन इससे वो अश्व और बिदगता गया साथ ही अपनी गदी बढ़ा दी लगाम छोड़ दे उची घड़गड़ाती सर्यू नदी की अनिश्टिकारी निकटता पर शिव ने चिला कर कहा क्या भगीरत चीखा उसका पूरा का पूरा प्रस्टिक्षन कहता था कि जब अश्व नियंतरर से बाहर हो तो लगाम छोड़ना सबसे बड़ी मुर्खता होती है विश्वास करे राजगमार लगाम को छोड़ दे भगीरत बाद में सुयम को उसकी व्याख्या देगा क्योंकि उसका भागी निलकंट की और उसे मारक दर्शित कर रहा था एक छड़ उसके बोध ने कहा कि प्रस्टिक्षन को भूल जाओ और तिबबत के इस गवार पर विश्वास करो भगीरत ने लगाम छोड़ दी उसे तब आश्चेर हुआ जब अश्व ततकाल ही धीमा होने लगा शिव साथ ही अपना अश्व दोड़ा रहा था वो अब तक इतना निकट आ चुका था कि उस पश्व के कान में फुस फुसा सकता था उसके बाद उसने एक विचितर धुन गुन गुनाना प्रारंब कर दिया वो अश्व अपनी गती को दुल की चाल मिलाते हुए धीरे धीरे शान्त होता जा रहा था शिखर निकट आता जा रहा था अत्यधिक निकट शिव वीरभदर ने चेतावनी दी शिखर कुछ सौ मीटर ही दूर है शिव ने वीरभदर के अश्व की गती के साथ चलते हुए वो चेतावनी सुन ली अश्व पर बैठे राजकुमार ने नियंतरण बनाय रखा जबकि शिव वो धुन अभी गुन गुनाता जा रहा था दीरे दीरे लेकिन नेश्ची तरूप से शिव ने अंतरण पराप्त करता जा रहा था शिखर से केवल कुछ ही मुईटर पहले भगीरत का अश्व अंतता हर रुग गया भगीरत और शिव ततकाल ही अपने अश्वों से नीचे उतरे जबकि वीरभदर उनके निकट आ गया था लानत है तीले की चोटी की और जागते हुए वीरभदर ने कहा ये सचमूच ही बहुत निकट था शिव ने पहले वीरभदर को एक और नजर देखा और उसके बाद भगीरत की और मुड़ा क्या ठीक है ये सुनकर भगीरत की आखे शर्म से जुग गई लेकिन उससे पहले वो टक-टकी बांधे शिव की और देखे ही जा रहा था इतने बड़े संकट में डालने के लिए मुझे च्छमा करें कोई संकट वंकट नहीं था भगीरत अपने अश्व की और मुड़ा और उसे शर्मिन्दा करने के लिए जोर से उसके मुझ पर मारा ये अश्व की गलती नहीं है शिव ने चिला कर कहा भगीरत ने तेरी चड़ा कर शिव की और मुड़कर देखा उधर भगीरत के अश्व के निकट शिव नमरता से ऐसे पुछकारते उसके चेहरे को डुलाते हुए गया जिससे कोई बच्चा बिना गलती के दंडित हुआ हो उसके बाद उसने साधानी से उसकी लगाम निकाल दी और भगीरत को निकट आने का संकेत दिया उसके बाद उसने चमड़े में घुसी वो कील दिखाई जो अश्व के मुगे बहुत निकट थी भगीरत ये देखकर स्थब्द रह गया निशकर्श स्पष्ट था शिव ने वो कील निकाली और भगीरत को देते हुए कहा कोई है जो आपको पसंद नहीं करता मित्र इस बीच भगीरत का सहयोगी भी वहाँ आप पहुचा राजकुमार आप साकुशल है भगीरत ने अपने सहयोगी की और देखा हा मैं ठीक हो शिव उस आदमी की और मुड़ा समराट दिलीप से जाकर कहो कि उनका पुत्र एक आसाधारान गुरसवार है उनसे कहो कि जब सब कुछ विप्रीत था उस समय भी एक पशुपर इतना सुंदर नियंतरन करने वाले व्यक्ति को निलकंटे ने आज तक नहीं रेखा उनसे कहो निलकंट का अनुरोध है कि काशी प्रवास में राजकुमार भगीरत भी चलेंगे तो ये निलकंट के लिए सम्मान की बात होगी शिव जानता था कि दिलीप के लिए ये अनुरोध कदाप ही नहीं था बलकि आदेश था संभवता यही एक मातर तरीका था जिससे बगीरत को अंजाने प्राणगार तक संकट से सुरक्षित किया जा सकता था बगीरत का सहयोगी ततकाल ही अपने घुटनों पर जूब गया जैसी आपके आग्या प्रवू बगीरत हत्परभ खड़ा था उसका सामना ऐसे लोगों से हुआ था जिन्हों ने उसके विरुद को योजना बनाई थी ऐसे लोग जिन्हों ने उसके विचारों के श्रेय स्वयम ले लिये थे ऐसे लोग जिन्हों ने उसे धौस्त किया था लेकिन ये ये अनोखा था वो अपने सहस्वार के और मुड़ा एकांत चाहिए वो विक्ति तत्काल ही वहां से चला गया अभी तक ऐसी अनुकंपा मैंने मातर एक ही विक्ति से पाई है भगीरत ने कहा उसके आखे नम थी और वो है मेरी बहन आनंदमई लेकिन उससे मेरा रख संबंध है मैं नहीं जानता कि आपकी इस उधारता पर मुझे क्या प्रदिक्रिया देनी चाहिए प्रभू मुझे प्रभू के नाम से ना पुकारिये शिमुस कराया ये एक ऐसा आदेश है जिसके लिए मैं आपसे प्रातना करता हूँ कि मुझे ना माननी के अरुमती दे भगीरत ने कहा उसके हाथ आदर पूरवक नमस्ति की मुद्रा में जुड़ गये थे मैं इसके लावा आपके किसी भी आदेश का पालूंग करूँगा यहां तक कि यदि मुझे अपना जीवन भी देना पड़े तो भी अब इतने भी नाट की यह मद्ध हो जाएं इतनी मेहनत कर आपके जीवन की रक्षा करने की तुरंट बाद मैं यह नहीं कह सकता कि आप आत्मातिया कर ले भगीरत हौले से मुस्कुराया आपने मेरे अश्व को क्या गाकर सुनाया था प्रभू कभी मेरे साथ चिलम पीने बैठियेगा तो मैं आपको सिखा दूँगा आपके चरणों में बैठना और सीखना मेरे ले सम्मान की बात होगी प्रभू मेरे चरणों में नहीं मित्र, मेरी बगल में बैठिये गाने का स्वर तब बहतर सुनाई देगा शिम ने इसके कंधे पर थपकी दी तो भंगीरत मुस्कुरा दिया अध्याय दो, सर्यू की जल यात्रा राजकुमारी आनंदमई से कहो परवतेश्वर ने आनंदमई के महल के प्रवेश द्वार पर महिला प्रहरी के कप्तान से कहा कि सेनपती परवतेश्वर बाहर प्रतीक्षा कर रहे हैं उन्होंने मुझसे कहा था कि आप आने वाले हैं कप्तान ने नीचे जुक कर कहा क्या मैं आपसे चड़बर यहीं रुखने का आगरह कर सकती हूँ तब तक मैं उनसे पूछ लेती हूँ जैसे ही कप्तान आनंदमई के कक्ष में प्रवश्ट हुई तो परवतेश्वर पीछे के और मुड़ गया शिव ने उसे काश्ची जाने वाले अभियान का प्रभारी बनाया था शिव जानता था कि यदि वो आयोध्या के किसी प्रशाशा को यहार सौपता तो संभवता वो अगले तीन वर्श तक यही वादिवात करता रह जाता कि यातायात का प्रकार क्या होगा विश्वद सूरिवन्शी कुशलता वाले परवतेश्वर ने एक सपताह में सारी विवस्था देख ली थी दल को मगद नगर तक सर्यू नदी में राजसी नौका पर पूर्व में नीचे की और यात्रा करनी थी जहां नदी शक्तिशाली गंगा में मिल जाती थी वहां से वे पश्चिम दिशा में गंगा की उपर जाने वाली धारा में काशी तक की नौका यात्रा करने वाले थे काशी एक ऐसा नगर जहां दिवे प्रकाश चमकता है आयोध्या के कुछ कुलीन लोगों ने मुर्खता पून आगरहों ने परबतेश्वर को परिशान कर दिया था जो नीलकंट के साथ यात्रा करने के अफसर ढून रहे थे उसने कुछ विचित्र आगरहों को सम्मान देने की योजना तो बना ली थी जैसे एक अंधविश्वासी कुलीन वेक्ती चाहता था कि तीसरे प्रहर के प्रारंब के बार ठीक 32 मिनट पर ही उनकी नौका प्रारंब की जाए किन्तों उनके अलावा अन्य आगरहों को उसमें मानने से पुरी तरह से इंकार कर दिया था जैसे एक अन्यकुलीन विक्ति का आग्रह था कि उनकी नौका में केवल महिला कर्मचारी को ही रखा जाये। सेनापती को पूरा विश्वास था कि आनंदमई भी कुछ अवश्य ही ऐसा विशेश प्रकार की विवस्था करवाना चाहती थी। जैसे उसके सौंदर एसनान के लिए एक नौका भर दूद ले चलना, कप्तान थोड़ी देर में वापस आई। आप अंदर जा सकते हैं सेनापती। परवतेश्वार बहुती फूर्ती से कदम बढ़ाते हुए अंदर गया। अपना सिर जुकाया जैसे राजसी सम्मान में किया जाता है और बोला आप क्या चाहती हैं राजकुमारी। आपको इतना संकोची हुनी के आविश्यक्ता नही है सेनापती। आप उपर देख सकते हैं। परवतेश्वार ने उपर देखा। राजसी बाग का द्रश्ट दिखाती हुई एक सुन्दर खड़की की बगल में आनंदमाई अपने पेट के बर लेटी हुई थी। मालिश करने वाली कानिनी राचकुमारी के सुनम में मोहक ब उसने अपनी द्रश्टी फेर ली। आनंदमाई को ऐसा प्रतीत हो रहा था जैसे वो कोई दुरलब प्रजाती का नर नाग है। जो अभिसार नरती के प्रारंब में अपने प्रेमी के आगे सिर जुकाता है। मानव अपनी जोडिदार की स्रेश्टता सुईकार रहा हूँ मैं चमा प्रार्थी हूं राजकुमारी मैं अत्यधिक चमा प्रार्थी हूँ। आपका अनादर करने का मेरा आश्य नहीं था। राजसी बाग को देखने पर आपको चमा प्रार्थी क्यों होना चाहिए सेना पती। इसकी तो अनुमती है। आज इवन ब्रह्मचारी साधहरण है सर्यू नदी में दक्षिड की और एक इस्थल है जहां प्रभु राम अपने गुरु विश्वामित्र एवं भ्राता लक्षमन के साथ रुके थे जब वे असुद तालका का वद्ध करने जा रहे थे यह वही इस्थल है जहां महारश विश्वामित्र ने राम में भक्ति को देखकर प्रसंद हुआ और मुस्कुराया निसंदे हम वहारुक सकते हैं प्राचकुमारी मैं इसकी विवस्था कर दूँगा क्या आपको किनी विशेश संसादुरों की आविश्यक्ता होगी नहीं कुछ भी नहीं प्रभु तक पहुशने की प्रातना के प्रवतेश्वर ने जोशीले ढंग से अभिवादन किया और कक्षित से बाहर चला गया आनंदमई प्रवतेश्वर को जाते हुए घूरती रही उसने जोरों से आहा भरी और अपना सिर जटक दिया गुर्पया सभी लोग एकत्र हो जाएं हम लोग पूजा प्रारंब करने वाले हैं पंडित ने कहा शिव का दल बल अतिबल कुंड पर था जहां गुरु विश्वामित्र ने प्रभुराम को पौरानी कलाओ की सिक्षा दी थी नील कंठ आप्रसन थे कि आयोध्या के बहुत गुमा फिराकर दिये गए तरकों को मना करने में कठिनाई होती थी किन्तु शिव इस बात से प्रसन था कि भगीरत ने अपने शांदार तरीके से सदस्यों की संख्या में कटौती कर दी थी बड़ी चतुराई से उसने एक कुलीन विक्ति को सुझाग दिया कि उन्हें जल् पड़ा तो कई अन्य कुलीनों ने भी उसका अनुसरण किया वे सभी चाहते थे कि वेकाशी जाकर निलकंट के आगमन के प्रथम संदेश वाहग बने कुछी घंटों में उनका रक्षादल कम होकर उतना ही रह गया जितनी शिव इच्छा कर रहा था नदी के तट से कोई 50 म मानेटर की दूरी पर पूजा की वेदिका बनाई गई थी ऐसी मानेता थे कि जो भी वेक्ति इस पूजा को पूर्ण भक्तिभाव से करेगा वो किसी भी प्रकार के रोग से पीडित नहीं होगा पंडित के बाद शिव सती परवतेश्वर आयुर्वती भगीरत और आनंद म गुरू ने उसे सिखाया था सती असहज थी और उसे असहज करने वाली यह अनुबूति इस लिए हो रही थी कि उसे लग रहा था कि कोई उसे देख रहा है किसी विचित्र कारण से उसे यह अनुबूति हुई जैसे प्रचंड गृणा का वेग उसी की और निर्देशित थ ताथ उसे असीम प्रेम और अथा दुख की बेहनुबूती हुई चक्राई हुई सी उसने अपनी आखे खोल दी उसने अपने सिर बाई और घुमाया इस पूजा के मार्ग दर्शान उनसार की प्रतेक व्यक्ति अपनी आखे बंद की हुए था उसके बाद उसने दाई और खलकी मुस्कान उभरी अपनी आखों से जताते हुए कि उन्हें अपनी पूजा पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए सती ने तेवरी चड़ाई लेकिन शिव ने अपने होठों को संकुचित कर उसकी और हावा में चुम्बन उड़ा दिया आश्यरे चकित सती की तेवरी और अगनी की और मुड़ गया सती भी मुड़ गई उसकी आखे बंद थी वो इस बात पर हलके से मुस्कुरा उठी कि उसे एक बहुत ही प्यारे से पती के साथ का आशिरवात प्राप्त हुआ था लेकिन वो अभी भी अनुभाव कर रही थी कि कोई उसे देख रहा था बहुत ह प्रचंडरता से घूर रहा था नीलकंट के काफिले की अंतिम नौका सर्यों के मौर से मुड़ गई थी शत्रूओं के द्रिष्टी से ओजल हो जाने पर वो नागा व्रक्षों के जुर्मुट से बाहर आ गया वो उसस्थल तक देजी से पहुचा जहां ब्राहमणों ने प आसमान की और देखा उसके बाद दूर खड़े नागा को देखकर वो संभ्रमित हो गया उसे यह बात समझ में नहीं आ रही थी कि लोकाधीश जैसा की उस नागा के संबंद में कहा जागा था इस विशेश पूजा में इतनी रुची क्यों दर्शा रहे थे वास्ताव में म करकोटक ने रानी से कहा क्या आप ऐसा सोचती हैं कि लोकाधीश को घर वापस चलने के महत्व पर बल देकर सुझाव देनी की आवशकता है जब मुझे तुम्हारे सुझाव की आवशकता होगी करकोटक तब मैं तुमसे पूछ लूँगी रानी ने फुस्पता कर मात्र इ नागाओ को अपनी राजधानी तकार लोट जाना चाहिए था नश्ट करने के लिए समय बहुत कम था राजसभा यानि नागाओ की राजसी परिश्यत की बैठक शीगरी आयूजित होनी थी ब्रंगाओ को स्वास्त के छेत्र में समर्थन देने का मुद्दा पुना उभरने वाला अत्यधिक वै अनेक नागाओं को ब्रंगा राजिक के साथ उनकी मित्रता के विरुद्द करता जा रहा था विशेशकर शांति से जीवन यापन करने वाले और अपना बहिश्कत जीवन आराम से वहतीत करने की इच्छा रखने वाले नागा क्योंकि जो कुछ भी उन समय अकेला नहीं छोड़ सकती थी जब उन्हें नागाओं की मित्रता के आवशकता थी ये भी अंदेकी करने योगी बात नहीं थी कि वे द्रहता पूरवक उसके साथ अब तक निश्ठावान रहे थे दूसरी और लोगों की इश्वर यानि अपने भांजे को भी वो अकेल उता पूर्ण हंमला करना जड़ी वो उसे मारना नहीं चाहता था तो उसने स्वयम औरस गंभीर संक्त में बाना ही क्यों और यदि वो स्वयम ही मारा जाता तो उसे भी वि बुरा दी वो जिवित पकड़ा जाता हालornा कि उस ने बात में इसकारेवाही को नायाचित थहरात लेकिन वो अपने पती और पूरी पल्टन भर सेना के साथ थी, उसका अपहरान करना असंभव था, रानी ने देखा कि उसका भांजा थोड़ा आगे बढ़ गया, वो भी करकोटक को सैनिको सहित वही खड़े रहने का इशारा करते हुए आगे बढ़ गई, उस नागा ने की तोचा हलके से कड़ गई थी, उसने गुसे में अपना सिर्जोर से जटका, उस चाको को रेत पर ही दे मारा, जिससे वो उसमें जागड़ा और फिर मुड़कर रानी की और बढ़ गया, अचानक ही वो रुख गया, अजीब तरह से हिचकिचाते हुए, रानी इतनी दूर था, अनिश्चितता का बोज उस पर हावी था, थोड़ी दूर पर खड़े सैनिक अपनी नेता को ऐसे कमजोर मानसिक इस्तिती में देख स्थब्द थे, रानी को तब आश्चर हुआ जब वो पीछे मुड़ा और उसी इस्थान पर गया, जहां उसने चाको को गाड़ा था उसने बहुत ही सावधानी से उसे बाहर निकाला, भगती भाव से अपनी ललाट से लगाया और कमरमंदी की खोल में वापस रख दिया रानी ने घ्रणा से भर कर गहरी सास छोड़ी और पीछे मुड़ी, उसने करकोटक को आगे आने का संकेत दिया, वो जानती थी कि अब उसके पास कोई विकल्प नहीं बचा था अंग रक्षकों के साथ उसे अपने भांजे को छोड़ना पड़ेगा, जबकि उसे स्वयम अपनी राजधानी पंचवटी की और कूच करना होगा माल भाड़ा, ये क्या मुर्खता है? आयोध्या के प्रधान मंत्री सिया मंतक ने गरच कर कहा ये जल्यान स्वधीप के समराट का है, इसमें बहुत ही महातपूर व्यक्ती है, असल में इस प्रत्वी के सबसे महातपूर सिया मंतक मगद के पत्तन मंत्री अंधक की मारदर्शक नौका में था, जो चंदरवंशियों के विशिष्ट नियाएक पत्र के अत्रिक्त हर वस्तु की अंदेखी करता था सिया मंतक ने घबरा कर उस विशाल जल्यान को देखा जो नीलकंट को लेकर चल रहा था परवतेश्वर और भगीरत के साथ शिव जंगल में खड़े थे सिया मंतक ये बात जानता था कि शिव मगद में रुखना चाहते थे उन्होंने नगर के बाहर इसे नर्सिंग मंदिर में जाने की इक्षा प्रकट की थी सिया मंतक नीलकंट को किसी भी भाते निराश नहीं करना चाहता था वैसे भी यदि वो उस जल्यान के लिए माल भाड़ा देता तो ये एक नकारात्मक उधारर बन जाता अगर एक समराट का जल्यान अपने ही सामराज में माल भाड़ा देता तो इससे शेश राज भी ऐसा करने लगते और ये एक गलत परंपरा का आरम होता अंधक के साथ कोई सौदेबाजी एक नाजुक मामला था मैं इसकी परवा नहीं करता कि वो जल्यान किसका है अंधक ने कहा और मैं इसकी भी परवा नहीं करता कि उस जल्यान में स्वेम प्रभुर राम है नियम है कि कोई भी जल्यान मगत के बंदरगाँ पर लंगर डालता है तो उसे माल भाड़ा देना पड़ता है एक सहस्त्र सौन मुद्राव की इस छोटी सी धनराशी के लिए समराड दिली क्यों चिंता करें ये धन की बात नहीं है ये सिधान्त की बात है सिया मंतक ने तर्क दिया बिल्कुल ठीक ये सिधान्त की बात है इसलिए कृपया भाड़ा दे शिव अपना धैरे खोता जा रहा था इतने लंबे समय से ये क्या बाते कर रहे हैं प्रभू भगीरत ने कहा अंधक पत्तन मंत्री है वो अवश्य ही इस बात पर जोड डाल रहा होगा कि माल भाड़े की नियम का पारन किया जाए उधर सिया मन तक मेरे पिता के किसी भी जल्यान के लिए माल भाड़े के अनुमती दे नहीं सकते ये मेरे पिता के सुकुमार अहम का अपमान है अंधक एक मूर्ख व्यक्ति है विधी का अनुसरण करने वाले व्यक्ति को आप मूर्ख कैसे कह सकते हैं पर्वतेश्वर ने तेवरी चड़ाई इसके विपरित उसका आदर होना चाहिए कभी कभार परिस्थितियों को भी देखना चाहिए सेना पती राजकुमार भगीरत मैं समझता हूँ कि किसी भी परिस्थिति में विधी के अभेलना नहीं करनी चाहिए शिव नहीं चाहता था कि एक बार फिर उसे सूर्यवन्शी एवं चंद्रवन्शी तरीके के जीवन्शैली से जुड़े तरक वितरकों को सुनना पड़े मगत का राजा किस प्रकार का है राजा महेंद्र भगीरत ने बूचा क्या इसका आर्थ विश्व को जीतने वाला नहीं है हाँ यही है प्रभू किंद्व अपने नाम के साथ न्याय नहीं करता है कभी मगत का महान सामराजी था असल में एक ऐसा समय था जब वो स्वधीब पर भी अधिपती सामराजी हुआ करता था और उसके राजा आधर्णिय एवं सम्मानिय थे किंद्व जैसा बहुत से राजाओं के साथ होता है कि उनके आयोग वन्शत संपत्ति एवं सामराजी को टुकडे टुकडे करके गवा बैठते हैं मगत के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ वे मगत की पूर्वकालिन कीरती प्राप्त करने के लिए बहुत प्रयास करते रहे हैं किन्तु बुरी तरह असफल हुए है हमारा संबंद उनके साथ बहुत ही वहमनस्ति पूर्ण है सच में? क्यो? बात ऐसी है कि स्वधीप का अधिपती सामराज बनाने के लिए आयोध्या ने मगत सामराज को 300 साल पूरू पराजित किया था वो एक वैभाव पूर्ण अश्वमेध यग्य था तब तक आयोध्या ऐसे आयोग य शासक का शिकार नहीं बना था जैसा आज शाशन कर रहे हैं आप कलपना कर सकते हैं कि मगत अपने पद एवं शुलको और करो से प्राप्त राजस्व की हानी से प्रसन नहीं था हालेकिन 300 सालों तक बैर भाव बनाय रखना कुछ लंबा समय नहीं हो गया भगीरत मुस्कुराया छत्रियों की इस प्राप्त शक्ति चिरायू होती है प्रभू और इसके साथ ही वे आयोध्या द्वारा पराजित होने की कारण अब भी दुग जेल रहे हैं सैधान्तिक रूप से मगत इस तत्य से लाभानमित हो सकता है कि वो दो नदियों के संगम पर बसा है इस प्रकार सर्यों या गंगा के किनारे बंदरगाहों वाले नगरों में व्यापार करना बहुत सुगम हो सकता था लेकिन ये लाभ उन्हें नहीं मिल पा रहा है क्योंकि वे हम से अशुमेद में पराजित हो गए थे उनके माल भाड़ों एवं व्यापारिक केंदर प्रभारों आदी में अधिक्तम सीमा बांदी गई है और फिर सो वर्ष पूर्व हमारी शत्रुता को पुनह जीवन दान मिल गया और वो कैसे हुआ गंगा नदी की उपरी धार पर पश्चिम में एक राज्य है जिसका नाम प्रियाग है एतिहासिक द्रिष्टी से वो मगत का परम मित्र रहा है पास्तों में दोनों ही राज्यों के शास्किये परिवार एक दूसरे के निकट संबंधी रहे है और और जब यमुना ने मेलूहा से अपनी दिशा बदल ली और स्वधीप में बहने लगी तो वो प्रियाग में गंगा से जाकर मिल गई भगीरत ने कहा उसने तो प्रियाग को बहुत ही महत्पूर बना दिया होगा शिव ने पूछा हाँ प्रभू मगत के समान ही वो नदी व्यापार के लिए एक महात्पूर्ण संगम इस्थल बन गया और मगद से भिन उनके माल एवं व्यापार प्रभारो आदि को किसी समझोते से बाधा नहीं गया कोई व्यापारी या राज यमना के नय नय खुले भीतरी प्रदेश में निवास या व्यापार करना चाहता था तो उसे प् परदादा सूर्वन्शियों से पराजित हो गए और यमना पर बांध बनाकर उसे मेलुहा के और मोड दिया गया तो प्रया कम हा तो पुना कम हो गया उन्होंने तब से आयध्या को इसका दोशी मान लिया विवास्तों में ऐसा मानते हैं कि उन्हें एक धुनसात्मक आगहा देने के लिए हम वो युद्ध जानबूच का रहार गए थे ओ तो ये बात है हां अपना सीर हिलाते हुए भगीरत ने कहा किन्तु यदि इमानदारी से कहा जाए तो हमारे परदादा इसलिए पराजित हुए क्योंकि उन्हेंने बहुत ही बेकार रणेदी बनाई थी इस प अगीरत ठटा मार कर हस पड़ा सभी लोग जानते हैं कि मैं एउध्या का प्रतिनी जित्व कदाप ही नहीं करता हूँ ये एक ऐसी जगहा है जहां मुझ पर संदेह नहीं किया जाएगा किन्तु राजा महेंदर बहुत ही शक्की सुभाव के लिए प्रसिंथ हैं हमें ये आ गले से द्वार खुलने की कुछ संभावना है भगीरत थोड़ा परिशान दिखा राजा महेंदर उस किसी भी वश्तु में विश्वास नहीं करते जिसमें मेरे पिता विश्वास करते हैं प्रभू चुकि आयोध्या के समराठ नीलकंट में विश्वास करते हैं तो मगत के राजा उसमें विश्वास नहीं करते सियमंतक की सीडियों से उपर चड़कर आ जाने से उनके वारतलाप में बाधा पड़ गई वो नीलकंट के पास आया उसने बहुत ही जोशीले धंग से अभिवादन किया और बोला समझोता कर लिया गया है प्रभू हम नीचे उतर सकते हैं किन्तो हमें यहां दस दिनों तक रुखना पड़ेगा शीव ने तियोरी चड़ाई मैंने आस थाई धंग से जल्यान का स्वामी तो मगति के राजमहल के विश्वाम ग्रह के स्वामी को हस्तांतरित कर दिया है प्रभू हम लोग उनके विश्वाम ग्रह में दस दिनों कर दिया जाएगा हमें यहां दस दिन तक रुखना पड़ेगा ताकि विश्वाम ग्रह का स्वामी परियाब्त धन कमा सके जिससे उसे लाब भी हो और पत्तन शुल्क का भी मुगतान कर सके शीव ने विसमें से सिया मंतक को देखा वो नहीं समझ पा रहा था कि उसके इस व दिलीब के द्वारा नहीं वो नागा और उसके सैनिक चुपचाप उस जहाजी बेड़े का पीछा कर रहे थे जिसमें शिव सती और उसके परिचारक गड़ यात्रा कर रहे थे नागाओ की रानी प्रधानमंत्रिक करकोटक और रानी के अंगरक्षक नागाओ की राजधान करने वालों से छुपए रहे और इतने निकट की उन नागाओं के मार्ग का आसानी से पीछा कर सकें मगत से बचे रहने के लिए वे और भी अधिक अंदर की और चले गए और उनकी मन्शा थी कि जब नगर से दूर निकल जाएं तो पुना निकट आ जाएं अब थोड़ी के संकेतों से विशुदिम्न को आदेश देता हुआ वो नागा ततकाल अपने घुटनों के बल नीचे जुग गया संकट टल जाने की प्रतीक्षा में समस्त पल्टन शीघर ही शांती से नीचे बैठ गई लेकिन संकट का प्रारंब अभी हुआ ही था एक औरत दुबारा च चेतर का कोई बहुत लंबा गुमावधार रास्ता पकड़ना और नदी की ओर उनके पीछे चल पड़ना अपना सुझाव देने के लिए वो अपने स्वामी की ओर मुड़ा लेकिन उस नागा की आँखे इस हिरदय विदारक दरश्च पर टिकी हुई इस तंभित थी ये द बच्चे को उससे चीनने का प्रियास कर रहे थे पुमहिला अपनी दूबली पतली काया के बावजूद आश्यर जनक रूप से विसमेकारी शक्ति का प्रदर्शन कर रही थी और अपने बच्चे को निराशोनमाद में पकड़े हुए थी लानत है मगद सेना का निता चीख उस औरत को धपके देकर अलग करो उजड़ों गंगा और नर्मदा के मधि जंगली एवं अशांत भूमी पर जंगलों में रहने वाले आदिवासी इधर उधर रहा करते थे उन महान नदियों के साथ साथ रहने वाले नगरिये सब भी लोगों के लिए ये आदिवासी गई थे और कुछ विशेश के करूर सामराज इन असाहाय समुहों पर दबाव डाल इनसे बेगार मजदूरी करवाने के लिए दास बना लेते थे मगद के उस नेता ने अपने पैरों से महिला को बहुत जोर से ठोकर मारी तुम दूसरा बेटा जन सकती हो लेकिन मुझे ये लड़का चाहिए ये मेरे बैलो को चला कर मुझे विज़े दिलाएगा पिछले तीन वर्षों से प्रतेग दौर जीत रहे मेरे पिता अंतता अपने इस अंतहीन गौरफ को पाने से रुख जाएंगे उस नागा ने उस मगदी नेता को बिना अपनी घ्रणा चुपाए देखा बैलो की दौर चंदरवंशी छेतरों में एक सनक के समान थी जिसमें दाउं लगते थे राजसी रुची होती थी और शड़ेंदर होते थे सवारों को जानवरों को दौर में बनाये रखने के लिए चीखलें चिलाने और भड़काने के आशकता होती थी साथी साथ यदि सवार बहुत भारी होता था तो वो बैलों की गती को कम कर देता था इसलिए छे से आठ वर्ष की आयू के बालक इसके लिए आदर्श समझे जाते थे वे डर के मारे चीख पड़ते थे और उनका भार भी नगरने होता था बच्चों को पशों से बांग दिया जाता था यदि बैल गिर जाता था तो सवार बच्चे या तो गंभी रुप से घायल हो जाते थे या मर भी जाते थे इसलिए अकसर सवार बनाने के लिए आदिवासी बच्चों का आपरहना कर उन्हें दास बनाया जाता था यदि में मर भी जाते थे तो किजी महात्पूर्ण वेक्ती पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता था उस मगदी नेता ने अपने एक आदमी के और सिरह लाया जिसने अपनी तलवार निकाल ले उसके बाद उसने उस महला को देखा मैं तुम्हारे साथ यतोचित करने का प्यास कर रहा हूँ अपने बेटे को छोड़ दो अन्यता तुम्हें चोट लग सकती है नहीं उस मगदी सैनिक ने उस मा के दाहिने हाथ को चीरते हुए अपनी तलवार चला दी बच्चे के चेहरे पर रक्त की धार फूर पड़ी जिसने उसे इतना अधिक रुला दिया कि वो अब धानने योगी भी नहीं रहा वो नागा उस औरत को घूर रहा था उसका मुख विसमे से खुला था उसमाता का रक्तिम हाथ एक और लटका हुआ जूल रहा था लेकिन उसमाता ने अभी भी अपने बेटे को बाएं हाथ से जकड रखा था विशुदमने ने सिर हिलाया वो आसानी से बता सकता था कि बस कुछी देर की बात है वो आउरत अपने प्राण गवा बैठेगी वो अपने सैनी को की और मुडा उन्हें संकेत दिया कि वे रेंग कर पीछे हट जाएं उसके बाद वो अपने स्वामी की और मुडा लेकिन वो नागा वहाँ नहीं था वो तौरिद गती से आगे की और बढ़ चुका था उसकी मा की और विशुदिम्न हरवडा गया और अपने सिर को जुकाए हुए ही अपने स्वामी के पीछे भागा मा डालो इस औरत को मगदी नेता ने कहा उसमा के निकट वाले मगदी सैनिक ने तलवार को उचा उठाया वो उसे चलाने करे तयार ही हुआ था कि अचानक वो नागा वरक्षो के पीछे से निकल कर सामने आ गया उसके हाथ में एक चाकू था इससे पहले कि वो सैनिक ये जान पाता कि क्या हुआ वो चाकू उसके हाथ में आकर धस गया और उसके तलवार कोई आहित पहुचाने से पूरू धरती पर गिर पड़ी जब वो मगदी सैनिक पीड़ा से चिलाया तो उस नागा ने दो चाकू और निकाल दिये लेकिन वो पीछे के और मगदी सैनिकों की पल्टन को देख नहीं पाया था उन में से एक सैनिक का तीर कमान पर चड़ा हुआ था वो तीर उसके बाएं कंधे की हड़ी को तोड़ता हुआ उसके धर के कवच और कंधे की हड़ी के बीच में जाध हसा उस प्रहार का बल इतना अधिक था कि नागा धर्ती पर आगिरा और पीड़ा ने उसे गतहीन कर दिया अपने स्वामी को गिरा देख नागाओं की पल्टन जोर से चिलाती हुई दौर पड़ी स्वामी विश्यदिम ने रो पड़ा वो उस नागा को खड़े होने में सहायता कर रहा था तुम कौन हो मूर्क? उस क्रूर मगदी नेता ने चिला कर पूछा इससे पूर वो पीछे हटकर अपनी पल्टन के पास पहुँच चुका था और मुड़कर नागा के उपर भी चिलाया भाग जाओ यहां से यदि तुम जीवित रहना चाहते हो अपने स्वामी को चोटिल देकर क्रोध से चिलाते हुए नागाओ के एक सैनिक ने कहा बंगा वाले बोलने के तरीके से समझ कर मगदी चीख है भगवान इंदर के नाम पर तुम नीच लोग यहां क्या कर रहे हो यह ब्रंगा है बंगा नहीं ऐसा लगता है कि मुझे इससे कोई मतलब होगा मेरे राज इससे भाग जाओ ब्रंगा वालों ने कोई प्रतिक्रिया नहीं की क्योंकि उन्होंने देखा कि विश्वदिम्नी की मदद से उनके स्वामी धीरे धीरे खड़े हो रहे थे उस नागा ने विश्वदिम्नी को संकेत किया कि वो पीछे हट जाए और वो अपने कंधे से उस तीर को बाहर निकालने का प्रयास करने लगा लेकिन वो बहुत ही गहरा धसा हुआ था उसने उस तीर के डंडे को बीच से ही तोड़ दिया और एक और फेंग दिया उस मगदी ने उस नागा की और डरावने धंगे से इंगित करते हुए कहा मैं उगरसेन हूँ मगद का राज कुमार ये मेरा देश है ये लोग मेरी संपती हैं मेरे रास्ते से हट जाओ उस राजिसी बिगडएल की बात पर उस नागा ने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी वो मुड़ा तो उसने एक हिर्दय विदारक द्रश्य देखा जो उसने अब तक कभी नहीं देखा था उसके सैनिकों के पीछे वो मा लगबग अचेद पड़ी हुई थी उसके आखे बंद होने की कगार पर थी क्योंकि उसका बहुत सारा रत बह गया था शरीर अत्यदी कंपन कर रहा था वो इतनी डरी हुई थी कि उसके मुझे आवाज भी नहीं निकल पा रही थी और तब भी वो हट करती हुई अपने पुत्र को देने से इंकार कर रही थी उसका बाया हाथ अब भी अपने पुत्र के चारो और लिप्टा हुआ था और उसका शरीर अपने पुत्र के सामने उसे सुरक्षा देने वाली स्थिती में था क्या मा है वो नागा पीछे मुड़ा उसकी आखे क्रोध से जल रही थी उसका शरीर तना हुआ था उसकी मुठी कस के बंद थी वो डरावने ढंग से शांत स्वर में फुस-पुसाया तुम्हें एक मा को चोट पहुचाना चाहते हो क्योंकि वो अपने बच्चे की रक्षा कर रही है उसको मल स्वर से केवल धंकी ही प्रकट हो रही थी उसने उस वेक्ति को भी प्रभावित कर दिया था जो राजसी अभिमान में लिप्त था लेकिन उग्रसेन अपने चापलूस दर्बालियों के सामने पीछे नहीं हड़ सकता था कोई पागल ब्रंगा जो बेमौसम भोली का मुखाटा पहने हुए था उसे अपने शिकार से वंचित नहीं कर सकता था ये मेरा सामराज है मैं जिसे चाहूं चोट पहुचाऊं और तुम अपना खेत चुपाना चाहते हो तो यहां से भाग जाओ तुम उस्षक्ति को नहीं जानते तुम एक मा को चोट पड़ी में आतंक घर कर गया था वो अपने अनुचरों की और मुड़ा उन लोगों ने भी वही भय महसूस किया जो उस नागा के स्वर ने उत्पन किया था स्तब्ध विश्वद्म्र ने अपने स्वामी को घूर कर देखा उसने पहले कभी अपने स्वामी को इतनी प्रच हो गए वो तकाल ही जान गया उसके स्वामी ने निर्ने ले लिया था उसनागा ने हाथ बढ़ा कर बगल से अपनी तलवार निकाल ली उसे वो अपने शरीर से दूर पकड़े हुए था अब वो हमला करने के लिए पूरी तरह तैयार था उसके बाद उसने अपने आदेश क फुसफुसा कर कहा कोई दया नहीं कोई दया नहीं विश्वास पात्र ब्रंगा सैनिकों ने चिला कर कहा अपने स्वामी के पीछे उन्होंने हमला बोल दिया वे दैनिय मगदियों पर तूट पड़े कोई दया नहीं अध्याय तीन मगद का पंडित वो भोर का समय था जब शिव ने नर्सिंग मंदर जाने के लिए विश्राम ग्रह को छोड़ा उसके साथ भगीरत, द्रपकू, सिया मंतक, नंदी और वीरभद्र भी गए थे आयोध्या के तुलना में मगद बहुत ही छोटा सनगर था व्यावसाई के सानिक सफलता और उसके परिणाम सोरूप अधिक संक्या में लोगों के आप्रवासन से तरस्त ना होने की कारण वो इस्थल हारियाले मारगो वाला एक सुन्दर नगर सोरूप बना हुआ था जबकि यहां देवगरी के समान शांदार संस्था गत व्यवस्था या आयोध्या के समान गगंचुम्भी अट्टा लिकाय नहीं थी फिर भी ये मिलूहा की राजधानी के उबाव मानवी करण या स्वधीप की राजधानी की अव्यवस्था के दलदल में नहीं फसा था शिव और उसके अनुयाई दल को नगर से दूर वहां पहुँचने में आदे घंटे से अधिक समय नहीं लगा जहां वो भावे नरसिंग मंदिर इस्थित था शिव ने उस वैभवपूर्ण मंदिर के आहाते में प्रवेश किया शिव के निर्देशा नुसार अनुयाई दल के सदसे बाहर ही प्रतिक्षा करने के लिए रुख गये लेकिन तभी जब उन्होंने मंदिर परिसर में किसी संदिक्द की संभावना को दूर कर लिया मंदिर चारो और एक विशाल काई वर्गाकार बाग से घीरा हुआ था उस शैली से जो भारत के सुदूर पश्चिमी सीमाओं पर प्रभू रुद्र के देश की थी उस बाग के हिर्दा इस्थल में बड़ी ही प्रवीरता से एक विशाल काई फवारा और कलात्मक जलमार्ग थूलों की क्यारियां बनी हुई थी और अदुतिय समानता वाली घास मद्य से बाहर की और जाती हुई बिच्छी हुई थी दूर एक छोर पर नरसिंग मंदिर इस्तित था सफेद संग्मर्मर से बनी विशाल काई सीड़ियां मुख्य मेदिका की और ले जा रही थी वहाँ एक मिनार थी जो कम से कम सतर मीटर लंबी थी उस पर हर और देवी देवताओं की अलंक्रत मूर्तियां उतकीर्ण की गई थी शिव को विश्वास था कि उस भवे प्रेरक एवं इसपश्ट रूप से बहुमूली मंदिर का निर्मार उस समय किया गया होगा जब मगत के पास समस्त स्वधीब राज संग के संसाधन उपलब्द थे शिव ने अपनी पादुका सीड़ियों के पास उतार दी फिर वो सीड़ियों के उपर चड़ता हुआ मुख्य मंदिर में प्रवेश कर गया मंदिर के दूर किनारे पर मुख्य पवित्र स्थल था जहां एक भव सिंहासन पर शिव के इश्ट देव प्रभु नरसिंग विराजमान थे प्रभु रुद्र से भी पूर्व काल में नरसिंग प्रभु का अवतार हुआ था शिव ने चिंतन किया कि यदि प्रभु की मूर्ति का आकार बास्तविक सुरूप का था तो वे अवश्य ही बहुत शक्तिशाली रहे होंगे वे आप्राक्रतिक रूप से उचे कदगे दिख रहे थे कम से कम आठ फीट के उनकी मानसलता ऐसी थी कि दानल तक भैबीत हो जाए लंबे नाखुनों के साथ उनके हाथ आ साधरार रूप से बलवान थे जिसने शिव को ये सोचने पर विवश कर दिया था कि प्रभु के तो हाथ ही किसी संगारा अस्तर से कम नहीं रहे होंगे लेकिन वो प्रभु का मुख था जिसने शिव को इस तब्द कर दिया उनके मुख पर होट कलपनातीत रूप से अतिविशाल थे उनकी मूचों के बाल आम आदमी की तरह नीचे की और नहीं गए होए थे प्रभु नरसिंग और कुछ नहीं बलकि मानव शरीर में सिंग मुख वाले थे यदि वे आज जीवित होते तो अधिकतर चंद्रवनशी प्रभु नरसिंग से उसी प्रकार भैवीत होते जिस प्रकार वे नागाओं से भैवीत होते हैं और फिर भी ये आप प्रत्याशित लोग वास्तों में उनकी मूर्ति की पूजा करते हैं। क्या उनमें कोई सामेता नहीं हो सकती। सामेता खचरों में होती है। शिव ने उधार देखा जिदर से आवाज आई थी और आश्टिर चकित हो गया कि कैसे किसी ने उनकी मन की आवाज को सुन लिया। स्तंबो के पीछे एक और वासुदेव पंडित बाहर निकल कर आया। शिव अभी तक जितने भी पंडितों से मिला था उनकी लंबाई उन सब पंडितों में सबसे कम थी। मात्र पांच फिट से कुछ ज्यादा। लेकिन अन्य द्रश्टिकोर से वो पूर्ट तयह अन्य वासुदेवों की तरह दिख रहा था। हिम समान सफेद केश और बढ़ती आयू की रेखाएं मुकपर जलगती हुई। वो केसरिया रंग की धो पता नहीं रगता था। वो वारतालाब किसी और समय महान निलकंट। शिव शपत ले सकता था कि उसने अपने मन में उस पंडित का स्वर सुना था। शब्द टूट टूट कर आ रहे थे जैसे कहीं बहुत दूर से आ रहे हों। बहुत ही धीमा एवं आसपश्ट। लेकिन कि निलकंट उसके विचारों को सुन सकते थे। आप व्याख्या नहीं करने वाले हैं है ना। शिव ने मुस्कुराते हुए पूछा। नहीं आप निश्चित रूप से अभी तयार नहीं है। उस पंडित का रंग रूप अनिवासुदूयों की तरह ही था लेकिन उसका च गश्येश के चलेत्र की अस्त्र प्रक्रति काहे प्रतविम्ब था। हुँ सकता है कि पंडित किसी अन्यजीवन में चंद्रवशी रहा हो। मैं वासुदेव हूँ पंडित ने कहा आज मेरी कोई अन्य पहचान नहीं है मैं पुत्र नहीं हूँ ना पती ना पिता और मैं चंद्रवंशी भी नहीं हूँ मैं मातर वासुदेव हूँ एक व्यक्ति की कई पहचान होती है पंडित जी पंडित ने अपनी आखे संकुचित की कि आप जन्म से वासुदेव हैं जन्म से कोई वासुदेव नहीं होता प्रभु नीलकंट आप इसे अरजित करते हैं एक प्रतियोगी परिक्षा है जिसमें सूरिवन्शी एवन चंदरवन्शी भाग ले सकते हैं यदि आप उसमें उत्तियण होते हैं तो आप कुछ और नहीं हो सकते आपको अपनी सारी पहचान त्यागनी पड़ती हैं आप वासुदेव बन जाते हैं लेकिन आप वासुदेव बनने की योगिता अरजित करने से पूर्व चंदरवन्शी थे शिव मुस्कुराया जैसे वो मातर एक कथन प्रकट कर रहा हूँ शिव के कथन को स्रीकारते होए वो पंडित मुस्कुराया शिव के मन में बहुत सारे ऐसे प्रश्शन थे जिनके उत्तर का वो इच्छुब था लेकिन एक प्रशने सबसे इस पश्ट था जो वो इस वासुदेव से पूछना चाहता था कुछ महीने पहले राम जन्मभूमी के मंदिर में वासुदेव पंडित ने मुझसे कहा था कि मेरा कारे बुराई का नाश करना नहीं बलकि ये पता करना है कि बुराई क्या है शिव ने कहा पंडित वासुदेव ने सहमती में सिर हिलाया मैं उस विचार को अब भी आत्मसाथ करने का प्रयत्न कर रहा हूं इस प्रकार मेरा प्रशन उससे संबंधित नहीं है शिव ने कहना जारी रखा मेरा प्रशन उनके कुछ और कहने से संबंधित है उन्होंने मुझसे कहा था कि सूरिवन्शी पुलिंग का प्रतीक है जबकि चंदरवन्शी इस्तरी लेंका इसका क्या आर्थ है क्योंकि मेरे विचारों से इसका पुरुष और इस्त्री जाती से कोई लेना देना नहीं है आप इससे और अधिक स्पष्ट नहीं हो सकते है मित्र आप बिल्कुल सही है इसका पुरुष एवं इस्त्री से कुछ भी लेना देना नहीं है असल में ये सूरिवंशियों एवंचंद्रवंशियों के जीवनशैलियों से संबन दित है जीवनशैली? राजकुमार उग्रसेन मारे गए? भगीरत ने पूछा हा राजकुमार सिया मंतक ने धीरे से कहा ये समाचार ऐसे स्रोत से मिला है जिस पर मैं आख मूंद कर विश्वास करता हूँ प्रभू राम हमारी सहायता करें हमें इसी की आवशक्ता थी राजा महंदर सोचेंगे कि आयोध्या ने ही इस हत्या की विवस्था की होगी और आपको तो पता ही है कि वे कितनी प्रतिशोदी हो सकते हैं मैं आशा करता हूँ कि वे ऐसा ना सोचे राजकुमार सिया मंतक ने कहा ये हमारे लिए बहुत बुरा सिध्ध होगा उनके गुप्तचर हमारा पिछा कर रहे हैं नंदी ने कहा मुझे पूरा विश्वास है कि उनके पास हमारे रहने आने जाने इत्यादी गतिविदियों के बारे में सूचना अवश्य होगी क्योंकि हम नगर में प्रवेश कर चुके हैं हमें इसके दोशी नहीं ठहराए जा सकता नहीं नंदी बगीरत ने कहा राजा महंदर ये भी सोच सकते हैं कि हमने उनके पुतर की हत्या करवाने के लिए किराय के लोगों को लगाया होगा खैर ये बताओ कि वे गुप्तचर कहा हैं उनमें से दो वहाँ हैं गुप्तचरों के और अपनी आखों से संकेत करते हुए द्रपुक ने कहा ये बहुत ही अनाड़ी है वो पेड़ वास्तों में उन्हें छुपा नहीं पा रहा है भगीरत धीरे से मुस्कुराया ये सुर्पदमन हो सकता है सियामंतक ने कहा स्वधीप में सभी लोग जानते हैं कि मगद राजे का छोटा राजकुमार निर्दाई है उसने सिंगासन पर दावा करने के लिए इस हत्या के विवस्था की होगी नहीं भगीरत ने अपनी आखे संकुजित करते हुए कहा सुर्पदमन राजा महेंदर का बहुत ही योग ये पुत्र है कुछ राजाओं को जिने मैं जानता हूँ उसे भी ने राजा महेंदर उसकी गलतियों के बावजूद उसकी योगिता को सम्मान देते हैं वास्ताओं में सुर्पदमन के पास इस सिंगासन है इसके लिए उसे अपने भाई की हत्या करने की आशक्ता नहीं है लेकिन ऐसा कैसे संभव है कि अब तक जनता ने इसका शोक मनाना प्रारम नहीं किया द्रपकु ने पूछा वे सूचना को गोपनी ये रख रहे हैं मुझे नहीं पता क्यों सियामंतक ने कहा संभव है कि वे एक विश्वस्नी कहानी की विवस्था कर सके ताकि उगरसेन की याद को को सम्मान प्राप्थ हो सके भगीरत ने कहा वो मूर्ख तो अपनी ही तलवार पर गिर जाय ऐसा था वो द्रपकु के और मुड़ने से पहले सियामंतक ने सहमती में सिरह लाया प्रभू मंदिर में अकेले ही क्यों इतना समय व्यतीत करना चाहते हैं ये तो बहुत आपरमपरागत है वो इसलिए कि प्रभू स्वयम ही इतने आपरमपरागत हैं लेकिन आप उनके पहचान को मगद में गोपनी क्यों रख रहे हैं मगद के वरतमान राजा निलकंट को नहीं मानते और यहां के लोग अपनी राजा के विश्वास पातर अनुयाई है प्रभू की पहचान को यहां गुपत रखना ही उचित है क्या आप जानते हैं कि पशों की तुलना में मनुश्य किस कारण से विश्ष्ट होते हैं पंडित ने पूछा क्या शिव ने पूछा यह तब थे कि हम साथ कारे करते हैं हम किसी सहीज़ के लक्षे को प्राप्त करने के लिए मिल जुलकर कारे करते हैं हम अपने ग्यान को एक दूसरे में बाड़ते हैं इस प्रकार प्रतेक पुष्ट अपने पूरवजों के कंधों का सहारा लेकर अपनी यातरा प्रारंब करती है ना कि प्रारंब से मैं सहमत हूँ लेकिन केवल हम लोग ही ऐसे नहीं है जो समूग में काम करते हैं अन्य पशू जैसे हाती या सिंगे भी ऐसा करते हैं लेकिन हाँ उतने बड़े स्तर तक नहीं करते हैं जितने बड़े स्तर पर हम करते हैं हाँ ये सही बात है लेकिन ये हमेशा ही मिलजुलकर काम करने के संबंद में नहीं है ये कभी कभी प्रतियोगिता के बारे में भी है ये हमेशा ही शांती के संबंद में नहीं है कई बार ये युद्ध के बारे में भी होता है शिव मुस्कुराया और उसने सहमती में सिरह लाय इस प्रकार सर्व प्रमुक बिंदू ये है कि हम मनुष्य वयक्ति किस्तर पर कुछ भी नहीं है पंडित ने कहा हमारी शक्ति हम सबसे एक साथ प्रवाहित होती है उसी प्रकार जिस प्रकार हम एक दूसरे से घूल मिलकर रहते हैं हां शिव सहमत हुआ और यदि हमें एक साथ मिलकर रहना है तो हमारे पास एक जीवन शैली होनी चाहिए क्या मैं सही हूँ हां हम सब के लिए कोई एक तरीका ताकि हम मिलजूल कर रहे हैं या एक दूसरे से प्रतियोगिता कर सकें अधिकतर लोगों का मानना है कि दुनिया में कई सो जीवन शैलिया है पंडित ने कहा प्रतेक संस्कृती सोचती है कि वो किसी ना किसी प्रकार दूसरों से भिन है शिव ने सहमती में सिरह लाया लेकिन यदि आप वास्तों में उन जीवन शैलियों का अध्यन करें और उनका सार निकाले तो केवल दो ही प्रकार बचेंगे पुलिंग और स्त्रिलिंग और इन 1 जीवन शैलियों के क्या अर्ठ है पुरुषमाचक जीवनशैलि है काणून का जीवन कानून जो महा नेता धौरा बनाया गया हो संभिवत्य हैwinning विष्णों दौरा जैसे प्रभुराम या फिर कानून जो धार्मिक परांपरा हो दोरा निरधारित हँग या ایसा सामूही क कानून जो आम जनता द्वारा बनाया गया हो लेकिन पुरुष वाचक जीवन शैली बहुत ही इस पश्ट है कानून अपरिवर्तनी होते हैं और उनका पालन अवश्य ही कड़ाई से किया जाना चाहिए इसमें आस्पश्टता की कोई संभावरा नहीं होती जीवन पूर्वान कोने के लिए इनकी ही आवश्यक्ता होती है और स्त्रिवाचक स्त्रिवाचक जीवन शैली है संभावना का जीवन कुछ भी परम सिध्धान्त नहीं है कोई काला या सफेद नहीं है लोग पूर्व में आदेशित किसी कानून के अनुसार कारे नहीं करते हैं बलकि उस समय व कि ओस्तर समाज में कानून होते हैं तो वे लचीले होते हैं एक ही कानून अलग अलग समय में भिन भिन अर्थवाले बन जाया करते हैं यहां माकर परिवर्तन ही स्त्यर है इस्त्रिलिंग sontk exactlyืENT प्रकार की यह अस्तिता का नियम क्या होता है बिना किसी तुर्टी के अनुराग सुंदर्टा और सुतंतर्टा और कोई भी जीवन शेली दूसरे से टृष्ट नहीं है सुता यहीं सत्य है दोनों ही तरह की संस्कृतियों का अस्तित्व होना चाहिए क्योंकि वे एक दूसरे को संतुलिप करती है कैसे आप देख सकते हैं कि एक पुरुष वाचक संस्कृति जब अपने उतकर्ष पर होती है तो वो उस यूग के अनुकूल उन कानूनों के समूह विशेश के लिए सम्मानिय, स्थिर विश्वस्निय एवं शांदार तरीके से सफल होती है एक व्यवस्था कारे करती है और अपने से भिन पर हमला करते हैं और उन्हें वे अपने सत्य में परिवर्थित करने का प्रयत्न करते हैं जिसके परिणाम सरुप हिंसा एवं गडबड़ी उत्पन होती है यह विशेशकर तब होता है जब यूग परिवर्थित होता है वे उन कानूनों को और भी अधिकसकर पकड़ लेते हैं यह देपी वे कानून संभावतया उस युक के योग ना हो फिर भी पुरुष्वाचक संस्कृति द्वारा लागू की गई व्यवस्था का तब तक स्वागत होता है जब तक वे शक्तिशाली होते हैं लेकिन जब वे अवनतिकी और अग्रसर होते हैं तो स्त्री वाचक जीवनशेली सादिगी के माध्यम से ताजगी लेकर आती हैं बिल्कुल सहीं स्त्री वाचक जीवनशेली सभी प्रकार के विभेदों को समाविष्ट कर लेती हैं विभेन प्रकार की आस्थाओं एवं विश्वास का शांती के एक साथ अस्तित्व बना र होजता है देव जो इस्त्री वाचक जीवनशेली के अनुयाई थे उन्होंने जब असुरों को पराजित किया तब वे सारी विश्ष्चताइं समाज में लाए थे लेकिन जैसा कि अत्यधिक सुतंत्रता यह यह कहें कि उन्मुक्तता के साथ होता है इस्त्री वाचक संस्कृत अधोगती ब्रष्टाचार एवं व्यविचार से भी परे निकल जाती है उसके बाद फिर से लोग पुरुश्वाचक जीवनशेली का सौगत करते हैं हां प्रभुराम के काल में इस्त्री वाचक देवों की शेली पतोन मुक्ती सामराज ब्रष्ट अनैतिक और पथ ब्रष शेली की कभी भी निंदा नहीं की उन्होंने केवल अपने नियम को जीवन की नई शेली कहा सौरिवनशी मार्ग लेकिन आप सच्मूच यह कह सकते हैं कि इस्त्री वाचक एवं पुरुश वाचक जीवनशेली मात्र संस्कृति के इस्तर पर ही विद्धिमान होता शिव ने और क्या ये परस्पर परिबर्तिन ये नहीं होते हैं हाँ आप बिल्कुल सही है लेकिन अधितर लोगों में कोई एक विश्चता प्रबल होती है या तो वो पुरुश वाचक होता है या फिरस्त्री वाचक शिव ने सहमती में सिर्ह लाया जीवन यापन की इन दोनों शेल को एक अलग प्रकार से समझाना होगा और चंदुरवंश को बिल्कुल ही अलग प्रकार से मुझे उनको समझाने की आवशक्ता क्यों पड़ेगी मेरे विचार से सूर्वंश्यो एवं चंदुरवंश्यों में साहस्स का तनिक भी आभाव नहीं है इसका साहस्स से कुछ ले के आ सकती बुराई से भोचक्का हुआ शिव ने पूछा ववित्र जील के नाम पर बताएं कि कोई क्यों बुराई से आ पंडित मुस्कुराया शिव ने एक गहरी सांस छोड़ी अब क्या इस पलवारता लाप रोकने की क्या व्याख्या है मैं तयार नहीं हूँ अभी उचित समय नहीं है पंडित हसा मैं अभी आपको इसकी व्याख्या नहीं कर सकता है निलकंट आप नहीं समझेंगे और जब को खोज निकालेंगे तो आपको उससे समझने के लिए मेरी व्याख्या क्या आवशक्ता नहीं होगी जैगुरु विश्वामित्र जैगुरु अशिष्ट अध्याय चार वो नगर जहां दिव्य प्रकाश चमकता है राजकुमार सुर्पदमन आश्यरेचिके भगीरत ने भगीरत शिव की ओर मुड़ा नील कंठ ने सिर हिला कर अनुमती दी आयोध्या के राजकुमार सियमंतक की ओर मुड़े राजकुमार सुर्पदमन को अंदर आने दिया जाए कुछी छणो बाद ही एक जोशीला विक्तित तेजी से अंदर आया लंबे कद सुगटित शरीर और सामले रंग वाले सुर्पदमन की तेल से चिकनी मोटी मोटी मोचे थी जो किनारे पर उम्ठी हुई थी उसके बाल खूप सहेजे हुए लंबे थे और अतिव्याई फिर भी रुचिकर मुकुट के नीचे सुगरता से वेवस्थित थे शुएत अंगवस्तरम के साथ उस प्रणाम किया प्रभु भारत में अंतता आपकी उपस्थिती बड़े सम्मान की बात है आश्चरे चकित शिव में सहज बोथ था कि वो पीछे ना हटे अनिथा आवश्षी इसे अनादर के रूप में देखा जाता उसने सुर्पदमन को आशिरवात दिया आईश्मान भव प्रणर डाला गया हो भागीरत मुस्कुराया और उससे सहमती जताते हुए अपना सिर हिलाया मैंने आपके भाई के बारे में सुना शिव ने कहा कृपिया मेरी सम्वेदना स्विकार करें उस सम्वेदना को स्विकारते हुए सुर्पदमन ने कुछ नहीं कहा वो विनम्रत थोड़े हटी हैं कोई बात नहीं मैंने अभी तरक किसी को ऐसा कोई काराण भी नहीं दिया कि वे मेरे सम्मान कर सके सुर्पदमन आप उस बारे में बात क्यों नहीं करते जो आप करने के लिए आये हैं प्रभू मेरा मानना है कि आप से कोई बात छुपी नहीं है अपने भगीरत ने कहना प्रारंब किया शुर्पदमन ने अपने हाथ से चुप रहने का आग्रह किया मैं जानता हूं राजकुमार भगीरत शुर्पदमन ने कहा इस हत्या के संबंध में मेरे पास एक अलग सिध्धानत है सुर्पदमन ने अपनी कमर से बंधी हुई थैली खोली और ब्रंगा राज्य का एक सिक्का निकाला ये उसी सिक्के के समान था जो शिव ने उस नागा से प्राप्त किया था जिसे लोकाधीश कहा जाता था प्रभू सुर्पदमन ने कहा ये है जो मुझे अपने भाई के शरीर्ट के निकट मिला मेरा मानना है कि जब आप आयोध्या में थे तो आपको एक स्वर्ण मुद्रा मिली थी कै ये मुद्रा उसी की तरह है भगीरत ने सुर्पदमन को इस्तब्धो कर घूरा वो विचार कर रहा था कि सुर्पदमन को कैसे पता चला कि निलकंट को कुछ मिला था सुर्पदमन द्वारा गुप्तचरों का जाल बनाने वाली अफवाह अवश्य ही सत्य होनी चाहिए मगद की अत्यधिक अक्षम गुप्तचर व्यवस्था से सतंत्र एक तंत्र व्यवस्था शिव ने सुर्पदमन से वो मुद्रा ले ली गहनता से घूरते हुए उसका शरीर क्रोध से तन गया मुझे नहीं लगता कि वो घुनोना चुहा पकड़ा गया होगा शिव का प्रचन्द क्रोध और उसके वजन सुन सुर्पदमन हत्प्रब्द रह गया नहीं प्रभू, खेद है कि ऐसा नहीं हुआ मुझे भै है कि वो उस बिल में दुबग गया जहां से आया था शिव ने वो मुद्रा सुर्पदमन को लोटा दी अब वो शान्त था सुर्पदमन भगीरत की और मुड़ा मुझे मातर इसकी पुष्टी की आवशकता थी राजकुमार मैं राजा को बताऊंगा कि मेरा भाई राजकुमार उग्रसेन एक नागा के हमले से मगत की रक्षा करते हुए वीरगती को प्राप्थ हुआ था मैं उन्हें ये भी बताऊंगा कि आयोध्या का इससे कोई लेना देना नहीं है मैं निश्ची तुरुप से कह सकता हूँ कि आप भी चंदरवंशी राज संग के दो स्तंभों के मद्य अनावश्रक युद्ध नहीं चाहते होंगे विशेशकर अभी नहीं जब हमें सूरिवंशियों के हाथो अत्यदिक छती पहुँची हो अंतिम टिपड़ी उभास उड़ाने वाली थी धर्म खेत में मेलुहा के विरुद्ध युद्ध में अपने नेतरत्व के कारण आयोध्या ने चंदरवंशीयों के मद्य अपनी साख हो दी थी आपके कथन ने मेरी गहन्च चिंता को कम किया है राजकुमार भगीरत ने कहा मैं मगद के प्रती आयोध्या के मित्रवत मंतवे का विश्वास दिलाता हूँ और कृप्रिया मुझे अनुवती दे कि मैं आपके भाई की असमे मृत्यों पर आयोध्या की और से अधिकारी कृप से सहानभूती प्रकट कर सको प्रभू मैं समझ सकता हूँ कि आपको भी नागा से हिसाब चुकाना है मैं आपसे प्रातना करता हूँ कि जब इस विशेश दानव से युद्ध हो तो मुझे आपकी सेवा करने का आउसर अवश्य दे शिव ने सुरुपदमन को आश्यर से तेवरी चड़ा कर देखा राशकुमार ने अभी तक ऐसा संकेत नहीं दिया था कि उसे अपने भाई से प्रेम था या वो उसकी मृत्य का बदला लेना चाहता था प्रभू चाहे वो जैसा भी था वो मेरा भाई था उसके रखते का प्रतिशोद मुझे अवश्य लिना चाहिए सुरुपदमन ने कहा उस नागा ने मेरे भी भाई के हत्या की है सुरुपदमन शिव ने मेलुहा के प्रमुख वैग्यानिक ब्रहस्पति का संदर्ब देते हुए कहा जो उसके भाई समान था जब बुचित समय आएगा तो मैं आपको युद्ध करने के लिए अवश्य बूलाओंगा शिव का उन्याई दल्स शांतिपूरवक मगद से बाहर निकल गया अन्यने ग्रो अर्थात मेलुहा एवं सुधीब से भी ने जहां शिव का जाना हुआ यहां उसकी बिदाई के लिए किसी समारों का आयोजन नहीं किया गया था अधिकतर मगद वासियों से उसका आना और दोनों ही गोपनी रखा गया था हाला कि सुरुपतबन मगद राजी के बंदरगा पर गुपत रुप से निलकंट के प्रस्थान पर उन्हें नमस्ते करने के लिए आया था जल्यान मेलुहा के काफिले की माने बनावाट में चल पड़ा था मुख्य जल्यान जिसमें निलकं रिका- उस जल्यान के थी जो सबसे आगे चल रहा था वह समस्ते काफिले का गतिने लिएंतरत था उसे इतना द्हिमा चलना था ताकि वो निलकंट के जल्यान की सुरक्षा सुनिश्चित कर सके लेकिन योडिया जल्यान को मारग देकर भष निकलने का वस्रपदान कर सके वो अग्रणी जल्यान एक चिंद्रवंशी कप्तान के नेतरत्व में था जो बड़े ही अजब धंग से किसी अनाडी सा कारे कर रहा था संभावताया अपने जल्यान की शक्त दिखाने के लिए वो उन्मत गती से बढ़ता जा रहा था इसके कारण नेतरत्व जल्यान एवं शिव के जल्यान के मद्ध दूरी बढ़ती जा रही थी परवतेश्वर को नेतरत्व नौका के कप्तान को साफधान करने एवं उसे धीमा करने के लिए जल्यान की सीटी को लगातार बजाना पड़ रहा था उसकी अपुशल्ता से ठपकर परवतेश्वर ने निर्ने लिया कि वो नेतरत्व नौका में ही यात्रा करेगा ताकि वो इस चंद्रवन्शी को नौकी इस रक्षा बनावट के आधार्वु सिद्धान सीखा सके अपने काम की महत्ता को समझते हुए परवतेश्वर तब व्यथित हो गया जब आनन्दमई ने अवरणी है कारण से निर्ने लिया कि वो भी उस नेतरत्व नौका में ही यात्रा करेगी हम लोग इतने धीमे क्यों चल रहे हैं आनन्दमई ने पूछा जल्यान के अगर भाग के जंगले से परवतेश्वर मुडा दबे पाउं उसका अपनी बगल तकाना इसका आनन्दमई को भान नहीं हुआ वो जंगल की ओर अपनी पीठ के खड़ी थी और हलके से कोहनी जंगले पर टिकाई हुई थी उसकी एक केड़ी जंगले के सबसे नीचे वाले खंड पर रखी हुई थी ऐसी मुद्र से पहले से ही छोटी उसकी धोती दाहिने पैर पर और उची उट गई थी वक्षिस्तल भी खिचकर उतेज़े के स्थिती में आ गय थे परवतेश्वर किसी कारण से असुधा महसूस करता हुआ कुछ समझ नहीं पाया और थोड़ा पीछे की और हड़ गया ये एक नौकी सुरक्षा बनावट है राजकुमारी परवतेश्वर ने बड़ी मेहनत से बताया जैसे किसी ऐसे बच्चे को जटिल गडित समझा रहा हो जो समझने के लिए तयार ना हो आपको ये समझाने के लिए मेरा पुरा जीवन भी कम पड़ेगा कि आप मुझ से अपने साथ पुरा जीवन बिताने के लिए कह रहे हैं अरे बुड़े धाना वापना प्रवतेश्वर शर्म से लाल हो गया ऐसा है आनंद महीं ने कहना जारी रखा आपको कुछ बहुत ही मौलिक बाते बताने में निश्ची तरुप से मुझे अपना पूरा जीवन नहीं लगेगा हमारी नेतरत नौका को सीमा से अधिक धीमा करने के बजाए हम इस नौका को मुखे जल्यान से एक उजित लंबाई वली रस्टी से बांग सकते हैं उसके बाद पीछे एक सैनी को निउक्त कर सकते हैं जो हमें संकेत देता रहा है यदि कभी भी वो रस्टी जल में डूपती है तो उसका आर्थ होगा कि नितरत नौका धीमी है और उसे गती बढ़ानी चाहिए और यदि रसी तन जाती है तो सैनी को संकेत देना चाहिए कि नितरत नौका को धीमा किया जाए आनंद मही ने अपने बालों को सतर करने के लिए हाथ से समारा इससे आपकी यात्रा में लगने वाले समय में बचचत होगी और मुझे इस बेतु की चोटी सी नौका से मुक्ति पा काशी के महल जैसे आरामदाय किस्तल में रहने का अवसर मिलेगा परवदेश्वर उसकी चतुराई भरे सुझाव से चकित हुआ खोती सुंधर विचार मैं अभी कप्तान को बताता हूँ कि वो इस सिचार का पालन करे आनन्द मैं ने आगे बढ़कर अपने कोमल हाथों से परवदेश्वर को पकड़ा और पीछे के और खीच लिया इतनी भी जल्दी क्या है पर्व कुछ छणों से कोई अंतर नहीं पड़ेगा थोड़ी दिल मुझसे बात कीजिए अपने नाम को तोड़ने मरोडे और आनन्द मैं का अपनी भुजा पर ऐसी हटी पकड़ पर प्रवदेश्वर शर्म से सुर्क हो गया उसने नीचे उसके हाथों की और देखा आनन्द मैं ने तेवरी चड़ाई और अपना हाथ वापस खीच लिया कि गंदे नहीं है सेनपती मेरा ततपर ये नहीं था राजकुमारी तो फिर क्या था आनन्द मैं ने पूचा उसका स्वर्थ थोड़ा रूखा था मैं किसी इस्त्री को चूँ नहीं सकता राजकुमारी विशेश कर आपको मैंने आजीवन ब्रह्मचरे का व्रत लिया है आनन्द मैं हक्की भक्की रह गई वो परवतेश्वर को ऐसे गूर रही थी जैसे वो किसी दूसरे ग्रह का प्राणी हो रुकिये आप ये बता रहे हैं कि आप 180 साल के कुवारे हैं परवतेश्वर इस अनुचित वारतालाप पर पुरी तरह से खीज उठा वो मुड़ा और वहां से तेजी से निकल गया आनन्द मैं खिलखिला कर हस्ती हुई दोहरी हो गई विश्वदिम्ने ने दबे पाउँ चलने की आहट सुनी उसने ततकाल ही तलवार निकाली और अपनी पल्टन को भी वैसा करने की आदेश दिये राजकुमार उग्रिसेन और उसकी पल्टन के साथ मुणभेड के बाद उनकी पल्टन मगद के दक्षर में और घने छेतरों के ओर चली गई थी वो नागा गंभी रूप से घायल था और इस विस्तिती में नहीं था कि अधिक दूर तक या तरक कर सके उस नागा के जीवन को बिना जोखी में डाले वे जितनी तेजी से चल सकते थे चल रहे थे क्योंकि अपने राजकुमार के हत्यारों को ढूंड निकालने के लिए मगद के सैनिक चप्पे चप्पे की खाक चान रहे थे अपनी तलवार नीची करो जडबुदी एक शक्तिशाली महिला आवाज फसफसाई यदि मुझे तुम्हारी हत्या ही करनी होती तो जब तक तुम अपनी तलवार निकाल पाते उससे पहले ही मैं अपना काम कर चुकी होती विशुदम ने उस रुखी फसफसाट को पहचान नहीं पाया संभवत या लंबी यात्रा के ठकान ने या शीतकाल की ठंड ने आवाज को रूखा बना दिया था लेकिन उसने इस लहजे को अवश्य पहचान लिया था उसने ततकाल ही अपनी तलवार नीचे कर लिया और सिर जुका लिया चुपचाक अपने अश्व को आगे बढ़ाते हुए नागाओ की रानी रक्षों के पीछे जे प्रकट हुई उसके पीछे उसके विश्वासी प्रधानमंत्रिकर कोटक और सर्वोत्तम पचास अंगरक्षकों का दल था मैंने तुम्हे एक सरल सा कारिमातर सौपा था रानी ने फुपकार कर कहा क्या तुम अपने सौमी की सुरक्षा तक नहीं कर सकते क्या ये काम इतना कठिन है देवी हडबढाया हुआ विश्वदम ने फुसपुसाया परिस्तिती अचानक ही नियंतर से बकवास बंद करो अश्वी की लगाम को एक सैने की और उच्छालते हुए रानी ने जलती हुई नजरों से उसे देखा और साफ किये हुए जंगल में उस इस्थान के और बढ़ गई जहां कपड़े का एक तंबू गड़ा हुआ था वो उस तंग मुड़े तुड़े से तंबू में घुसी और अपना मुखोटा उतार लिया सूखी घास की शया पर लोका धीश यानि उसका भांजा लेटा हुआ था पट्टियों से उसका शरीर ढखा हुआ था उसका शरीर शितिल और कमजोर था रानी ने अपने भांजे को चिंतित द्रश्टी से देखा उसके स्वर में समवेदना थी क्याब हम आदिवासियों के भी मित्र हो गए है उस नागा ने अपनी आखे खोली और मुस्कुराया वो दीमे से फुस्पुसाया नहीं महरानी फिर परमात्मा के लिए मुझे ये बताओ कि किसी जंगल वासी की रक्षा करने के लिए तुम अपना जीवन क्यो संकट में डालते हो तुम मेरी पीड़ा क्यों बढ़ाते हो क्या वे मेरे भागे में पहले से ही परियाप्त नहीं है मुझे च्छामा करो मुसी लेकिन क्या मैंने आपके सबसे बड़े तनाव का निप्टारा नहीं किया हाँ तुम ने किया है और इसी एक मातर कारण से मैं इतनी दूर सेुम्हारे लिए आई हूँ तुमने सभी नागाओं के भगते अर्जित कर ली है लेकिन तुम्हारा कार्य अभी पूरा नहीं हुआ है तुम्हें अभी और बहुत से कार्य करने है और किसी बिग्डैल राजवन्शी को रोकना चुकि तुम समझते हो कि वो गलत है ये कार उस सूची में कोई प्रात्मिता नहीं रखता ये देश ऐसे घिनोने राजवन्शीों से भरा पड़ा है जो अपने ही लोगों पर अत्याचार करते हैं क्या तुम ऐसे प्रतेग वेक् की दौड के लिए करना चाहता था रानी ने गहरी सास ली ऐसा हर जगा होता है ऐसा हजारों बच्चों के साथ होता है ये बेलों की लड़ाई एक व्यसंकारी बिमारी है तुम कितने लोगों को रोकोगे लेकिन वो वही नहीं रुक रहा था वो नागा फुस पुसाया वो कि वो अपने बच्चे की रक्षा करना चाहती थी रानी का शरीर तंग गया शीगरी वो क्रोध से तमतमा उठी वैसी माताए कम ही होती है विरल भाववेश के साथ उस नागा ने फुस पुसा कर कहा उन्हें सु रक्षा क्या वशकता है बहुत हो गया कितनी बार मैंने तु कर रहे हैं हम घर जा रहे हैं तैयारी करो लोका दीश ऐसी इस्तिति में नहीं ता के यात्रा कर सके करकोटा के जहांता था लेकिन महरानी रानी ने जिस प्रिचलदता से उसे घुरा करकोटाय बोलते बीच में ही शीव का काफिला जब काशी के निकट पहुचा वो नगर जहां दिवी प्रकाश चमकता है तो उसे यात्रा करते हुए तीन सप्ता से अधिक हो चला था पवित्र रदी गंगा के चित्ता कर्शब मोड पर वो नगर इस्थित था नदी ने फिर पूर्व दिशा के और बहने के पहले अलसाय से उत्तर दिशा की ओर से एक घुमावदार मार्ग अपनाया था यदि आकाश से देखा जाये तो ये घुमावदार मोड नवचंदर के प्रतीक के समान दिखाई देता था जो संग्योंग से चंदरवंशियों का राजिसी चिन्न में था इसलिए स्वधी पास प्रशी के राजपरिवार में इसी कारण पूर्वी दिशावाली समस्त भूमी खरीद ले थी ताकि कोई गलती से भी इश्वर के प्रचंड क्रोध का भागी ना बने जैसे जैसे शिव का जल्यान उस प्रसिद्ध असी घाट की और बढ़ता जा रहा था जो संब्रद नग कर हलके से चूमते हुए कसकर अपने सीने से लगाते हुए कहा कोई तो कारण है जो यहां घर जैसे अनुभूती हो रही है यह वो इस्थल है जहां हमारी संतान को जन्म लेना चाहिए सती ने भी मुस्करा कर प्रतियुत्तर दिया हां यही वो इस्थल होगा उतनी दूर से भगीरत देख पा रहा था कि आयोध्या के कुलिन काशी के भदर जनों से धका मुकी कर रहे थे वे अपनी स्वागत मशालों को उपर उठाने का प्रयास कर रहे थे जबकि अपने सहायकों को उनकी पारिवारिक पताकाओं को उचाना पकड़ने के लिए जड़क रहे थे व भी कहानी है प्रभू भगीरत ने कहा मेरे पास समय ही समय है मुझे पूरी कहानी बताएं क्योंकि भारत देश में मैंने ये सबसे विचित्र दृष्य देखा है बात ऐसी है प्रभू की ये कहानी 80 घाट से प्लारम होती है जहां हम रुकने वाले हैं इस घाट का यह वद मात्र एक दिन में हुए थे प्रभू राम दया करें है रान सती ने कहा वे अभागे कौन थे वे लोग अभागे नहीं थे देवी भागीरत ने कहा वे लोग इतिहास के सबसे बड़े अपरादी थे युद्ध अपराद के लिए असुर राजवश के 80 सदस्यों को प्र प्रभू रुद्र ने किया था उनके महातपूर नेताओं के अनुपस्थिति में देवों के विरुद असुरों का विद्रो असफल हो गया था किसने कहा कि असुर बुरे थे और उसके बाद बहुत विचित्र घटा उसके कुछ दिनों बाद ही प्रभू रुद्र ने हिंस और यदि कोई देवी अस्तर का प्रियोग करता है तो वे उस वेक्ती की साथ पुच्टों तक का सरवनाश कर देंगे। देवी अस्तरों पर प्रभु रुद्र के आदेश के बारे में मुझे पता है। सती ने कहा क्योंकि मेलुहावासी महादेव के देवी अस्त्रों के प्रतिबंद के बारे में भी जानते थे लेकिन इसके पीछे की कहानी नहीं जानती किस कारान से उन्होंने या आदेश दिया था मैं ये नहीं जानता देवी, भगीरत ने कहा, मैं जानता हूँ, शिव को ध्यान आया, ये वो छण रहा होगा जब प्रभुरुद्र ने अनुभव किया होगा कि असुर बुरे नहीं थे, वे मात्र भिन्न थे, आवश्रि गलानी का दंश उन्हें चुपा होगा, लेकिन कहान कभी नहीं, और इसे स्थल को सम्मान देना चाहिए, उन्होंने ये भी कहा था कि यदे असी घाट और काशी में अंतिम संसकार किया जाता है, तो बड़े से बड़े पापी को भी छमादान और उनकी मुक्तिकले मारदर्शन मिलेगा, मनुरंजक, सती ने कहा, काशी के राज लोगों की ये आस्था बन गई कि ये वो इस थल है जो आत्मा की मुक्तिक अद्वार है, इसे अत्यधिक संख्या में लोग अपने जीवन के अंतिम दिनों में यहां आकर रहने लगे थे, इस लगू असी घाट में उतनी बड़ी संख्या में मृतिकों की अंतेष्टी करव पाना असंभव था, अता असी घाट पर अंतेष्टी कर्म बंद कर दिया गया और नगर ने एक अन्य घाट को अंतेष्टी कर्म के लिए तयार कर लिया गया, जिसका नाम है मनी करनिका, जो एक विशालकाय शवदाहग रह है, लेकिन इसका इससे क्या लिना देना है कि यहा कभी भी नश्ट हो यह राजी संग के युद्धों से यह किसी भी प्रकार से प्रभावित हो, इसके अत्रिक्त काशी के राजाओं ने प्रगुरुद्र के अहिंसा के आदेश का पालन किया, क्योंकि उनका विश्वास था कि यही तर्क सम्मत निश्कर्ष हो सकता था, उन्होंने आध्यात्मी परिवेश बनाने के लिए सभी सड़कों के किनारे अनेक बड़े-बड़े मंद्रों का निर्माल करवाया, तो क्या काशी पर हमला नहीं हुआ और उसे जीता नहीं गया, इसके विप्रीत प्रभु, भगीरत ने आगे कहा, प्रभु रुद्र के सि पाने लगे, व्यापारी समझ गये कि व्यवसाय करने के लिए ये सबसे सुरक्षित इस्थल्द है, शांति एवं सदीव समराजे में किसी भी राजे से गुटनिर पेक्ष्टा ने काशी को वास्तों में इस थिरता के कारण एक सुखदायक स्थान बना दिया, क्या इसी कार कट रूप से वे लोग ऐसे हैं जिनके साथ रहना कठिन है, काशी एक सर्वदेशिक नगरी है, जहां किसी पर भी अपनी जीवन शेली परिवर्तित करने के लिए दबाव नहीं डाला जाता, लेकिन ब्रंगा वाले अपना एक छेतर चाहते थे क्योंकि उनके कुछ वाहे फैली थी कि परिस्थितियां इतनी बिगड़ गई थी कि काशी नरेश ब्रंगा वास्यों के निश्कासन का आदेश देने वाले थे, फिर उसके बाद क्या हुआ, शिव ने पूचा, सोने की धातों ने वो कर दिखाया जो सुआश्य नहीं कर सका, ब्रंगा राज अपने ही देश को छोड़ दिया हो, मैं नहीं जानता प्रंगो, मेरे विचार से हम इसे ब्रंगा वालों की एक विशिष्ट गुड़ के रूप में देख सकते हैं, असी घाट पर जल्यान धीरे से किनारे लग गया और शिव ने उनके स्वागत के लिए वहाँ जमा हुए जनसाधारान की ओड़ देखा, परवतेश्वर पहले ही उस स्थल की विवस्था में जुड़ चुका था, जहां से शिव को नीचे उतरना था, उसने देखा कि दरफो को कुछ दूरी पर नंदी और विर्भतर को आदेश दे रहा था, काशी के पुलिस प्रमों की खोज में भगेरत पहले ही गलियारे में उतर चुका था, सती ने शिव को हलके से थटा पाया, वो उसे देखने के लिए मुड़ा तो सती ने अपनी आँखों से बड़े हौले से संकेत किया, शिव ने उस दिशा में देखा जिदर सती ने संकेत किया था, उस अंगामे से कुछ दूर के समान में पूरी तरह से जुक कर अभिवादन किया, सती उस दूरी से निश्चित तौर पर नहीं कह सकती थी, लेकिन उसे ऐसा प्रतीत हुआ कि राजा की आँखों में आसू थे, अध्याए पांच, एक छोटी गल्ती, सती ने नींद से जगाने के लिए धीमे से चुमा तो शिव बुदबुदाया, उसने सती के मुग को अपने हाथों से बड़ी कोमलता से थामा, या तो मेरी आखे मुझे ब्रम में डाल रही है, या फिर तुम सच मुझ दिन प्रती दिन सुंदर होती जा रही हो, अपने पेट को सहलाते हुए सती मुस्कुराई, इतनी सुब किया है कि जलपान हमारे कख्ष में ही भेज दिया जाए, आहा, अंतता तुमने मेरे तरीकों को सीखना प्रारंब कर ही दिया, शिव व्यवस्थित एवं सिष्टता से भोजन कख्ष में एकत्र हो भोजन करने से सदा ही घ्रणा करता था, जैसा कि सदी को भाता था, जब शि भीर भरी काशी नगरे से भिन वो मार्ग कापी चोड़ा था, जिसमें छैरत एक साथ चल सकते थे, उस मार्ग के दोनों और व्रक्षों का आसाधरन प्राचुर्य था, ऐसा प्रतीत होता था जैसे वहां भारती उप महादीब की समस्त प्रकार की वनस्पतियों का अस्तित् मंशी को ये कहना बहुत भाता था कि काशी के इस पवित्र स्थल पर लगभग सभी भारती इश्वरों के आवास थे, और निस संधे ये विश्वास इस सच्चाई पाराभारित था कि भारती तीन करोर से भी अधिक देवी देवताओं की पूजा करते थे, लेकिन कोई भी प्रसिद्र देवी देताओं के मंदिर इस पवित्र स्थल पर स्थापित थे और जो सबसे अधिक भावे मंदिर था, वो सबसे प्रशंसित महान महादेव प्रभुरुद्र को समर्पित था, यही वो मंदिर था जिसे सदी अपलक निहार रही थी, यह मंदिर ब्रह्म घाट के निकट निर्मित किया गया था पौरानिक कथाओं में ऐसा प्रमार मिलता है कि प्रभु रुद्र के जीवनकाल में ही देवों ने उनके li issues ना neighbor के निकट बना ली थी और वे इसे असी घाट के निकट बनाना चाहते थे जो प्रभु रुद्र के नियाय प्रदान करने का स्थल था लेकिन महान महादेव असुर संघारक ने आदेश दिया था कि उनका कोई भी समारक असी घाट के निकट ना बनाया जाए उनकी सरवादी गहन पंक्तिया थी यहां नहीं और कहीं भी लेकिन यहां नहीं किसी को भी यह समझ में नहीं आया था ऐसा क्यों था ल सती फुस फुसाई, हाँ, प्रभुरुद्र को नमन करता हुआ शिव सहमत हुआ, ओम रुद्राय नमाह, ओम रुद्राय नमाह, राजा अधितिग्व ने अच्छा किया जो पिछली रात हमें अकेला छोड़ दिया, असी घार पर उन आयोजनों के बाद हमें निश्चित ही व भूती होती है, चलिए जल्पान कर लेते हैं, सती ने कहा, मेरे विचार से हमें बहुत से कारे करने हैं, विशेश कर तुम नहीं, कानिनी ने पूछा, क्या उन्होंने सचमुछ है ऐसा कहा, यही शब्द थे, आनंदमई ने कहा, उन्होंने कहा कि वे किसी इस तरी को इस पर या फिर आप, दो, दैवी अपसरा से समानता करने पर आनंदमई की भौहे तन गई, मेरी छमा प्रातना सुईकार करे ने भी, तानिनी ने चहकते हुए कहा, आपकी तुलना में मेनका क्या है, आनंदमई हसी, लेकिन यह तो मेनका की चुनोती से कहीं अधिक चुनोती है रा मचारी हैं, मैं जानती हूँ, लेकिन जब कोई बस तो बहुत अधिक सुन्दर हो तो उसे प्राप्त करना आसान नहीं होता है, कैसा हो सकता है, कानिनी ने अपनी आखे संकुचित की, आप विजश्री प्राप्त करने से पूर्वी यू निराश ना हो राजकुमारी, अधानी बहुत ही सुन्दर है महराज, शिव ने कहा, सूरी ने दिन की अपनी यात्रा का तीसरा हिस्सा तैय कर लिया था, शिव काशी नरेश अथि ठिग्व के रिक्तिगत कक्ष में सती के साथ बैठा हुआ था, दरपकु नंदी और वीर्भंतर काशी के लठैत राजसी पहरदारों में सेयोग के दौर पर खाड़े थे, दरपकु के लिए ये रहे से था कि ये लठैत पहरदार कैसे राजपरिवार की सुरक्षा कर सकते थे, यदि कोई गंभीर हमला हो जाए तो, इसमद ये परवतेश्वर काशी के पुलिस प्रमुक के साथ यात्रा पर निकल ही नगर है प्रभू, जुक कर नमन करते हुए अतिथिग्वन ने कहा, शिव ने तियोरी चड़ाई, भगवान रुद्र ने अपना अधिक्तम समय काशी में ही बिदाया था, जिसे वे अपनाया हुआ आवास कहते थे, अतिथिग्वन ने द्याक्या की, पश्चिम में अप प्रतिग्या का सम्मान आज तक हम कर रहे हैं और आजीवन करते रहेंगे, हम तो भगवान रुद्र के उत्रादिकारियों के जन्मादिकार के मातर रखवाले हैं, शिव दीरे दीरे असाहज अनुभाव कर रहा था, अब जब भगवान रुद्र के उत्रादिकारी यहां है तो ये उचित समय है कि जब उन्हें सिंगासन ग्राण कर लेना चाहिए अथितिग्व ने कहना जारी रखा आपकी सेवा करने में मुझे गर्व होगा प्रभू आश्चर एवं क्रोध के मिलोजले प्रभाव से शिव का लगभग दम खुटने लगा ये सभी लोग पागल है नेक नियत है लेकिन पागल एक तो राजा बनने की मेरी कोई मंचा नहीं है महराज शिव मुस्कुराया दूसरी बात ये कि मैं निश्यत रोप से प्रभुरुद्र का उत्राधिकारी कहलाने की योगेदा नहीं रखता हूँ फिर आप एक अच्छे राजा हैं और मैं आपसे निवेदन करता हूँ कि आप प्रजा की सेवा करते रहें लेकिन प्रभु वैसे मैं कुछ निवेदन करने का इच्छु हूँ महराज शिव ने बीच में ही कहा वो अपने राजसी पूर व्रत पर चर्चा को जारी नहीं रखना चाहता था आप के लिए कुछ भी स्विकार है प्रभु पहली बात यह है कि मेरी पत्नी और मैं ये चाहते हैं कि हमारे बच्चे का जन्में यहीं हो हम इस दोरान आप पर अपने अतिती सत्कार का भार डाल रहे हैं प्रभु मीरा पूरा का पूरा मराज महल आपका है देवी सती और आप सवैव के लिए यहां निवास कर सकते हैं शिव धीमे से मस्कुराया नहीं मैं नहीं समझता कि हम इतनी लंबी अवधी के लिए यहां रुगेंगे साथ ही मैं आपके नगर में ब्रंगा के नेता से मिलना चाहता हूँ उसका नाम दिवोदास से प्रभू मैं निश्चित रुप से उसे आपकी सेवा में उपस्थित करूँगा उस अभागे कभीले के किसी अन्य सदसे बात करना बेकार ही है दिवोदास एक मातर विवेकी या सक्षम है जो दूसरों से बाते कर सकता है मेरा मानना है कि वो एक व्यापारी के आतरा पर गया है और आज राद तक उसे वापस आज़ना चाहिए मैं सुनिश्चित करूँगा कि उसे आपके समक्ष शीगरात शीगर उपस्थित किया जाए बहुत बड़िया ऐसा प्रतीत हो रहा है कि वहाँ पर एकत्रित भील नियंतर से बाहर जा रही है दर्पकू परवतेश्वर ने इशारे से बताया परवतेश्वर पवित्र मार्ग पर बनी उस उची वेधिका पर भगीरत द्रपको और काशी पुलिस प्रमुक का त्रातिया के साथ था ऐसा प्रतीत हो रहा था कि नीलकंट के एक जलाग पाने के लिए काशी नगर के दो लाक नागरिक वहाँ टूट पड़े थे और खेट की बात यह थी कि काशी पुलिस उस मिहीड का प्रबंदन करने में अप्रसिक्षित प्रतीत हो रही थी में लोग इतने विनमरते की लगता था कि गल्ती पुलिस वालों की हो सामानत तया उसका असर काशी के सब भी नागरिकों पर ही काम करता था लेकिन ऐसे आउसर जहां पर प्रतेइक विक्ती आगे आने और प्रबु को इस परश करनी की होड में था ऐसे में वहां सूर्वन्शियों जैसे द्रण हाथों के आवशिक्ता थी मैं इसे संभाल लोंगा सेनपती द्रपकु ने नीचे प्रतिक्षा कर रहे हैं नंदी को आदेश देने के लिए वेदिका से छलांग लगाते हुए का लेकिन वो बल प्रियोग बिल्कुल ना करें त्रातिया ने कहा वो जैसे परस्यती होगी उसी के अनुसार वेवहार करेगा त्रातिया पर्वतेश्वर ने चिड़कर कहा द्रपकु का आदेश सुनने के बार नंदी एक पल्टन के साथ उस दिशा में बढ़ गया द्रपकु को अपने कटे हुए हाथ की कुंदे का प्रियोग करते हुए आशर जनक फूर्ती के साथ वेदिका पर पुना चड़ गया पर्वतेश्वर ने सहमती में सिर हिलाया और शिव और उसके दल के सदस्यों को देखने के लिए मुड़ गया भीडों का नाम पुकार रही थी और शिव भीड में उपस्तित प्रतेइक विक्तिका बिनंदन सुईकार कर रहे थे सती का हाथ पकड़े चोड़ी मुसकान बिखेरते शिव धीरे धीरे टहलते हुए चले आ रहे थे सती की सहचरी कृतिका सती से कुछ कदम पीछे थी जबकि अथी थिख्व एक सच्चे भक्ति की निष्ठा से अपने परिवार एवं मंत्रियों संग पीछे पीछे चल रहे थे नायक तरात्या काशी का एक हड़ बढ़ाया हुआ पुलिस वाला विदिका के निकट चीकते हुए कुदा तरात्या ने उसकी और नीचे देखकर कहा कहो कावस ब्रंगाओं की बस्ती में दंगे आरंब होने वाले हैं मुझे बताओ की वास्तों में क्या हुआ है उन्होंने एक बार फिर से एक मोर की हत्या कर दी है लेकिन इस बार ये काम करते हुए उनके कुछ पडोसियों नोंने रंगे हातों पकड़ लिया इस पाप कवे प्रवतेश्वर ने पूछा ये ब्रंगाओं वाले हैं उन्हें पता है कि काशी में मोरो को मारना प्रतिबंदी थे क्यों कि वह भगवान रोदर के सबसे पसंदीदा पक्षियों में से एक है एक व्यापक मानेता है कि वह अपनी बस्ती में किसी विचितर अनुष्ठान मे मोर की बली देते हैं अब जब वे रंगे हाथों पकड़े गए हैं तो उन्हें सबक सिखाया जाएगा आप अपने कुछ आत्मियों को दंगे को सवापते करने के लिए क्यों नहीं भेज़ देते तरात्या ने प्रवतेश्वर को विजियतर धंग से देखा कुछ बाते कुछ समय पूर भी अहिंसा के गुलों का परचार कर रहा था यदि उन्होंने कोई अपराद किया है तो उन्हें आपके नयायाले द्वारा दंडित किया जाना चाहिए आपके नागरिकों को दंगा करने और उन निर्दोशों को चोट पहुचाने का कोई अर्धिकार नहीं है जिनका संभावताया उस पक्षी के प्राण लेने से कोई संबंध भी नहीं हो उनमें कुछ निर्दोश भी हो तो इससे कोई अंतर नहीं पड़ता यदि इस नगर को ब्रंगा वाले एवं उसके अमंगल कारी तरीकों से मुक्ति मिल जाती है तो इतनी चोटी आहोती दिन परवतेश्वर ने कहा सुनिशित करें कि जैसे ही प्रभू विश्वनात मंदिर पहुचे भीन छड़ जाए राजकुमार भगीरत क्या आप मेरे साथ आएंगे मुझे सहायता क्या आवशक्ता होगी क्योंकि मैं चंद्रवंशी रित्रिवाजों को नहीं जानता ये मेरी ल जा रहा हो तो उसे देखना और कुछ ना करना उतना ही बुरा है जितना की वह पाप करना सेना पती आपका ही कारे करने जा रहे हैं आपको तो उसके लिए क्रतिग्यता ग्यापित करनी चाहिए परवतेश्वर एवं भगीरत कावस के साथ शीकरता से उस वेदिका से नीचे उत्रे उन्होंने वीरबद्र को आदेश दिया कि वह सौ साइनिकों के साथ उनके पीछे आया और वे ब्रंगाओं की बस्ती की और तुरंत कूच कर गए ये तो कठिन है और जटिल भी भागीरत ने कहा वे ब्रंगाओं की बस्ती के सामने पहुच चुके थे श्राणार्थिय एवं विश्वनात मंदिर में राजमहल के अलावा कोई अन्य अवसरों से बड़े नहीं थे आवास के चारों और बाग बगीचे थे जो रूची पूर्ण भूद रशे वाले एवं रूड़ वादे ढंग के एक सामान थे ये विचितर रूप से लगवं मगद के नरसिंग का प्रारम हो गया वितंग रास्ते उस नगर परिसर की और चले गए जहां अयोध्या मगद प्रियाग और चंदरवंशी राज संगह के अन्य हिस्सों से आयश ररार्थियों की बहुलता थी बहुती कम लोग इस बात को जानते थी कि अपने देश के अत्यदिक अनुशासित जीवन शैली एवं अपने बच्चों को उस मैका में दिये जाने के भाय से मिलूहावासी भी काशी में श्रणार्थी बने हुए थे अपने बच्चों को अपनी आखों के सामने बड़े होते देखने के आनंद के लिए विचंदरवंशी शैली की अवैवस्था को जहिल रहे थे मैं निश्चित तोर पर कह सकता हूँ कि ये उनकी प्रथाओं के प्रतिक रोध मात्र नहीं है काशी के जन साधाराण एवं ब्रंगा वालों की जिवन शैली के मूलबूतर अंतर को समझाते हुए वीर्भद्र ने कहा उनकी सम्रध्धी की प्रति इर्ष्या ने भी ब्रंगा वालों के विरुद इस ग्रणा को उत्पनी किया होगा पर्वतेश्योर परिस्थिती का आकलन कर रहा था उसकी ओर मुर्णे से पहले भगेरत ने सहमती में सिर्ह लाया आप क्या सोचते हैं सेना पती सुरक्षात्मक दरश्टी से वो इस्थल आपदाकारी था ब्रंगा लोग एक और तुकुए दूसरी और खाई के नियम से घीरे हुए थे चारो और से लोग उनके प्रतिशत प्रूता भूण भावनाओं से उत्प्रोत थे भीर भाड़ भरी गलियों से होते हुए सगन जनसंके वाला ये छेदर ब्रंगा वालों की बस्ती की और चला जाता था वहां से निकल भागना असंभा भी था उन संगरी गलियों में भी वे आसानी से घीरे जा सकते थे वे बागान भ्रंगा वालों को कुछ रक्षा अवश्य ब्रदान करते थे क्योंकि हमलावर भीर को भ्रंगा वालों की आवास तक पहुशने की से पहले उस खुले स्थान से अवश्य गुजरना पड़ता था जिसमें कम से कम एक मिनट का समय लगी जाता था संभवतेया काशी में अपनी स्थिति का आकलन करते हुए भैक के कराण ब्रंगा लोगों ने अपने अपने कमरों की छटों पर पत्थरों के धेर रख्या हुए थे उस उचाई से फेके जाने पर वे पत्थर प्रिछे पास्त्रों की तरह कारे करने और गंभी रूप से घायल करने में सक्षम थे यहां तक कि यदिवे शरीर के सम्वेदन शील हिस्सों पर लगे तो प्रणगा तक भी सिद हो सकते थे इस बीच काशी की भीर ने उनके घीरे आहाते में कुटे छोड़ दिये जिने ब्रंगा लोग गंदा मानकर घ्रणा करते थे उन्हें पता था कि उन पश्वों को भंगाने के लिए ब्रंगा वाले पत्रों से बार करेंगे पर्वतेश्वर ने अनुभा कर लिया थे कि इस ठकाव लड़ाई में मातर कुछी समय की बात है ब्रंगा वालों के पत्थरों के लिए समाप्त होने वाले थे और पत्थर समाप्त होते हैं उन्हें सीधी लड़ाई करनी ही पड़ेगी उनके शत्रो रसोई घर में काम आने वाले चाको और कपड़े धोने वाले डंडो से लायस थे साथ ही उनके संख्या ब्रंगा वालों की तुल्ला में एक पर सो के बराबर थी ऐसे में उनके बचने की संभावना बहुत ही कम थी ये सब ब्रंगा वालों के लिए कुछ अच्छा नहीं लग रहा परवत इश्वा ने कहा क्या काशी की भील को मना कर सकते हैं मैंने पहले ही प्रियास कर लिया है सेनपती भगीरत ने कहा वे नहीं सुनेंगे उनका मानना है कि ब्रंगा वाले अपने स्वर्णी के दम पर नयायले को खरीद लेगे संभवतिया ये सच है काशी का सिनपती कावस चुपके से अपना जुकाव प्रकट करते हुए बुदुदाया महगीरत कावस की और मुड़ा तो वो तत्काल ही डरकर घबरा गया इस प्रकार का वैभार करना चाहिए क्या प्रभु रूद्र ने ऐसा किया होगा नहीं राजकुमार नहीं तो फिर हमें इसका समधान बताए उन्हें घेरे हुए काशी के पीछे नहीं हटेगा जब तक ब्रंगा वाले किसी ना किसी प्रकार से दंडियत नहीं किये कोई हम यह कैसे सुनिश्चित कर सकते हैं मैं नहीं जानता और यदि सुर्वंशी उन पर आकरमण कर दें तो प्रवतेश्वर ने पूछा इस प्रभावी लेकिन नैतिक रूप से विवादित समधान पर वो स्वयम इस्तब्द था मागीरत तकाल मुस्क्राया लेकिन वो सम उचित नहीं है लेकिन कभी-कभी गंभीर गलती को रोकने के लिए चोटी सी गलती करना ही एक मात रूपाय रहे जाता है मुझे इसका पूरा उत्तरदायत व लेना होगा और परमात्मा को उत्तर देना होगा भगीरत हलके से मुस्कुराया परवतेश्वर के चित्त में कु यदि वे अपने हथिहार डाल देंगे तो उन्हें नयाय मिलेगा वो सूर्यवंश्यों के इस नयाय की आशामत प्रतिक्षा करने लगे परवतेश्वर ने अपने सामने सूर्यवंश्यों को एकत्रित किया मिलू हावासियों अपनी तलवार का प्रयोग मत करना इन लाठिय को प्रियोग करो उनके सिर्चोड शरीर के अन्य अंगों पर चोट करो अपनी धाल को सकती से कच्छुए की बनावट में रखो उस चाहिए से पत्थर प्राणगा तक सिध्ध हो सकते हैं सुरवंच्यों ने अपने सेनपती को एक टक देखा यही एक तरीका है जिससे ब्रंग के बागान के और कूच किया तो पत्थरों की ओला वरिष्टी होने लगी अपनी धालों से वे पूरते हैं सुरक्षित रहे थे और लेकिन धीमे धीमे निशित गती से वे उसी भवन के प्रवेश द्वार के और बढ़ते जा रहे थे सहज रूप से प्रवेश द्वार को यहां तोड़ना पड़ा और रुतेश्वर ने सैनिकों को दूरी पंक्ती में भवन के में प्रवेश करने का अदेश दिया धालों को बाएं एवम दाय रखा गया ताकि हमले से बचाओ हो सके उससे सोचा था कि भवन के अंदर पत्रों का प्रयोग नहीं हो सकता यहीं प सौ मीटर की विशालकाई उचाई वाला था बलकि उद्भवन की सरलता इतनी जबर्दस्ती थी कि अचंबित कर देती थी प्रबुरुद्र की धर्ती वाली एक समान शैली में एक खुला उध्यान बना हुआ था जिससे होकर पवित्र मार्ग से मंदिर को प्रवेश मिल रहा था वेदिका पर उपर जाने के लिए सो सीडिया बनाई गई थी जो भग्तगर वेदिका के उपर पहुचेंगे वे मंदिर के शिखर को देकर हैरान रह जाएंगे जो पुना लाल बलवा पत्रका बना हुआ था और असंभवे असी मीटर रूचा था वेदिका के समान ही मु मूर्ती थी दुर्जे प्रभूरुद्र की पौराणी गाथाओं में ऐसा वर्णन मिला था कि प्रभूरुद्र अधिकतर अकेले ही कारी किया करते थे उनके कोई ग्यात्मित्र नहीं थे जिनकी कथाय मंद्रों की दिवार पर भित्तिचित्रों के रूप में अमर की जाती उनका कोई क्रपापातर भाक्त भी नहीं था जिसकी मूर्ती उनके चर्णों पर बनाई जाती प्रभूरुद्र की एक मात्र संगिनी जिसकी वे सुनते थे वो थी देवी मोहिनी इसलिए क्रतिका को ये कुछ जचा नहीं कि उस प्रसिद सौंदरी को मूर्ती स्वरुप नहीं गया था देवी मोहिनी की मूर्ती यहां कैसे नहीं है क्रतिका अतितिक्व के एक सहायक से पुस्पसा कर बोली आप प्रभू की कहानी अच्छी तर से जानती है उस सहायक ने उत्तर दिया आएं वो क्रतिका को उस पवित्र इस्थल की दूसरी ओर ले गई क्रतिका को पश्चर हुआ जब उस ने देखा कि उस पवित्र इस्थल का एक और प्रवेश द्वार था जो पीछे की ओर से बना हुआ था कोई भगत उस प्रवेश द्वार से अंदर आता तो वो देवी मोहिनी की मूर्ती देख सकता था ऐसा कहा जाता था कि देवी मोहिनी समस्त इति संगी और घातक थी कृतिका मुस्कुराई यह उप्युक्त प्रतीत हो रहा था कि देवी मोहिनी एवं प्रभुरुद्र की मूर्तिया पीट से पीट सताय हुए बनी हुई थी उनके संबंद जटिलता के परिचायक थे यूगल होकर भी बहुत भी भेन दरश्टी को रखने वाले कृतिका ने देवी मोहिनी को शाष्टांग प्रणाम किया जब कि कुछ लोगों ने विश्टूं के रूप में सम्मानित करने से इंकार कर दिया था लेकिन कृतिका उन अधिसंख्यूकों में से थी जो एमानती थी कि देवी मोहिनी अच्छाई की प्रचारा को पाद मूट के पास था इस पश्चतया शिल्पकार इस बात का महत्व दर्शाना चाहता था वैसे तो इतिहास के सबसे भायाना की उधाने हिंसा त्याग देती लेकिन उनके बनाए नियमों को तोड़ने का साहस करने वालों को पार्ट पढ़ाने के लिए उनकी तलवार उनके जनत से गुंगराली बनाई गई थी और उनमें मोती जड़े गए थे भारत देश में दाढ़ी में मोती पहने हुए मैंने कभी किसी को नहीं देखा शिव ने अतितिग्व से कहा प्रभू के जनमस्थान परिहा के लोगों में ये प्रथा रही है प्रभू परिहा हा प्रभ किसमान भाव आना क्या गरत था क्या सतेव प्रेम का भाव नहीं होना चाहिए सम्मान यविस भैक्यों को को कि कभी कभी भै के सिवाय मन को कुछ भी इस पश्ट या के इद्रित नहीं कर सकता प्रभु रुद्र को अपने लक्षियों की प्राप्ति के लिए भै का वातावरन बनाना था शिव ने अपने मन में स्वर सुना ऐसा प्रतीत हुआ कि वह स्वर दूर से आ रहा है लेकिन इ कि आप मुझे सुन सकते हैं तो अपने सरवाधिक सिधानतवादी अन्याई की हताश-पुकार को आप क्यों नहीं सुन सकते सरवाधिक सिधानतवादी अन्याई शर मूख हो चुका था शिव पीछे मुड़ा चिंतित् यदि आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए, अपने मित्रों के साथ शेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए. अलविदा. नमस्कार, आप सभी का मोटिवेशन टू रीड में स्वागत है. आज हम जिस पुस्तक का सास्वर पठन करने वाले हैं, वो शिव रचनत्रई की दूसरी पुस्तक, नागाओं का रहसे हैं, जिसके रचनाकार हैं अमीश्त्रिपाठी और अनुवादक हैं विश्वजीत सपन. अध्या एच्छे, पहाड भी तूट सकता है, आड़ लो, परवतेश्वर चिलाया, भगीरत और परवतेश्वर जब ब्रंगों के भवन में गुसे तो उनका स्वागत पत्थरों की बहुत चार से हुआ, एक रोशंदान सहित उस भवन के प्रवेश द्वार पर एक बहुत बड़ा प्रांगण था, बनावट बहुत युत्क्रिष्ट थी जिसमें प्राकरतिक रूप से सूरी की रोश्नी एवं ताजी हवा का बाधा रहित आवागमन होता रहता था, उस प्रांगण को वर्शा से बचाने के लिए बड़ी चितुराई से सिकुर जाने वाली एक छ सदन के हड़ी चटक गई हो, क्रोध से आगबबुला हो, उसने अपना डंडा उचा उठाया और गरज उठा, हर हर महादेव, हर हर महादेव, सूरिवंशियों ने चिल्ला कर कहा, वे इश्वर थे, मात्र पत्थर उन्हें रोक नहीं सकते, जो भी रास्ते में आये चाहे व संवरत एवं अनुशासित हमले के सामने ब्रंगावाले टिकना सके और पीछे हटने लगे, बस कुछ समय की बात थी कि सूरिवंशी भवन की उपरी हिस्से तक पहुँच चुके थे, परवतेश्वर को ये देखकर विचितर सा लगा कि वहां कोई नेता नहीं था, ब्रंग परवतेश्वर ने शोरगल सुना, अनेका अनेक ब्रंगावालों की पीड़ा से चीखने चिलाने की आवाज, होहले के बीच भी भाय उतपने कर देने वाले उस कोलाहाल को इस पश्ट सुना जा सकता था, ऐसी आवाजे मानो सैक्डो शिशु हताशा में चीख रहे थे जैस से वे आवाजे आ रही थी, सेना पती ने पैर के एक ही धक्के से उस द्वार को तोड़ कर खोल दिया, उसने वहाँ जो देखा उसे वो घ्रणा से सिहर उठा, सिरकटे मोर का धर कक्ष के एक नीचे कोने में टंगा हुआ था और उसका बहा हुआ रक्त एक बरतन में कत्र थ सबी पीड़ा से छड़ पटाते हुए शिशों को पकड़े हुए थी, कुछ शिशों के मुख पर रक्त लगा हुआ था, भयाकरांत परवतेश्वर ने डंडे को गिरा दिया और अपनी तलवार उठा ली, अचानक ही उसके बाई योर से एक दुनली सी जलक देखी, इससे पहले कि वो कोई प्रतिक्रिया कर पाता, उसे अपने सिर पर तीवर पीड़ा अनुभा हुई, दुनिया अंधकार में हो गई, भागीरत अपनी तलवार निकालते हुए चीक पड़ा, सूरिवन्शियों ने भी ऐसा ही किया, जिस व्यक्ति ने प्रवतेश्वर को रंडे से मारा था, उस पर वो अपनी तलवार से प्रहार करने ही वाला था कि एक इस्तरी चीकी, प्रप्या ऐसा ना करें, भागीरत रुग गया, स्पश्ट रूप से वो इस्तरी गरवती थी, वो ब्रंगा विक्ति अपने धंडे को फिर से उपर उठाने ही वाला था कि वो इस्तरी भगीरत के पैरों में गिर गई नहीं नहीं हे वीर हे वीर राजकुमार हमें न रोकें मैं विंती करती हूं हे पुजारी नाप यह क्या कर रही है उस ब्रंगा वेक्ति ने कहा सुयम को अपमानित ना करें भगीरत ने उधर पुना देखा और वास्तविक अनुमान तक ब्रंगा की पुजारी ने प्रात्ना की हमें अपने शिश्वों के लिए इसके आवशकता है इसके बिना वे मर जाएंगे मैं भीक मांगती हूं हमें उनकी जान बचानी चाहिए ब्राजकुमार दिर्भद्र ने कहा सिनपति ब्रवतेश्वर का परिक्षर करने के लिए जल्दी हमारे पास समय बहुत कम है अपने सेनपति को उठाकर सूरिवंशी बाहर के और दोड़ पड़े परवतेश्वर को चिकितसाले ले जाया गया आयुरुवति शल्य चिकितसाले से बाहर आई चंद्रवंशी वैद्यों को परवतेश्वर के चोट से निपटने के बा प्रभू, डंडे से सेनपति के सबसे अहितकारी इस्थल कणपटी पर प्रहार किया गया है, वे गंभीर रूप से आंतरिक रक्त स्राव से पिलित है, रक्त की हानी उनके लिए प्रानगा तक सिद्धो सकती है, शिव ने अपना होट काट लिया, मैं आयुरुवति ने कहा, यदि कोई उन्हें बचा सकता है तो वो आप है अयुरुवति, शिव ने कहा, और शिदी नियम पुस्तिका में ऐसी गंभीर चोट के लिए कुछ उलिखित नहीं है प्रभू, हम मस्तिश्किर की शले चिकित्सा कर सकते हैं, लेकिन वो तब तक नहीं की जा सकती जब तक रो प्रभू, शिव ने कहा, नहीं, बिलकुल नहीं, मैं जानती हूँ प्रभू, तो फिर कुछ सोचें, आप आयुरुवति हैं, जगत की सरवोचितम वैद्य, मिने पास एक मात्र समाधान है प्रभू, आयुरुवति ने कहा, लेकिन मैं नहीं जानती कि वो काम करेगा भी या नहीं, हाँ हमें प्रयत्न करना चाहिए, आयुरुवति तेजी से अपने सहायकों को ढूमने चली गई, शिव जिन्तित मुद्रा में सती की और मुड़ा, वो जानता था कि सती का अपने पितर तुल्य से कितना लगाव था, उसकी ये विपत्ती अजन में शिश्यु को प्र अपने निवास से लाने के लिए भेज दिया है, शिव जुझलाहट में फुपकारा और प्रवतेश्वर की कक्षकी और मुड़ गया, बस थोड़ी देर रुके रहिए मित्र, हम आपको बचा लेंगे, बस रुके रहिए, हाथ में एक लकड़ी की बोतल पकड़े हाफता और मस्तरक पहुंचा, देवी तुमने सही तरीके से तयार किया है, हाँ देवी, आईरुवती परवतेश्वर के कक्षकी और तेजी से दौड़ पड़ी, परवतेश्वर कक्षके सबसे दूर छोर पर लेटा हुआ था, आईरुवती की सहायक मस्तरक और दुरुविनी शया की बगल में बैठे हुए उसके नाखूनों के भीतर नीम के पतों के रसकी मालिश कर रहे थे, सेनपती की नाख से हावा भरने वाला एक उपकरण उसकी श्वास को सहच करने के लिए लगा हुआ था, रक्त का स्राव बंध हो चुका है प्रभू, आहिरुवती ने कहा, अब उनके हालत बिगड़ नहीं रही है, सेनपती की नाख से जुड़े उपकरणों को देखकर शिव पूरी तरह से हिल गया था, पर वतेशवर जैसे व्यक्ति को ऐसी आसाहाय इस्तिती में देखना उसके लिए कठिन था, तो फिर उस उपकरण की क्या आशकता है, रक्त आई है जो उनके श्वास को नेंद्रित करते हैं प्रभू, आयरुवती ने शांत भाव से कहा, जब कभी भी चिकित्स के संकाट आता है तो वो ऐसा ही व्यवहार करती थी, पर वितेशवर अपने आप स्वास नहीं ले सकते हैं, यदि हम इस उपकरण को हटाते हैं तो वे म सकती है, सोमरस, उसने रगत स्राव तो बंद कर दिया है प्रभू, उनकी इस्थिती अब इस्थिर है, लेकिन ऐसा नहीं लगता है कि वो उनके मस्तिश्क का उपचार कर रहा है, अब हम क्या करें, आयरुवती चुप रही, उसके पास कोई जवाब नहीं था, कम से कम ऐसा जवाब जो व्यावाहारिक हो, कोई न कोई तरीका तो अवश्य होगा, परोग शुरूप से एक संभावना है प्रभू, आयरुवती ने कहा, संजीवनी व्रक्ष की च्छाल, ये वास्तों में सोमरस के सामगरियों में से एक है, एक घुली हुई सामगरी, तो हम उसका प्र हटी में प्राकरतिक रूप से पाये जाते हैं, मेलुवा में हमने उसके उद्यान लगाए हैं, लेकिन उसे प्राप्त करने में महीनों लग जाएंगे, और जब तक उसे यहां लाएंगे, वो चूर्ण हो चुका होगा, कोई ना कोई तरीका तो होना ही चाहिए, पवित्र लग रहा था कि जब परवतेश्वर अयुराले में अपनी मृत्य से लड़ रहा थे तब नंदी उसे बाहर चलने के लिए कह रहा था, लेकिन वो जानता था कि नंदी नीलकंड का निकट मित्र था, सबसे महतपूर बात ये थी को एक इस्तर दिमाग वाला व्यक्ति था, य इससे? मुझसे! एक लंबे काले व्यक्ति ने उस भवन से बाहर आते हुए कहा, उस व्यक्ति ने अच्छे से तेल लगे अपने लंबे वालों को जूड़ा बना रखा था, उसकी हिरन जैसी आंके थी, गालों की हड़िया उबरी हुई थी, चेहरा बेदाग था और अपने सेना पती ने तुम सबकी जान बचाई है और तुम्हारे आदमियों ने उन्हें मृत्य के मूँपर लाकर खड़ा कर दिया है, मैं जानता हू राजकुमार, मेरे आदमियों ने सोचा कि सेना पती उन्हें अपने बच्चों की रक्षा करने से रोपना चाते हैं, वो एक विश्वास से मेरे समूचे कबीले की रक्षा की है, उन्होंने मेरी पत्नी और मेरे अजन में शिश्यू की रक्षा की है, यह उनका एक बड़ा रिण हम पर है, जिसे हमें चुकाना ही है, चुकाने की बात ने भगीरत को और अधिक कर दिया, तुम समझते हो भी तुम्हार ने चुप्पी सादली, उसका चेहरा भाव शून्य था, राजकुमार, नंदी ने कहा, पहले इनकी बात तो सुले, भगीरत जुझलाते हुए भुनबुनाया, स्वर्ण का कोई अर्थ नहीं होता है, राजकुमार, दिवोदास ने कहा, हमारे राज्य में हजारों किलो लेकिन इससे हम अपने दुख से मुक्ति नहीं खरीच सकते, जीवन से महात्पूर कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं, आप इस बात का आर्थ तभी समझ पाते हैं, जब प्रते दिन मृत्यों का सामना करते हैं, भगीरत ने कुछ नहीं कहा, दिवोदास आगे बोला, सेना सेनापती प्रवतेश्वर के लिए दूगा, आप वैद इससे कहिए कि उनकी कनपटी और नासा पुटों में इसे लगा दे, वे जीवित रहेंगे, भगीरत ने एक छोटे से रेशम की थैली को संदे की दृष्टि से देखा, ये क्या है, आपको ये जाननी की आवशकता न लगा दे बस, संभवतेया इससे उनकी जान बच जाए, आईरुवती ने अपनी तेवरी चड़ाई, देवी आईरुवती प्रियास करने में हानी ही क्या है, भगीरत ने कहा, आईरुवती ने उस थैली को खोला तो उसमें एक रक्तिम भूरे रंग का लेप उसे दिखा, उ उनके मन में सैक्डो प्रश्न उभर रहे थे, लेकिन उसे सर्व प्रथम वही कारे करना था जो उस प्रश्ट था, आईरुवती टक्टकी लगा कर भगीरत को देखती रही, उसके मन में सैक्डो प्रश्न उभर रहे थे, लेकिन उसे सर्व प्रथम वही कारे करना था जो उ प्रवतेश्वर ने धीमे से अपनी आखें खोली। और उसी स्वास आस्थिर थी। मित्र शिव ने धीरे से कहा। प्रभु उटने का प्रयास करते हुए प्रवतेश्वर भी फुस hackers आया। नहीं उठिये मत। प्रवतेश्वर को हलके से लिटाते हुए शिव ने कहा, आपको आराम क्या वशक्ता है, आप सशक्त नितरत्व करने वाले हैं लेकिन उतने भी शक्तिशारी नहीं, प्रवतेश्वर फीकी सी मुस्कान मुस्कुराया, शिव जानता था वो प्रश्ण जो सिनपती के मन में सब से पहले आएगा, सभी व्रंगा वाले सुरक्षित हैं, आपने आसाधारांकार किया है मित्र, मैं नहीं जानता, प्रभू मुझे प्रायश्चित करना होगा, मैंने पाप किया है, आपने जो किया, उसने सैक्डो जीवन की रक्षा की, प्रायश्चित की कोई आवशक्ता न ना डाला जाए, मैं आपको एकांत मैं केला छोड़ दूँगा, आप थोड़ा सोने का प्रयास करें, आनंद मही, भगीरत ने अपनी बहन को रोकने का प्रयास किया, आनंद मही तीर से आयुराले के उस कक्षकी और भागी जा रही थी, जहां प्रवतेश्वर विश्राम कर रहा था, वो नगर से बाहर निकट के आश्रम में संगीत कक्षा के लिए गई हुई थी, इसलिए दिन भर बाहर थी, वो दौड़ते वे पने भाई की बाहा में समा गई, क्या वे ठीक है, हाँ, मगीरत ने कहा, आनंद मही ने कुरुद्ध द्रश्टी से देखा, वो कौन ह वी दिया करें, वो तो घहार तक हो सकता था, हाँ, लेकिन ब्रंगा वालों की किसी आश्रदी ने उनकी जान बचा ली, ब्रंगा वालों की? पहले वे उन्हें जान से मारते हैं, और फिर उनकी जान बचाने के लिए आश्रदी देते हैं, क्या उनके पागलपन के कोई सीमा नहीं है वो औशधी उनके प्रधान दिवोदास ने दी थी उसका काशी में आगमन कुछ घंटे पूर भी हुआ और तभी उसने इस घटना के बारे में सुना बहुत दयालू प्रतीत होता है आनंदमई ब्रंगा के प्रधान में रुची नहीं रखती थी क्या प्रवतिश्व मुझे शमा करना मेरे भाई मुझे तुम से पूछा चाहिए था भगीरत ने एक नाठी मुद्रा बनाई कोई तुम्हारे भाई को चोट नहीं पहुचा सकता वो चंदरवंश्यों का सबसे प्रतापी योद्धा है किसी ने भी तुम्हें चोट नहीं पहुचाई क्यूकि तुम अवश्य ही परवतेश्वर के पीछे चुपे होगे भगीरत ठाहा का मारकर हस पड़ा और अपनी भेन को हासी हसी में बनावटी क्रोध के साथ पकड़ने दोड़ा आनंद महीं ने अपने छोटे भाई को खीच कर अपनी वाहों में भर लिया जाओ भगीरत ने कहा उ मुझे आपसे कुछ बात करनी है क्या आप मेरे साथ आ सकते हैं निसंदे आपने वो औशदी कहां से प्राप्त की थी भगीरत शिव ने पूछा भगीरत शिव के लहजे से आश्यर चकेत था प्रभू सदेव ही शांत प्रतीत होते थे अभी वेस नहीं लगे क्रोधित क्या समस्य आ रही थी मैं जूट नहीं कह रहा हूं प्रभू भगीरत ने कहा फिर मैं जूट क्यों बोलू इस और शदी ने सेनापती के जीवन की रक्षा की है शिव अभी भी उसे घूर रहा था प्रभू क्रपा करके हमें बताएं कि समस्य क्या है समस्य यह है राजकुमार आय गया हो इसका उप्योग नहीं किया जा सकता यह उशदी इस्थिर की हुई थी वह एक मिश्रण के रूप में थी हम उसका उप्योग कर सकते थे मुझे शमा करें देवी आयर्वती किन्तु मैं अभी समस्य नहीं समझ पाया केवल एक तक्त्व है एक विशेश व्रक्ष की च उशारा पात हो गया वो जानता था कि निलकंट क्या सोच रहे थे प्रभू मुझे वो आश्रदी ब्रंगा के प्रधान दिवदास से मिली थी मैं अयोध्या की सौगंद खाकर कहता हूं मैं अपनी प्यारी बहन की सौगंद खाकर कहता हूं मेरा नागाओं से कोई लेना दे रहता प्रभू कृपा करके मेरा विश्वास करें हम लोग इसके बारे में बाद में बात करेंगे राजकुमार भगीरत प्रपया दिवदास को बुलाएं शिव ने कहा मुझे पता चला है प्रभू की समराठ अथितिग्व ने पहले से ही दिवदास को कल पराता आपकी चुपचाब बैठी थी सेनपती गहरी नींद में थे स्वास धीमे धीमे चल रही थी राजकुमारी ने परवतेश्वर के शक्तिशाली कंदू हाथ और उंगलियों तक मानों अपने हाथ से एक लंबी सिरेखा कीच दी और तभी ऐसा प्रतीत हुआ जैसे एक सिहरन सी सेनप प्रतिके पूरे शरीर में दोड़ गए आनंदमई धीमे से हसी आपने चाहे प्रतिग्या ले रखी हो लेकिन आप हैं तो एक मुनश्य ही जैसे किसी सहज प्रवर्ति से चालित हो परवतेश्वय ने अपना हाथ खीच लिया वो नींद में कुछ बुद बुदाया उसका स् मैं अपनी प्रतिग्या कभी नहीं तोड़ूँगा पिता श्री वो मेरी दश्रत प्रतिग्या है मैं कभी नहीं तोड़ूँगा अपनी प्रतिग्या दश्रत प्रतिग्या ये नाम उस प्रतिग्या को दिया गया था जो प्रभुराम ने कभी पिता से ली थी ये उस वचन को कहा जाता था जिसे कभी नहीं तोड़ा जा सकता था आनंद महीं ने अपना सिर हिलाया और गहरी स्वास छोड़ी परवतेश्वर एक बर फिर अपने ब्रह्मचरी की प्रतिग्या को दोहरा रहा था मैं कभी नहीं तोड़ूंगा अपनी प्रतिग्या आनंद महीं मुस्कु मुझे मिला है प्रभू हमारे बुरे दिन बीद गए आप तो हमारी सारी समस्याओं का समधान कर देंगे हम अपने घर जा सकते हैं घर जाना चाते हो तुम अभी भी घर जाना चाते हो ब्रंगा मेरी आत्मा है प्रभू यदि महामारी नहीं पहली होती तो मैं अपने देश को कभी नहीं छोड़ता शिव ने तेवरी चड़ाई उस बिंदु पर आने से पहले जो उसकी चिंता का विश्य था तुम्हें एक अच्छे विक्ति हो दिवोदास तुमने मेरे मित्र की जान बचाई है यहां तक कि अपना जीवन खत्रे में डाला यह तो सम्मान की बात थी प् जब तुम इसका उत्तर दो तो अपनी आचार सन्हिता को याद रखना दिवोदास ने तेवरी चड़ाई तुम्हें नागाओं के ओशधी कैसे प्राप्त हुई शिव ने पूछा दिवोदास जम गया मुझे उत्तर दो दिवोदास शिव ने धीमे से पूछा प्रभू मै जानता हूं कि वो अफशधी केवल नागाओं दोरा बनाई जा सकती है प्रश्री ये है दिवोदास कि तुम उस तक पहुँचे कैसे दिवोदास निलकंट को जूट नहीं बोलना चाहता था फिर भी वो सच बोलने से भैबी था दिवोदास सच बताओ शिव ने कहा मुझे सबसे अधिकरोध जूट बोलने पर आता है सच बोलो मैं तुम्हें वचन देता हूं कि तुम्हें कोई हानी नहीं होगी मुझे केवल नागा लोग चाहिए प्रभू मैं नहीं जानता कि मैं ऐसा कर सकता हूं या नहीं मेरे कबीले वालों को प्रते एक वर्श इस आवशध दूंगा प्रभू ये मेरा वचन है दिवदास तुम्हें सदय वो औशधी मिलती रहेगी यदि शेश जीवन भर मैं एक मात्र यहीं कारे करता रहूं तब भी औशधी के आभाव में तुम्हारे कबीले का कोई विवक्ति मरने नहीं दिया जाएगा दिवदास जिजका फि तेक वर्ष ग्रिश मृतों में निरपवाद महामारी फैलती है एक मात्र आउशधी जो हमारे जीवन की रक्षा करती है वो वही आउशधी है जो नागा लोग हमें देते हैं राजा चंदरकेतु नागाओ को अवर्णी ये मात्रा में स्वण एवं असंख्या आदमियों की आपूर्ती करते हैं बदले में वे उन्हें आउशधियां देते हैं शिव भुचक का रह गया तुम्हारे कहने कारते कि राजा चंदरकेतु नागाओं के साथ सौधा करने के लिए विवर्ष है वे उनके बंधक हैं वे एक धर्मात्मा राजा है प्रबू यहां तक कि हम ज राजा एक महान वेक्ति हैं प्रभू उन्होंने के बंधका के लोगों की रख्षा करने के लिए दुश्टों से सवौधा किया है और अपनी आत्माा को शापित कर लिया है शिव ने धीवे भी में से सेल हिलाया क्या राजा एक मात्र ऐसे वेगती हैं जो नागाओं से प्रभू कोई अन्य नहीं मेरे शुशु के जन्मे के बाद हम ब्रंगा राजी के लिए रवाना होगे मेरे साथ तुम्हें चलना होगा प्रभू दिवदास चौकर चीक पड़ा हम अपनी भूमी पर आबरंगा लोगों को नहीं ले जा सकते हमारे रहसे हमारी सीमा के अंदर ह रहने चाहिए मेरे कभीले का भाविश्य दाओं पर है मेरी जन्मे भूमी का भाविश्य दाओं पर है यह तुमसे तुम्हारे कभीले या मुझसे भी कहीं महात्पोर है यह भारत वर्ष के बारे में हमें नागाओ को ढूरना ही होगा दिवदास ने शिव पर एक गहरी बिमारी है, हमें इस समस्या का समधान करना है, मैं ये कर सकता हूँ, लेकिन तुम्हारी सहाइता के बिना नहीं, प्रभू, दिवदास सोचो, मैंने सुना है कि मोर के रख्त के कई अन्य दुश प्रभाव होते हैं, क्या हुआ होता, यदि तुम नागाओ के अफश्दी लेकर समय पर नहीं पहुचे होते, तुम्हारे कबीले का क्या हुआ होता, तुम्हारी पत्नी, तुम्हारा अजन्मा बच्चा, क्या तुम इस समस्या का समधान सदैव के लिए नहीं करना चाहते हैं, दिवदास ने धीमे से सहमती में सिरह लाया, तो फिर मुझे अपने राजज के द्वार पर खड़ा हुआ था, वो सहान भूती पूर्वक राजकुमार भगीरत को देख रहा था, मैं सौगंद खाता हूँ प्रभू मैं, मैं आपके विरुद कभी नहीं जा सकता, भगीरत ने कहा, कभी नहीं, मैं जानता हूँ, शिव ने कहा, ऐसा लगता है कि आउश मांगनी चाहिए, मैं आप पर फिर कभी संदेह नहीं करूँगा, प्रभू भगीरत बोला, शिव ने भगीरत को अपने निकट खीच कर गले लगा लिया, अपनी उपस्तिती से हम पर क्रपा करने के लिए एक बर पुना धन्यवाद मुनिवर, मिलूहा की प्रदान मंतरी कन कनकला ने महार्शी ब्रगु के चरणों को इस परश करते हुए कहा, मुझे अब आग्या दे, आईश्मान भव पुत्री ब्रगु ने हलके से मुस्कराते हुए कहा, मिलूहा की राजधानी देवगिरी में एकांध प्रिय महार्शी के अचानक आगमन पर कनकला अचंभित लेकिन उनके समराण दक्ष थोड़े भी अचंभित नहीं लग रहे थे, कनकला जानती थी कि सब्तरशी उत्राधिकारी को रहने के लिए किन-किन वस्तू के आउशकता थे, इसलिए उसने उनके कष्ट को ठीक हिमाले की उस गुफा के भाती तयार किया था जहां महार्शी ब्रगु निवास करते थे, सिवाए एक पत्थर की शिया के, जिस पर अभी महार्शी बैठे हुए थे, कोई अन्यवस्तू वहां नहीं थी, पहाडों की कष्टकारी ठंड और नम वातावरान जैसी अनुरूपता देने के लिए जमीन और दिवारों पर ठंडे जलका छिरक बाव किया गया था, सभी खड़कियों पर मोटे मोटे परदे डालकर सूरी के प्रकाश को मध्यम कर दिया गया था, फलो से भरी हुई एक टोकरी उस कक्ष में रग दी गई थी, महार्शी मात्र उसी का भोजन करते थे, और सबसे महात्वपूर्ण भगवान ब्रह्मा की ए हा मुनिवर, ये मेरे पौत्र के लिए है, इस दुनिया में मैं इतना अधिक निश्चित किसी अनिवस्तू के लिए नहीं हुआ हूँ, भ्रगो के मुख पर हल्की से मुस्कान फैल गई, किन्तु आँखों में अपरसनता ही जलक रही थी, राजन मैंने देखा है कि अपने स सती मेरे लिए इस दुनिया में सबसे महातपूर है, लेकिन मैं अपने धेय के लिए अपने कर्तवियों को नहीं भूलूँगा, अति उत्तम राजन, यही कारण था कि मैंने आपके समराड बनने का समर्धन किया था, मैं जानता हूँ मुनिवर, धेय से अधी कुछ भी महात पूर्ण नहीं है, राजन कि आप ऐसा नहीं सोचते हैं कि आपके दामाद इतने मुद्धिमान हैं कि जब वे उसे देखेंगे तो प्रश्ण नहीं पूछेंगे, नहीं मुनिवर, वे मेरी पुत्री से प्रेम करते हैं, वे भारत से प्रेम करते हैं, वे उद्देशी को हान दक्ष सरल मना थे। उन्हें उस धेये के लिए स्वयम ही संगर्ष करना होगा। यदि आपका मत्य यही है तो फिर कार्या को आगे बढ़ाएं। महार्शी ने कहा। लेकिन आप किसी भी प्रशने का उत्तर नहीं देंगे कि वे कहां से आये। किसी को भी नहीं। ये स्पष् ली। ये उन्हें परिशान कर रहा था। दक्ष को अपनी विरासत की रक्षा करने के लिए कड़ा संगर्ष करना पड़ा। ये आवश्यम भावी था। ब्रगु का मानना था कि भारत का भविश्य ही दाओं पर था। वैसे किसी भी हालत में डरने वाली कोई बात नहीं है कस्वर तीखा हो रहा था। वस्तुता इससे भी हदिक कहा जाए तो संभवताया वो देश द्रोही था। दक्ष ने कुछ नहीं कहा। सदैव की तरह वो भ्रगु के क्रोध से भैवीत था। ब्रगु शान्त हो गया। मैं विश्वास नहीं कर सकता कि मैंने अपनी शिश्य वो मेरे प्रती सच्चे बने रहें किन्तु प्रसंदता की जहां तक बात है भ्रगु ने थकावर्ट से अपना सीर हिलाया। वो अभी उससे प्रेम करती है। मुर्ग तवश हां तब भी जब वो जीदित नहीं है। ब्रहस्पति के संबंध में बात करने का कोई अर्थ नह मात्र नहीं हुआ है। यह ना सोचे कि आप एक मात्र ऐसे हैं जो निलकंठ का उपयोग कर सकते हैं। अध्याय साथ प्रसव पीड़ा दशाव मेग घाट पर राजसी प्रांगण के एक किनारे पर शिव खड़ा हुआ था। अपने अन्य प्रमुग कुलीन सदस्यों के पाहिद नहीं थे। जबसे निलकंठ ने उस नगर को अपना आस्थाई निवास बनाया था तबसे निरंतर उनका नगर आकरशन का केंद्र बना हुआ था। जिसके कारण अब उन्हें आदत सी पड़ चुकी थी। काशी के कूटनी दग्यों के लिए वह एक व्यस्त दिन दिलीप का आगमन प्राताकाल ही हुआ था। स्वदीप के समराट के लिए सभी मानकिये सिष्टाचारों का पालन किया गया था। उसी के अंतरगत राजिसी प्रांगण के ऊपर एकल श्वेत पताका जिस पर नव चंद्र बना हुआ था। उसे लगा दिया गया था। अव प्रांगण के लोग पिछले तीन महीने से जी जान से काम में जुटे हुए थे। गंगा की लहराती धारा के पूर्वी हिस्से में निवास्त ना करने के अंधविश्वुआ था। श्वास के कारण वो इस्थान ब्रंगा लोगों के काम करने के लिए प्राकरतिक रूप से सर्वाधिक सुरक्षित था। वो एक विशेश प्रकार के जल्पोत का निर्मान कर रहे थे जो ब्रंगा के नदी के आरपार बनाये गए विशालकाय द्वारों को पार कर उनकी जिरोध किया था। उसने कहा था मात्र इसलिए कि आप कलपना नहीं कर सकते इसका ये अर्थ नहीं कि वो अस्तित्व में नहीं है। लेकिन अतितिक्व ने इस कारे के लिए ब्रंगा वालों को पूरवी घाट पर राजभवन या उनके मैदानों का उप्योग कर लेने से मना कर दिया था। इसलिए ब्रंगा वाले एक खतरनाक हाल ही में सूखे नदी के तड़ पर काम कर रहे थे। दिवदास ने निलकंट को जैसे ही वचन दिया कि वो उनके साथ ब्रंगा देश को जाएगा ठीक उसी के दूसरे दिन से कारे आरंब कर दिया गया। दिवदास अपने वचन का पका है, वो एक नेक आदमी है। अंतता दक्ष के जलियां के घाट पर रुकने की आहाट ने शिवद को फिर वर्दमान में लाकर खड़ा किया था। उन्होंने देखा कि सीड़ियों को रसी वाली घिर्री से नीचे किया जा रहा था। राजिस्ती स्टाचार आदी के बारे में सोचे बिना ही धक्ष त्वरित गती से मार्ग पर उद्रा और भागता सा शिव की ओर बढ़ा। उसने जुक कर अभिवादन किया और हाफते हो पूछा। पुत्र हुआ है प्रभू। भारत की समराट का स्वागत करने के लिए शिव उठ खड़ा हुआ। उसने एक आपचारिक नमस्ते किया और मुस्कुराता हुआ बोला। हमें भी पता नहीं है माराज। जन्मी की बेला कल तक ही आपाईगी। ओ, अती सुंदर, तब फिर मुझे देरी नहीं हुई, मैं बहुत डरा हुआ था कि आनंद भरा दिन नहीं देख पाऊंगा। शिव ठाहा का मार कर हस पड़ा। ये कहना बहुत कठिन था कि कौन अधिक रोमान चित था, पिता या पिता मह। आपको पुना देखकर बहुत प्रसनता हो रही है पूर्वग जी। पूर्वग जी। लेकिन प्रभू आप मेरे पिता के पाऊंगा। शिव के सिर्पर अपना हाथ रखते हैं पूर्वग हांस पड़ा। आपको कोई इनकार नहीं कर सकता है अधुतुया। आईश्मान भवग दिरगायू होने का आशिरवात पाश्यूर संतुष्ट खड़ा हो गया। तो अब आप अपने पुत्र के साथ समय बिताना चाहते हैं। जी हाँ प्रभू। किन्तु हम एक बहुत ही संकट पूर्ण यात्रा पर जाने वाले हैं। क्या आप इस बारे में इस्चित हैं। कभी मैं भी एक युद्धा था प्रभू। मैं अभी तक बलवान हूँ। यदि कोई नागा मेरे सामने आखडा हो जाए तो मैं उसे मार सकता हूँ। शिव मुस्कुराया। द्रपकु की और मुडते हुए उसकी भौहें उठी। अपने हाथ से संकेत देते हुए कि वो उसकी सुरक्षा करेगा द्रपकु भी मुस्कुराया। मिरे बेटे ऐसा मत समझो कि मुझे इंद्रिय बोध नहीं कि तुम क्या कह रहे हो। पूरवक ने कहा। चाहे मैं अंधा हूँ। लेकिन तुमने मेरा हाथ पकड़कर ही तरवार घुमाना सीखा है। मैं अपनी रक्षा कर लूँगा और तुम्हारी भी। शिव और द्रपकु दोनों ही ठाहा का मारकर हस पड़े। शिव को ये देखकर बहुत प्रसंदता हुए कि कोड़द्वार में वो एक ऐसे संकोची पूरवक से मिला था जिसने अपनी प्राकरतिक वीरता को भागे के प्रहार से पराजित बान दबा दिया था। किन्तो आज उतमें फिर से वही उत्साह जलकने लगा था। आप अपने पुत्र को भूल जाए पूरवक जी शिव ने कहा आपको अपना अंगरक्षक बनाकर मुझे अती प्रसंदता होगी। मुझे डर लग रहा है शिव। अपनी कक्ष में सती शेया पर लेटी हुई थी। एक थाली में भूजन लेकर शिव कक्ष में अभी अभी पहुचा हुआ था। नहीं होगा। लेकिन यदि ये बच्चा भी मुरत पैदा हुआ तो। यदि मेरे वगत पाप हमारे बेचारे शिशु को प्रभावित करें तो वगत पाप जैसा कुछ भी नहीं होता है सती। एवल एक ही जीवन होता है एक ही सत्य होता है इसके अत्रिक्त बाकी सब बस सिधान्त होते हैं उस सिधान्त को मानो जो शांती देता है और जो अस्विकारों को पीड़ा देता है ऐसे सिधान्त पर क्यों विश्वास करो जो दुख दे तुमने अपनी और अपने शिशु की दिख्भाल करने के लिए वो ये चिन तक तुम्हें कोई साहता नहीं देगी सकारात्मक और सुकारी सोचो हमारे बच्चे के लिए सबसे अच्छा यही है जो तुम कर सकती हो और बाकी सब भागे पर छोड़ दो वैसे भी भागे ने ये सुनिशित कर दिया है कि कल तुम अपनी शर्थ हार जाओगे कैसी शर्थ? अब तुम इससे बच नहीं सकते शिव ने कहा बताएं ना कौन सी शर्थ? ये कि हमारी बेटी पैदा होगी अरे हाँ इसके बारे में तो मैं भूली गई थी सती मुस्कुराई लेकिन मुझे पता नहीं क्यों ऐसा अनुभाव हो रहा है कि बेटा होगा नहीं शिव हसा सती भी सात में हसी और उसने शिव के हाथों से अपना मुख सटा दिया शिव ने रोटी तोड़कर उसे थोड़ी सी सबजी में लपेटा और कौर सती को खिलाते हुए पूछा क्या नमक ठीक है? क्या सचमुझ पूर्व जीवन के पाप होते हैं? शिव ने पूछा नीलकंट काशी विश्वनात मंदिर में थे उनके सामने वासुदेव पंडित बैठे हुए थे मंदिर के स्तंबों के मंदि से अस्थ होता हुए सूर्य दिखाई दे रहा था लाल बुलवा पथर और भी अधिक चमक रहा था जिससे विसमेकारी प्रिणादायक वातावरण बन रहा था आप क्या सोचते हैं? वासुदेव ने पूछा मैं किसी वस्तूप पर तब तक विश्वास नहीं करता जब तक कि इसका प्रमार ना देख लू मेरे विचार से बिना प्रमार वाले सिधानतों में से उन सिधानतों को मानना चाहिए जो हमें शानती ब्रदान करते हैं इससे कोई अंतर नहीं पड़ता कि वो सिधान सत्य है या नहीं ये सुखी जीवन जीने के लिए एक बहुत अच्छी रणीती है इसमें कोई संदे नहीं है शिव ने पंडित के और भी कुछ बोलने के प्रतिक्षा की जब वे नहीं बोले तो शिव ने पुना कहा आपने मेरे प्रशन का उत्तर अभी भी नहीं दिया क्या सचमुझ ही पूर्व जीवन के पाप होते हैं जिनके लिए हम इस जीवन में दुख पाते हैं मैंने आपके इस प्रशन का उत्तर नहीं दिया या ये लोग मातर प्रतिभावान लेखक है या कोई महान दार्शनिक पंडित प्रतियुत्तर में मुस्कुराया पुना मेरे पास उत्तर नहीं है शिव्ठ हाका मारकर हस पड़ा वो भूल गया था कि पंडित उसके मन की सोची हुई बात को सुन सकता था और वो भी पंडित के मन की बात को सुन सकता था ये कैसे होता है ऐसा कैसे है कि मैं आपके मन की बात सुन सकता हूँ ये सच में सीधा सा विज्ञान है रेडियो तरंगों का विज्ञान ये सिधान्त नहीं है पंडित मुस्कुराया ये निश्चिति सिधांत नहीं है, ये एक तथ्या है, जिस प्रकाष आपको देखने में सहायता करता है, उसी तरह रेडियो तरंगे आपको सुनने में सहायता करती है, ये भी सच है कि सारी मानावजाती प्रकाश के गुणों को देख सकती है किन्तु अधिकतर लोग रेडियो तरंगों को सुनने ही पाते हम लोग सुनने के लिए ध्वनी तरंगों पर निर्वर करते हैं ध्वनी तरंगे हवा में तुलनात्मक दृष्टी से कम गती में यात्रा करती हैं और कम दूरी तक ही जा पाती है रेडियो तरंगे तीवर गती से दूर तक प्रकाश की भाती यात्रा कर सकती है शिवक अपने काका की बात याद आई जिनके बारे में उसे सदैव यही लगता था कि वे उसके मन की बात सुन लेते थे जब वो किशोर था तब वो इसे जादू समझता था अब वो समझ गया था कि इसके पीछे क्या विग्यान है ये बहुत ही मनुरज़क है तो फिर आप ऐसे मशीन का निर्मार क्यों नहीं करते जो रेडियो तरंगों की धोरी तरंगों में बदल सके ये कठीन प्रशन है अब ये तक हम इसमें सफल नहीं हो पाए हैं किन्तु हम अपने मस्तिशकों को प्रसिक्शन देने में सफल रहे हैं कि वे इन रेडियो तरंगों को सुन सके इसके लिए सालों अभ्यास करना पड़ता है इसलिए हमें आश्यर हुआ है कि आप ये बिना किसी अभ्यास के ही कर लेते हैं मैं भागिशाली हूँ ऐसा मेरा अनुमान है इसमें भागिए की कोई बात नहीं है आप जन्मजात ही विशेश है शिव ने तियोरी चड़ा ली मैं ऐसा नहीं समझता वैसे भी ये कैसे काम करता है आप रेडियो तरंगों को कैसे सुन पाते हैं मैं सभी लोगों के मन की बाते क्यों नहीं सुन सकता अपने मन की बात को इस पश्ट रूप से रेडियो तरंगों के रूप में प्रसारित करने में भी प्रियास के आवशकता होती है कई लोग अंजाने में बिना प्रस्रिक्षन के ही कर लेते हैं किन्तो रेडियो तरंगों को पकड़ना और दूसरे के मन की बात को पड़ना ये पूरी तरह से भिन होता है ये सरल नहीं है हमें शक्तिशाली प्रेशकों की सीमा में रहना होता है मंदिर आप आसाधरान बुद्धिमाने निलकंट पंडित मुस्कुराया हाँ, मंदिर हमारे प्रेशकों की भाती कारे करते हैं इसलिए मंदिर जिनका हम उप्योग करते हैं वे कम से कम 50 मीटर के उचाई के होते हैं दूसरे वासुदेवों के मन की बात को पकड़ने और वापस मेरी बात उन तक प्रसारित करने में ये सहायक होता है आपके कहने का आर्थ है कि अण्य वासुदेव सदय वह वाथे सुनते रहते हैं पंडी जी हाँ जो भी हमारे मध्य हो रहे है वारतल आपको सुनना चाहे और बहुती कम वासुदेव होंगे जो हमारे समय के संद्रक्षक महान नीलकंटी की बाते न सुनन चाहे शिव के तेवरियां चड़ गई, पंडी जो कह रहे थे यदि वो सच था, तो वो पूरे भारत वर्ष में किसी भी मंदिर के किसी भी वासुदेव से बात कर सकता था मगत के वासुदेव पंडित कृपा कर ये बताएं कि आपके ये कहने का क्या आर्थ है कि लोग बुराई में आसक्त होते हैं शिव ने बहुत जोरदार ठाहा का सुना, ऐसा प्रतीत हुआ कि वो स्वर थोड़ी दूर से आ रहा था मगत के नरसिंग मंदिर के वासुदेव ने कहा आप अत्यधिक प्रतिभावान और चतुर हैं प्रभु नीलकंट शिव मुस्कराया हे महान वासुदेव मुझे इस खुशामत के बजाए आपके उत्तर की प्रतिक्षा है चुप्पी उसके बाद शिव ने मगत से आता हुआ अत्यधिक स्पष्ट स्वर सुना धर्मखेत युद्ध में आपका भाशन मुझे बहुत पसंद आया था हर हर महादेव हम सभी महादेव हैं हम सब के अंदर एक इश्वर विराजमान है बहुत ही उत्तम सोच थी उसका मेरे प्रशन से क्या लेना देना है मैंने पूछा था कि लोगों को बुराई से आ सकती क्यों रखनी चाहिए इसका लेना देना है इसका उससे पोड़ताया लेना देना है हम सब में एक विश्वर है इसका इस पश्रूप से उपसिध्धान्त क्या है वो ये है कि हम में से प्रतेग का ये उत्तरदायत है कि हम सब अपने अंदर इश्वर को ढूणे नहीं मित्र ये तो सदाचार है मैंने पूछा कि इसका उपसिध्धान्त क्या है मैं समझ नहीं पाया पंडी जी प्रतेग वस्तु को संतुलन के अवशक्ता होती है नीलकंट पुरुष वाचको को स्प्री वाचको के अवशक्ता होती है उर्जा को द्रवेमान के अवशक्ता होती है अता विचार करें हर हर महादेव इसका उपसिध्धान्त क्या है कथन को क्या संतुलित करता है शिव ने तेवरी चड़ा ली एक विचार उसके मन में उबरा उसे वो पसंद नहीं आया अयोध्या के वासुदेव ने शिव से आग्रहें किया अपने विचारों को आने से नरों के मित्र उन्मुक्त प्रवाह ये सत्य को पहचानने का एक मात रुपाय है शिव ने मुँ बनाया लेकिन ये सत्य नहीं हो सकता सत्य को पसंद करना आवश्यक नहीं होता है इसे मात्र बूला जाता है आप इसे बूले सत्य आपको पीड़ा दे सकता है किन्तु वो आपको मुक्त कर देगा लेकिन मैं नहीं मान सकता सत्य किष्टी को विश्वास करने के लिए कहता नहीं है वो मात्र अस्वित्व में रहता है मुझे बताए कि आप क्या सोचते है हम में इसे प्रतेक में एक ईश्वर का वास है उसका उपसिद्धान्त क्या है? हम मेंसे प्रतेक में बुराई भी है बिलकुल सही हम मेंसे प्रतेक में एक वीश्वर है और हम मेंसे प्रतेक में एक दुष्ट है अच्छाय और बुराई का सचा युद्ध तो अपने अंदर ही लड़ा जाता है और बड़ी बुराई हमारे अंदर छिपी बुराई से सब्बंद बना लेती है यही कारण है कि लोग बुराई से अनुरक्त होते हैं मेरा ऐसा विश्वास है कि जब आप हमारे इस काल की सबसे बड़ी बुराई को खोज लेंगे तब आपको इस व्याक्य की आवशक्ता नहीं रह जाएगी कि बुराई आखिर इतनी गहराई से हमसे जुड़ी है अपने सामने उपसित पंडित को शिव ने टक्टकी लगा कर देखा इस वारतलाप ने उसे हिला कर रख दिया था उसका कारे केवल बुराई को खोजने तक ही सीमित नहीं था संभवतया वो तुलनात्मक दृष्टी से सरल होता अखिर वो कैसे बुराई के प्रती आ सकती से लोगों को मुक्ती दिलवा सकेगा आपको सभी प्रश्णों के उत्तर अभी के अभी प्राप्त करनी के आविशक्ता नहीं है मित्र काशी के वासुदेव ने का शिव हौले से मुस्कुराया वो असाहज था उसके बाद उसने दूर से आता एक स्वर सुना जिसे वो पहचान नहीं सका एक प्रभाव शाली स्वर जिसे सुनकर ऐसा प्रतीत हुआ कि कभी तेजस्वी रहा होगा तेजस्वी फिर भी प्रशांत और शदी निसंदे काशी के पंडित ने कहा और शीगरता से उठ खड़ा हुआ वो एक रेश्मी थैले थामे शीखरी वापस आ गया शिव ने उस थैली को खोला उसके अंदर गाढ़ा रख्तिम भूरे रंग का लेप था धनिवाद यदि ये मेरे बच्चे की सुरक्षा सुनिश्चित करता है तो मैं आपका सदा भारी रोंगा वो स्वर जिससे शिव पहचान नहीं सका था वो स्वर जिसने काशी के पंडित को आदेश दिया था बोला आपको करतक गिता प्रकट करने की कोई आवशकता नहीं है प्रभु नीलकर्ट आपके किसी भी काम आना हमारा करतव और हमारा सम्मान है जै गुरु विश्वामित्र जै गुरु वशिष्ट शिव खिड़की के पास खड़ा था राजभवन की उस उची दिवार से वो भीड़ भरे नगर और उससे दूर चोड़े पवित्रमारको को देख पा रहा था उसी के किनारे ब्रह्म घाट के निकट वो व्रहत विश्वनात मंदिर खड़ा था शिव उसे टकटकी बांधे देख रहा था उसके दोनों हाथ प्रात्ना करने की मुद्रा में जुड़े हुए थे भगवान रुद्र मेरे बच्चे की रक्षा करें कृपा करें कुछ भी अघटे तना घटे उसने हलके से खासने की धोनी सुनी तो पीछे मुड़ा भारत का सबसे महातपूर्ण विक्ती सती एवं शिव के बच्चे का समाजार सुनने के लिए सांस रोके प्रतिक्षा कर रहा था दक्ष घबराहाट में व्यग्र हो रहा था वो बहर डरा हुआ था विवास्तों में सती की चिंता करते हैं चाहे वे और कुछ हो या ना हो वे एक निश्ठावान पिता आवश्य हैं भावशो ने वीरिनी दक्ष का हाथ पकड़े हुए थी समराण दिलीप शांत बैठे हुए थे राजा अतिथिक्व कक्ष में एक छोड से दूसरी छोड तक चहल कदमी कर रहे थे वे इस बात से दुखी थे कि नीलकंटी की प्रिथम संतान के प्रिसव का उत्तरदाईत वो उनके वैद्यों को नहीं दिया गया था लेकिन शिव कोई जोखिम नहीं उठाना चाहता था केवल आयुर्वती ही देख भाल कर सकती थी शिव पीछे मुड़ा उसने नंदी को दीवार से सट कर देखा तो उससे अपनी आँखों से संकेत किया जी प्रबू शिव के पास आते हुए नंदी ने पूछा मैं बहुत असहाय अनुभाव कर रहा हूँ मुझे घबराहाट हो रही है नंदी ततकाल कक्ष्ट से भाग कर बाहर गया थोड़ी देर में वो वीरभद्र के साथ वापस आ गया दोनों मेत्र खड़किये के निकट चले गए यह सच बहुत ही अच्छा है वीरभद्र ने कहा सच में शिव ने पूछा वीरभद्र ने चिलम जलाई और शिव को दी उसने गहरा कश्ट खीचा हम शिव फुस पुसाया हां मुझे अभी भी घबराहट है वीरभद्र ने हसना शुरू कर दिया आपको क्या लग लड़की, सच में लड़की युद्धा नहीं हो सकती क्या बकवास करते हो सती को देखो वीरभद्र ने सिरह लाया बात तो सही है और नाम कृतिका कृतिका आपको मेरे लिए ऐसा कुछ करने की कोई आवशक्ता नहीं है मित्र मैं तुम्हारे लिए नहीं कर रहा हूँ मूर वो एक भद्र महिला है है ना वो तो है तुम भागेशाली हो अरे भाई वो भी कम नहीं है मैं कोई बेकार पती थोड़े हूँ वास्तों में उसे और अच्छा पती मिल सकता था भद्र ने हाजी हाजी में शिव की कलाई पर थपकी दी और दोनों मित्रों ने ठाहा का लगाया शिव ने चिलम पुना वीरभदर को वापस पकड़ा दी अचानक भीतरी कक्ष का दौर खुला आयर्वती भाग कर शिव के पास गई पुत्र हुआ है प्रभू एक बलवान सुंदर और तेजस्वी बालक शिव ने आयर्वती को अपनी बाहों में उठा कर घुमा दिया और निकट दो परिचारिकाएं घूम घूम कर काम कर रही थी सती का हाथ पकड़े हुए बगल में एक कुरसी पर कृतिका बैठी हुई थी शिव ने अब तक जितने नौजाद शिशु देखे थे उन सबसे सुन्दर शिशु सिती के पास लेटा हुआ था सफेद कपड़े के ए मैं भी कुछ हारा नहीं सती हस पड़ी लेकिन शीगरी शांत हो गई टाके पीड़ा दे रहे थे हम इसे क्या कहकर पुकारेंगे निश्चित ही से कृतिका तो नहीं बुला सकते हैं हाँ उसका तो प्रश्ट भी नहीं उड़ता सती की दासी मुस्कुराई कृतिका तो इस त कार्तिक बुलाएंगे अध्याय आठ अभिसार नरत्या जैसे ही जाने की अनुमति मिली दक्ष उस आंतर कक्ष के और दौर पड़ा वीरिनी उसके पीछे पीछे थी पिता जी आपका पहला पौत्र सती धीमे से बोली दक्ष ने उत्तर नहीं दिया उसने धीमे से कार्तिक क को उठाया और सती की जुझलाहट की परवाह किये बिना उस सफेद कपड़े को खोल कर शया पर गिरा दिया जिससे उस शिशु को कसकर लपेटा गया था दक्ष ने उसे उपर उठा लिया और उलट-पुलट करके देखने लगा वो अपने पौत्र की हर छवी को प्रशंसा भरी दृष्टी से निहार रहा था भारत के समराट की आँखों में आसुधारा प्रवाह बह रहे थे शिप बहुत ही सुन्दर है अत्यधिक सुन्दर है चौक कर कार्तिक नींद से जग गया और ततकाल ही रोने लगा वो एक सुस्वस्त शिशु का तार सप्तक रुदन था सुधी ने अपने बेटे को लेने का प्रत्न किया लेकिन दक्ष ने आनंद मगन वीरिनी को उसे पकड़ा दिया सती को तब आश्चरे हुआ जब कार्तिक वीरिनी की बाहों में जाते ही शान्त हो गया रानी ने कार्तिक को उसी सफेद कपड़े पर रखा और पुना हो उसने शिव को कसकर आलिंगन बद्ध कर लिया मैं समस्त इतिहास में सरवाधिक प्रसन वेक्ति हो प्रभू इतना प्रसन जितना आज तक कोई नहीं हुआ होगा हलके से मुस्कुराते हुए शिव ने समराट की पीट को थप थपाया मैं जानता हूं महराज दक्ष पीछे हटा और अपने आसू पूछे सब कुछ ठीक है नीलकंठ हमारे परिवार में जो अशुद्ध था आपने सब शुद्ध कर दिया एक बार फिर से सब कुछ ठीक है वीरिनी ने दक्ष को भूरा उसकी आँखे संकुचित थी श्वास तेज थी उसने अपने दात पीसे लेकिन चुप रही दिवदास के आदमें दोरा बनाये जा रहे हैं जलपोत की प्रग्रती का परिक्षर करने के बाद भगीरत नदी के किनारे पर टहलता हुआ वापस आ रहा था चूंकि देर हो चुकी थी अता उसने अपने अंग्रक्षकों को भेज दिया था आखिरकार ये काश अची था ऐसा नगर जहां सभी लोग आश्रे पाने की इच्छा रखते थे गल्यों में मौत का सनाटा चाया हुआ था सनाटा इतना गहरा था कि उसने अपने पीछे हुई हलकी सी चर्मराहट को भी इस पश्ट सुन लिया था उदासीनता जताते हुए आयुद्या का राज प्रहार उस हमलावर को शिथिल करने के लिए परियाब्त था वो अत्यधिक पीडा में हो सकता था लेकिन मृत नहीं कनकियों से भगीरत ने एक और आकरती देखी वो अपने दूसरे चाको तक पहुचा लेकिन वो खत्रा तो दीवार के पास जागिरा था एक छोटी तलवा होते हुए भगीरत ने पूछा किसने बेजा है तुम्हें वह हमलावर चुप रहा भगीरत ने चाकू को उस पेट के वेक्ति में मरोड दिया किसने उस वेक्ति के मूँ से अचानक ज्छाग निकलने लगा उस चुहे ने विश्खा लिया था वो कुछ सेकेंड में ही मर गय धनिवाद नंदी मैं भागिशाली था जो आप आसपास ही थे ये भाग की बात नहीं थी राजकुमार नंदी ने धीमे से कहा यहां आपके पिता के भ्रमण के कारक्रम तक नेलकंठ ने मुझे आपके पीछे रहने के लिए कहा था सच मैंने सोचा था कि प्रभू आवशक् कोई पिता अपने पुत्र के जीवन पर हमला नहीं करेगा मेरा नुमान है कि मैं गलत था भागिरत ने सिल हिलाया ये मेरे पिता नहीं थे कम से कम सीधे तौर पर तो नहीं ही सीधे तौर पर नहीं आपके कहने का आर्थ है उनके पास हिम्मत नहीं है लेकिन वे इस बात को जागर करते रहते हैं कि मैं उनके पक्ष में नहीं हूँ इसस पर श्ट्रूप से उनकी सभा में रहने वाले सिंगासंग के प्रतिदूंदी दाविदारों को बढ़ावा मिलता है उन्हीं केवल इतना करना है कि मुझे इस समीकरन से बाहर निकाल फिकना है ऐसा प्रतिद हताश हो रहे हैं क्यों मेरे पिता का स्वास्त अच्छा नहीं है मेरे विचार से उनका सोचना है कि उनके पास समय नहीं है यदि मेरे जीवित रहते उनकी मृति हो जाती है मैं खड़ा रहूंगा और आपको छुपाने के लिए मेरा शरीर ही काफी है अपनी भारी भरकम कमर मर मस्खरी करने के लिए नंदी के प्रयास पर भगीरत हज दिया क्या आपको किसी का नाम मिला किसने उन्हें भेजा था मैं नहीं जानता प्रभू भगीरत ने कहा इससे पहल मेरे जीवन के रक्षा करने के लिए मैं आपका रिड़ी हूं प्रभू मेरा कोई रिड़ नहीं है शिव ने कहा फिर नंदी के और मुड कर बुला धन्यवाद मित्र वो आप है जो इस आभार के पात्र है नंदी नीचे जुका आपकी सेवा करना मेरे लिए सम्मान की बात ह आप आनंद महीं से क्या कहेंगे भगीरत ने तेवरी चड़ाई कुछ नहीं मैं नहीं चाहता कि वो अनवश्चक परेशान हो मैं ठीक हूँ किसी को भी इस बार में जानने की कोई आशकता नहीं है क्यों क्योंकि मुझे विश्वास है कि मेरे पिता इसकी जाच करवाने का प्रियास भी नहीं करेंगे अने कुलीन इसे उनकी मौन स्विक्रिति के रूप में देखेंगे वे मेरे उपर अधिक आक्रमक प्रहर करेंगे ना कि दुरगटना जैसे देखने वाले प्रहर इस समचार के बाहर जाने से प्रतिदुन्दी दावेदार को सिवाए उकसाने के और कुछ नहीं होगा लगता है अनेक कुलीन आपके पीछे पड़े हैं राजसभा के आधे लोग मेरे पिता के संबंधी हैं प्रभू मैं सभी सोचते हैं कि सिंगाजर पर उनका अधिकार है शिव ने गहरी सांस ली जब तक आपके पिता यहां है आप अकेले मत रहिए और आपके लिए जीवित रहने का प्रयास करूंगा प्रभू शिव धीमे से मुस्कुराया और नंदी भी महराज मैंने ही समझता कि इतना अधिक सोम्रस चूर्ण दे देना अच्छी बात है शिव ने कहा शिव एवं दक्ष शिव के भवन में थे कार्तिक का जन्म हुए एक सोम्रस दिया जाये ताकि वो शक्तिशाली बल्वान युद्धा के रूप में बढ़ा हो वे इतनी मात्रा में चूर्ण लाये थे जो कार्तिक के अठारवे जन्म दिन तक पर्याप्त था प्रभू दक्ष ने कहा प्रभू एक अत्यधिक वत्सल नाना को ये बताना कि वो अ चिंता करने दे प्रभू कृपिया ना मत कहें शिव ने आत्म समारपड कर दिया मंदार प्रवत के पुर्ण निर्मार की योजना कैसी चल रही है यह बहुत समय ले रहा है दक्ष ने अपने हाथों को उपेक्षा से हिलाते हुए कहा उसके बारे में अभी भूल जाते हैं ये तनी सुखद घटना है मेरा बेक नाती है एक स्वस्त संपूर्ण सुंदर नाती जो बड़ा होकर भारत का समराड बनेगा काशी के नागरिकों में बच्चों के जन्मे के ठीक साथवे दिन निर्त्य एवं संगीत के साथ खुशी मनाने की प्रथा थी शिव ने अपने म होने वाले प्रेम प्रसंगे के चाड़ों का बिन है उत्तंक इस निर्त्य के लिए अपेकशित उतने कठिन चलनों को कैसे कर पाएगा इस प्रकार के अनुमानों से अंजान आनंदमाई ने उत्तंक का जुकर अभिवादन किया उसके बाद भी प्रतियुत्तर में जुकर अ उसने अपनी आखे थोड़ी संकुचित किये और लगा कि वो अपनी सांसे रोके हुए था क्या वो इर्श्या कर रहा है आयोध्या की राचकुमारी ने निर्त निर्देशन बहुत ही अच्छी तरह से किया था उसने इस विशेश अभिने के लिए प्राचीन नियमों को थो एक पूर्व सैनिक और राचकुमारी आनंदमई को इतने निकट इस पर्ष करनी के अनुमती कैसे दी जा सकती थी लेकिन उसके बाद वे उस अभिने की गुडवत्ता से खीचे चले गए थे विश्वामित्र और मेनका का निर्ट आज तक किसी ने भी इससे पहले इतनी उन्मुक्त का मुक्ता से भरा नहीं देखा था जैसे ही निर्ट समाप्त हुआ सारे दर्शलगन तालिया बजाते हुए और सीटिया मारते हुए खड़े हो गए वो सचमुची विलक्षार प्रदर्शन था आनंद माई नीचे जूकी और उसके बाद उसने उत्तंक की और संकेत करते हुए सारा श्रे उस शारिरिक रूप से विक्रत पूर्व सैनिक को दे दिया उत्तंक ने जो प्रशिचा पाई उससे वो बहुत खुश हुआ पहली बार उसे लग रहा था कि उसके जीवन का भी कोई अर्थ था उपस्तित लोगों में परवतेश्वर एक मातरवेक दे था जिसे ताली नहीं बजाई दूसरे दिन पूरवक के साथ परवतेश्वर काशी के राज बहुन में निर्मित औरस्थाई सैनिक प्रशिक्षार अस्थल में मुक्यबाजी का अभ्यास कर रहा था पूरव दल्पती अपनी पुरानी शक्ति को पुना प्राब्त कर रहा था दृष्ट के आभाओ पर भी पूरवक अपनी सुनने की शक्ति से परवतेश्वर के प्रहारों को पहचान पा रहा था और बहुत ही शांदार धंग से प्रतिक्रिया कर रहा था परवतेश्वर बहुत खुश था मुक्यबाजी को रोकते हुए परवतेश्वर द्रपकी की और मुड़ा और उसने अपना सिर हुलाया उसके बाद वो पूर्वक की और मुड़ा और उस ने सिर को थोड़ा जुका कर मेलूहा परंपरा में अभिवादन किया पूरवक ने भी अपनी मुठी से सीने पर मारा और नीचे जुग गया वो परवतेश्वर की तुलना में बहुत नीचे जुगा और फिर उसने अभिवादन किया वो परवतेश्वर की विख्यात वीर्था का सम्मान करता था नीलकंट के साथ यात्रा करने वाले सुर्वंशी दल में आपको सम्मान की बात होगे दलपती पूरवक परवतेश्वर ने कहा पूरवक मुस्कुराया दर्शकों में ये पहली बार था जब उसे दलपती कहा गया था सम्मान मेरा हुआ है सिनपती और चंद्रवंशी के दल में मुझे ना भेजने के लिए बहुत बहुत धनेवाद मुझे नहीं लगता कि मैं उनकी अक्षमता को जेल पाऊंगा कक्ष के एक खिनारे खड़ा भगीरत अपनी हसी को रोक नहीं पाया हम लोग देखेंगे कि नीलकंट के लिए कौन अधिक श्रम करता है पूरवग जी भूले नहीं कि आप चंद्रवंशी छेतरा दिकार में हैं यहां युद्ध दूसरे तरीकों से लड़ा जाता है पूरवग ने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी उसका प्रसिक्षन किसी राज़िस्वी विक्ति को प्रतियुत्र देने से रोकता था उसने सहमती में सिरह ला दिया ठीक उसी समय आनंदमई ने कक्षम प्रवेश किया भगीरत मुस्कुराया और उसने प्रवतेश्वर को एक टीक श्रदृष्टी से देखने के बाद आनंदमई की ओर देखा वो एक चमकीली हरी चोली और छोटी सी धोती पहने हुई थी वो रंग इतना चटक था कि आनंदमई जैसे एक सुन्दर और आत्म विश्वासी इस्तरी ही उसे पहन सकती थी उसे संदेय था कि परवतेश्वर का धियान आकर्शित करने के लिए आनंदमई दिन प्रतिदिन निरलज बनती जा रही थी उसने अपनी बहन को इतना व्यकुल कभी नहीं देखा था वो निर्णे नहीं कर पा रहा था कि आनंदमई से बात करे या फिर परवतेश्वर से अलग से पूछे कि आफिर वो चाता क्या है भाई की ओर दूर से अभिवादन करते हुए आनंदमई सीधे परवतेश्वर के पास गई उत्तंक उसके पीछे था वो परवतेश्वर के अत्यथिक निकटा गई जिसकी कारण उसे पीछे हट जाना पड़ा मेरे सबसे प्यारे मिलुहा की सेनापती कैसे हैं? उसने अपनी आखों को तिर्चा कर इशारा करते हुए पूछा मिलुहा के अंदर अलग-अलग राज नहीं है राजकुमारी हमारे पास केवाल एक सेना है परवतेश्वर ने कहा आनंदमई की भ्रकुडी तन गई इसका आर्थ है कि किसी एक को पसंद करने का अवसर नहीं है क्योंकि मिलुहा का केवाल एक ही सेनापती है मैं मानती हूँ परवतेश्वर केवाल एक है परवतेश्वर लाल हो गया द्रपकुने अरुची से मूँ बनाया कोई ऐसी सेवा है जो मैं आपके लिए कर सकता हूँ राजकुमारी परवतेश्वर जल्द से जल्द इस वारतलाप को सुवापते करने का तरीका ढोना चाहता था मैंने सोचा था कि आप कभी नहीं पूछेंगे उत्तंक के क्योर संकेत करते हुए आनंद में मुस्कुराई वो नव्यवक मगद से आया हुआ एक शरणार थी है इसका नाम उत्तंक है ये सदेव ही एक युद्धा बनना चाहता था लेकिन घुर सावारी में चोट लग जाने के कारण इसका कंधा चोट गरस्थ हो गया मुर्खता पूर्ण गुलो से आसकत राजकुमार सुपर्दमन ने इसे सीना से निकाल दिया अधिकतर दुखी आत्माओं के तरह ये भी काशी आ गया मुझे विश्वास है कि आप निकल इसका नरत देखा होगा मैं चाहती हूँ कि आप इसे निलकट के दल में शामिल कर ले एक नरतक के रूप में हक्के बग्के परवतेश्वर ने पूचा क्या आप जान बुचकर मुर्ख बना चाहते हैं या फिर मात्रे कभी ने है परवतेश्वर ने तिवरी चड़ाई सपष्ट है कि नरतक के रूप में नहीं रोश में कंधे सिकोड़ते हुए आनंदमई ने कहा एक स्थैनिक के रूप में परवतेश्वर उत्तंक के और मुड़ा उसके पैर खुले हुए थे उसके हाथ हतियार के निकड़ थे वो युद्ध के लिए तयार था इस पश्च्रूप से उत्तंक को अच्छा प्रसिक्श्वर दिया गया था उसके बात परवतेश्वर के आँखे उसके कंधे पराकर ठहर गई चोट के कारण खूबड बन जाने से उसके दाहिनी हाथ को चलाने में कठिनाई थी तुम लंबे आदमियों के साथ युद्ध नहीं कर पाओगे मैं मर जाओंगा लेकिन पीछे नहीं हटूँगा सेनपती उत्तंक ने कहा ऐसे सैनिकों का हमारे पास कोई काम नहीं है और साथ ही प्रिचंड युद्धा भी वो पीछे मुणा और उसने लकडी से बनी दो तलवारे और ढाले उठा ली एक उसने उत्तंक की और उचाल दी उसने अपने तलवार को पकड़ा ढाल को ठीक किया और मगदवासी को संकेत किया कि वो युद्ध के लिए तयार हो जाए आप उसके साथ लड़ने वाले हैं आनंदमई ने पूछा जैसे उसे आगात लगा हो वो जानती थी कि उत्तंक परविरतेश्वर के सामने कुछ भी नहीं था आपको समझते क्यों नहीं वो हमारे साथ ऐसे ही क्यों नहीं आ सकता भगीरत ने आनंदमई को पीछे से टोका और वो चुप हो गई भगीरत ने उसे पीछे खिच लिया पूरवक और द्रपको भी पीछे हट गए तुमारे पास अभी विकल्प है सैनिक परवतेश्वर ने कहा पीछे हट जाओ इससे बहतर होगा कि मैं उठ जाओ सेनपती उत्तंक ने कहा परवतेश्वर ने अपने आखे संकुचित की उसे उत्तंक की भावना पसंद आई लेकिन अब उसे उसकी शमता का परिक्षन करना था जो दुभूमी में शमता के बेना भावना सामानेता एक दर्दनाक मृत्यू की ओर ले जाती है परवतेश्वर धीर धीरे आगे बढ़ा वो उत्तंक के प्रहार की आशा कर रहा था लेकिन वो व्यक्ति खड़ा रहा था परवतेश्वर ने महसूस कर लिया था उपर की दिशा में वार करता जा रहा था उत्तंक को पीछे की और हटना पर रहा था वो अपनी ढाल को बाएं हाथ से उचा पकड़े हुए था ताकि उन शक्तिशाली प्रहारों से स्वैम को सुरक्षिद रख सके यदि वो अपने दाहिने हाथ को उचा उठा पाता तो वो परवतेश्वर के खुले सिर एवं कंधे पर प्रहार कर सकता था लेकिन वो ऐसा नहीं कर पा रहा था इसलिए वो सीने की उचाई पर ही वार करता जा रहा था परवतेश्वर आसानी से अपनी ढाल से उन प्रहारों का बचाओ करता जा रहा था दीरे दीरे लेकिन निश्ची तरोग से परवतेश्वर उत्तंकों को दिवार की और धकेलता जा रहा था कुछी चड़ों में उत्तंक के पास भागने के सभी मार्क बंद हो जाने वाले थे आनंद में जहां एक और खुश थी कि मिलूहा वासी सेनपती को इर्शिया हो रही है वही दूसरी और उत्तंक के बारे में चिंते थे वे कुछ दया क्यों नहीं दिखा रहे है मगीरत अपनी बहन के और मुणा परवतेश्वर सही कर रहे है युद्ध के दौरान शत्त्रू सानबूती नहीं दिखाता है उसी समय उत्तंक की पीड दिवार से टकरा गई उसकी धाल हिली तपी परवतेश्वर ने दाई और से तलवार चलाए और उत्तंक की सीने पर जोरदार परहार किया वास्तविक तलवार के साथ ये मृत्यों का परहार होता है परवतेश्वर फुस फुसाया उत्तंक ने सहमती में सिरह लाया इस पश्चूप से पीड़ा होने के बावजुद उसने अपरे सीने को सहलाने की कोशश नहीं की परवतेश्वर शांती से चहल कदमी करता हुआ खक्ष के मद्ध में पहुंचा और जोर से उसे परकारा एक बार फिर उत्तंक किसी प्रकार पैर घसीरता हुआ तैयारी की स्थितिती में पहुंचा पर वतिश्वर ने एक बार फिर से हमला कर दिया पुना वही परिणाम उत्तंक को पीड़ा में देखकर आनंद में किसे स्कारी निकल गई वो आगे बढ़ने ही वाली थी लेकिन भगीरत ने उसे रोक लिया वो भी चिंते था लेकिन उसे मालूम था कि हस्तक्षेप करना उचित नहीं है ऐसा करना सेनापती का और उससे लड़ने का प्यास कर रहे उस सेनिक का अपमान होगा तुम उस आदमी को यहां क्यों लाई? बगीरत ने पूछा उत्तंक सुन्दर निरते करता है मैंने सोचा था कि ब्रंगा राजी की यात्रा के दौरान उसके होने से थोड़ी मस्ती रहेगी बगीरत आखे सिकोर्टे वे बहन क्योर मुणा ये पूरा सत्य नहीं है मैं जानता हूँ कि तुम क्या कर रही हो और यह उचित नहीं है और निराशा को प्रकट कर रहा था उधर दूसरी और प्रवतेश्वर चिंतित था उसे डर था कि अगर एक बार और द्वन्दो युद हुआ तो वो उस सैनिक के सीने की हड़ी तोड़ बैठेगा लेकिन उसे इस मुर्खता पूंड दुसाहास को रोकना ही था यदि ये वास्तवी की दू होता तो उत्तंक अब तक दो बार मार चुका होता उसने उत्तंक पर पुना प्रहार किया उसे तवाश्चर हुआ जब उत्तंक एक और हड़ गया जिसके कारण प्रवतेश्वर अपनी ही गती में आगे की और बढ़ता चला गया उसकेबाद उत्तंक मुणा और उसने आकरामग बनकर प्रहार किया उसने बाइं और तल्वार चलाई जिसके कारण उतली डाल नीचे की और चली गई और उसका धर्ड़ खुला रह गया परवतेश्वर ने अपनी तल्वार आगे की और करके प्रहार कर दिया उस प्रहार से बचने के लिए उत्तंक दाई और मुड़ गया और एक गती में उसका दाया हाथ घूम गया इसके कारण उसकी तलवार उसके घायर कंदे की उचाई से अधिक हो गई जैसा सामाने तया संभव नहीं था इस प्रकार उसने प्रवतेश्वर की गले पर चोट कर दी वो प्रहार घातक था यदि वो अभ्यास वाली तलवार ना होकर असली तलवार होती तो परवितेश्वर इस्टब्द खड़ा रहे गया उत्तंक ने ऐसे कैसे कर लिया उत्तंक सुयम इस्टब्द था चोट लगने के बास से आज तक उसने इतनी उचाई से कभी भी प्रहार नहीं किया था कभी नहीं प्रवतेश्वर के मुख पर एक हलकी सी मुस्कान थी उत्तंक अपनी सुरक्षात्मक शैली को छोड़कर आकरामक बन गया था और इसलिए जीत गया था धाल के साथ अपनी आसकती को छोड़ दो प्रवतेश्वर ने कहा जब तुम कड़ा प्रहार करते हो तो तुम्हारे पास प्राणा हरण करने की छमता है उत्तंक अब भी भी हाफ रहा था वो हलके से मुस्कुराया हे बहादुर सैनिक तुम्हारा मेलूहा की सीना में स्वागत है उत्तंक ने तत्काल ही अपनी तलवार गिरा दी और प्रवतेश्वर की चरणों में गिर गया उसकी आँखे नम थी प्रवतेश्वर ने उत्तंको को उठा कर खड़ा किया तुमढब मेलूहा के एक सैनिक हो और मेरे सैनिक रोते नहीं है मेलुहा के सैनिकों की तरह व्यवहार करो भागीरत ने लंबी स्वांस लिया और आनंदमई की और मुणा इस बार तुम भागिशाली रही आनंदमई ने सहमती में धीरे से अपना स्विर हिलाया किन्तों उसका हिलाय बहुत तेजी से आगे की योजना की और भागता चला जा रहा था परवतेश्वर को जो प्रभावित करता है वो है सैनिवीरता आनंदमई ने परवतेश्वर को रिजहाने के लिए योजना बना ली थी शिव सही है प्रताजी सती ने कहा आप इतना अधिक सुम्रस नहीं दे सकते हैं मिलुहा को इसकी आवशक्ता है कार्तिक के जन्म के पश्चात दस दिन बीच चुके थे समराड दिलीप और उसके अन्युयाई के दल अयोध्या के लिए रवाना हो चुके थे शिव गंगा के तर्ट पर जल्पोत के निर्मार को देखने के लिए गया हुआ था दक्ष और वीरिनी सती के व्यक्तिकत कक्ष में बैठे हुए थे मा गर्व से कार्तिक के पलने को जुला रही थी वीरिनी ने दक्ष की और देखा लेकिन कुछ कहा नहीं मेलुहा की चिंता मुझ पर छोड़ दो पुत्री दक्ष ने कहा तुम केवल कार्तिक की देखभाल करो सती को इस प्रकार के क्रपादर्ष्टी वाले बोलों से चिरती पिता जी ने संदेह में कार्तिक के बारे में सोच रही हूँ मैं उसकी मा हूँ लेकिन मेलुहा की परदी अपने कर्थवे को भूल नहीं सकती मेरी बच्ची दक्ष मुस्कुराया मेलुहा सुरक्षित है इतना सुरक्षित जितना पहले कभी نہیں था मैं नहीं समझता कि अपने लोगों की देखभाल करने की मेरी योगिता पर तुम्हें संदेह करने की कोई आउश़क्ता है पीता जी मैं आपकी योगिता पर संदेह नहीं कर रही या आपके निश्ठा पर मैं बस इतना कहना चाह रही हूँ कि कार्तिक दौरा सोमरस का इतना हिस्सा प्राप्त करना गलत है जो वास्तों में मेलुहा के लोगों का अधिकार है मुझे विश्वास है कि मंदार परवत के विधवन्स के बाद सुम्रस की अथिधिक कमी हो चुकी है फिर मेरे पुत्र को इतना क्यों देना कि वह इसलिए क्योंकि ये समराट का नाती है ये प्रभुराम के नियमों के विरुद्ध है दक्ष जोर से हसा मेरी प्यारी पुत्री प्रभुराम के नियम जी कहीं नहीं कहते हैं कि एक समराड अपने जनाती को सोमरस चून नहीं दे सकते हैं निसंदे बिल्कुल वैसी ही शब्दावली नहीं होगी पिताजी सती ने जुनजला कर तर्क दिया और ये शब्दों की बात नहीं है प्रभुराम ने जो सिधान्त बनाए थे ये उसके बारे में एक समराड को अपनी परिवार के पहले अपनी प्रजा का ध्यान करना चाहिए हम लोग को सिधान्त का पाला नहीं कर रहे हैं तुम्हारे कहने का क्या आर्थ है कि हम उस इधान्त का पाला नहीं कर रहे हैं ग्रोधित होते हुए दक्ष ने पूछा कै तुम मुझे नियमों का उलंगन करने वाला बता रही हो पिता जी कृप्रे अपना स्वर धीमा रखे कार्तिक जाग जाएगा और यदि आप कार्तिको एक सामानी मिलुहा वासी की तुलना में अधिक पसंद कर रहे हैं तो हाँ आप प्रभुराम की नियमों का उलंगन कर रहे हैं वीरिनी ने घबरा कर करें वीरिनी के आगरे कौन सुना करते हुए दक्ष ने जोड से कहा मैं प्रभुराम की नीतियों का उलंगन नहीं कर रहा हूँ हाँ आप कर रहे हैं सती ने कहा क्या आपके पास सूर्यवंश्यों के लिए परियाप्त मात्रा में सोमरस उपलब्द है और कार्तिक को एक अन्यकम सौभागिशाली मिलुहावासे की तुल्ना में अधिकलाब नहीं पहुचा रहा है जब तक आप ऐसा वचन नहीं देते ये सोमरस दिंगी पड़ा पड़ा सड़ जाएगा मैं इसे किसी को भी कार्तिक को देने नहीं दूँगी तुम अपने ही बेटे को चोट पहुचाओगी दक्ष ने आखे तरेर कर सती को देखने से पहले अपने सोते हुए नाती को एक जलग देख कर कहा कार्तिक मेरा बेटा है वो दूसरों की कीमत पर लाब उठाना पसंद नहीं करेगा मैं उसे सिखाऊंगी की राजधर्म क्या होता है उनकी अपनी पुत्री ही उन पर दोशाण ओपर कर रही थी कि वे अपने राजधर्म का पालन नहीं कर रहे थी दक्ष गुस्से में फट पड़ा और उसने चिल्लाते हुए कहा मैंने अपने राजधर्म की विवस्था कर रखी है कार्तिक रोता हुआ जब पड़ा सती खड़ी हुई और उसने कार्तिक को अपनी गोद में उठा लिया जो अपनी मा की जानी पहचानी सुगंद पाकर जल्दी ही शान्त हो गया सती अपने पिता की और मुड़ी और उसने तीक श्रद्रश्टी से देखा मैं तुम्हें यही बताना नहीं चाहता था दक्ष ने कहा लेकिन चूंकि तुम कार्तिक को सोमरस से वंचित रखना चाहती हूँ तो तुम्हें बता दो कि सोमरस के उत्पादन का एक अन्य उद्यम अस्तित्व में है महार्शिप भ्रगु ने कई वर्ष पहले ही उसे इस्थापित करने का आदेश दिया था वो इसलिए बनाये गया था कि यदिवंदार प्रवत नहीं रहता तो भी सोमरस के आपूरती सुचारू रूप से होती रहे हमने इसे गोपनी रखा था क्योंकि हमारे मध्य अनेक देश द्रोही मौजूद है सती ने सदमे की स्थिती में अपने पिता को एक टक देखा वीरी ने अपना सिर पकड़े हुए थी इस प्रकार मेरी प्यारी पुत्री दक्ष ने व्यंग से कहा मैंने अपने राजधर्म का पालन किया है समस्त मेलुहा के लिए सैकड़ो सालों तक चल सकने वाली मातरा में सुम्रस उपलब्ध है अब तुम अपने इश्वर के इस प्या को कारति को तब तक पिलाती रहो जब तक कि वो 18 साल का नहीं हो जाता वो इतिहास में सबसे महानविक्ती के रोप में विख्यात होगा सती ने कुछ नहीं कहा वो सोम्रस के गोपनी उद्यम के इस समाचार के सदमें से उबर नहीं पाई थी उसके मन में सैकड़ो प्रश्न होम रहे थे क्या तुमने मेरी बात सुनी दक्ष ने पूछा तुम कारती को प्रती दिन सोम्रस दोगी प्रती दिन सती ने सहमती में सिर्ह लाया शिव नदी के सूखे तट पर खड़ा था जहां ब्रंगा वालों ने आस्थाई कारिशाला बनाई होई थी मेलूहा के समुद्री बंदरगा कर्चप पर बनाये जा रहा है विशालकाय जल्यानों को बनते शिव ने देखा मेलूहा के समुद्री बंदरगा कर्चप पर बनाये जा रहा है विशालकाय जल्यानों को बनते शिव ने देखा था लेकिन ब्रंगा वालो द्वारा बनाय जा रहा है उस पूरी तरह से भिन प्रकार के जल्यान को देखकर वो विसमित था और प्रवती शुर भी वे दोनों की एक साथ लकडी से निर्मित उस विशाल चबूतरे पर टहल रहे थे जिस पर वो जल्यान रखा हुआ था पानी के नीचे पैंदी को अत्यधिक संकरा बनाया गया था जो नीचे की ओर दो-तीन मीटर तक गई हुई थी इसका क्या अर्थ हो सकता है परवतेश्वर? शिव ने पूछा. मैं नहीं जानता प्रभू परवतेश्वर ने कहा. आज तक मैंने जितने भी जल्यान देखें ये उन से सबसे विजित्र है. आप सोचते हैं कि ये पानी में जल्यान को तेज चलने में सहायता करता है? मैं में कीलो की सहायता से ठोके गए थे क्या ये वही विचित्र धातु है जिसे आपके लोगों ने अभी हाल ही में ढूणी थी जी हाँ प्रभू ये लोहे के समान ही प्रतीत होती है तो फिर इसका भारीपन इसकी स्थिर्टा को बढ़ा देता है लेकिन ये भार जलियान की गति क भी कम कर देगा हाँ ये बात तो है ना जाने ये विचित्र खांचे किसलिए बनाए गए है परवतेश्वर ने उन गहरे खांचों पर हाथ फिरते हुए पूछा जो पेंदी के बढ़े हुए हिस्से में धातु की चादरों पर हर जगा बने हुए थे या फिर इन खूटिय देवदास ने आयरुवती से सहायता करने की मांग की थी आयरुवती ने खुशी खुशी ब्रंगा वालों के लिए अपने दल के सबस्यों दौरा तयार किया हुआ उर्जा परदायक पे दिया था प्रभू देवदास ने मुस्कुराते हुए कहा देवी आयरुवती देवदास ने पूछा शिव और आयरुवती जोड से हस पड़े परवतेश्वर को इसमें हसने वाली कोई बात नहीं लगी प्रभूराम ने कहा था कि विनम्रता ही महान विक्त की पहचान है यदि हम अपनी विनम्रता भूल जाते हैं तो हम प्रभूराम का अनादर करते है परवतेश्वर ऐसा मत समझिये कि देवदास जो कह रहा था उसमें कुछ भी ऐसा था जिसे प्रभूराम का अनादर हो आयरुवती ने कहा हम सभी प्रभूराम का अनादर करते हैं मेरे विचार से देवदास क्या आश है था कि हमें अपने जीवन को थोड़ा और अधिक उन सही रखना होगा आनेथा जल्यार नहीं टिकेगा इसलिए मुझे आपके अभियनताओं के प्रशंसा करने पड़ेगी मुझे बड़ाई स्विकारने में कोई समस्या नहीं है प्रभू दिवदास मुस्कुराया मेरे अभियनता शांदार है शिव ने मुस्कुराते हुए कह आवज शिवे शांदार हैं लेकिन इस विस्तार का उदेश क्या है कै ये काम करता है ये तालों को खोलता है प्रभू क्या ये एक चाबी है जब आप ब्रंगा के द्वारों पर पहुचेंगे तो आप देखेंगे कि ये कैसे काम करता है शिव ने तेउरी चड़ा ली इसके आकार एवं प्रवाह वाली नदी के आरपार द्वार कैसे बनाया जा सकता है दिवदास मुस्कुराया मिधक से वास्तविक निर्माण करने के लिए आपको विख्यात अभियनताओं के अवशक्ता होती है तो वो द्वार कैसे काम करता है शिव ने पूछा अच्छा यही र जारिन थी वो इस्तरी जिसने भगीरत को ब्रंगा के भवन में हमला करने से रूका था शिव ने उस बच्चे को देखा और मुस्कुराया कितना प्यारा बच्चा है वो मेरी बेटी है प्रभू दिवदास ने कहा और यह यशिनी है मेरी पत्नी यशिनी शिव के चरार सपर करने के लिए जुकी और उसके बाद उसने अपनी बेटी को वहीं रख दिया शिव तकाली जुग गया और उसने उस बच्ची को उठा लिया इसका नाम क्या है देव्यानी प्रभू याशिनी ने कहा शिव मुस्कुराया इसका नाम प्रसिद आचारे शुक्र की पुत्री क नाम पर रखा गया है याशिनी ने सहमती में सिरह लाया जी हाँ प्रभू ये बहुत ही संदर नाम है जब ये बड़ी होगी तो मेरा विश्वास है कि ये विश्व को अपना महान ग्यान बाटेगी शिव ने कहा और उस बच्ची को याशिनी को सौंब दिया अपने नहीं देता मैं रुकने वाला नहीं ये शिनी धन्यवात प्रभू दिवोदास ने कहा मैं जानता हूं कि आप सफल होंगे हम अपने जीवन की परवाह नहीं करते लेकिन हमें अपने बच्चों को सुरह्षित रखना है जब आप सफल होंगे तो हम सदैव के लिए आपके प्रत्ग्य हैं आईर्वफिन बीच में ही टोका शिव और दिवोदास दोनों ही आईरवति की और मोड़े दोनों ही चकित थे Romeo दिवोदास ने पूछा तुमारी औषचधिने कार्थिक के Up UPी ़रुणी निवर्णन कह रही हैं ऐसा है कई बर गर्प में ना भी रजू शिशू के गर्दन में लिपट जाती है कुछ मामलों में शिशू जिनम तक की यात्रा नहीं कर पाता उसका दम घुट जाता है और वो मर जाता है मैंने इस चित तोर पर नहीं बता सकती क्योंकि मैं वह नहीं थी लेकिन मु पलों के लिए परियाप्ट शक्ति प्रदान कर दी जिससे वो बहारा पाया तुम्हारी ओश्यदी ने उसका जीवन बचा लिया कौन सी ओश्यदी दिवदास ने पूचा नागाओ की ओश्यदी अईरुवति ने अपनी तियोरी चढ़ा कर कहा जैसे ही मैंने सुंगा तो उ इसे ने उसकी सबसे मूल्यवान याद को कुरूरता से कुचल दिया था प्रभू जी क्या है शिव ने पूचा आयरुवति ने पूचा शिव अत्यधिक क्रोध में था वो अचानक ही मुण गया नंदी भद्र मेरे साथ आओ प्रभू आप कहा जा रहे हैं प्रवतेश्वर ने पूचा लेकिन शिव पहले ही दूर निकल चुके थे उनके पीछे नंदी वीरभद्र और पल्टन भर सानिक थे पंडित जी शिव काशी विश्वनात मंदिर में था जैसे आदेश था नंदी और वीरभद्र अपनी पल्टन के साथ बाहर ही रुख गये थे पंडित जी वो आखिर है कहां और उसके बाद शिव को अनुभा हुआ कि उसे चिलाने की कोई आवशक्ता नहीं थी उसे केवल इतना करना था कि अपने विजारों को प्रसाइद करना था वासुदेव क्या आप मेंसे कोई सुन रहे हैं कोई उत्तर नहीं शिव का कुरूद और बढ़ मैं जानता हूं कि आप सुन सकते हैं कि आप लोगों मेंसे किसी में भी इतना साहसे कि मुझे बात कर सके अब भी भी कोई उत्तर नहीं मिला आपने वो नागाओं के आशदी कहां से प्राप्त की पूरी तरह से निश्यपदता थी अपने वारे में बताएं आपके और नाग कुछ कुछ कहना चाहती हो। खड़े थे उस बालक ने जल्दी से अपने आसू पोच लिये क्योंकि गुड कभीलों में आसूं को कमजोरी की निशानी माना जाता था उसके काका मुस्कुराए वे शिव के पास बैठ गए और उन्हें बाहों में भर लिया वे कुछ समय तक यूँ ही चुपचा बैठे रहे उनके पावों में मान सरोवर का जल हिचकोले लेता हुआ इस पर्ष कर रहा था बहुत अधिक सर्दी थी किन्तो उन्हें परवाह नहीं थे तुम्हें क्या कष्ट है मेरे बच्चे काका ने पूछा शिव ने उपर क्योड देखा उसे सदैव आश्चरे होता था कि उसके का काका जैसे इतने भैंकर युद्धा कैसे इतने शान्त होकर मुस्कुरा सकते हैं माने मुझस से कहा कि मुझे दोशी अनुभव नहीं करना चाहिए शब्द अटक गए क्योंकि आसों से गला रुंद गया था उसे अनुभव हो रहा था कि उसका ललाट फिर कांप रहा था उ शिव के नन्ने हाथ बगचाल से बनी कमीज के साथ उलजे हुए थे मान सोचती है कि मैं उसकी सहायता नहीं कर सकता था क्योंकि मैं बहुत छोटा हूँ मेरी आयू कम है और मैं बहुत ही दुरबल हूँ मैं कुछ भी प्राप्त नहीं कर सकता था उसकी सहायता करने के बज़ इसके बारे में सोचो, यदि तुमने उसकी सहायता करने का प्रयतिक किया होता, तो भी संभव था कि वो पीडित होती ही, लेकिन ये भी संभव था, चाहे उसकी बहुत कम संभाव ना थी, कि वो बच गई होती, लेकिन तुमने प्रयत नहीं किया, तो फिर उसके पास कोई ऐस अफसर ही नहीं था क्या कोई अफसर था शीव ने सहमती में सिरह लाया इसके लावा तुम्हारी माने क्या कहा उस इस्तरी ने अपनी जान बचाया रखने के लिए ही पृतिकार नहीं किया था हाँ ये सच हो सकता है और मा ये भी कहती है कि यदि वो इस्तरी अपनी जान बचा वोए चुब बैठे रहे इस प्रकार यदे उस इस्थ्री ने प्रतिकार नहीं भी किया काका ने कहा तो तुम क्या सोचते हो कि तुम्हें क्या क्या करना चाहिए था मुझे? हाँ मैं सोचता हूँ कि इस से कोई अंतर नहीं पढ़ता मैं क्या सोचता हूँ इसका कोई अर्थ नहीं है मैं तुम्हारी व्यक्ख्या जानना चाहता हूँ तुम ऐसा क्यों सोचते हो कि तुम्हारा वहाँ से भाग जाना अनुचित था शिव ने अपनी कमीज में उंगलियों को तुम्हारे कर्म के विरुद्ध था तुम्हें उस स्त्री के कर्म से कुछ भी लेना देना नहीं था उस स्त्री ने जो किया वो उसका विकल्ब था तुम्हें अपने कर्म की चिंटा करनी चाहिए थी शिव ने उपर क्यों देखा बुराईों के विरुद संघर्ष करना तुम्हारा कर्म है इसे कोई अंतर नहीं पड़ता कि बुराई ऐसे लोगों के साथ हो रही है जो उसके विरुद संघर्ष नहीं करते सदैव ये याद रखना तुम दोसरों के कर्मों के परिणाम के साथ जीवन यापन नहीं करते हो। शिव ने सहमती में हलके से सिर हिलाया। क्या ये पीडा देता है। काका ने शिव के ललाट पर दोनों आखों के मध्ध में गहरे लाल दाने जैसे आकार की और संकेत करते हुए पूछा। शिव ने उसे जोर से दबाया दबाने से उसे आराम मिला। नहीं कि इसमें जलन होती है अत्यधीक जलन होती है। विशेश कर जब तुम आपरसन होते हो। शिव ने सहमती में सिर हिलाया। काका ने अपने अंगरखे में हाठ डाला और एक छोटी सी थैली निकाली। ये लंबे समय से अपने पास रखे हुए हो और मुझे लगता है कि तुम वो सुपात रहो जिसे मिलना चाहिए शिब ने वो थैली ले ली खोलने पर उसे थैली के अंदर रक्तिम भूरा गाढ़ा लेब दिखा क्या ये जिलंद को समाप्त कर देगा काका मुस्कुराए ये तुम मारा प्रारब्द इन विशालकाए परवतों से भी बहुत विशाल है लेकिन उसे सच करने के लिए तुम्हें इन विशालकाए परवतों को पार करना होगा उसके काका ने फिर और कुछ भी वर्णान करने के आवशकता नहीं समझी उन्होंने थोड़ा रक्तिम भूरा प्राड़ों के म्त्य एक सपश्ट लंबी रेखा के रूप में लगा दिया शिव को ततकाल ही जलन में कमी लगी उसके बाद उसके काका ने वही लेप उसके गले में भी लगाया फिर उन्होंने शेष बचे लेब को लिया और शिव की दाइं हधेली पर रक दिया उसके बा काका के रखते से सना हुआ रखा हुआ था। अपने मूँ के पिछले हिस्से में रख लो काका ने कहा लेकिन निगलना नहीं तब तक मलते रहो जब तक कि वो पुरा सोख नहीं जाता शिव ने वैसा ही किया अब तुम तयार हो उचित समय भाग एनिश्चित करेगा शिव कुछ भी समझ नहीं पाया लेकिन वो उस औशद देने वाली बाचीत के बारे में शिव से बात करना चाहती थी वो अभी भी आपातकालिन सुम्रस के उतपादन सुविधा की बात से विस्मित थी जिसके बारे में किसी को पता तक नहीं था लेकिन उसने शिव की गुसे भरे मुक को देखा तो थतकाल ही उस बात को भुला मुझे भटकाया गया संभवतया उनका नागाओ के साथ कोई समझाता हो क्या इस देश में किसी पर भी विश्वास नहीं कर सकते सती के अंतर मन ने उससे कहा कि वासुदेव दुष्ट नहीं हो सकते ये बात समझ में नहीं आई शिव आप संभवतया एक निशकर्ष की और भाग रहे हैं भाग रहा हूँ? निशकर्ष की और? शिव ने गुस्से में तमतमाते हुए कहा तुम जानती हो आयरुवती ने क्या कहा था? वो आशदी केवल नागाओ की भूमी में बनाई जा सकती है हम जानते हैं कि ब्रंगा वालों ने उसे कैसे प्राप्त किया उनकी विवश्ताओं का भलात लाब उठाया जा रहा है वासुदेवों के लिए क्या तर्क दिया जा सकता है? उन्हें अपने मंदिरों को बनवाने के लिए नागाओं की साहता चाहिए सती चुप रही शिव खड़की के और गया और उसने विश्वनात मंदिर को कड़ी द्रिश्टी से देखा किसी विज़े तरकारान से वो अपने अंतरमन की बात सुन पा रहा था जो बार बार दोहरा रहा था शांत रहो निश्कष निकालने की शीगरता मत करो शिव न अपना सिर हिलाया मुझे विश्वास है कि वासुदेवों को इस बात का अनुमान था कि आप इस बात को जान जाएंगे कि और शदी कहां से आई है सती ने कहा इस प्रकार वासुदेव ने जो आपको और शदी दी उसकी दो व्याक्षाएं हो सकती है शिव पूछे मुण गया या तो वे मूर्ख हैं या वे ये सोचते हैं कि आपके पुत्र का सुरच्छित जन्म इतना महतपोड हैं कि वे आपके गुस्से का जोकिम उठाने के लिए तैयार है शिव ने तियोरी चड़ा ली जो कुछ भी मैंने उनके वारे में आपसे सुना है मैं नहीं सोचती कि वे मूर्ख हैं सती ने कहा फिर केवल एक ही विकल पच्छता है वे सोचते हैं कि यदि हमारे पुत्र को कुछ हो जाता तो आप इतने अधिक भिखर जातेगी बुराई के विरुद उनके उद्देशों को हानी पहुँचती शिव चुप रहा नागा लोका धीश अपने नेजी कक्ष में खरकी के पास बैठा हुआ था वो उस गायक मंडली के गीतों को सुन सकता था जो हर सबता पंचवटी की गलियों में शाम को इसी समय जलूस की शकल में गाते हुए जाते थे रानी उन शोग गीतों को प्रतिबंधित करना चाहती थी वो उन्हें पराजयवादी कहकर तिरस्कृत करती थी लेकिन नागाओं की राजसभा जो चैनेत राजसी परिश्चत थी उसने रानी की इस मुहिम के दिरुदमत दिया था जिसके कारण वो गीत अब भी गाया जा रहा था उस गीत से नागा के हरदय में भावनाय उमर पड़ी थी लेकिन उसने उने बाहर नहीं आने दिया तुम मेरे संसार मेरे इश्वर मेरे रचनाकार और फिर भी तुमने मुझे तच दिया मैं तुम्हारी तलाश में ना था तुमने मुझे बुलाया और फिर भी तुमने मुझे तच दिया मैंने तुम्हें सम्मान दिया तुम्हारे नियमों से जिया तुम्हारे रंगों में रंगा और फिर भी तुमने मुझे तच दिया तुमने मुझे दुख दिया तुमने मुझे वीरान किया तुम अपने करतव्यों में चुके और फिर भी मैं एक दानव हूँ बताओ स्वामी मैं क्या करूँ गिनोना गीत नागाओं के विचारों में बाधा डालते हुए राणी ने कहा ये हमारी कमजोरी और हमारे बंधनों को और पुष्ट करता है मौसी नागा ने खड़े होते हुए कहा आप आई है मैं सुन ना सका तुम सुन भी कैसे सकते हो ये घरणा उत्पन करने वाले गीत दुनिया को डुबो देते हैं सकारात्मक सोच को डुबो देते हैं बदला लेना एक सकारात्मक सोच नहीं है महरानी नागा मुस्कुराया साथ ही गायक मंडली खुशी वाले गीत भी गाते हैं रानी ने अपना हाथ हवा में लह राया, मेरे पास इस से अधिक महात्पूर कुछ चर्चा करने के लिए है, हाँ मौसी, रानी ने गहरी स्वास ली, तुम वासुदेवों से मिले, नागा ने अपनी आखे सिकोडी, वो इस बात पर आश्यरे चकित था कि रानी को ये समचार पाने में इतना समय लगा हाँ, क्यों? रानी ने गुस्से को कठिंता से रोकते हुए पूछा महरानी मैं समझता हूँ कि हम उनकी सहायता का उप्योग कर सकते हैं वे हमारा समर्थन कभी नहीं करेंगे वे चाहे हमारे दुश्मन ना हो लेकिन वे हमारे साथी भी कभी नहीं होंगे मैं असहमत हूँ मैं सोचता हूँ कि हमारा दुश्मन एक है वे हमारे पक्ष में आएंगे मकवास, सभी वासुदेव उस प्राचीन पौरानी गाथा के कटर समर्थक है नीले गले वाला कोई विदेशी इस देश की रक्षा करने वाला है लेकिन एक अन्य मोती जड़े दाड़ी वाले ने इस देश की रक्षा की थी नहीं की थी क्या इसका बाईली की तुलना महान प्रभु रुद्र से मत करो संभवतया विनाशी इस देश की नियती है और सिवाय पीला और दुख देने के भारत ने हमारे साथ किया ही क्या है हम क्यों परवाह करें क्योंकि चाहे जो हो ये हमारा भी देश है रानी गुस्से सिगर जी उन्हें अपनी ओशेधी देने का असली कारण मुझे बताओ तुम जानते हो कि इसके आपूर्दी बहुत कम है हमें ब्रंगा वालों को उनकी वार्शिक खेब भी भेजनी है इस घ्रणी देश में वे ही एक मात्र सभ्य लोग है एक मात्र लोग जो हम सब को मारना नहीं चाहते ब्रंगों को भेजा जाने वाला हिस्सा प्रभावित नहीं होगा मारानी मैंने मात्र अपना नीजी हिस्सा दिया है भूमी देवी के नाम पर बताओ क्यों तुम भी अचानक उस निलकंठ में विश्वास तो नहीं करने लगे मैं क्या विश्वास करता हूँ इससे कोई अंतर नहीं पढ़ता मारानी अंतर इससे पढ़ता है कि भारत की लोग क्या विश्वास करते है रानी ने तीखी नजर से नागा को घूरा ये वास्तवी कारण नहीं है यही कारण है मुझसे जूड मत बोलो नागा चुप रहा, तुमने उस नीच औरत के लिए किया है ना, रानी ने रिशकर्ष निकाला, नागा परिशान था लेकिन उसने अपना स्वर शांत रखा, नहीं, और कम से कम आपको तो उनके लिए ऐसी बादे नहीं करनी चाहिए महारानी, क्यों नहीं, क्योंकि मेरे अला महार्षी स्वयम के सबसे बड़े दुश्मन हो, दक्षी भूमी पर बैठे होए थे, देवगिरी में महार्षी भ्रगु के अनियत प्रकट होने से वो हैरान थे, मिलुहा के समराट ने महार्षी से दर्शन देनी की कोई प्रात्ना नहीं की थी, भ्रगु ने दक्षी पर आ की है, सबी लोग मेरे विरुद्धी क्यों है, मैं ही क्यों, ब्रगु ने दक्षी के मन की बात पढ़ते हुए गहराई से देखा, महार्षी स्देव से ही जानते थे कि दक्ष दुर्बल है, लेकिन समराट ने सीधे आदेशों की कभी भी अवग्या नहीं की थी, और फिर ब मुझे स्वयम अपने निर्ने पर प्रशन उठाना पड़ जाए, दक्ष अभी शान्त बने रहे, डरते हुए, भ्रगु नीचे जुके और उन्होंने दक्षी के मुख को उपर उठाया, क्या आपने उस इस्थल के बारे में भी बताया, राजन, दक्ष धीमे से फुस पु पश्थ है, दक्ष शान्त बने रहे, राजन, भ्रगु ने कहा, उनका स्वर उचा था, क्या ये इस पश्थ है, जी हां मुनिवर, भ्रगु के पाउँ पकड़े हुए भैवी दक्ष ने कहा, शिव असी घाट पर खड़ा था, ब्रंगा वालो द्वारा निर्मित पांच ज शिव ने कहा, धनिवाद प्रभु, मैं ये विश्वास नहीं कर सकता कि आपके कबीले के लोगों ने इन्हें मातर नो महीने में तयार किया है, हम ब्रंगा वाले कुछ भी कर सकते हैं प्रभु, शिव मुस्कुराया, अथि ठिग्व जो शिव के पास सी खड़े थे बोल उ दिव दास ने कहा, लेकिन ये जहाज इसलिए आगे नहीं बढ़ रहा है क्योंकि हम नहीं चाहते कि वो बीना हमारे ही चल पड़े, पालों को इस प्रकार लगाया गया है कि वे हवा के ठीक वीप्रित दिशा में हो, क्या आप मुख्य पाल को फरफडाते हुए देख सकते ह आथितिग्व ने सहमती में सिर हिलाया, इसका अर्थ है कि पाल हम पर हंस रहा है क्योंकि वो हवा को पकर नहीं पा रहा है, शिव मुस्कुराया, हंस रहा है? हम यही कहते हैं, जब पाल को गलत लगाया गया हो और वो फड़फडा रहा हो प्रभू, दिवदास ने कहा, ठी है, शिव ने कहा, तो फिर मैं गंबीर हूँ, हम ब्रंगा के लिए तीन दिलों में कूच कर रहे हैं, समस्ता तैयारिया कर ली जाएं, सती अपने कख्षकी खड़की से गंगा को एक टक निहार रही थी, उसने देखा कि राजा अथितिग्व अपने अनुयाईयों के एक छ सती के मुख को अपनी और किया, चूमा और मुस्कुराया, ये वो बात नहीं है जो तुम सोच रही थी, सती ने उसके सीने पर धीमे से थपकी मारते हुए कहा, क्या आप मेरे मन की बात भी पढ़ सकते हैं, काश ऐसा हो पाता, मैं कोई गंभीर बात नहीं सोच रही थी, ये अधिश्वास है कि वो अप्शकुन है, क्या मैं सही हूँ, सती ने अपने कंधे उचकाए, क्या निश्चित हो गया है कि आप तीन दिनों में जा रहे हैं, हाँ, आप कितने दिनों के ले जाएंगे, मैं नहीं जानता, आशा करता हूँ कि अधिक लंबा समय नहीं लगेगा काश मैं भी चल पाती, मैं समझ सकता हूँ, लेकिन कारतिक ऐसी आत्राओं के लिए अभी बहुत ही छोटा है, सती ने शया पर सोते हुए कारतिक की और देखा, वो इतनी तेजी से बड़ा हो गया कि अपने पलने में समा भी नहीं पा रहा था, ये आपकी तरह लगता है, श संभव है, ये सोमरस का प्रभा हो, सती ने कहा, संभव है, आईरुवती ये देखकर आश्चरे चकिति की पहली बार सोमरस लेने पर ये बीमार नहीं हुआ, वो सच मुझ ही आश्चरे जनक था, लेकिन हो सकता है, ये इसलिए संभव हो क्योंकि वो एक विशेश बालक है, उपर देखा और शिव को पुना चूम लिया, किवल नागाओं के मार को खोज ले और मेरे पास शीगर वापस आ जाए, मैं अवश्याओंगा प्रिये, जहाजों में समस्त प्रकार की रस्त आधी सामगरियों को लाद दिया गया था, रास्ते में केसी भी बंदर गहा पर उ इतरत्व द्रपकु के हाथ में था, शिव ने असी घाट की सेड़ियों से उन जल्यानों को देखा, अगर निता के रूप में द्रपकु अपने पिता पूर्वक के साथ अगर मार्गदर्शी जल्यान में था, नीलकंट के जो महातपूर्ण साथी थे, उन्हें मुखे जल् में सुरक्षित छेतर में यात्रा करेगा, परवतेश्वर भगीरत, आनंदमाई, आहिरुवती, नंदी और वीरभदर उस जल्यान के जंगले में खड़े हुए थे, उत्तंक को उस जल्यान में पाकर शिव को विसमे हुआ, आनंदमाई ने आवश्री हिट किया होगा, यद कोई ऐसी इस्त्री थी जो परवतेश्वर को ब्रह्मचरे तोड़ने के लिए प्रवलोभीत कर सकती थी, तो वो आनंदमाई ही थी, प्रभू, अथितिग्व ने शिव की विचारों में व्यवधान डालते हुए कहा, काशी की राजा निलकंठ के चरान स्पर्ष करने के लि आपको कभी भी किसी की भी आवशकता नहीं रही थी, उसे एक व्यक्ति में आस्था रखे जो आपको सरवधिक प्रेम करता है, और वो आप स्वयम है, शिव नम आखो वाली सती की ओर मुड़ा, वो कार्तिक का हाथ पकड़े हुए थी, कार्तिक हवा के थपेडों से काप र कार्तिक ने शिव के बालों को खीचा और दोहराया, बाबा, शिव की मुसकान और खिल पड़ी और उसने कार्तिक के माथे को चूम लिया, उसके बाद उसने कार्तिक को अपनी वाहों में एक ओर किया और सती को आलिंगन बद करने के लिए आगे बढ़ा, कुछ सूरवधिक शिव के बालों के बालों के सामने प्रेम के अइसे प्रदर्शन से लज्जित हो रही थी, शिव के प्रतिक प्रेम ने सती की सूरवधिक पर आखिरकार विजय प्राप्त कर ले, उसने उपर के और देखा और शिव को चूम लिया, जल्दी वापस आएं, अबश्या अध्याए दस, ब्रंगा के द्वार, नाओं में पानी बहुत ही तेजी से भर रहा था, शीव हताशा भरे प्रयासों से नाओ को नियंद्रित करने का प्रयास कर रहा था, अपनी पतवारों से उस उफंती नदी से युद्ध कर रहा, वो अपने मित्र के पास पहुंचने के ल शीव सहायता, कृप्या मेरी सहायता करें, शीव बहुत ही तीवरता से नौका खे रहा था, बेतहाशा, रुक्या मैं आ रहा हूँ, अचानक एक तीन सिरों वाला विशाल काय सर्प पानी से बाहर निकला, शीव ने देखा कि ब्रहस्पती पर लिप्टी हुई रसी, रेंग रूप से ठंडा था, सभी लोग सो रहे थे, वो मैसूस कर रहा था कि जल्यान गंगा के पानी के साथ लयात्मक धंग से हलके हलके हिल रहा था, वो अपनी कक्ष में बनी खिड़की तक चल कर गया ताकि हलकी ठंडी हवा उसकी हिरदय गती को धीमी कर सके, उसने अपनी समय में ही दूर निकल गए थे, और उन्होंने अभी अभी मगद नगर को पार किया था, हम लोग ब्रंगा राज लगभग तीन सबताह में पहुच जाएंगे प्रभू, परवतेश्वर ने कहा, शिवकाशी के और जाती नदी की धारा को एक टक देख रहा था, वो परवतेश्वर की और देखा, नहीं, मैं नहीं मानता, मैं समझता हूं कि वो मेरी इस खोज में अपनी भूमी का जल्द से जल्द पूरा कर लेना चाहता है, ताकि वो अपनी पत्नी और बेटी के पास वापस जा सके, वो वास्तों में उन्हें याद करता रहता है, जैसे आ एक दल नदी में उभरा और वे एक के बाद एक हवा में उचल गई, बड़ी ही सुंदर ढंग से वापस पानी में गिरने के बाद, वे एक बार फिर से उचल गई, वे एक दूसरे से समकालिकता प्रदर्शित करते हुए इस प्रकार का सुंदर निरत्य कर रही थी, शिव को और उन्मुक्त कहने से याद आया, आनंद महीं कहा है। मेरे विचार से राजकुमारी उत्तंक के साथ हैं प्रभू। वे उसके साथ अभ्यास कक्ष में अक्सर जाती रहती हैं। संभवतया वो एक अन्य निर्त का अभ्यास कर रहे हैं। हम, परवतेश्वर नदी की और देखता रहा। वे बहुत अच्छा निर्त करती हैं है ना। जी हाँ प्रभू। सच कहें तो आप पादिक रूप से अच्छा। ये एक उचित टिपड़ी होगी प्रभू। आप उत्तंक की निर्त के लागे बारे में क्या सोचते हैं। परवतेश्वर ने शीव को देखा और पुना नदी की और देखने लगा। मेरे विचार से सुधार की संभावना है प्रभू। लेकिन मुझे विश्वास है कि राजकमारी आनंदमई उसे अच्छी तरह से सिखा देंगी। शीव परवतेश्वर पर मुस्कुराया और उसने अपना सिर हिलाया। हाँ, मैं समझता हूँ वो अवश्य है ऐसा करेंगी। निलकंठ एवं उसके दल को ब्रंगा राजी की और जाते हुए एक महीना बीच चुका है महारानी। लोकाधीश नागा ने राणी से कहा। वे दोनों राणी के निजी कख्ष में बैठे हुए थे। तुमें फिर से ध्यान देते देखकर अच्छा लग रहा है राजाचंदर की तुको में चेतावनी का संकेत भेज देती हूँ। नागा ने सहमती में सिर्ह लाया। वो कुछ और बोलने वारा था लेकिन चुप रहा। इसके बजाए उसने खिड़की से बाहर की ओर देखा। बंचवटी के इस स्थान से वो दूर प्रवाहित होती हुई शांत गोदावरी नदी को देख सकता था। और राणी ने पूछा, मुझे काशी जाने के लिए आपकी अनुमती चाहिए। क्यों, तुम उनके साथ व्यापारिक संबंद बनाना चाहते हो। राणी ने हसते वे कहा, जैसे किसी ने गुदगुदी कर दी हो। वो निलकंट के साथ नहीं गई है। राणी पूरी तरह से अकड़ गई। कृपा करें महराणी, ये मेरे लिए महत्वपूर्ण है। तुम क्या हासिल करना चाहते हो मेरे बच्चे। राणी ने पूछा, ये एक दुसासी खोज है। मुझे उत्तर चाहिए, उससे क्या अंतर पड़ जाएगा, वो मुझे शान्ती प्रदान करेगा। राणी ने गहरी स्वास ली, ये खोज तुम्हारे पतन का कारण बनेगी, ये मुझे पूर्ण करेगा महराणी। राणी ने अपना सिर्ह लाया, प्रतीक्षा करो, जब तक राजसरबा खतम नहीं हो जाती। ये सुनिश्चित करने के लिए मुझे तुम्हारी आवशकता है कि ब्रंगा को हमारा समर्थन देने वाला प्रस्ताव असफल ना हो जाए। जिससे द्वारों के पास पहुचने पर वो उन्हें बता सके। पर्वतेश्वर ने ये सपष्ट कर दिया था कि निलकंट कोई रक्तपात नहीं चाहते। ब्रंगा राज के पृतिकबंधि छेतरादिकार में प्रवेश करने के लिए दिगोदास को समझवता वारता पूर्ण करनी थी। उसने समझ लिया था निलकंट को बिना दिखाए ब्रंगा की सीमा में प्रवेश करना असंभव था क्योंकि ब्रंगा वाले भी पौरानी गाथा में विश्वास रखते थे। परवतेश्वर ने उसे सुझाव दिया कि उसे ये करने से पहले ही वारता संपन्न करने का प्यास करना होगा। दिवधास कुद्रपुकों की साथ पताका लहराने के लिए भी कह दिया गया था जबकि परवतेश्वर मुख्य जल्यान में वापस चला गया। वो प्रभु महादेव की सलाह लेना चाहता था ब्रवतेश्वर जुकना नहीं चाहता था फिर भी उद्देशिक की सम्वेदन शीलता को देखते हुए ये अनिवार है था कि ब्रवतेश्वर के नौका चालक दलों ने तीवर गती से चलने वाली नौका को मुख्य जल्यान से बान दिया था और वो सोयम उस जल्यान के पीछे हिस्से पर चड़ गया वो तब आश्रे चकित रहे गया जब उसने वहाँ आनंदमई की पीट उसकी ओर थी मानिकी ये लक्षिपट को हटा दिया गया था और उसके इस्थान पर विशिशग्यों वाले बहुत ही छोटे आकरवाले लक्षिपट को लगा दिया गया था भगीरत एवं उत्तंक उससे कुछ दूरी पर खड़े हुए थे उत्तंक आनंदमई की ओर मुड़ा याद रखे जो मैंने आपको सिखाया है राजकुमारी कोई देरी नहीं एक एक चाकूं की बरसात आनंदमई ने अपनी आ एक परसिक्षित लडाका की तरहे उसके पहले थोड़े फैले हुए थे ताकि मुद्रा स्थिर बनी रहे उसका दाया हाथ बगल में विश्राम की स्थिती में लटका हुआ था उसने अपने बाए हाथ में छे चाकूं को मूट से पकल रखा था जो उसके दाय कंदे के आना लगाया और उसके बाद तीसरा चौथा पांचवा और छटा आनंदमई के चाकू चलाने का तरीका इतना तूटी रही था कि प्रवतेश्वर ने लक्षिपट को भी नहीं देखा वहीं खड़ा होकर उसके इस अद्भूत कारनामे को प्रसंधा की द्रिश्टी से फिर उसने देखा कि उतंग एवं भगीरत ताली बजा रहे थे उसने लक्षिपट की और देखा प्रतेग चाकों ने पटके केंद्र में जगा पाई थी आदर्श महान प्रभुन राम के नाम पर यह अद्भूत था परवतेश्वर ने अचंभीत हो कर कहा आनंदमई खुल परवतेश्वर ने धीमे से फुस-फुसा कर आनंदमई की कमर से लटके हुए एक म्यान के और संकेत करते हुए आश्चर से कहा वो एक लंबी तलवार है आनंदमई का चहरा उतर गया आपको सचमुझ ही ये पता है कि एक इस्त्री को कैसे धरातल पर लाया जा सकता है है ना परवतेश्वर ने पूछा आनंदमई ने मातर अपना सेर हिलाया किन्तु वो सचमुझ ही लंबी तलवार है परवतेश्वर ने कहा आपने कभी से चलाना सीखा एक योध्धा के हाथ की लंबाई से भी लंबी तलवार को चलाना एक दुरलब कोशल होता है इसमें दक्षता हासिल कर ली है वे किसी का वद करने में अधिक सक्षम हो जाते हैं भगीरत और उतंक अब तक निकट आ चुके थे भगीरत ने उत्तर दिया उत्तंक पिछले एक महिने से उसे सिखा रहा है सेना पती वह बहुत ही जल्दी सीखने वाली शिश्या है परवतेश्वर करना चाहता राज कुमारी आनंदमई के यह तेवर देखकर प्रवतेश्वर आश्यर चकित था आपके साथ बंदयुद करना मेरे लिए सम्मान की बात होगी और आपके कोशल को परखने का मुझे आउसर प्राप्त होगा मेरी कुशलता की परिक्षा आप सोचते हैं कि इसक पर एक अदाप नहीं था मैं तो बस आनंदमई ने उसे बीच में ही टोग दिया एक इस फूर्तिवान व्यक्ति के लिए कभी कभी आप आश्यर जनक रूप से मूर्ख हो सकते हैं सेनपती पता नहीं मैं क्या सोच रही थी भगीरत ने बीच बचाओ करने का प्रयास किया चुकी थी और तुफान की तरह से वहां से जा चुकी थी बहुती सुंदर नारंगी सूरिगंगा से उपर उग चुका था नदी की ओर देखते हुए सती अपने कख्षी के खड़के के पास बैठी हुई थी कार्तिक पीछे कृतिका के साथ खेल रहा था सती ने पीछे अपने रहसे में राजभवन की और चल पड़े थे प्रकट रूप से काशी के भवशी के रिए एक और पूजा करने उसे कुछ ठीक नहीं लगा उस दिन समस्त काशी नगर रक्षा बंधन का पर्व मना रहा था ये दिन वो था जब प्रतेग बहन विपत्ति के समय कि इस समय उन्हें काशी में नहीं होना चाहिए मेलुहा में महिलाएं इस्थानी राजभवन को राखी बांधने जाती हैं और उन्हें सुरक्षा प्रदान करना राजभव का करतावे था प्रभुरामदारा ये इस पर शुप से इस्थापित किया जा चुका है राजा अति का सोच रही है राजकुमारी सती पीछी के ओर मुड़ी तो उसने देखा कि कृतिका उसे ही एक टक देख रही थी इस पूरवी राजभवन का रहसे मुझे जानना है किन्तु वहां किसी को जाने की अनुमती नहीं है आप ये जानती है यहां तक कि नीलकंट को वहां नहीं कि ले जाने के लिए राजा ने कुछ विजित्र भाहने बनाये थे मैं जानती हो लेकिन कुछ है जो सही नहीं है और राजा वहां आज इतने उपहार क्यों ले जा रहे हैं मुझे नहीं पता राजकुमारी सती कृतिका क्योर मुड़ी मैं वहां जा रही हूं कृतिका ने च पार करना कठेन है क्योंकि वह बहुत चौड़ी थी देवी मैं पिछले कई सब्ताहों से योजना बना रही थी कृतिका मैंने कई बार अभ्यास भी किया है नदी के बीच में रेत का एक तठ है जहां मैं बिना किसी को दिखाई दिये और विश्राम कर सकती हूं कि तो आप रा राजमवन के प्रवेश में बहुत ही अधी पहरेदार हैं मैंने ये भी देख लिया है कि मुख्य महल में पहरेदारों को प्रवेश के अरुमती नहीं है उस महल के दूर छोर पर एक जलनिकासी की बड़ी नाली है जिसे बिना किसी की देखे मैं उसे तैर कर पार कर सकती हू हे पवितर जील शिव इसमे से फुसपुसाया यहां तके मेलुहा वाले जो अपने प्रसिद अभियांतर की एवं विख्यात स्मार्कों को देखने के आदी थे वे भी अचम्बित थे दिन की दोपहरी में वे द्वार चमक रहे थे और कई नई खोजी गई धातू से ही बने ना कर सके ब्रंगा की सीमा पर किसी सड़क मार्ग की व्यवस्था नहीं थी गंगा ही एक मात्र मार्ग के रूप में उपलब्द थी और यदि कोई मुर्खना वश घने जंगल से होते हुए ब्रंगा में प्रवेश करने की कोशिश करता तो ब्रंगा राजी के किसी विक्ती से मिलने से पूर्व निश्चित रूट से जंगली पशों और बीमारियों का शिकार बन जाता उस अवरोध का आधार लोहे से बने पिंजरे के समान था जो उस विशाल काई गंगा के पानी को बहने दे रहा था जब कि किसी वेक्ति या बड़ी मशली आधी को आर पार जाने स से रोक रहा था उस अवरोधक पर पांच जगों पर खाली स्थल छूटे हुए थे ताकि पांच जहाज एक साथ अंदर आ सके यह देखने में प्रथम दृष्टी में असंगत प्रतीत हो रहा था क्योंकि ऐसा लगता था मानों इससे पहले कि ब्रंगा वाले कुछ प्रतिक की और संकेत किया जो अभी अभी दौर में प्रविष्ट हुआ था उस खुले भाग के प्रारंब में एक गहरा तालाब बना हुआ था जिसका तल और उधक सावाउन की लकडी से बना हुआ था जिसमें वो जहाज तैर कर अंदर गया था वही पर चत्राई से बनाई गई ए जहाज के निकटाए तल के नीचे की और विस्तरत किये हुए खाचों में आकर जम गए उन चबूत्रों के किनारों पर पहिये लगे हुए थे जो जहाज के लोहे के आधार में बनी नालियों में समा गए शिवन प्रवतेश्वर की ओड़ देखा तो इसलिए दिवदास ने हमारे जल्यान के तल के नीचे वो अधार बनाया था परवतेश्वर ने विस्मे में सिरह लाया वे चबूत्रे इतने त्वरिद बल से विस्तरत हुए कि यदि हमारे जल्यान के नीचे लोहे का अधार नहीं बना होता तो नीचे का हिस्सा चकनाचूर हो गया होता उसके बा बात नहीं है यहां ताकि हाथियों को एक जुंड की भी नहीं शिव ने ब्रंगा के जहाजों की और संकेत किया वे घिरनिया बहुत ही तीव गती से चलने लगी थी जिसके कारण जंजीरों ने पहले जहाज को कसा और फिर उसे आगे की और खीचने लगा चबूद्रे पर वदास ने मुझे बताया था कि कोई संकलन करता यंत्र है जो विभिन प्रकार के पश्यों की उर्जा को कई घंटों तक संकलन करता है और उसके बात कुछी सेकंडों में उन्हें मुक्त कर देता है बागीरत ते अपनी तेउरी चड़ा ली देखें शिव ने कहा पत्थर के एक विशालकाई बेलनाकार वस्तु बड़ी गती से नीचे की और आ रही थी उसके तुरंद बाद वैसी ही बेलनाकार वस्तु थी जो घिरनियों द्वारा धीमे धीमे ऊपर की और खीची जा रही थी क्योंकि इस बैल जो उस यंतर से जुड़े हुए थे वे दीरे दीरे उस यंतर का चक्कर लगा रहे थे वे बैल घंटो के महनत से उस यंतर को उरजावान करते रहे हैं शिव ने कहा वे विशालकाई पथर एक निशीत उचाई पर बांदिये जाते हैं जब उन चबूतरों को फैलाना होता है या किसी जल्यान को खिचना होता है तो उस पथर का सिरहलाया वो परवेश दौर पर ब्रंगा कारयाले की और देखने के ले मुड़ गया उनके जल्यानों ने परवेश दौरों के निकट हिलंगर डाल दिया था दिवधास ब्रंगा के प्रभारी अधिकारि से बात करने के लिए पहले हि बाहर निकल चुगा था तुम इतनी पी वो उससे कई सालों से नहीं मिला था, फिर भी वे दोनों एक दूसरे के लंबे समय से मित्र रहे थे, उसने सोचा था कि उसकी मित्रता का लाब उठा कर वो ब्रंगा राजे में प्रवेश पा सकता था, क्या बात है उमा, दिवधास ने पूछा, मैं प्रमुक उमा हूँ, मैं काम पर हूँ, मुझे शमा करें प्रमुक, आपका अनादर करने का मेरा कोई रादा नहीं था, मैं तुम्हें वापस अंदर जाने नहीं दूंगी जब तक कि तुम कोई उचित कारण नहीं बताते, मुझे मेरे ही देश में प्रवेश करने के लिए कारण की आव्शकता क तुम्हें पता है? तुम्हें लगता है कि जो लोग ब्रंगा में रहते हैं उन्हें कोई खत्रा नहीं है? तुम सोचते हो कि हम अपने बच्चों से प्यार नहीं करते? उसके बाद भी हमने प्रिदेश में रहने के लिए विकल्प चुना। तुम अपने चुने होए महात्पूर्ण व्यावसाइक सौधे करने होंगे है ना दिवदास ने गहरी स्वास ली प्रमु खुमा ये बहुत ही महात्पूर्ण है कि मैं राजा से मिलू तुम्हें मुझे भरोसा अवश्य करना चाहिए यदि तुम अपने किसी एक जहाज में नागाव की रानी को लेकर आ रहे हो तब तो ठीक है बना मैं इतना महात्पूर्ण कुछ भी नहीं समझती कि तुम्हें अंदर आने दिया जाए मैं नागाव की रानी से भी अत्यदिक महात्पूर्ण वेक्ति को लेकर जा रहा हूं काशी ने सचमुची तुम्हारे मस्खरेपन को बढ़ा दिया है उ बुसैल और कसैली उमा का जो तर को सुनने में आयोग्य थी उसके पास कोई दूसरा चारर नहीं बचा था उसे निलकंट को बुलाना ही पड़ा वो जानता था कि उमा को पावरानी गाथा में विश्वास था मैं अभी ऐसे विक्ति के साथ पुना वापस आता हूँ जो नागाओ की रानी से बहुत अधिक महातपूर है उसने जाने के लिए मुडते हुए कहा वो छोटा जहाद ब्रंगा के कारियले पर जा लगा दिवदास सबसे पहले उतरा उसके बाद शिव परवतेश्वर भगी के लिए नियम भंग करूं वो स्वधीब के राचकुमार है प्रमुकुमा इसे ना मूले हम आयोध्यों को शुलक देते हैं तो तुम आव आयोध्यों के भी अधिक विश्वासी हो गया हो तुम कितनी पर ब्रंगा का प्रिताक करोगे प्रमुकुमा आयोध्यों के नाम पर हमने अपने हिस्से के समझोते का पालन किया है मुझे आदेश है कि अपने हिस्से के समझोते का पालन करने के लिए आपकी सहायता की जाए शिव आगे बढ़ा यदि मैं कुछ उमा के धैर का अंत हो चुका था वो आगे बढ़ी और उसने शिव को धक्का दे दिया निकल ज रुको शिव ने कहा अपने आदमियों को रोकते हुए उसके हाथ दोनों और फैले हुए थे शिव उमा की और मुड़ा उमा उसे ही घूर रही थी हैरान अंगवस्तरम जो उसने शरीर को गर्म रखने के लिए लपेटा हुआ था वो नीचे किसा गया इसके कारण पूर्व मे कहे अनुसार उसका नीला कंठ दिख रहा था उमा के आसपास के प्रंगा सनिक ततकाल ये अपने गुटनों पर आ गये थे उनके सिर जुके हुए थे और आखों में आसू प्रवाहिद हो रहे थे उमा लगातार गुरती जा रही थी उसका मुँ आधा खुला हुआ था शिव के प्रवल सीने पर मारती हुई रोते हुए बोलती गई आप अब तक कहा थे हम आपकी कब से प्रतिक्षा कर रहे हैं हम दुख जेहल रहे हैं आप अब तक कहा थे शिव ने उमा को आराम पहुचाने के इरादे से पकड़ने का प्रयास किया लेकिन वो शिव के पैर पकड़े हुए नीचे के और गिर गई दर्दनाक आवास करती हुई आप अब तक कहा थे चिंतित दिव दास एक अन्य ब्रंगा मित्र के और मुड़ा जो सीमा पर न्यूगती था उसके मित्र ने धीमे सोर में कहा पिछले महीने प्रमुख हुमा ने अपनी एक मातर संतान क को महामारी में गवा दिया अने इक बर्षो की मनत के बाद उमा को गर्ब ठहरा था वो पूरी तरह से तूट चुकी थी दिव दास ने उमा को सोहनबूती से देखा वो उसके गुस्से को समझ रहा था वो इसकी कलपना भी नहीं कर सकता था कि उसकी क्या स्थिती होती यदि वो अपनी संतान को खो बैड़ता शिव जिसने पूरी तरह बात सुन ली थी वहीं बैड़ गया उसने उमा को अपनी बाहों में भर लिया जिसे वो अपनी ताकत उसे ब्रदान कर रहा हो आप पहले क्यों नहीं आए उमा लगतार रोती जा रही थी शोप में डूब कर यद नमस्कार आप सभी का मोटिवेशन टू रीड में स्वागत है आज हम जिस पुस्तक का सास्वर पठन करने वाले हैं वो शिव रशनत्रई की दूसरी पुस्तक नागाओं का रहस्य है जिसके रचनाकार हैं अमीश्त्रिपाठी और अनुवादक हैं विश्वजीत सपन अध्याए 11 पूर्वी महल का रहस्या गंगा के मध्य में रेत के टीले पर सदी आराम कर रही थी वो नीचे जुकी हुई थी ताकि पूर्वी महल से उसे देखा ना जा सके उसका भूरा परिधान एक छदम आवरन था उसने अपनी स्वास को इस्थिर करने का प्रयास किया और अपनी मांस्पेशियों को आराम देने के लिए विश्राम किया हाथ से उसने पीछे बंधी अपनी तलवार और ढाल की जाच की वे उसकी पीट पर सुरक्षित थे वो नहीं चाहती थी कि वो गंगा में बह जाए और जब वो महल में प्रवेश करे तो नीसा हाय हो जाए उसने अपनी बगल से एक छोटी सी थैली निकाले उसमें रखे फल को जल्दी से खाया खाने के बाद उसने खाली थैली पीछे रख ली और फिर चुक्चाप गंगा में उतर गई कुछ छणों के बाद सती धीरे धीरे पूर्वी घाट के और सरकती जा रही थी महल के बहुत भारी पहरे लगे घाटों से दूर जहां राजा की नौकाए बंधी हुई थी एक जल निकासी की नली थी इसे काशी से ये गंगा से देखना असंभव था लेकिन अपने निवास से सती इसे देख सकती थी उसके महल की उचाई काशी में सबसे अधिक थी ये सोच कर कि जलमार के पीछे की और होगा वो पत्तियों के बीच धीमे धीमे सरकती जा रही थी अंतता वो धीमे से उस जल निकासी की नाली में सरक गई और तेजी से शक्तिशाली हाथ चलाते हुए महल की और तैरने लगी जल निकासी की नाली आश्यर जनक रूप से साफ थी संभवतया महल में अधिक लोग नहीं थे महल के दिवार के निकट वो नाली धर्ती के अंदर अद्रश्य हो गई थी सती ने पानी के अंदर डुपकी लगाई धातवों की छडों से महल के पास नाली को सुरक्षित किया गया था सती ने अपनी थाली से एक रेती निकाली और एक छण को काटने लगी जब उसका दम घुटने लगा तो अपने फेफडे में प्राण वायू भरने के लिए बाहर निकल आई उसने फिर से डुकी लगाई और उस जंग लगी पुरानी छड़ को काटने लगी केवल पाँच बार प्राण वायू के लिए बाहर निकल कर सती दो छड़े काटने में सफल हो गई जिससे उसे अंदर प्रवेश करने के लिए परियाप्त जगा मिल गई थी सती पश्चिमी दीवार के साथ साथ पानी से बाहर निकली तो स्वयम को एक अती सुंदर उद्यान में पाकट ठगी से रह गई वहाँ कोई भी नहीं था संभवतया इस दिशा में किसी घुस पैठिये के आने की आशा नहीं की गई थी वहाँ एक और उद्यान की भूमी पर सुंदर हरी घास और फूल लगे हुए थे वहीं दूसरी और रक्षो को जंगल की तरह अपने आप बढ़ने के लिए छोड़ दिया गया था इससे वो उद्यान किसी जंगल सा प्रतीत हो रहा था मनोहर और प्राकरतिक सती ने उस उद्यान को सूखे पत्तो पर पाव पढ़ने से बचते बचाते तेजी से पार किया वो एक और के प्रवेश द्वार तक पहुँची और अंदर प्रवेश कर गई महल का डरावना वातावरान उसे प्रभावित करने लगा था कहीं कोई आहट नहीं थी कोई नौकर चाकर इधर उधर नहीं गूम रहा था आनंद मनाते राज सवस्यों की कोई आवाज नहीं आ रहे थी उद्यान में किसी पक्षी का स्वर भी नहीं गूंज रहा था कुछ भी नहीं ऐसा लग रहा था जैसे उसने किसी शूनी अस्थान में प्रवेश किया हो वो गल्यारों से तेजी से निकल गई कोई भी बाधा डालने या चुनोती देने वाला नहीं था वो उस विलासिता पूर्ण महल के अंदर बढ़ती गई ऐसा लगा मानों वहां कोई रहता नहीं था आचाना कि उसने बहुत हौले से हसने का स्वर सुना वो उसी दिशा में सरक गई वो गल्यारा एक खुले आंगन में जा खुला सती एक स्तंब के पीछे चुग गई राजा आथि थिक वो मध्य में एक सिंगासन पर बैठे हुए थे ठीक बगल में उनकी पत्नी खड़ी थी और एक बेटा भी तीन पुरानी विश्वास पात्र सेविकाए हाथ में पूजा की थाली लिये खड़ी थी जिनने सती ने इससे पहले कभी नहीं देखा था उनकी थालियों में राखी परवसे संबंदित सभी प्रकार की सामगरियां पवित्र बंधन सहीत रखी हुई थी वे यहां राखी क्यों बंधवा रहे हैं वे राखी यहां क्यों बंधवा रहे हैं और उसके बाद एक स्त्री आ गयाई, सती की श्वास भैसे थम गई, नागा, पांच जहाजों का समस्ते चालक दल पत्तन और जहाज के दाएं भाग में खड़ा हुआ था, वे सारा कारिकरम विसमे एवं आश्चरे से देख रहे थे, शिव के लोग ब्रंगा के द्वारों को देखकर बिल्कुल अचंभित थे, उन्होंने चबूत्रों को भैवीत कर देने वाले उस बल के साथ अपने जहाज के निकट आते देखा, उसके बाद जंजीरों से कुंडुलियों को सुरक्षित किया गया, ब्रंगा वालों ने संबंधित अधिपतियों से संकेत मिलने पर उनके जहाजी बेड़े को खेजना प्रारंब कर दिया, शिव जहाज के पिछले हिस्से में खड़ा होकर प्रवेश द्वार के कार्याले को देख रहा था, जो ब्रंगा यंतर के साथ काम नहीं कर रहे थे, वे घुटनों के बल बैठे हुए निलकंट को सम्मान दे रहे थे लेकिन शिव उस निराश हो चुके इस्तरी को देख रहा था जो दीवार से सटी उपडू बैठी हुई अभी भी रोय जा रही थी, शिव की आँखों में आसू थे, वो जानता था कि उमाने मान लिया था कि भाग्ये ने उसकी बेटी को धुखा दिया, उसने ऐसा मान लिय था कि यदि निलकंठ एक महीने पहले आये होते तो उसकी बच्ची आज भी जीवित होती, लेकिन स्वयम निलकंठ भी इस बारे में निश्चित नहीं थे, मैं क्या कर पाता, वो लगातार उमा को देख रहा था, पवित्री जील मुझे शक्ती दो कि मैं इस महामारी से संग घर्ष कर सकूँ, मैदानी कर्मचारियों को संकेत मिल गया था, उन्होंने संकलन करता यंतर को खोल दिया जिससे घिरनिया तेजी से घूमने लगी और जहाज तीमृता से आगे बढ़ने लगा, तेजी से पीछे छूड़ती उमा की जहलक को देखकर शिव फुस पुसाया, मुझे छामा कर देना, सती स्थब्द थी, काशी के राजा के साथ एक नागा इस्त्री, नागा इस्त्री वास्तों में एक ही शरीर में दो इस्त्रियां थी, छाती से नीचे का शरीर एक ता लेकिन दो दो कंदे छाती के पास एक दूसरे से जुड़े हुए थे, दोनों एक सिर उस एक ही शरीर पर नियंत्रन करने के लिए संगर्श कर रहा था। एक सिर थोड़ा सरल्मना प्रतीत हुआ जो आगे बढ़कर राजा को राकी बानना चाहता था। दूसरा सिर चंचल और शरारती था जो अपने भाई के साथ मस्खरी करना चाहता था। शरीर को पीछे के और खीच रहा था। माया अथितिग्व ने कहा मस्खरी करना बंद करो और मेरी कलाई पर राकी बान दो। वो शरारती सिर हसा और उसने अपने भाई की इच्छा का मान रखने के लिए शरीर को आदेश दिया। अथितिग्व ने बड़े गर्व से बंदी राखी अपनी पत्नी और बेटे को दिखाई। उसके बाद उसने पास में खड़ी एक सिविका की थाली से कुछ मिठाईयां उठाई और अपनी बहन को दी। उसके बाद एक तलवार के साथ एक अन्य सेविका सामने आई। अथितिग्व ने शरारती बहन को देखा और वो तलवार उसे दे दी। अच्छी तरह से अभ्यास करो। तुम्में सचमु सुधार हो रहा है। सेविका ने उसके बाद राजा को एक वीड़ा दी जो एक प् पहार को पकड़े और किसी नहीं। अब वो पहारों परो उनके प्रियोग पर जगडा मत करो। इन दोनों के लिए दिन में समय बाट लो। ठीक उसी समय एक सेविका ने सती को देख लिया। वो जोर से चिला पड़ी। सती ने ततकाल ही अपनी तलवार बाहर निकाल ली। माया ने भी वैसा ही किया। लेकिन उसके दोनों से एकमत नहीं हो पा रहे थे। वो स्वयम भी हिच किचा रही थी। अंतता सीधा से जीत गया। वो अपने भाई के पीछे जाकर छुब गई। अतितिग्व की पतनी और उसका बेटा अपनी जगा पर जमे रहे। उधर अ उनकी आँखें निडर थी और हाथ अपनी बहन को सुरक्षात्मा घेरे में लिये हुए थे। महराज इसका क्या अर्थ है। सती ने कहा। मैं मात्र अपनी बहन से राखी बनवा रहा हूँ देवी। आतितिग्व ने कहा। आप एक नागा को शरण दे रहे हैं। आप अप उन राक्षसों के साथ क्यों होना चाहिए। प्रभुरुद्र इसकी अवश्य अनुभती नहीं देते। प्रभुरुद्र ने कहा था कि एक विक्ति को उसके कर्म से पहचाना जाना चाहिए ना कि उसके रूप से। सती चुप रही। परिशान। माया अचानक यागे बढ रादी। वो किसी प्रकार के संकट का संदेश नहीं देना चाहती थी। आप लोग हमसे घ्रणा क्यों करती हैं। उस नागा के आकरामक सिर ने पूछा। सती अचंबित खड़ी थी। मैं तुमसे घ्रणा नहीं करती। मैं मात्र इतना ही कह रही हूं कि उन नियमों के पाल होंगी। सती चुप रही। आप सोचती हैं कि प्रभुराम इसे ऐसे पसंद करते। प्रभुराम ने अपने अनुयाईयों को नियमों का पालन करने का आदेश दिया था। उन्होंने ये भी कहा था कि नियम पत्थर पर बनी लकीर नहीं है। एक समान एवा मिस्थिर समाज के लिए उनकी रचना की जाती है। लेकिन यदि नियम सोयम ही अन्याय का कारण वने तो आप प्रभुराम का नुसरार कैसे करेंगी। उनका पालन करके या उनका उलंगन करके। सती के पास कोई उत्तर नहीं था। भाई ने प्रभु नीलकंठ और आपके वारे में बहुत लाव ने आपकी भी सहायता की है है ना। सती चुप रही परिशान। माया ने कहना जारी रखा। मैंने निलकंठ के बारे में बहुत सी कहानिया सुनी है। मैं आपको बताती हूँ कि उन्होंने इसे क्यों बदला था। विकर्म कानून चाहे हजारों साल पहले बनाए गए हो लेकिन आज के दिन और इस यूग में अनुचित है। ये उन लोगों को दमित करने का एक मातर उपकरार था जो इन्हें नहीं समझते थे। सती कुछ कहने ही वाली थी कि तुछ चुप रही। और किसी विकलांग विक्ति से आधिक आज किसे सबसे गलत समझा जाता है। ह हम नहीं जानते हैं और हम इसकी परवा भी नहीं करते हैं। नागाओं के लिए हम उत्तरदाई क्यों हो केवल इसले कि हम जन्म से ही विक्रत हैं। क्या आप किसी सूर्यवंशी की ओर से उत्तर देंगी जो नियमों का उलंगन करता है। सती चुप रहें। क्या ये करके मुझे इसकी व्यक्या करेंगी कि हमें किस लिए दंडित किया जा रहा है। अचानक ऐसा लगा कि सरल्मना द्रण निष्चाई हो गई थी और माया अचानक ही अधितिग्व के पीछे चिप गई। अधितिग्व ने जुकर कहा क्रपा करें देवी सती मैं आपसे विंत रही थी वो पूर्वी समुद्र में विलीन होने से पूर्व बहुत तेजी से अनेक उप नदियों में विभग्त हो गई थी जो ब्रंगाओं की भूमी में अपनी प्रचुरता दिखा रही थी इसी कारण विश्व के सबसे बड़े डेल्टा की रशना हुई थी इस प्रका का काम वो मिट्टी कर देती थी ब्रंग रिदाई ब्रंगा नदी की मुख्य उपनदी पद्मा पर इस्थित था ब्रंगा के द्वारों को पार करने के बाद दो सब्ता से कुछी दिन अधिक हुए थे और शिव के जलियानों का समुह ब्रंग रिदाई के निकट पहुच च समान थी जहां देवगरी तीन वेदिकाओं के ऊपर बनाया गया था वही ब्रंग रिदाई को प्राकरतिक रूप से एक उचे मैदान पर स्थापित किया गया था जो पद्मा नदी से लगवग एक किलोमेटर की दूरी पर था ताकि बार्ड से सुरक्षा की जा सके उची द प्रधता के कारण उनके भवन बहुत ही अच्छे से बने हुए थे और उनका रख रखाओ भी बहुत अच्छा था जबकि उनके मंदिर गगंचुंबी एवं भावे थे आम जनों के उप्योग के लिए बहु संख्य जनोप्योगी भवन एवं प्रतिष्ठान आदी सदियो से बने हुए थे प्रदर्शनों के लिए रंगभूमी उत्सवों के लिए सभाग रहे उत्कृष्ठ उद्यान और सारवजनिक इस्नान घर अच्छी इस्तिती में होने के बावजूद उन सारवजनिक प्रतिष्ठानों का उप्योग दूरला भी होता था बार बार की महामा तक समय पर पद्मा का जल स्तर बढ़ता घड़ता रहा था इस समय जब शीत रितु अपने चरम पर थी पद्मा अपने प्रवाह के मध्यम स्तर पर थी शिव और उसके अनुयाई दल के सदसे पांचवे स्तर पर उत्रे शिव ने देखा कि परवदेश्वर द्रपकु पूर पर नौका लगाने की विवस्ता थी क्योंकि साल के अलग अलग समय पर पद्मा का जल स्तर बढ़ता घड़ता रहता था इस समय जब शीत रितु अपने चरम पर थी पद्मा अपने प्रवाह के मध्यम स्तर पर थी शिव और उसके अन्युयाई दल के सदस से पांचवे स्तर पर उत्रे शिव ने देखा कि प्रवतेश्वर द्रपकु पूर्वक और दिवोदास उसके लिए पत्तन के उस स्तर पर मिलने के लिए प्रतिक्षा कर रहे थे ये बहुत ही विशाल का है पत्तन है पूर्वक जी शिव ने कहा मुझे बोध हो रहा है प्रभू पूर्वक से रहें ठीक उसी समय एक छोटे कत का गोल मटोल ब्रंगा सीड़ियों पर भागता हुआ नीचे की और आता दिखा उसने अनेक प्रकार के अवार्णिय स्वर्ण आभुशर पहने हुए थे उसने परवतेश्वर को देखा और अपने घुटनों के बल बैठ गया उसने अपना किश्वर ने शिव के और संकेत किया वास्तविक प्रभु के सामने नत्मस तक हो जाओ वो व्यक्ति भाग कर शिव के पैरों तक पहुचा मुझे शमा करें प्रभु मेरे इस कठोर अपरात के लिए करपा कर बंगा वालों को दंड न दे उठो मित्र शिव मुस्कुराया त मुझे लज्जित ना करो तुम्हारा नाम क्या है मैं बपी राज हूं ब्रंगा का प्रधानमंत्री प्रभु हमने आपके स्वागत समारों की विवस्ता भूमी स्तर पर की है जहां राजा चंदरकेतु आपकी प्रतिक्षा कर रहे हैं त्रिपय मुझे अपने राजा के पा की थोड़ी दूर पर खड़ा सुन्दर स्वर्ण अभूशन मंदित हाथियों का एक जुन्ड जोर से चिंगाड़ा जो पूर्वक को विश्मित करने के लिए कापी था मैदानिस्तर पर महीन कारीगरी किये गए पथरों का सबूत्रा स्वर्ण आवरण के साथ महादेव के स समस्त जन्मानस चार लाक चंसंख्या नीलकंट के स्वागत के लिए एकत्र हो गए थे उस भीड के आगे राजा चंद्रकेतु का मर्म स्परशी स्वरूप उपस्थित था वो एक मध्यमकद का कांसे सी रंगत उन्नत कपोलो और हिरणी सी आँखो वाला था राजा चंद्र पराज्य का राजा होने के बावजूद चंद्रकेतु के शरीर पर चुटकी भर भी स्वर्ण आभूशर नहीं था उनकी आँखे पराजित सी दिख रही थी मानो वो नियती से संघर्श्रत था चंद्रकेतु घुटनों के बल बैठा और उसने हाथ आगे कर अपना सिर्भ भूमी से इस पर्श कर दिया वहाँ उपस्थित सभी ब्रंगा वालों ने वैसा ही किया आउश्मान भव महराज शिव ने राजा को लंबी आयू का आशिरवात देते हुए कहा चंद्रकेतु ने उपर के और देखा वो अभी गुटनों के वल बैठा हुआ था उसके हाथ मस्ते के मुद्रा में जुड़े हुए थे उसकी आखों से धारा प्रवाह आंसू बह रहे थे मैं जानता हूं कि मैं बहुत लंबी आयू तक जीवित रहूंगा प्रभू और हमारे ब्रंगा के लोग भी क्योंकि आप आ गये हैं हमें इस आविवे की युद्ध को अवश्य रोग दिना चाहिए नागा राजसभा में चारों और देखते हुए वासुकी ने कहा सहमती में अनेक सिरहले वासुकी नागाओं के पूरवजों में से एक विख्यात नागा राजा का वंशर्ज था उसकी वंशावाली के कारण उसे सम्मान प्राप्त था लेकिन का वहमनत से बेकार बना रहेगा क्या आब नागा लोग इसी प्रकार काम करेंगे राणी ने पूछा जब आवे शक्ता नहीं तो मित्रों को त्याग देंगे किसी पक्षी के समान प्रतीत होते चहरे वाली सुपर्णा बोल उठी मैं राणी से सहमत हूँ ब्रंगा वाले हम लेकिन हम नागा हैं आस्तिक ने कहा हमें अपने पूर्व जन्म के पापों के कारां सजा दी गई है हमें भाग को सुईकार लेना चाहिए और पश्चताप में अपना जीवन बिताना चाहिए साथ ही ब्रंगा वासियों को भी ये प्रमर्श देना चाहिए राणी ने अपन संखेकों का मत था मैं सहमत हो इर्वत ने सुपर्णा की ओर देखने से पहले ही कहा और मैं गरूर लोगों से ये समझनी की अपेक्षा नहीं करता वे लोग युदिक की सदेवी भूखे हैं ये टिपड़ी चुप गई गरूर लोग या पक्षी के चेहरे वाले नागा शेश नागाओं के दुश्मन रह चुके थे वे एक पौराणिक नगर नागापुर में रहा करते थे जो पंचवटी में सुदूर पूर्व में था लेकिन दंड़क वन का ही हिस्सा था लोकाधीश ने बहुत साल पहले मध्यस्ता की और ततकाली नेता सुपर्णा ने रानी की ए कोई भी देवी सुपर्णा का अपमान करता है तो उसे मेरे प्रचंड कुरोध को जहिलना पड़ेगा इर्वत में ततकाली अपनी बात बंद कर दी रानी का गुस्सा कुख्यात था खरकोटक ने इधर उधर चिंता से देखा इर्वत चर्चा से हट गया था लेकिन इस चर प्रोकाधीश की और मुड़ गये हाला कि वो राजसंभा का सबसे युवा सदस्य था लेकिन वो सबसे अधिक सम्मानिय भी था हम लोग इसे गलत तरीके से देख रहे हैं यह हमारे युद्ध है हमारे मित्रों के बारे में नहीं है यह भूमी देवी के सिध्धानतों के प् मानित थी भूमी देवी के सिध्धानतों पर सवाल उठाना धर्म द्रोह की समान था उनका एक सपष्ट दिशा निर्देश था कि एक नागा जो भी प्राप्त करे बदले में उसका बुगतान करे यही एक तरीका है जिसे हम अपने पापकर्मों को समाप्त कर सकते हैं राज से नुरोद करता हूँ कि आप अपनी थैलियों में जाग कर देखें कि आपकी थैली में कितने सिक्के हैं जिन पर राजा चंदरकेतु की मोहर लगी हुई है हमारे राज्य में कम से कम तीन चौथाई स्वर्ण ब्रंगा राज्यों से ही आया है उन्होंने एक मित्र होने के मिनाते हमें ये समर्थन में भेजा है लेकिन इसे इस प्रकार समझें कि वे हमें किसलिये दिये गए हैं और शदियों के लिए अग्रिम भुगतान रानी अपने भांजे की बात पर मुस्कुरा उटी ये उसी का विचार था कि राजा चंदरकेतु बिना मुहर वाली स्वर् प्राप्त कर लिया है यदि हमें भूमी देवी के सिध्धानतों को सम्मान देना है तो मेरा कहना है कि हमारे पास उनको और शदियों की आपोर्ति करते रहने के अलावा कोई अन्य विकल्प नहीं है राजसभा के पास कोई विकल्प नहीं था भूमी देवी के निर्देशो पर वे सवाल कैसे उठा सकते थे प्रस्ताव पारित कर दिया गया प्रभू हम महामारी को कैसे रोके चंद्रकेतु ने पूछा शिव चंद्रकेतु भगीरत परवतेश्वर दिवोदास और बपी राज ब्रंग रिदाई महल के राजा के निजी कक्ष में बैठे हुए थे इस चंद्रकेतु अकड़ गया उसकी विशाद पूर्ण आखे को समय के लिए बंद होई उसके बाद वो बपी राज की ओर मुड़ा क्रिपया हमें कुस समय के लिए इकांत दे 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 प्रधान मंत्री बपी राज ने तरक करने का प्रयास किया लेकिन महराज राजा ने आखे सिकोडी और प्रधान मंत्री को घूरता रहा बपी राज ततकाल ही कक्ष से बाहर चला गया चंद्रकेतु बगल की एक दीवार तक गया उसने अपनी एक अंगुली में से अंगुठी निकाली और एक निशान को उससे दबा दिया खट की आवास के साथ दीवार के अंदर से एक चोटा सा बक्सा बाहर निकलाया राजा ने उसमें से एक चर्म पत्र उठाया और शिव की और बढ़ने लगा प्रभू चंद्रकेतु ने कहा ये एक पत्र है जो मुझे नागाओं की रानी से कुछ दिनों पूर्व ही प्राप्त हुआ है शिव ने धीमें से अपनी समा प्रारती हो राज्य सभा के साथ समस्या अभी भी बनी हुई है लेकिन चाहे परिस्थिती जैसी भी हो और शदियां बहुत ही जल्द पहुचा दी जाएंगी साथ ही मुझे सूचना मिली है कि एक धूर्त जो सोयम को निलकंट बताता है आपके राज्य में आ रहा है मेर प्रकेतु ने सिर उठा कर शिव को देखा इस पर नागा रानी की मुहर थी शिव के पास कोई उत्तर नहीं था देवदास बोल बड़ा लेकिन महराज मेरे विचार से नागाओने हमें शापित किया है महामारी उनका ही किया धरा है हमें इसके विरुद लड़ना ही होगा ल वो हैं उनकी औशदियां जब तक महामारी का अंत नहीं हो जाता हम नागाओं के बिना जीवित नहीं रह सकते लेकिन वो आपके शत्रू है महाराज भगीरत ने कहा जो महामारी आपके राज पर उन्होंने थोपी है उसके लिए प्रतिशोद कैसे नहीं ले सकते अपने लो नहीं सेना पती चंदरकेत ने कहा ये प्रतिशोद या न्याय के बारे में नहीं है ये केवल एक चीज़ के बारे में है मेरे लोगों को जीवित रखने के बारे में मैं कोई मूर्ख नहीं हूँ मैं ये अच्छी तरह से जानता हूँ कि यदि मैं आपको पंचवटी जाने क मारग के बारे में बताता हूँ तो प्रभू एक विशालकाई सीना के साथ हमला कर देंगे नागाओ का विधवन्स हो जाएगा उनके साथ उनकी औशदियां भी और इस प्रकार ब्रंगा के लोगों के जीवन की उत्तर जीविता भी धुहस्त हो जाएगी जब तक कि आप मुझे किसी अन्यापूर्ति के सुरोत की प्रतिभूत ही नहीं देते मैं नहीं बता सकता कि पंचवटी कहां इस्थित है शिव ने तीखी दृष्टी से चंदरकेतु को घूरा जो उसने सुना वो उसे अच्छा नहीं लगा लेकिन वो जानता था कि ब्रंगा का राजा जो कह रहा था वही उचित था उसके पास कोई विकल्प नहीं था चंदरकेतु ने अपने दोनों हाथ जोड़े जैसे विंती कर रहा हो प्रभू आप मेरे नेता है मेरे प्रभू मेरे रक्षक है मैं आपके पौराणी गाथा में विश्वास रखता हूँ मैं जानता हूँ कि आप सब कुछ ठीक कर देंगे साथ ही चाहे मेरे लोग विवरणों को भूल जाए लेकिन मुझे श्री रुद्र की कथाई याद है मुझे याद है कि पौराणी गाथाओं को पूरा होने में समय लगता है और समय ही एक मातर ऐसी वस्तु है जो मेरे लोगों के पास नहीं है श्री ने गहरी स्वास ली आप बिलकुल सही है महराज अभी इसी समय में औशदियों की आपूरती की प्रतिबूरती नहीं दे सकता और जब तक मैं ऐसा नहीं कर सकता तब तक मुझे आप से इस्तियाग की मांग का अधिकार नहीं है दिवदास कुछ कहने लगा लेकिन श्री ने हाथ लाकर उसे शान्त कर दिया मैं जाने की आग्या चाहता हूँ महराज शिव ने कहा मुझे सोचनी क्या शकता है चंदरकेत शिव के चैरोणों में गिर पड़ा कृपा कर क्रोधित ना हो प्रभू मेरे पास कोई विकल्प नहीं है शिव ने चंदरकेत को उठा कर खड़ा किया मैं जानता हूँ शिव जाने को हुआ तो उसकी द्रिष्टी नागारानी के पत्र पर पड़ी जैसे ही उसने पत्र के नीचे लगी मुहर देखी तो तन गया वो एक ओम का चिने था लेकिन सुसर्व प्रिशलित नहीं था उपरी एवं निचले घेरे के मिलन बिंदू पर दो सर्पों के सिर थे तीसरा घेराओ पूर विक्योर निकल रहा था जिसका एक सर्प के नुकीले सिर से अंत होता था और उसके दूई शाकित जीब डराते हुए बाहर निकली हुई थी शिव धीमे सिगर जा क्या ये नागा रानी की मोहर है जी हाँ प्रभू चंदरकेतु ने कहा क्या कोई अन्य नागा इसका उप्योग कर सकता है नहीं प्रभू केवल रानी इसका उप्योग कर सकती है मुझे सच बताए क्या कोई अन्य नागा इसे उप्योग कर सकता है नहीं प्रभू कोई नहीं ये सच नहीं है महराज प्रभू जो मुझे पता है अचानक चंद्रके तु रुख गया निसंदे लोकाधीश भी इस मुहर का उप्योग करते हैं नागा इतिहास में शासक के अलावा वे एक मात्र ऐसे हैं जिसे इस मुहर के उप्योग की अनुमती है शिव ने चुड़ चुड़ाते हुए कहा लोकाधीश उसका नाम क्या है मैं नहीं जानता प्रभू शिव ने अपनी आखे संकुचित की मैं अपने लोगों की सौगंध लेकर कहता हूँ प्रभू चंदरकेतु ने कहा मैं नहीं जानता मुझे केवल इतना पता है कि उसकी अपचारी कुपादी लोकाधीश है प्रभू भगीरत ने कहा हमें राजा चंदरकेतु पर जोर डालना चाहिए भगीरत प्रवतेश्वर और दिवदास ब्रंग रिदाई महल के शिव के निजी कक्ष में बैठे हुए थे मैं सहमत हूँ प्रभू दिवदास ने कहा नहीं शिव ने कहा चंदरकेतु गी बात में दम है इससे पहले कि हम पंचवटी पर आकरमन करें हमें नागा आउशदियों के आपूर्ती के प्रतिभूती देनी होगी लेकिन ये तो असंभव है प्रभू परवतेश्वर ने कहा केवल नागाओं के पास ही वो आउशदी है उन आउशदियों को प्राप्त करने का एक मातर तरीका ये है कि हम नागाओं के छेत्रादिकार पर नियंतरड कर ले और यदि ब्रंगा के राजा हमें पंचवटी का पता नहीं बताते तो हम नागाओं के छेत्र पर कैसे नियंतरड कर पाएंगे शिव दिवदास के और मुड़ा नागा औशधियों को प्राप्त करने का अवश्य कोई अन्य तरीका होगा एक बहुत ही विचित्र तरीका है प्रभू दिवदास ने कहा क्या? लेकिन ये अत्यंती खराब तरीका है प्रभू मुझे उसका निर्णे करने दो क्या है वो तरीका? मधुमती नदी के उस पार जंगल में एक दस्यू है मधुमती? वो भी ब्रंगा नदी के एक उपनदी है प्रभू यहाँ से पश्यम के और मैं समझ रहा हूँ ऐसी अफवा है कि उस दस्यू के पास नागा और शदी बनाने का एक तरीका है ऐसा पता चला है कि वो इसे एक गोपनिय पौधे की सहायता से तयार करता है जो महा नदी के उस पार कहीं मिलता है यह नदी दक्षर पक्षिम में प्रवाहित होती है तो फिर यह दस्यू इसे बेशता क्यों नहीं किसी दस्यू को धन में तरूची होती ही है वो एक विचित्र दस्यू है प्रवू ऐसी अफवा है कि वो जन्व से ब्रहमड है लेकि लंबे समय से उसने हिंसा के लिए ग्यान के पत को त्याग दिया है हमेंसे अधिकतर लोगों का मानना है कि उसे मान सिंगंभिर समस्याएं है वो धन कमाने से इंकार करता है उसे चफ़त्रियों से घ्रणा है और यदि कोई भी योद्धा उसके छेत्र में जाने की हिम्मत करता है तो वो उसे मार ढालता है यहाँ तक कि कोई च्छत्रिय यद भूले भटके भी वहाँ पहुत जाता है तो वो उसे मार ढलता है और नागा ओशधी को किसी को भी देने से इंकार करता है। यहाँ तक कि उसे कितना स्वर्ण भी देने का वचन दिया जाय तब भी वो उन ओशधियों को केवल अपरादी स साथियों के लिए उपयोग करता है शिव ने अपनी तेवरी चढ़ा ले कितना विचित्र है वो एक दानम है प्रभू वो तो नागाओं से भी बुरा है ऐसी अफवा है कि उसने अपनी माता का भी सिर्धर से अलग कर दिया था हे श्वर जी हाँ प्रभू आप उस जैसे पागल व्यक्ति से बात कैसे कर सकते हैं क्या इसके लावा नागा औशदी प्राप्त करने का कोई अन्य तरीका है मुझे तो ऐसा नहीं लगता तो फिर विकल्प का चुना हो गया हमें उस दस्यों को पकड़ना चाहिए उस दस्यों का नाम क्या है दिवदास बगीरत ने पूछा परशुराम परवतेश्वर हैरानी से चिल्दा पड़ा ये तो छटवे प्रभू विष्णु का नाम है जो हजारों साल पहले हुआ करते थे मैं जानता हूं सेनपती दिवदास ने कहा लेकिन मेरा विश्वास करें इस दस्यों में छटवे प्रगु विष्णु का एक भी गुर नहीं है अध्याय तेरा इच्छा वड के नर्भक्षी महार्शी ब्रगु यहां आश्चर चके दिलीप ने पूछा भारत के सभी दुरलब सम्मान भी था क्योंकि ब्रगु इससे पहले दिलीप की राजधानी कभी नहीं पधारे थे जी हां महाराज स्वदीप के पर्धान मंतरी सिया मंतक ने कहा दिलीप ततकाल ही उस कख्ष की और भाग पड़ा जहां उस महान रशी को सिया मंतक ने ठहराया हुआ था जैसी आशा थी ब्रगु का कख्ष ठंडा रखा गया था पूरी तरह से कम प्रकाश और नमी वाला ठीक वैसा ही जैसा उनका हिमाले का अपना निवास था दिलीप तकाल ही ब्रगु के चरणों में गिर पड़ा मुनिवर ब्रगु मेरे नगर मेरे महल में ये तो मेरे लिए अत्यन्त सम्मान की बात है ब्रगु धीमे से बोलते हुए मुस्कुराएं सम्मान मेरा है हे महान समराट आप भारत की प्रकाश हैं दिलीप अप और भी अधिक आश्यर चकित हो गया उसने अपनी भोहों को उपर उठाया मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूं गुरु जी ब्र रखता नहीं है क्योंकि किसी ब्रहम को अपने पास रखना कुछ भी ना रखने के समान है दिलीप मुस्कुराया उसे ये समझ में तो नहीं आया कि ब्रगु ने क्या कहा लेकिन उस प्रभावशाली ब्रहम्मर्द से असहमती जताने से वो बहुत बहबीत था आपका स्वास कुछ भी महीन, वेड्योंने उसे बताया कि उसके पास आप कुछ ही महीने शेश थे, आपसे कुछ भी छुपा नहीं है मुनिवर् भ्रगु ने सिरह लाया, पर कुछ कहा नहीं, दिलीप बहादूरी से मुस्कुराया, मुझे कोई खेद नहीं है मुनिवर्, मैंने अपना जीवन जी लिया है, मैं संतुष्ट हूँ, सत्य है, वैसे आपका पुत्र कैसा है, दिलीप ने अपनी आखे संकुचित की, जूट बोलने का कोई लाब नहीं था, वे महार्शी भ्रगु थे, जिने सबत रिशी उत्राधिकारी माना जाता था, ऐसा लगता है कि उसे मेरा वद करने की आशकता नहीं है, भाग ये उसके लिए स्वयम ये कारे करेगा, वैसे भी प्रारब्द से कौन लड़ सकता है, भ्रगु आगे की और जुके, भाग ये मातर निर्बलों को नियंतरित करता है राजन, जबकि शक्तिशाली अपनी इच्छा नुसार विधाता के लिख नहीं होगा मुनिवर, मैं मेलूहा से बहुत अधिक मातरा में इसकी तसक्री की है, मैंने इस बात को बहुत कठिंता से जाना कि ये रोगों का उपचार नहीं कर सकता है, सोमरस शब्तरिश्यों का सबसे महानता मविश्कार था राजन, लेकिन वो एक मातर नहीं था, आप कह जारत का रिर्णी बन कर रहें, और मैं आपको तब याद दिलाऊंगा जब उचित समय आएगा कि आप इस देश की सेवा कर सकें, दिलीप ने सहमती में सिरह लाया, कुछ दिनों के बाद शिव, भगीरत, परवतेश्वर, आनंदमई, दिवोदास, द्रपकु, पूर्वक, नंदी और विर्भद्र को लेकर एक जहास पत्मा में उपर की दिशा की ओर चल पड़ा, उनके साथ 500 आदमी भी थे, जो उस दल के आधे थे जो काशी से उनके साथ चले थे, वे केवल सूरिवन्शी थे, शिव को उस भयानक दस्यू एवं उसके दल से निपटने के लिए अनुशासित युद्धाओं की आशकता थी, उसे शंका थी कि बहुत अधिक मात्रा में सेना उस दस्यू दल को बाहर निकालने में एक बाधा सिध्ध हो सकती थी, चार जहास और 500 चंदरवंशी सेना को ब्रंग रिदाई की आव भगत में छोड़ दिया गया था, निसंदे आयुर्वती भी उस जहास पर थी, उसकी स्वास्त संबंधी दक्षिता के निश्चित ही आवशकता थी, क्योंकि दिवोदास ने विशेस कर एक भीशन रक्तपात वाले टकराव को चेतावनी दी हुई थी, कुछ दिनों की यात्रा के बाद जहास ब्रंगा नदी के उस हिस के लिए एकादर शिस्थान शिव ने कहा, जी हाँ प्रभू, द्रपकु ने सहमती में सिरहलाया, ये भूमी सभ्यता के इतनी निकट है कि छापा मारा जा सके, लेकिन फिर भी इतनी अभेद की शीघरता से छुपा जा सके, मैं कलपना कर सकता हूं कि ब्रंगा वालों को इस सहमती में सिरहलाया, डॉल्फी ने जल में निरति कर रही थी, घने सुन्दरी व्रक्षों पर पक्षी चहक रहे थे, नदी के एक किनारे पर बड़ा सा शेर आलस में सुस्ता रहा था, वो बहुत ही सुन्दर प्राकरतिक दर्श्य था, प्रतेक पशु गंगा और ब्रहमप उत्र के उपहार का आनंद ले रहा था, शिव बहुत ही सुन्दर प्रतेशे प्रभू, द्रफुकु ने कहा, शिव ने उत्तर नहीं दिया, वो तटो को गहरी दृष्टी से एक टक देख रहा था, प्रभू, द्रफुकु ने कहा, आपने कुछ देखा, हमें कोई देख र सती अपने वचन पर्टी की हुई थी, उसने किसी को माया के बारे में फुसपुसाया तक नहीं था, यहां तक की कृतिका को भी नहीं, उधर अतितेख वप्रतेख मामले में नियम से सती का सुझाव लिया करता था, चाहे वो कितना ही मातवहिन क्यों नहो, सती के सुझाव स इस बार जो समस्य आई थी, हाला कि वो जटल थी, केवल तीन शेर इतनी अस्तिवेस्तता कैसे पहला सकते हैं, सती ने पूछा, अतितिक उने अभी अभी उसे इच्छावर के ग्रामीलों की ओर से आय सहायता के आग्रह के बारे में बताया था, वे लोग पिछले कई महीनों से नर्भक्षी शेरों के जानलेवा खतरे के भह में जी रहे थे, काशी तक उनके आग्रह बहुत समय से आ रहे थे, काशी ने आयोध्या से सहायता करने का अनुरोत किया क्योंकि वे काशी के अधिपती थे, चंद्रवन्शी प्रशासनिक अधिकारी अब तक अश्वमेद स उन्हें नेत्रत प्रदान कर सके, हम क्या करें देवी, किन्तो आपने तो काशी पुलिस का एक दल महीने भर पहले भेजा था है ना, जी हाँ देवी, अधितिक्व ने कहा, उन्होंने अपनी ओर से पूरी कोशिश की, ग्रामिलो द्वारा अपने ढोल नगारों को बजा हो ह अजना बनाई भी, ताकि वे शेर एक अच्छी तरह से ढगे हुए गड़े में गिर जाए, जिसमें बड़े-बड़े नुकिले भाले हो, लेकिन उन्हें तब आश्चरी हुआ जब अधिकतर शेर बच गए और उन्होंने एक विद्याले पर हमला कर दिया, जहां ग्रामण बच्चों के शरीर को कहीं बाहर खीच कर भी नहीं ले गए, हो सकता है कि वे बदला लेना चाहते थे, क्योंकि एक शेर जाल में फसकर मारा गया था, वे मानब नहीं है महराज, सती ने जुझलाते हुए कहा, वे ना तो क्रोध अर्मों करते हैं, ना बदले की आशकता ही, भूख या आत्म सुरक्षा, किन्तु वो क्यों मारेंगे, किन्तु वे क्यों मारेंगे और उसके बाद मुनत शरीरों को वहीं क्यों छोड़ देंगे, इसमें आखो देखी के अलावा भी कुछ है, मैं नहीं जानता देवी, मैं नहीं कह सकता, आपके आदमी कहां हैं, वे अ करना नहीं चाहते, ऐसा नहीं है कि वे ये नहीं करना चाहते देवी, वे नहीं जानते कि कैसे करे, वे काशी के नागरिक हैं, हम शिकार नहीं करते, सती ने ठंडी स्वास ली, लेकिन वे लड़ाई करने के लिए तयार हैं, अथितिक्वी ने कहा, मैं जाओंगी, सती ने कह निसंदे नहीं देवी, अथितिक्व ने कहा, मैं आप से ये नहीं चाहता, मैं किवाल इतना चाहता था कि आप समराण दिलीप को एक संदेश भेज दे, वे आपके आदेश को ठुकरा नहीं सकते, उसमें समय लगेगा महराज, मैं जानती हूँ कि स्वधीप वासियों की नौ सती को नहीं चाहते थे कि सती जंगल में कोई जोखिम उठाए, वो सती को एक बहन सा प्रेम करने लगा था, देवी मैं आपको कुछ होते नहीं देख सकता, मुझे कुछ नहीं होगा, सती ने बात बीच में कार दी, आप काशी की दो पल्टने नियुक्त कर दे, दो शेरों क के लिए साथ आदमी परयाप्त होने चाहिए, मैं चाहती हो कि स्यूद्ट पल्टन का वही विक्ति नित्रत्व करें, जिसने ब्रंगा वालों की रक्षा करने में सेनपती वर्वतिश्वर की सहायता की थी, उसका नाम कावस था, है ना, आतितिवर ने सहमती में सिरह लाया, देवी ऐसा बिलकुल भी ना सोचे कि मुझे आपकी योगिता को लेकर कोई संशे है, लेकिन आप मेरी बहन समान है, मैं आपको ऐसे संकट मूल लेनी की अनुमती नहीं दे सकता, मैं नहीं समझता कि आपको जाना चाहिए, और मैं सोचती हूँ कि मुझे अवश्य जाना चा कोई दानवी नौका नहीं आई जो शिव के जहाज पर आग बरसाए, पहरेदारों को घायल करने वाले कोई तीर भी नहीं, कुछ भी नहीं, परवतेश्वर और आनंदमई जहाज के पिछले हिस्से में जंगले का सहारा लेकर खड़े हुए थे, वे मंद गती से बहती इससे मुझे चिड़ होती है, सच में आनंदमई मुस्कुराई, पूरे जीवन में लोग मुझे घूरते रहे हैं, मुझे कभी चिड़ नहीं होई, परवतेश्वर आनंदमई के और मुड़ा जैसे वो अपने कहे का वरणन करना चाहता हो, लेकिन जैसे ही उसे मस्करी समझ में आई तो मुस्कुरा उठा, हे भगवान इंद्र, आनंदमई ने पुकार कर कहा, मैंने आपको मुस्कुराने पर विवश्च कर दिया, क्या बड़ी उपलब दिया, परवतेश्वर की मुस्कान और खिल गई, हाँ, ऐसा है, मैं तो केवल ये बताना चाह रहा था, कि ये अकसर करना चाहिए, और जब आप शर्म से लाल हो जाते हैं, तो और भी अच्छे लगते हैं, आनंदमई हस पड़ी, परवतेश्वर अब और भी लाल हो गया, राजकुमारी जी, आनंदमई, शमा करें, मुझे आनंदमई बुलाएं, ये मैं कैसे कह सकता हूँ, बहुत सरल है, कहें आनंदमई, परवतेश्वर चुप हो गया, आप मुझे आनंदमई क्यों नहीं बुला सकते, मैं नहीं बुला सकता, राजकुमारी, ये उचित नहीं है, आनंदमई ने गहरी स्वास ली, मुझे बताएं, परवतेश्वर उचित को कौन परिभाशित करता है, परव अपरादी दंड से नहीं बचना चाहिए तो फिर आप उनके नियमों का उलंगन कर रहे हैं परवतेश्वर की तेवरी चड़ गई वो कैसे एक इस्तरी को दंड देकर जिसने कोई अपराद ही नहीं किया परवतेश्वर की तेवरी जियों की त्यों चड़ी रही कई कुलीन ल परवतेश्वर ने अपनी मुठी भीच ली गहरी स्वास लेते हुए उसने नीचे की ओड़ देगाए तो आप जानते हैं कि आप कर रहे हैं आनंदमई करपया समझने का प्रयत्न करें यदि मैं चाहूं तो भी नहीं कर सकता ठीक उसी समय द्रपकु वहां आ पहुचा सेनपती जी प्रभु निलकंठ आपकी उपस्तिती का निवेदन करते हैं परवतेश्वर अपने स्थान पर जड़ बना रहा वो अब भी आनंदम करती मुणा और वहां से चला गया द्रपकु उसके पीछे था आनंदमई ने द्रपकु के आकार को जाते हुए देखकर फुपकार मारी क्या सही समय पर आटपका क्या आपको जाना ही पड़ेगा देवी कार्तिक को हलके हलके थपकी देते हुए कृतिका ने पूचा सती ने क्रतिका के और हतबुद्धी हो देखा निर्दोष लोग मारे जा रहे हैं क्रतिका क्या मेरे पास कोई विकलफ है क्रतिका ने कार्तिक के और देखने से पहले सहमती में सिरह लाया मेरा बेटा समझ जाएगा सती ने कहा वो भी ऐसा ही करेगा मैं एक छत्राणी हूँ तो मिसकी अच्छी देखभाल करोगी ये मेरा जीवन है मैंने कभी मातरत सुख को ना जाना था मैंने कभी ये कलपना भी नहीं की थी कि मैं किसी अनिको इतना प्यार करूँगी जितना मैं शिव को करती हूँ लेकिन इस अलकाल में ही कार्तिक कृतिका ने सती की और मुस्कुराते हुए दिखा उसके हाथ को इस पर्ष करते हुए बोली मैं इसकी देखभाल अच्छे से करूँगी ये मेरा भी तो जीवन है लोकादीश चंबल नदी के ठंडे पानी में घुटनों के बल बैठा हुआ था उसने अंजुली भर पानी उलीचा और धीरे धीरे बह जाने दिया वो धीमे धीमे कुछ बड़बडा रहा था उसके बाद उसने अपनी हथेलियों को मुक पर फेरा नागा रानी उसके बगल में घुटनों के बल बैठी थी उसने अपनी एक भाउँ उपर की प्रातना? मुझे नहीं पता यदि प्रातना को कोई प्रभाव पड़े तो मैं नहीं समझता कि उपर कोई ऐसा है जिसे सचमुच ही मुझे में कुछ रुची है रानी मुस्कुराई और उसने फिर से नदी की और देखा लेकिन कुछ छड़ ऐसे होते हैं जब आप उससीम की कृपा से इंकार नहीं कर सकते नागा फुस पुसाया रानी उसकी और मुड़ी और उसने सहमती में अपना सिर हिलाया धीमे धीमे उठते हुए उसने अपना मुखोटा फिर से पहन लिया मुझे सूचना मिली है कि वो काशी से निकल कर इच्छावण के और चल दी है नागा ने गहरी स्वास भरी वो धीमे से उठा और अपना मुखोटा लगा लिया वो केवल चालिस सैनिकों के साथ जा रही है नागा की श्वास तेजी से चलने लगी कुछ दूरी पर एक सो बरंगा सैनिकों के साथ विश्वद्यम ने बैठा हुआ था ये वो च्छण हो सकता था दो लाख लोगों की जिन संक्या वाले नगर में उसे बंदी बनाना लगबग असंभा हुई था इच्छावण की दूरी ने उसके आवसर को गबराओ नहीं मेरे बच्चे तुम अकेले नहीं हो मैं तुम्हारे साथ हूँ हर कदम पर नागा ने सहमती में सिर हिलाया उसकी आँखे संकुचित थे वो दूसरे प्रहर का प्रारंब था जब सती कावस के साथ अपनी पल्टन का निरत्रत्व करते हुए इच्छावण गाउं के अंदर प्रविष्ट हुई गाउं से दूर एक विशाल काई चिता को देख वो हैरान रहे गई उसने तेज गती से अपना आश्म दोड़ाया उसके सैनिक उसके पीछे दोड़ पड़े एक आदमी उनके और भागता हुआ आया उसकी श्वास फूल रही थी चहरे पर भै था और वो हाथ हिला रहा था कृपया यहां से चले जाएं सती ने उसे अंसुना कर दिया और उस विशाल चिता की और बढ़ती चली गई आप मुझे अंदेखा नहीं कर सकते मैं इच्छावड का प्रधान हूँ सती ने ग्रामीडों के चहरे देख लिये थे हर एक व्यक्ति के चहरे पर भै की गहरी लकीरे स्पष्ट दिखाई दे रही थी जबसे आप लोग यहां आये हैं परिस्थितियां और भी बिगड़ गई है वो प्रधान चिल लाया सती ने उस ब्रामण को देखा जिसने मरने वालों की आत्मा की शांती के लिए अभी अभी पूजा समाप्त की थी वही एक मातर व्यक्ति था जो नियंतरन में प्रतीत हो रहा था वो उसके पास पहुची काशी के सैनिक कहा है ब्रामण ने उस विशाल चिता की और संकेत करते हुए कहा वहाँ है बीस के बीस सभी सती ने हैरानी से पूछा उस ब्रामण ने सहमती में सिर हिलाया कलराज शेरों ने उन्हें भी मार दिया हमारे इन गाउवालों की तरह ही आपके सैनिकों को भी कुछ नहीं पता था कि वे क्या कर रहे हैं सती ने चिता के आसपास देखा वो गाउं से थोड़ी दूरी पर एक खुला चेत्र था जो सीधा जंगल से लगा हुआ था बाई और थोड़ी दूरी पर कुछ कंबल और जली हुई लखनिया पड़ी हुई थी जो निश्चित रूप से शिविर के आवशेश थे उस इस्थान पर हर और रखत ही रखत बिखरा पड़ा था वे यहां सोय थे सती ने दहशत से पूछा ब्राहमर ने सहमती में सिर्ह लाया नर्भक्षी शेरों के होते हुए ये तो आत्मघाती छेत्र था प्रभु श्री राम के नाम पर रात में वे यहां क्यों सो रहे थे ब्राहमर ने ग्राम प्रधान की उर देखा ये उनका निर्णय था ग्राम प्रधान ने सुरक्षात्मक लहजे में कहा जूट न बोले ब्राहमर ने कहा ये उनका निर्णय नहीं था मुझे जूटा कहने की हिम्मत मत करना सुर्याक्ष ग्राम प्रधान ने कहा मैंने उनसे बस इतना कहा था कि किसी भी घर में उनकी उपस्तिती शेरों को आकरशित करती है और जिसके कारण लोग मारे जाते किसी घर में ना रुकने का निर्णय उनका था क्या आप वास्तों में ऐसा सोचते हैं कि शेरों की रुची केवल सैनिकों में है सुर्याक्ष ने पूछा आप बिल्कुल गलत हैं सती ने चुनना छोड़ दिया था वो उस पूरे छेतर का सरवेक्षन कर रही थी जहां काशी के सैनिक मारे गए थे अत्यधिक मातरा में रक्त एम रक्त पिंडों के बाद भी वो इस पश रूप से शेर और संभवत या कुछ शेरियों के मार को देख पा रही थी कम से कम साथ अलग-अलग निशान दिख रहे थे उनके पास जो सूचना थी वो निश्चित रूप से गलत थी पीछे मुड़ी और गरजी कितने शेर थे यहां दो ग्राम प्रधान ने कहा हमने दो से अधिक कभी नहीं देखे तीसरा शेर जंगल में फसकर मर चुका है सती ने उसे अंदेखा कर दिया और सूर्याक्ष की और देखा ब्रामर ने प्रतिक्रिया दी उनके पद्चिन्यों को देखते हुए कहा जा सकता है कि वे कम से कम पाँच से साथ रहे होंगे सती ने सहमती में सिरह लाया सूर्याक्ष एक मातर ऐसा विक्ती था जो यह जानता था कि वो क्या बोल रहा है गाउं की और मुड़ते हुए सती ने सूर्याक्ष से कहा मेरे साथ आये साथ इसका अर्थ है कम से कम पाँच शेर निया शेरों का एक मानकी जुंड किन्तु जो मर चुका है यदि उसे गिने तो इस जुंड में तीन शेर थे ये विचितर बात है सामानेतेहा एक जुंड में किवल एक ही शेर रहता है कुछ है जो ठीक नहीं है जितना हमें बताया गया वो उससे भी अधिक चालाक है शिव ने कहा गत सब्ताओं से अब तक हमने जो चाले चली वे असफल रही सूरत सीधा सिर पर चढ़ा हुआ था जहास को एक तटके निकट लंगर डाल कर रोग दिया गया था नदी अत्यधिक कीचर साथ बहाल आई थी जो जगा जगा जमा होकर प्राकरतिक बांध से बन गए थे इसी कारण मधुमती अकसर अपने प्रवाह का मार्ग बदल दी रही इसी का परिणाम था कि वर्तमार में बहने वाली नदी के प्रवाह के मध्य में कई इस्थानों पर रेत के टीले बन चुके थे ये वनस्पती हींच हित्र परियाबत रूप से ऐसे इस्थान उपलब्द कराते थे जहां भायानक युद्ध लड़ा जा सकता था शिव ने अपने जहाज को ऐसे ही एक तट के किनारे लगा रखा था वो ये मानकर एक वरक्ष पर तीर चला रहा था कि इससे उत्तेजित होकर परशुराम खूले में आ जाएगा लेकिन योजना अब तक सफल नहीं हो पाई थी जी हाँ प्रभू परवतेश्वर ने सहमती दी केवल अंधी घ्रणा के कारण उसे आकर्मण करने के लिए उकसाया नहीं जा सकता शिव ने नदी के किनारे को घूर कर देखा मेरे विचार से इसका कारण ये जल्यान है परवतेश्वर ने कहा हाँ वो ये नहीं जान सकता कि हमारे पस कितने आदमी है परवतेश्वर सहमत हुआ प्रभू हमें उससे लुभाने के लिए कुछ अधिक जोगिम उठाना पड़ेगा मेरे पस एक योजना है शिव धीमे से फुस पुसाया इससे आगे भी एक तठ है वहां मैं एक सो आदमियों के साथ जाने की योजना बना रहा हूँ जब मैं सैनिकों को घने जंगल में अंदर ले जाओं तो जहास को पीछे लोटना होगा ताकि परशुराम को ऐसा लगे कि हम लोगों के बीच में अन्बन है जल्यान हमें छोड़कर ब्रंगा राजी को लोट रहा है मैं जंगल में और अंदर चला जाओंगा और उसे किनारे पर आ जाने के लिए विवश्च करूँगा और जब मैं उसे वहां पहुचा दूँगा तो एक अगनी बार चला कर संकेत दे दूँगा उसके बाद भगीरत जल्दी से जल्यान को वापस यहां ला सकता है तीवर गती से चलने वाली छोटी नौकाओं को उतार कर चार सो लुगों के साथ वो तड़ पर आकर उन्हें कुचल सकता है केवल दो मुख्यों बिंदू को याद रखने के आवशकता है प्रभू उनके पीठ नदी की ओर होनी चाहिए ताकि जब छोटी नौकाओं तड़ पर पहुचे तो वे भाग न पाया और निसंदे जहाज को केवल पालों पर निर्भर नहीं रहना चाहिए बल्कि पतवारों पर भी यहाँ पर गती का ही महत्व है शिव मुस्कुराया बिल्कुल सही और एक बात हम तट पर नहीं होंगे केवल मैं होंगा मुझे जहाज पर आपकी आवशकता नहीं प्रभू परवतेश्वर ची खुटा मैं आपको ये संकट मोल लेने नहीं दूँगा परवतेश्वर मैं उस कमीनों को उकसा लोंगा लेकिन मैं चाहता हूँ आप मेरी पीछे से मेरी सहायता करें यदि छोटी नौकाएं तेजी से नहीं आई तो हम सब का संगहार निश्चित है हम लोग उसे बंदी बनाने का प्रेतन कर रहे होंगे ना कि उसे जान से मारने का लेकिन वो हम पर ऐसा सहयम नहीं बढ़तेगा लेकिन प्रभू परवतेश्वर ने कहा मैंने निरने ले लिया है परवतेश्वर मुझे आपके आशकता जलियान पर है मैं मात्र आप पर विश्वास कर सकता हूँ कल निकलना होगा हम अपने शिवर यहां लगाएंगे सती ने विद्याले के उस भवन के और संकेत करते हुए कहा जहाँ कोई नहीं रहता था उसमें दर्वाजे नहीं थे और शेरों से सुरक्षा की विवस्था नहीं थी लेकिन सुरक्षात्मक उचाई पर एक छट बनी हुई थी जिस तक सीड़ियां जाती थी तीसरा प्रहर आधा बीच चुका था रात का अंधेरा बस छाने ही वाला था शेर अकसर रात को ही हमला करते थे सभी ग्रामीर अपने अपने घरों के अंदर बंद थे पिछली रात हुए काशी के सैनिकों के नरसंगार ने सबको हिला दिया था उन्होंने सोचा कि संभवतेया उनका ग्राम प्रधान सही था काशी के सैनिकों की उपस्तिती ही अप्शकुन थी गराम प्रधान सती के पीछे पीछे चल रहा था और इसके पीछे सूर्याक्ष था आपको यहां से चले जाना चाहिए बाहर के लोगों का यहां रहना प्रेतात्माओं को गुस्ता दिला रहा है सती ने उसे अंसुना कर दिया और कावस की और मुड़ी अपने लोगों को चट पर ले जाओ अवशो को भी चट पर चड़ा लो कावस ने श्रहमती में सिर्हलाया और तेजी से आदेश का पालन करने चला गया गराम प्रधान बोलता जा रहा था देखे वे लोग अब तक केवल पशुओं को मार रहे थे अब वे मनुश्यों को भी मारने लगे हैं केवल आप एसेनिकों के कारण आप यहां से चले जाएं और प्रधात्मा शान्त हो जाएंगी सती ग्राम प्रधान की और मुड़ी उन्होंने मानव रक्त का स्वाद चक लिया है अब इससे बचना संभव नहीं है या तो तुम इस गाउं को त्याग दो या फिर हमें यहां तब तक रहना पड़ेगा जब तक कि सभी शेर मारे नहीं जाते मेरा सुझाओ है कि तुम सारे ग्राम बासियों को एकत्र करो और कल गाउं छोड़ने की तयारी करो हम अपनी मादर भूमी का त्याग नहीं कर सकते मैं तुम्हें अपने गाउं वालों की मृत्यों का कारण बनने की अनुमती नहीं दे सकती मैं कल रवाना होंगी और तुम्हारे लोगों को भी अपने साथ लेकर जाओंगी तुम जो चाहे कर लो मेरे लोग इच्छावर का त्याग नहीं कर सकते कभी नहीं सूर्याक्ष बोल पड़ा यदि ग्राम वासियों ने मेरी बात सुनी होती तो हम लोग बहुत पहले ही यहां से चले गए होते और ये संताप कभी नहीं हुआ होता यदि आप में अपने पिता के तुलना में आधा पांडित होता ग्राम प्रदान ने गुस्से में कहा तो आप प्रितात्माओं को शांत करने और शेरों को भगाने के लिए पूजा कर चुके होते पूजा प्रात्ना उन्हें नहीं भगा सकता है मूर्क प्रधान क्या आपको इसकी गंद नहीं आती उन शेरों ने इस जगा को चिन्हित कर दिया है वे सोचते हैं कि हमारा गाउ उनका छेतर है अब हमारे पास केवल दो विकल्प हैं लड़े या मरे सपष्ट है हम लड़ना नहीं चाहते तो भागना ही पड़ेगा बहुत हो गया जुलाते हुए सती ने कहा इसमें आश्चरी की बात नहीं कि शेरों ने आप लोगों को निशाना बनाया है अपने अपने घर जाए हम लोग कल मिलेंगे सती उस विद्याले के भवन में उपर जाने वाली सीड़ियों के और चल पड़ी बीच रास्ते में जलावन लकणियों का धेर देख उसे प्रसनता हुई वो धेर के उपर से उचल कर निकल गई और उपर चड़ती रही जैसे ही वो च्छत पर पहुची तो उसने अक्तिधिक मातरा में जलावन लकणियों को देखा वो कावस के और मुड़ी रात भर के लिए परयापत है जी हाँ देवी सती ने एक बर फिर जंगल को ध्यान से देखा और धीमे सौर में बूली जैसे ही सूर्य डूबे सीडियों पर रखे लकणियों में आग लगा दो उसने दूर सामने के और देखा वही पर एक बकरा बना हुआ था जहां काशी के सैनिकों को शेरों ने मारा था उस उचाई से वो इस्थान इस पष्ट दिख रहा था जिससे तीर चलाया जा सकता था उसने अनुमान लगा लिया था कि वो कम से कम कुछ शेरों के उपर तीर चला सकती थी इस आशा में की चारा काम करेगा सती छथ पर बैढ़ गई और प्रदीक्षा करने लगी अध्याय चौदा मधुमती का युद्ध शिव पर्वतेश्वर भगेरत द्रपकू और दिवदास जहास के पिछले हिस्से में बैठे हुए थे आकाश में चंद्रमा नहीं निकला था जिसके कारण पूरा छेतर अंदकार में था जींगुरो के किटकिटाते स्वर के अलावा जंगल पुरी तरह से शांत था इसलिए वे आपस में धीरे धीरे बाते कर रहे थे समस्तिया ये है कि हम उनको कैसे विश्वास दिलाएं कि हमारे बीच विद्रो हो गया है और उसे समस्ति जहाजियों से नहीं बलकि मातर सौ लोगों से ही लड़ना है शिव फुस्पुसाया उसकी गुप्तिचर सदैव हमारी निगरानी करते होंगे दिवदास ने हलके से कहा हमारा नाटक विश्वस्नी होना चाहिए हमें एक मिनट के लिए भी भटक नहीं सकते शिव अचानक ही रुका उसने हाथ से उन सब को बाते करते रहने का इशारा किया वो धीमे से उठा रेंग कर जहाज के बाड़े तक गया अपना धनुश उठाया और उस पर तीर चड़ाया फिर सहसा है बिजली सी फुर्ती से बाड़े के ऊपर खड़े होकर उसने तीर चला दिया पीड़ा भरी एक तेज चीख सुनाई दी क्योंकि दस्यु दलका वो सदसे जो जहास की और तैरता हुआ आ रहा था अब डूब गया और एक कायर बाहर निकल शिव ने चिला कर कहा बहादर की तरह लड़ इस अचानक आई बाधा से पशु आधी चीखने चिलाने लगे और जंगल में हो हला मच गया लकडबंगा चीखा बाग दहाड़ा हिरण में में आये नदी में छपाक की आवाजे हुई संभवतया कोई घायल साथी को बचाने का प्रयास कर रहा था शिव ने सोचा कि पेड़ों की शाखाएं तूटने का स्वर उसने सुना जैसे किसी ने उन्हें तोड़कर पीछे हटने का उक्रम किया हो जैसे ही उसके अन्याई उसके पास भागे हुए आये तो शिव ने फुसफुसा कर कहा मुझान लेवा घाव नहीं था हमें परशुराम जीवित चाहिए याद रहे ये हमारे कारे को और कठिन बनाता है लेकिन हमें वो जीवित चाहिए और उसके बाद उन्होंने एक बहुत ही ताकतवर आवाज उस जंगल से सुनी तुम उस जहाज से बाहर क्यों नहीं निकलाते डरपोप कीड़े तब मैं दिखाता हूँ कि बहादुर कैसे जंग करता है शिव मुस्कुराया ये बड़ा ही मनुरंजक होने वाला है सती चौप कर उठी अचानक किसी कुलाहल से नहीं बलकि कुलाहल के थम जाने से उसने बाई और देखा आग की लप्टे अतिधिक तीवरता से उठ रही थी दो सैनिक सबसे उपर की सीडियों पर खड़े थे वे अपली तलवार निकाले रखवाली कर रहे थे और लकडी डालो सती फुस फुसाई एक सैनिक ततकाल उन जलावन लकडियों तक गया और कुछ लकडियों उठाकर सीडियों के बीच जल रही अगनी में डाल दी इस बीच सती पंजे के बल चलकर मुडेर के पास गई थी बकरा मायूस हो पूरी रात में मियाता रहा लेकिन अब चुप था उसने जंगल के उपर सावधानी से देखा रात के घने अंधेरे से आसपास सब घुप था लेकिन विद्याले में जल रही आख की लपटों से कुछ प्रकाश फैल रहा था वो बकरा अभी भी वहाँ था वो अब खड़ा नहीं था उसके पिछली टांगे ठख चुकी थी और वो हताश से काप रहा था क्या वे यहाँ हैं देवी चुपके से रेंग कर सती के पास आते हुए कावस ने पूछा हाँ सती फुस फुसाई उन्होंने बहुत धीमी से आती एक भारी भरकम दहार सुनी ऐसी आवास जो जंगल में किसी भी जीवित जन्तु को भैबीत कर दे कावस ने जल्दी से पल्टन के शेस जवानों को जगा दिया उन्होंने अपनी तलवारें निकाल ली और सीडियों की तरफ वाले रास्ते के और रेंग कर चले गए ताकि एक मात्र इस्थल की सुरक्षा कर सके जहां शेर हमला कर सकते थे उसके बाद सती ने कुछ धीमी से घसीते जाने जैसी आहट सुनी उसने अपनी आखों पर जोर दे कर देखा एक, दो, तीन, चार ये उनका पुरा जुन रही था चौथा शेर कुछ घसीता हुआ ले जा रहा था हे प्रभू सती दहशत में फुस फुसाई जो शरीर घसीता जा रहा था वो गाउं के पंडित सूर्याक्ष का था उसका हाथ थोड़ा-थोड़ा छटपटा रहा था वो अभी भी जीवित था लेकिन नाम मात्र का है सबसे बड़ा शेर जो सपष्ट रूप से उनका नेता था वो पूरा का पूरा दिखा वो आसाधरन रूप से विशाल था आज तक सती ने इतना बड़ा शेर नहीं देखा था फिर भी उसका आयाल घहना नहीं था वो सपष्ट रूप से किशोर था संभवतया एक साल से अधिक बड़ा नहीं था उसके बाद एक चिंतित कर देने वाला विचार उसके मन में उबरा उसने नित्रत्व करने वाले पशु की तवचा को ध्यान से देखा उसके शरीर पर बागो वाली धारियां थी वो किशोर कदापी नहीं था उसने चकित होकर देखा तो उसका दिल धक से रह गया बबर शेर क्या? कावस पुस पुस आया एक दुरलब पशु शेर एवं बागिन से जन्मा एक पशु ये अपने माता पिता से दोगना बड़ा होता है और उसमें उनके मुकाबले कई गुना उगरता होती है वो बबर शेर चहलकदमी करता हुआ उस बकरे के पास पहुचा उस बकरे के अगले पैर भी जुग गए वो निश्चित मृत्यों के प्रतीक्षा में आतंक से भूमी पर गिर परा लेकिन उस बबर शेर ने उस पर हमला नहीं किया अपनी पोच से उस पर प्रहार करता हुआ वो उसके चारों और घूमा वो चारे के साथ खेल रहा था जो शेर सुर्याक्ष को घसीरता हुआ ले जा रहा था उसने उसके शरीर को नीचे गिरा दिया वो उसके पैर को अपने दातों से काटने के ले जुका सुर्याक्ष को पीड़ा से चिलाना चाहिए था लेकिन उसकी गर्दन से रक्त का तेजी से रिसाव हो रहा था उसके पास शक्ती नहीं बची थी अचाना कि बबबर शेर सुर्याक्ष के पैरों को चबाने वाले उस दूसरे शेर पर गुराया वो शेर भी प्रतिक्रिया में गुराया लेकिन पीछे हड़ गया बबर शेर निश्चित रूप से सुर्याक्ष को अभी खाना नहीं चाहता था यह बबर शेर इस समू का नेता हाल ही में बना है दूसरे शेरों में अभी इतनी ताकत है कि विरोत प्रकट कर सके बबर शेर फिर से उस बकरे के पास गया शेरनिया उसके पीछे थी उस बबर शेर ने अपनी पिछली टांग उठाई और अपना छेतर चिन्हित करते हुए वहाँ पेशाप की उसके बाद वो दहाड़ा वो दहाड़ बहुत जोरदार और शक्तिशाली थी संदेश इस पश्ट था वो उसका छेतरा दिकार था वहाँ यदि कोई भी आता तो उसे इसकी चुनाती सुईकार नहीं पड़ेगी सती ने चुपचाप अपने धनुश को उठा लिया यदि बबर शेर मर जाये तो उसका जुन्ड की आकरमक तक कम हो जाएगी दुर्भाग के वश जब उसने तीर छोड़ा तभी वो बबर शेर सुर्याक्ष के शरीर के और जुग गया तीर उसके पास से होता हुआ पीछे खड़ी शेरनी की आँख में जागुजा वो पीड़ा में अजीब सी आवाज निकालते हुए जंगल की और दोड़ पड़ी अन्य शेर एम शेरनिया भी उसके पीछे भाग खड़े हुए लेकिन बबर शेर नहीं भागा बल्कि पीछे मुड़ा इस दखल पर गुराते हुए उसने अपने दातों को खोखार रूप से खोला उसने अपने पंजे से सुर्याक्ष के चेहरे पर एक करारा प्रहार किया प्रान घहा तक प्रहार सती ने फिर से तीर चड़ाया और चला दिया वो तीर बबर शेर के कंदे में जागुसा वो दहाड़ा और पीछे हड़ गया शेरनी बहुत ही जल्दी मर जाएगी सती ने कहा लेकिन वो बबर शेर फिर से आएगा कावस ने कहा अत्यती गुसे के साथ जितना पहले कभी नहीं था बहतर होगा कि हम लोग गाउवालों के साथ कल यहां से निकल जाए सती ने सहमती में सिर हिलाया रात के अंधेरे को चीरता हुआ सूरज बस अभी निकला ही था आप लोगों को यहां से जल्द से जल्द चला जाना चाहिए आपके पास कोई दिकल्प नहीं है सती ने कहा उसे विश्वास नहीं हो रहा था कि इतने स्पस्ट संदेश पर भी उसे गाउवालों से तर्क करना पड़ रहा है दुतिय प्रहर आरंभ हो गया था वे सूर्याक्ष की जल्ती हुई चिता के समीब खड़े हुए थे दुर्भाग की वश उस वीर वेक्ति के लिए कोई प्रातना करने वाला नहीं था वे अब वापस नहीं आएंगे एक ग्राम वासी ने कहा जो हमारे प्रधान कह रहे हैं वही सही है शेर वापस नहीं आएंगे क्या बकवास है सती ने तर्क दिया बबबर शेर ने अपना छेतरादिकार चिन्हित कर दिया है या तो आप उसे मार डाले या फिर ये स्थान छोड़ दें इसके अलावा कोई तीसरा विकल्प नहीं है वो आप लोगों को इस भूमी पर स्वच्छन्द गूमने नहीं देगा वो अपने जुंड पर नियंतरान खो बैठेगा एक ग्रामिण महिला तर्प करने के लिए आगयाई सूर्याक्ष के रक्त से प्रितात्माय अंश्रता प्रसंद हो चुकी है अधिक से अधिक हमें एक और बलीदान देना पड़ेगा और वे चले जाएंगे एक और बलीदान अचंभित सती ने पूचा हाँ ग्राम प्रधान ने कहा पूरे गाउं की भलाई के लिए गाउं का महतर स्वयम अपने परिवार के साथ बलीदान देने का इच्छुक है सती मुणी तो उसने देखा कि वे एक छोटे कदवाला दुबला पतला लेकिन स्वस्तिवेक्ती था इसी के पास जलावन लकणियां एकतरित करने और पिछले कई दिनों से दाह संसकार करने का कष्ट साध्यकार भी था पीछे उस जैसी नाटी और कमजोर उसकी पतनी खड़ी थी जिसके चेहरे पर आसाधारान संकल्प भाव था दो बच्चे उसकी धोती पकड़े हुए खड़े थे जिनकी उम्र दो या तीन साल से अधिक की नहीं होगी वे मातर लंगूटिया पहने हुए थे जो भाग ये माता पिता ने उनके लिए चुन रखा था उससे वे बिलकुल ही अन्जान थे सती प्रधान के और मुड़ी उसकी मिठिया भीची हुई थी तुम इस गरीब और इसके परिवार का बलिदान देना चाहते हो क्योंकि वे शक्तिहीन है ये अनुचित है नहीं देवी उस महतर ने कहा ये मेरा चैन है मेरा भाग के है पूर्व जन्म के मेरे करमों के कारण इस जन्म में मेरा जीवन नीची जाती में हुआ है मेरा परिवार और मैं गौन की अच्छाई के लिए अपनी चाह से बलिदान देगे वो सर्व शक्तिमान हमारे अच्छे करमों को देखेगा और अगले जनम में हमें आशिरवात देगा मैं तुम्हारी वीरता की कदर करती हूँ सती ने कहा लेकिन ये शेरों को रोक नहीं पाएगा वे तब तक नहीं रुकेंगे जब तक कि वे आप सब को यहां से भगा नहीं देते या फिर एक एक करके मार नहीं डालते हमारे रख्त उन्हें संतुष्ट करेंगे देवी प्रधान ने ऐसा कहा है मुझे इस पर पूरा भरुसा है सती ने उस महतर को घूर कर देखा अंधा अंधुविश्वास कभी वित्तरक से पराजित नहीं किया जा सकता उसने उन बच्चे की ओर देखा वे एक दूसरे को कुछ उहो रहे थे और ठीटोली कर रहे थे मैं अचानक ही रुग गए और सती की ओर देखने लगे वे अचरच कर रहे थे कि वो बाहर से आयोस्तरी उन्हें ऐसे क्यों गूर रही थी मैं ऐसे होने नहीं दे सकती मैं यही रहूंगी और मैं यहाँ तब तक रहूंगी जब तक कि प्रतेक शेर मारा नहीं जाता लेकिन तुम स्वयम का या अपने परिवार का बलिदान नहीं दोगे क्या ये इस पष्ट है उस महतर ने सती को गहरी द्रिश्टी से देखा ये विचितर सुझाओ उसके मन में नहीं आ रहा था सती कावस की और मुणी कावस ततकाल ही सैनिकों को विद्याले की और लेकर चल पड़ा कुछ सैनिक तरक कर रहे थे इस पष्ट था कि वे घटना से प्रसने नहीं थे परशुराम के गुपतचर पेड़ों पर बहुत उचाई से निगरानी कर रहे थे शिव और भगीरत जहास के उपरी हिस्से पर थे ऐसा लग रहा था कि वे बहस कर रहे थे मधुमती में उतर चुकी तीन छोटी नौकाएं हलके हलके हिलडूल रही थी अंतता शिव ने गुस्से की मुद्रा बनाई और एक छोटी नौका की और उतरने लगा जिसमें द्रपकु, नंदी, वीरभदर और तीस सैनिक थे उसने उनके पीछे की और दो और चोटी नौकाओ को देखा जिसमें सैनिक भरे हुए थे शिव ने संकेत दिया और वे तटकी और चल पड़े दूसरी और ऐसा प्रतीत हुआ कि जहाज अपना लंगर निकालने के तैयारी कर रहा था एक गुप्तिचर ने दूसरे को मुस्कुराते हुए देखा सौ सैनिक चलो चल कर परशुराम को बताते हैं मदुमती की भरपूर जलराशी और ब्रंगा की उर्वर भूमी ने शड़ेंतर कर अतियंती सघन और भैंकर जंगल का निर्मार कर लिया था शिव ने उपर आकाशी और देखा उन सघन पतियों के मद्य से बहुत कम धूप छंचन कर आ पा रही थी किरणों की दिशा से शिव ने भाप लिया कि सूरे अंसाचल की यात्रा आरंब कर चुका था उसके दल ने अभेद से जंगल को काट काट कर उस दस्यों की खोज में आठ घंटों की पैदल यात्रा पूरी कर ली थी दो घंटे पहले शिव ने मध्यान भोजन के लिए विश्राम लिया था यद्देपी शारीरी क्रूप से सभी सैनिक भली प्रकार थे किन्तु वे बेचैन थे उन्हें किसी घटना करम की प्रतिक्षा थी ऐसा प्रतीत हो रहा था कि परशूराम यहां भी मुढभेर से बच रहा था अचानक ही शिव ने अपना हाथ उपर उठाया उसका दल वहीं रुख गया द्रपकु तेजी से शिव के पास पहुचा और फुसपुसा कर बोला क्या बात है प्रभू? शिव ने अपनी आँखो संकेत किया और फुसपुसाया यह छेतर चिन्हित किया हुआ है द्रपकु ने ध्यान से देखा वो समझ ना सका इस ज़ाड़ी पर वो काटने का निशान देखो शिव ने कहा द्रपकु ने और ध्यान पूरवक देखा वे लोग इधर से गुजरे हैं इस मार्ग में काट छांट की गई है नहीं शिव ने आगे की और देखते हुए कहा यह उधर जाने के लिए काटा नहीं गया है यह द जाना की मुड़ा उसने शीगरता से तीज निकालकर अपने धरुश पर चढ़ाया और ततकाल एक पेड़ के ऊपर चला दिया दिल को दहलाती चीख उभरी और एक आदमी जमीन पर धराम से आल गिरा इस रास्ते से शिव ने दाई और दोड़ते हुए कहा हमला करने की इस् जो संख्या में सूरिवन्श जितने थे शिव के सैनिक जंगल से बाहर की और दोड़ते हुए आकर एक विशिष्ट आकार में खड़े होते जा रहे थे मैं प्रतिक्षा करूंगा परशुराम ने विंग पूरवक कहा उसकी तीखी द्रिष्ट शिव पर टिकी थी अपने आ आमा ने आदमी की द्रिष्टी से काफी बढ़ा था लेकिन इस पश्च था कि उसकी शक्तिशाली भुजाएं धनुश की प्रतियंचा को खीच सकने में सक्षम थी उसके पीछे तरकष्स में तीर भरे हुए थे लेकिन दूसरी और एक ऐसा हथियार था जिसने उसे लोड़कर उसका पूरा सिर मुंडिक था और जन्यू उसके बाएं कंदे से होता हुआ दाई और लटका था उसके चहरे पर एक लंबी दाड़ी थी शिव ने बगल में देखा वो अपने सैनिकों के पंक्ति में आ जाने की प्रतिक्षा कर रहा था उसे कुछ गंधाई वो क समय है परशुराम आत्म समरपड कर दो तुम्हारे साथ न्याय किया जाएगा परशुराम ठाहा का मारकर हसा न्याय इस घ्रणी देश में शिव ने अपने अगल बगल देखा उसके सैनिक अपने स्थान पर आ चुके थे तैयार तुम या तो न्याय के सामने अपना सिर नुश पर चढ़ा कर उपर आकाशी और चला दिया वो तीर सूरी वजशियों से बहुत पीछे की और चला गया अरे ये क्या था सूरी की किरनों के काराण शिव को वो तीर कुछ छणों के लिए नहीं दिखा वो शिव के सैनिकों से बहुत दूर पीछे की और गिरा और उस नहीं परशुराम मुस्कुराया तुम्हे मारने में मुझे आनंद आएगा शिव को उस समय आश्यर हुआ जब परशुराम का वो तीरंदास पीछे की और मुड़ा और उसने एक और तीर में आग लगाई और नदी की और चला दिया ओए गए काम से परशुराम के आदबियों ने पतली नौकाओं को एक दूसरे से सटा कर नदी से बने उस घुमावदार तटके आरकार बांध रखा था उसमें बहुत अधिक मात्रा में मिट्टी का तेल डला हुआ था जैसे ही उस तीर ने एक को इस परश किया तो विसफोट के साथ वोए जल उठी ऐसा प्रतीत हु पूरी नदी को ही आग में जोग दिया हो उसके लप्ते इतनी उची थी कि सहायता के लिए प्रवतेश्वर की छोटी नौकाओं को वहां पहुचना असंभव हो गया था पर शुराम ने शिव की और भैं से कपकपा देने वाली विंग्यात्मक हसी हस्ते हुए देखा इनाम का सिनवपती मधूमती नदी के इस अगनी द्वार को लांग कर कैसे उन तक पहुच पाएगा छोटी नौकाएं उसे पार नहीं कर सकती थी और जहास तटके उतने निकट नहीं आ सकता था क्योंकि वो जमीन से ठकरा जाता कोई नहीं आ रहा हमें ही इसे समाप्त करना होगा ये तुम्हारा अंति अवसर है बरबर अपनी तलवार उसकी और साधते हुए शिवची खा परशुराम ने अपना धरुष्ट नीचे गिरा दिया उसी प्रकार सभी तीरंदाजों ने भी किया और उन्होंने अपने अपने अंग हथियार निकाल लिये परशुराम ने अप अपने धनुश गिरा दिया और धाल आगे कर ली और अपने सैनिकों से बोला तयार हो जाओ उनकी तलवार वाली बाहों पर हमला करो घायल करो लेकिन जान से मत मारना वे हमें जीवित चाहिए सूरी बंशियों ने अपनी ढाले आगे की और अपनी तलवारे निकाल ली फिर वही प्रतिक्षा करने लगे परशुराम ने हमला बोल दिया उसके दल के लोग उसके पीछे थे दस्यों दल के सदसे शिव के सैनिकों के और आश्यर जनक गती और फूर्ति से बढ़े चले गए परशुराम सबसे आगे था उसके पास सुयम की सुरक्षा के लिए ढाल नहीं थी भारी फरसे को चलाने के लिए उसे दोनों हाथों के आवशकता थी वो सीधे शिव के और हमला करने के लिए दोड़ पड़ा लेकिन दरपकु बाई उर्च उचला और उसने हमला कर दिया वो दस्यों छड़ भर के लिए दरपकु के हमले से चक्राया वो जटके से पीछे के और मुणा और तलवार के प्रहार से पना बचाओ गया फिर उसी गती में उसने अपना फरसा उठाकर घूमा दिया दरपकु ने अपनी ढाल आगे कर दी जो उसके नकली बाई हाथ की खूटी में उसकी सुरक्षा के लिए फंसी हुई थी वो दहला देने वाला फरसा कासेगी बनी उस धाल के थोड़े हिस्से को काटता हुआ अंदर घूस गया अचंबित से दरपकु ने धाल पीछे की और उचाली और अपनी तलवार नीचे की उसने परशुराम के निमंतरन देते हुए खुले बाई कंधे की और देखा इस बीच शिव एक दस्यू की तलवार के खतरनाक वार से बचने के लिए तेजी से गूमा उसने अपनी धाल से उसकी तलवार को एक और धबका दे दिया जैसे ही वो दस्यू असंतलित हुआ तो शिव ने अपनी तलवार बहुत ही सदे हुए चकर में घुमाई जिससे उस दस्यू का तलवार वाला हाथ कोहनी से अलग हो गया वो ठक धरशाई हो गया अक्षम लेकिन जीवित शिव ततकाल मुणा और उसने उस दूसरे आदमी के प्रहार को नाकाम करने के लिए अपनी तलवार उपर उठाई नंदी ने अपने शित्रों के दाहिने कंदे में भूकी हुई अपनी तलवार बाहर निकाल कर अपनी धाल से उसे धका दे दिया उसे आशा थी कि वो दस्यू नीचे गिर जाएगा और आत्म समरपड कर देगा लेकिन उसे तब आश्चर हुआ जिब दस्यू ने अपनी धाल गिरा दी और बड़ी सफाई से तलवार उस हाथ में ले ली जो घायल नहीं था वो फिर से हमला करने के लिए उच्छल पड़ा नंदी ने मन हिमन उसकी बहादुरी की प्रशंसा की लेकिन उसने अपनी धाल आगे कर उसके वार को बचा लिया और फिर अपनी तलवार से उसके घायल कंदे में भोग दी और चिलाया आत्म समरपड कर दो ए मूर्क उधर वीर भदर अपने शत्रों को जीवित रखने में उतना भागशाली नहीं रह पाया था उसने अब तक दो को मौत के घाट उतार दिया था और तीसरे को मृत्यू से बचाने की कोशिश में लगा हुआ था लेकिन वो तीसरा द्रण प्रतिग्य था उसने अपने घायल हुए हाथ को भूला बाएं हाथ में तलवार उठा ली हाफते हुए वीरभदर ने अपनी ढाल दस्यों के सिर पर उसे गिराने की आशा में पूरे बल से दे मारी उस ठग ने अपने कंदे को घुमा कर टेड़ा किया और अपने कंदे पर उस प्रहार को लेते हुए अपनी तलवार से विर्भदर की और एक क्रूर प्रहार कर दिया उस प्रहार से विर्भदर के धड़ पर एक चीरा लग गया इसके बाद क्रोध में भनाए वीरभदर ने उस दस्यों के खुले धर पर सीधी तलवार भूँदी जिससे वो उसके दिल के आरपार हो गई लानत है जुझलाहट से वीरभदर ने कहा तुमने आत्म समर पर क्यों नहीं किया युद्य के मैदान के एक अन्य किनारे पर शिफ ने अपनी ढाल बगल से उस आदमी पर चलाई जिससे वो मुन्हिर कर रहा था उस दस्यों ने अपना सिर पीछे क्योर कर दिया जिसके कारण उसे हलकी चोड़ तो लगी लेकिन वो एक घातक प्रहार से बच निकला था अब शिफ चिंतित होने लगा था बहुत से लोग मारे जा रहे थे जिसमें अधिकतर परशुराम के दलके थे वो उन्हें जीवित चाहता था नहीं तो नागा औशदी का रहर से उनके साथ ही नश्ट हो जाने वाला था तभी सैसा उसने एक बहुत तीव रधोनी सुनी वो परवतेश्वर के शंक की दोनी थी वे आ रहे हैं तलवार से अपने शत्रु को निर्दैता से घायल करते हुए शिव ने अपनी ढाल उस दस्चियों के सिर पे दे मारी इस बार सफलता पूरवक उसने उसे पूरी तरह से ठंडा कर दिया फिर उसने उपर देखा और मुस्कुराया उस विशाल का सुरिवनशी जहाज ने उन जलती हुए नौकाओं को बीच से तोड़ते हुए तटकी और कदम बढ़ा दिया था उसका तला कड़क रहा था मौलूमती के उपर उठती हुई लप्टे छोटी नौकाओं के लिए उची तो थी लेकिन एक बड़े जहाज के लिए नहीं परशुराम ने आस लगा रखे थी कि सूरिवनशी अपने जहाज को बेकार नहीं करेंगे क्योंकि उसका अर्थ था कि वे ब्रंगा वापस नहीं जा पाएंगे उसने सूरिवनशी दल के बारे में और उसके सेनपती परवतेश्वर की वीरता के बारे में गलत आंकलन किया था जहाज अत्यदिक तेजी से उस तट से आकर टकराया जिसके कारण परशुराम के अनेक साथी उससे दब कर तबकाल ही मरते चले गए जैसे ही वो जहाज उस रेत के तट पर रुका तो जहाज के अगरभाग पर खड़े हुए परुटेश्वर ने उपर से ही चलांग लगा दी उसकी कमर में बंधी रसी ने उस उचाई से उसके धरती पर गिरने की गती की तीवरता को तोड़ दिया जैसे ही वो धरती के निकट पहुचा तो उसने अपनी तलवार ऊपर की और हवा में लहराई जिससे वो रसी कड़ गई और वो सुरक्षित धरती पर खड़ा हो गया चार सो सूरिवंशी सैनिक सेनापती के पीछे थे जहास के आजाने से छड़ भर के लिए द्रपकु का ध्यान बढ़ गया जब उसने परशुराम के फरसे पर अपनी तलवार चलाई तो यह नहीं देखा कि उस दस्यों ने पीछे से अपना चाकु निकाल लिया था परशुराम ने अपने बाएं हाथ से एक सधे हुए युद्धा की तरह चाकु द्रपकु की गरदन में घोब दिया पिगड़ा ने चाड़ भर के लिए सूरिवंशी दलपती को गतिहीन कर दिया परशुराम ने चाकु को और नीचा धहसाते हुए उसकी मूट अंदर तक गुसेर दी द्रपकु लड़ खड़ाते हुए पीछे हटा किन्तु वीरता पुर्वक उसने अपनी दलवार पर पकड़ बनाई हुई थी इस बीच परशुराम के दस्यू दल की संख्या के मुकाबले पांच गुना बड़ा सूरिवंशी सैनिक दल बड़ी तेजी से इस्थिती पर नियंतर पाता जा रहा था उस परिस्थिती की निरथकता को भागते हुए अंतता अनेग दस्यू आत्म समर्पड कर रहे थे युद्भूमी के मध्य में परशुराम ने डगमगाते हुए दरपकु की गरतन से चाकू को खीच लिया उसने अपने फरसे को दोनों हाथों से पकड़ा उसे पीछे की और ले गया और बड़ी करूरता पूरवक लहराया वो फरसा दरपकु की कवच को काटते हुए धर्द से बहुत जोर से टकराया वो काफी गहरा धस चुका था वो तुचा और मांस को चीरता हुआ हड़ी तक पहुच गया था वो पराकरमी दलपती जमीन पर गिर गया परशुराम ने उस फरसे को बाहर निकालने की कोशिश की लेकिन वो पूरी तरह से धसा हुआ था उसने बहुत जोर का जटका दिया द्रपकु के सीने को चीरते हुए वो फरसा बाहर निकलाया परशुराम को लोहा मानना पड़ा की सूर्वणशी अब भी जीवित था दलपती ने तभी भी संगर्श के प्रियास हितु बुरी तरह से कमजोर हुई तलवार वाली बहा को उठाने का प्रियास किया परशुराम आगे बढ़ा और उसने द्रपकु के हाथ को नीचे दबा दिया वो दलपती के अंगों की कमजोर होती गतियों को समझ पा रहा था मरते हुए वेक्ती द्वारा हार ना मानने के प्रियास का वो सटीक उधारान था कि उसकी तलवार अभी भी कसी हुई उची उठी हुई थी परशुराम विस्मित था उसे अपने विरोधियों की जान लेने के लिए अपने फरसे से एक से अधिक प्रहार करने की कभी भी हावशकता नहीं पड़ी थी उसके सैनिक बहुत ही तेजी से युद्ध हारते जा रहे थे लेकिन ऐसा प्रतीत हुआ कि उसे इसका अनुमान नहीं था वो अपने पैरों के निकट उस चांदार विक्ति को मरते हुए दे के स्तंभित था परशुराम ने अपना सिर उसके सम्मान में थोड़ा जुकाया और पुस-फुसाया तुमारा वद्ध करना मेरे लिए सम्मान की बात है उस दस्यों ने अपना फरसा उठाया और सिर काटने के लिए भी तैयार ही हुआ था कि उसी समय आनंद में ने कुछ दूरी से अपना चाकू उचाल दिया वो चाकू सीधा जाकर परशुराम के बाएं हाथ में धस गया जिसके कारण उसका फरसा सुरक्षित नीचे गिर गया भगीरत ने दिवधास एवं दो सूरिवन्शी सैनिकों की सहायता से उस दस्यों को जमीन पर गिरा कर बिना किसी अत्रिपती चोट के काबू में कर लिया शिव और परवतेश्वर द्रपकू की ओर दौर पड़े उसके शरीर से बहुत अधिक रक्त बह रहा था वो मुश्किल से ही जीवित जान पड़ रहा था शिव पीछे के और मुड़ा और चिलाया आयुर्वती को बुलाओ जल्दी सूरी के डूबने में अभी कुछ घंटों का समय बचा हुआ था सती विद्याले की छट पर थी और तातकालिक रूप से बनाये जा रहा है उसने आशा की कि वो छट से जुंड के कुछ शेरों को मारने में सफल हो जाएगी यदि भाग उसका साथ देता है तो उसके आशा थी कि वो बबर शेर को भी मार डालेगी जिससे उस कष्ट का स्रोत ही समाप्त हो जाएगा उसके बाद कुछ दिनों की निगरानी से उस समस्या का हल सदयार के लिए हो जाएगा आखिरकार वे मातर साथ पशू ही थे बहुत बड़ा जुंड नहीं उसने उपर आकाश की और देखा और प्रातना की कि कुछ भी अघटेत नघटे अधिहाए पंद्रा लोकाधीश छितिश पर चढ़ा सूरज बहुत तेजी से नीचे डूपता जा रहा था गोधूली बेला आकरशे गेरुए रंग में रंगी हुई थी सूरी वंशी शिविर में उत्तेजना का अभूत पूर्व संचार हो रहा था भगीरत सबसे प्रमुख कारिया अर्थात बंदियों को अपनी गिरफ्त में लेने के कारे का परिवेक्शन कर रहा था जहाज में उपलब्द कास से जंजीर से परशुराम के दल के सदस्यों को हाथ पैर जकड कर रेतीले तटपर बैठाया गया था उन जंजीरों के एक सिरे को जमीन में गहरे गाड़े गए खूटे से बांध दिया गया था वो भी संभवत या परियाप्त ना हो ऐसा सोच कर एक जंजीर सबके पादांगदों में फसा कर सभी को एक दूसरे से बांध दिया गया था सूरिवंशी सैनिकों को उनके चारों और खड़ा कर दिया गया था वे निरंतर उनकी निगरानी कर रहे थे परशुराम और उसके आदमियों के लिए भागना असंभव था दिवदास भगीरत के पास आया राजकुमार मैंने जहास का निरिक्षन कर लिया है और उसकी मरमत करने में हमें कम से कम छे महीने का समय लगेगा भगीरत चिंजित हो उठा तो फिर हम लोग वापस कैसे जा पाएंगे तट के दूसरे किनारे पर आयूराले के तंबू लगाए गए थे आयूर्वती और उसके दल के सदर से सूरिवन्शी एवं दस्यू लोगों को बचाने का भरसक प्रयास कर रहे थे वे संभवतया अधिकतर को बचाने में सफल हो भी जाएंगे लेकिन आयूर्वती अभी एक ऐसे तंबू में थी जहां ऐसी कोई आशा नहीं थी शिव अपने घुटनों के बल बैठा द्रपकू का हाथ थामे हुए था आयूर्वती जानती थी कि कुछ भी नहीं किया जा सकता था चोटे अत्यधिक गहरी थी वो नंदी और प्रवतेश्वर के साथ पीछे खड़ी थी द्रपकू का पिता पूरवक उसकी दूसरी और घुटनों के बल बैठा हुआ था वो एक बर फिर से निराशा में डूबा हुआ सा लग रहा था द्रपकू अपना मूँ बार बार खोल कर कुछ कहने का प्रयास कर रहा था शिव आगे के और जुका क्या बात है मेरे मित्र द्रपकू बोल नहीं पाया उसके मूँ से रक्त लगाता रिस्ता जा रहा था वो अपने पिता की और मुड़ा और फिर शिव की और ऐसे हिलने डुलने की कारण उसके हिरदे से रक्त पिछकारी की धार सा बाहर निकला और उस प्रवाह से उपर उड़ाई गई सफेद चादर लाल हो गई शिव के आखे नम थी वो फुस फुसाया मैं इनका खयाल रखूँगा द्रपकू मैं इनका खयाल रखूँगा और फिर द्रपकू ने एक लंबी स्वास ली वो जो चाहता था उसे सुन लिया था फिर उसने स्वयम को शानती से मृत्यों की गोद में समाने के लिए अंतताह मुक्त कर दिया पूरवक का दिल धग से रह गया उसका सिर अपने मृत बेटे के कंधे से जा गिरा उसका शरीर अप काप रहा था शिव ने अपना हाथ आगे बढ़ाया और पूरवक के कंधे को सपर्श किया पूरवक ने सिर उपर उठा कर देखा उसका पूरा चहरा अपने पुत्र के रग्त से रंजित हो चुका था उसकी आँखों से धारा प्रवाह आसू बह रहे थे शिव ने जब वो द्रश देखा तो उसका हरदय चकना चूर हो गया एक गरवीला एवम आत्म विश्वासी पूरवक कहीं खो चुका था अब वो मेलुहा के कोड़द्वार में उससे मिला वही तूटा हुआ व्यक्ति बन चुका था उसके प्रभू श्री राम कृपा करें उसके जीवी तरहने का एक मातर कारण उससे बलाद छीन लिया गया था शिव का दिल डूब गया इस पूरवक को वो ना देख सका और फिर उसके हिरदय में क्रोध का जौला मुकी फट पड़ा ग्रोध की विक्राल ज्वाला शिव उठ खड़ा हुआ परवतेश्वर को तब आश्रे हुआ जब नंदी ने ततकाल ही आगे बढ़कर शिव को पकड़ लिया नहीं प्रभू ये गलत है शिव ने गुसे से नंदी को एक और धकेला और तेजी से बाहर निकल गया वो उस और दोड़ गया जहां परशुराम को बांध कर रखा गया था नंदी उसके पीछे भागता हुआ चिला रहा था नहीं प्रभू ये एक बंदी है ये अनुचित है भगीरज जो दूसरी और खड़ा था वो भी चिलाया नहीं प्रभू हमें वो जीवित चाहिए लेकिन शिव उनमत था वो अपने हाथ में तलवार लिया उस दस्यों का सिर्धर से अलग करने के विचार से परशुराम के और चिलाते हुए भागा जा रहा था परशुराम संग्या सून्य सा एक तक देख रहा था उसके चहरे पर लेश मातर भै नहीं था और फिर उसने अपनी आखें बंद की और वेशब्द कहे जिने उचरित करकर वो मरना चाहता था जै गुरु विश्वा मित्र जै गुरु वशिष्ट हैरान शिव मार्ग में ही रुक गया वो पूरी तरह से गतिहीन हो गया था अपनी गर्दन पर तलवार का प्रहार ना पकर परशुराम ने अपनी आखें खोली उसे कुछ समझ ना आया शिव के हाथ से तलवार छूट गई वासुदिव परशुराम भी अटना ही हैरान दिखा जितना शिव अंतता उसे शिव का गला दिखाये पड़ा जो गलूबन्द से जानबूच कर ढगा था उसे बोद हो गया ए परभू ये मैंने क्या कर डाला नील कंट? परभू नील कंट? परशुराम ने अपना सिर्ष शिव के चर्णों में जुका दिया उसकी आँखों से आसू बह रहे थे शमा करे प्रभू शमा करे मैं नहीं जानता था कि वे आप थे शिव वही का वही थम गया गतिहीन आधी नींद में सती ने भारी बरकम दहारे सुनी वो तब काल ही सावधान हो गई वे यहां आ गए हैं उसने सीड़ी के ओर देखा आग पूरे जोर से धदक रही थी दो सैनिक पहरे पर बैठे हुए थे कावस वे यहां आ गए हैं सब को जगा दो सती छत के जंगले तक रेंग कर गई वो अभी तक किसी भी शेर को नहीं देख पाई थी आज चांदनी में कुछ-कुछ दिखाई पड़ रहा था वो केवल आग पर निरभर नहीं थी फिर उसने पेड़ो के जुरमुट से बबबर शेर को निकलते देखा जो तीर सती ने उस पर चलाया था वो अभी उसके कंधे में धहसा हुआ था बस उसकी मूठ तूटी हुई थी जिसके कारण वो अपना अगला पंजा थोड़ा घसीरते हुए चल रहा था एक दूसरा शेर भी है कावा संकेत करते हुए फुस-पुसाया सती ने सहमती में सिर हिलाया उसने अपने धनुश को सामने कर दिया लेकिन इससे पहले कि वो तिर चला पाती जो दृश्य उसके सामने था उससे वो हैरान रह गई अनेक शेरनिया उस बबबर शेर के पीछे से बाहर निकलती चली आ रही थी उसने जो साथ पश्यों का जुंड होने का अनुमान लगाया था वो उससे कहीं बढ़ा था वो आतंक से सहमी हुई उन पश्यों को एक के बाद एक बाहर आते देख रही थी एक के बाद दूसरी शेरनी निकलती रही और उनकी संख्या तीस तक पहुँच गई प्रभु श्री राम करपा करे पिछली रात के हमले के बाद बबबर शेरने अपनी पूरी सेना को उस संगट से निपटने के लिए बुला लिया था और अब वो एक विशाल काय जुंड था ये तीन शेर होने से सपष्ट होता है बबर शेरने वस्तुता तीन जुंडो को मिला कर उसका नेतरत्व अपने हाथ में ले लिया था सती चुपके से पीछे मुड़ गई वो इतनी सारी शेरनियों को नहीं मार सकती थी उसने अपने आस पास देखा काशी के सेनिकों की आँखों में डर सपष्ट जलक रहा था सती ने सीड़ी से आने वाले रास्ते को देखा दो और आदमी वहाँ लगा दो और आग में और लक्डियां जोग दो काशी के सेनिक दोड़ कर आग्या का पालन करने चले गए सती का दिमाग तेजी से गूम रहा था लेकिन कोई हल नहीं सूज रहा था ठीक उसी समय उसने कुछ आवाजे सुनी वो ततकाल ही पीछे मुड़ी और रेंग कर जंगले के पास पहुंची अब वो आवाजे इस पश्ट सुन पा रही थी दो बच्चे रो रहे थे अपनी जीवन की रक्षा के लिए चिला रहे थे सती की आँखे घवराहट में खुली की खुली रहे गहीं नहीं ऐसा मत करो गाओं का महतर और उसकी पतनी पूरे द्रह निश्चे के साथ शेरों के जुनके और चले जा रहे थे अपनी अंतिम जात्रा की पहचान सुरूब बलीदान के अभी प्राय को इस्प्रिष्ट करते हुए उन्होंने गेरुए रंग के वरस्त धारान किये हुए थे लगभग नंगे बच्चों का एक एक हाथ पकड़कर उनके माता पिता ले जा रहे थे वे पागलपन की हद तक जोर जोर से चीख चिला रहे थे वो बबर शेर उस दमपती की और मुणा और गुराया सती ने अपनी तलवार निकाल ली नहीं नहीं देवी नहीं कावस चीखा लेकिन सती तब तक कूद कर जमीन पर पहुँच चुकी थी वो शेरों की और हमला करने के लिए दोड़ पड़ी थी उसकी तलवार उची थी सभी शेर उसकी और मुड़ गए वे आश्चरे चकित थे महतर और उसके परिवार को भूल कर बबर शेर ने सती को देखा वो जोर से दहाड़ा और उसका जुंड हमला कर बैठा काशी के सैनिक सती के पीछी समीन पर कूद पड़े वो अपनी नेता की वीरता से प्रेडित हो चुके थे लेकिन प्रेवर्णा धक्षता का स्थान तो नहीं ले सकती जब सती शेरनियों के निकट पहुची तो उसने तलवार लहराई बहुत ही सधी हुई तलवार बास की तरह उचल उचल कर वो उन पशूओं को नाको और आखों को काटती जा रही थी जैसे ही शेरनिया चीख के साथ पीछे की और हटी तो सती ने अपनी उस सधी हुई चाल में अपने सामने वाले शेर पर हमला कर दिया उसी बीच जब एक दूसरी शेरनिय बगल से सती के और प्रहार करने बढ़ी तो काशी का एक वीर सैनिक बीच में ही कूट पड़ा उस शेरनियी ने उस दूर्भाग शालीस सैनिक को गरदन से पकड़ कर किसी गड़िया सा जुला दिया आलाकि उससे पहले वह सैनिक अपनी तलवार उस शेरनिय चाती में गहरे गुसा पाने में सफन हो गया था जैसे वो सैनिक मरा तो वो साथ शेरनी भी धरती परागिरी कावा से एक शेरनी से बड़ी बेचैनी के साथ संघर्ष कर रहा था शेरनी ने उसके एक पैर में अपने दान गड़ा रखे थे और उसका मांस खीच रही थी वो अपनी तलवार से उसके कंधे पर बार बार प्रहार कर रहा था लेकिन कोई घाता प्रहार नहीं कर पा रहा था कासी वाशी दुसाहस के साथ युद्र लड़ रहे थे लेकिन कुछ छड़ों की ही बात थी जब वे पूरी तरह पराजित हो मारे जाने वाले थे उस अत्यन्त ही समन्वे से संचाजित जुन्ड से संघर्ष करने के लिए ना तो वो अच्छी तरह प्रसिक्षित है और ना ही उसमें इतनी दक्षिता ही थी वो जानती थी कि अब बस कुछ ही देर की बात है जब वे उन पश्वों द्वारा मारे जाएंगे हे श्री राम बस इतनी गरपा करना कि मेरी मृत्यू सम्मान जनक हो फिर उस मारकार्ट के बीच जोरदार शोर उबरा कोई सो से अधिक सैनिक पेड़ों के जुरमर से बाहर निकलाए और भिडंद की और दौड पड़े उन में से एक शंक बजा रहा था नागाओं के हमले की भैंकर दुदुम्भी हैरान सती अपने सामने वाली शेरनी से जूझती जा रही थी लेकिन उसकी सोच में बाधा पड़ चुकी थी वो सोचे जा रही थी कि ये सैनिक इस गाओं में आकर उसकी सहायता करने के लिए क्यों आये युद्ध की धारत अतकाल पलट गई ने सैनिक इस पश्डूप से अपने काशी के साथियों की तुलना में कहीं अधिक दक्ष और उन्होंने निर्दैता से शेरों पर हमला बोल दिया सदी ने सामने वाली शेरनी का वद कर इधर उधर देखा तो उसके आसपास अनेक शेरों के शोपड़े हुए थे उसने अपनी बाई और कुछ हिलता डूलता अनुभाव किया बबबर शेर ने उसके उपर एक उची छलांग लगा दी थी अचानक कहीं से मुखावटा पहने चोगाधारी उचल कर उनके बीच में आ गया उसने बबबर शेर को हवा में ही रोक लिया और एक और उचाल दिया लेकिन शेर का एक पंजा उस मुखावटा पहने चोगाधारी के कंधे पर जा लगा और उसके कंधे को गहराई से चीरता चला गया जैसे ही बबबर शेर संतुलित हो मुड़कर नए खत्रे का सामना करने के लिए तयार हुआ तो वो अपना मुखावटा पहने चोगाधारी सती के सामने सुरक्षापमंग धंग से अपनी तलवार निकाले खड़ा हो गया सती ने अपने निडर रक्षक की पीट की और देखा या आदमी कौन है मुखावटा पहने चोगाधारी ने बबबर शेर पर हमला कर दिया ठीक उसी समय एक शेरनी ने सती पर हमला बोल दिया सती नीचे जुकी और अपनी तलवार को निर्दैता से पशु के दिल को चीरते हुए उसके सीने में गहरा भोंग दिया मृत हो वो शेरनी सती के उपर ही गिर पड़ी उसने शेरनी को अपने शेरनी के ऊपर से खिसकाने का प्रयास किया और अपने सिर्क को दाई और मोडा वो देख सकती थी कि मुखाउटा पहने चोगाधारी अकेले हे उस विशाल का बबबर शेर से संगर्श कर रहा था उसके बाद वो चीखी साओधान उधर देखो शेरनी का प्रयास करने लगी उसके बाद उसने देखा कि आने एक सैनिक बबबर शेर की और बड़ी दक्षिता से अपनी तलवार लहराते हुए हमला कर चुके थे वो बबर शेर अचानक हुए इस हमले को देखकर घबरा कर पीछे मुड़ा और भाग खड़ा हुआ उस जुन्ड के तीस पश्वों में से किवल तीन ही बच पाये थे शेर सभी उस गाओं के मैदान में मिरत पड़े हुए थे उनके साथ ही काशी के दस बहादूर सैनिकों के भी शेव पड़े हुए थे एक सैनिक सती के सहायता करने के लिए आगे आया और उसने श्रीरनी के मिरत श्रीर को उसके उपर से हटा दिया वो ततकाल ही उठी और उस मुखाटा पहने चोगादारी के और दोड़ पड़ी जिसे खड़ा करने के लिए सहायता दी जा रही थी उसके बाद वो रुक गई हत्प्रभ चोगाधारी का मुखाटा गिर चुका था नागा का माथा अत्यधिक चोड़ा था उसकी आँखे चेहरे के दोनों छोड़ो परिस्ति थी लगभग विप्रीत दिशा में देखती हुई उसकी नाग आसाधारा रूप से लंबी थी जो आगे निकल कर इतनी बढ़ी हुई थी जिससे हाथी की सून दो दान बाहर के और निकले हुए थे जिसमें से एक आधा तूटा हुआ था संभावतया किसी पुरानी चोड़ की विरासत थी वो उसके कान लटके हुए बड़े-बड़े से थे जो अपने आप हिल रहे थे ऐसा प्रतीत हो रहा था जैसे उस अभागे के धड़ पर किसी हाथी का सिर रग दिया गया हो नागा अपनी मुठियां भीचे और उंगलियों को हधेली में गड़ाय खड़ा हुआ था वो इसी चण का बहुत लंबे समय से अपना सपना देख रहा था उसके आत्मा में भावनाएं हिलोरे ले रही थी कुरोध विश्वाजगात भय प्रेम कुरूब मैं कुरूब हो ना वो नागा फुसफुसाया उसकी आँखे नम थी दाथ बीचे हुए थे क्या नहीं तो सती चीख पड़ी वो अपनी हैरानी को नियंतरित करने का प्यास कर रही थी वो उस व्यक्ति का अपमान कैसे कर सकती थी जिसने उसके प्राणों की रक्ष हुई थी क्या क्या इसी कारण तुमने मुझे त्याग दिया था हलके से आसू नागा की गाल पर बह निकले क्योंकि तुम मुझे देख भी नहीं सकती थी सती ने नागा को गहरी द्रिश्टी से देखा उसे कुछ समझ में नहीं आ रहा था तुम कौन हो निर्दोश होने का दिखावा छोड़ दो एए अपने बाप की बिगड़ायल बेटी पीछे से एक शक्तिशाली इस्त्री का स्वर्ची खा सती पीछे मुड़ी और चकित रहे गई उसके बहुत निकट बाई और जो खड़ी थी वो नागा रानी थी उसका पूरा का पूरा धार हड्डियों का सख्त कंगाल था हड़ी उसे बनी चोटी चोटी गेंदे उसके कंदे से पेट तकाई हुई थी जो सकंगाल पर किसी माला समान लग रही थी उसके कंदों के ओपर दो छोटे अधरिक्त अंग जुड़े हुए थे जो तीसरे और चोथे हात के समान कारे कर रहे थे उसमें से एक चाकू पकड़े हुए था और सती की और फेकने के लिए उतारू हो रहा था। लेकिन जो सबसे अधिक परिशान करने वाली वाद थी वो थी नागा इस्त्री का चहरा। उसका रंग कोईले के समान काला था लेकिन नागा रानी का चहरा लगभग सती की ही प्रतिक्रती था। तुम लोग कौन हो? हैरान सती ने पूछा। मुझे इस पाखंडी को इस कलेश से बाहर निकालने दो मेरे बच्चे। नागा रानी का चाकूवला हाथ कहा आप रहा था। ये सच को कभी स्विकार नहीं करेगी। ये भी अपने कप्टी बाप की तरह ही है। नहीं मौसी। सती ने पहले नागा को देखा फिर उसने तीखी दृष्टी से नागा रानी को देखा। तुम कौन हो बकवास। तुम मुझसे ये विश्वास करने की आशा रखती हो कि तुम मुझे जानती नहीं। सती नागा रानी को उलजन भरी दृष्टी से देखती रही। मुझसी। नागा ने फुस्पसा कर कहा। वो अपने गुटनों के बल बैट चुका था और बहुत हताश होकर रो रहा था। मेरे बच्चे नागा रानी रो पड़ी और दोड़ कर उसके निकट गई। उसने अपना चाकु नागा को देने का प्रयास किया। मार डालो इसे मार डालो इसे यही एक उपाय है जिससे तुम्हें शांती पा सकते हो। नागा काप रहा था अपना सिर हिलाय जा रहा था आसू उसके चहरे पर धारा प्रवाः बहते जा रहे थे। कुछ दूरी पर विश्वदुम्न और बरंगा सैनिक काशी के सैनिकों को बंधक बनाए हुए थे। सती ने फिर से पूछा तुम लोग कौन हो। बहुत हो गया अप। अपना चाकू उठा कर नागा रानी चीख पड़ी। नहीं मौसिक। रोते हुए नागा फुस फुसाया। ये नहीं जानती है। ये नहीं जानती है। सती ने नागा रानी को एक तक पगंद खाकर कहती हूँ मुझे नहीं पता कि तुम लोग कौन हो। नागा रानी ने अपनी आखे बंद की और एक गहरी स्वास ली। उसके हर संभव व्यंग भरे हाभाव में उसने बताया। तो फिर सुनो हे गौरान विद्राच कुमारी। मैं तुमारी जुड़ा बहन काली हूँ। वो जिसे तुमारे दो मुहें बाप ने बच्वन में ही त्याग दिया था। सती ने काली को अपलग देखा। उसका मुह अत्खुला रह गया था। वो इतनी हैरान हुई कि कुछ भी कहने में असमर्थ थी। मेरी एक बहन भी है। और ये दुख ही आरा। काल गडेश पर एक गहरी दृष्टी डाली। मेरा बेटा गडेश के चहरे पर क्रोध के कारण आसू बह निकले। उसका शरीर दुख से बुरी तरह थरथरा रहा था। मेरा बेटा सती का हरदय मातत्व की पीड़ा से छटपटा उठा। लेकिन पिता जी ने तो कहा था कि मेर मेरा बेटा मृत पैदा हुआ था। वो लगातार गडेश को भूरे जा रही थी। मुझे जूट बताया गया था। सती ने अपनी श्वास रोक ली। उसने अपनी जुलवा बहन को देखा। वो बिलकुल उसी की प्रतिकृति थी। उस संबंध का एक स्पष्ट प्रमार वो गडेश की और मुडी। मेरा बेटा जीवित है। गडेश ने उसकी और देखा। उसकी आँखों से अभी धारा प्रवाह आंसू बह रहे थे। मेरा बेटा जीवित है। सती फुस फुसाई। उसकी आँखों से भी आंसू बह निकले। सती घुटने के बल बैठे मैं नहीं जानती थी, गडेश ने अपनी बाहें नहीं उठाई, मिरे बच्चे सती फुसपुसाई, उसने नीचे जुक कर गडेश के माथे को चूम लिया, गडेश को सती कसकर लिपटाये रही, मैं तुम्हें कहीं नहीं जाने दूँगी, कभी नहीं, गडेश की आँखों से अश्रुधारा बह निकली, उसने अपनी माँ को कसकर जकर लिया और सबसे जादूई शब्द कहे, माँ, सती फिर से रोने लगी, मेरे बेटे, मेरे बच्चे, गडेश बिलक बिलक कर वैसे ही रोने लगा, जैसे कोई सुरक्षित नन्ना सा बच्चा रोता है, जैसा वो सद का भंडार नश्ट हो गया था, सुर्वईशियों के पास मधुमती के जल को पीने के अलावा और कोई चारा नहीं था, दिवोदास ने सबसे कह दिया था, कि वो जल बिना उबाले नहीं पिया जा सकता, लेकिन परशुराम जानता था कि मधुमती का जल पहली बार पीने वा जब शिवर में सब सो गए तब परशुराम अपने कारी की तैयारी करने लगा, उसने बंधी हुई जन्जीर में एक कमजोर कड़ी ढूनी और उसे पत्थर से मार कर सुयम को मुग्द कर लिया, उसके उपनायक को आशा थी कि परशुराम जन्जीर को खुला छोड़ देगा लेकिन परशुराम ने पुना जन्जीर को धर्ती में गार दिया, कोई यहां से भागेगा नहीं, यह सपष्ट है, कोई भी भागने का साहस करेगा तो मैं उसे ढून कर मुर्ति लोग पहुचा दूँगा, उसके उपनायक ने तेवरी चड़ा ली, वो पूरी तरह से यदि आपको ये वीडियो पसंद आई तो इससे लाइक कीजिए, अपने मित्रों के साथ शेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अलविदा नमस्कार, आप सभी का मोटिवेशन टू रीड में स्वागत हैं, आज हम जिस पुस्तक का सास्वर पठन करने वाले हैं, वो शिव रशनत्रही की दूसरी पुस्तक, नागाओं का रहसे हैं, जिसके रचनाकार हैं अमीश्त्रिपाठी और अनुवादक हैं विश्वजीत सपन, अध्याय सोला, विप्रीत आकर्शन, अगनी तीवरता से प्रचंड होती जा रही थी, शिव ने मानसरोवर जिल में इतनी उची लप्टे कभी नहीं देखी थी, साएं साएं करती हवा, खुला मैदान, गुड़ वालों की शक्ति उसके कभीले ने कभी किसी आग को लंबे समय तक जलने नहीं दिया था, उसने अपने चारों ओर देखा, उसका गाउँ खाली था, एक भी व्यक्ति दिखाई नहीं दे रहा था, उसके टीलों की दीवारों को लप्टे चूम रही आग के घेरे से होता हुआ गाउं के प्रविश्द्वार से बाहर आ रहा था, उसे एक दानवी आकार का मुखोटा पहने चोगाधारी खदेड रहा था, उसकी चाल डरावने धंग से अत्यधिक नियंत्रित थे, शिव ने ब्रहस्पति को खीच कर अपने पीछे कर लिया, और मुखोटा पहने चोगाधारी नागा के निकट आने की प्रदीक्षा करने लगा, जब वो निकट आया तो शिव चिलाया, तुम उसके पास फटक भी नहीं सकते, जब तक मैं जीवित हूँ तब तक तो बिल्कुल भी नहीं, उस नागा का मुखोटा जैसे स्वयम जीव ले जा रहा था, जिस पर अनेक सर्पदंश दिख रहे थे, अन्य दो सर्प पहरे पर थे, जो अपने मूँ से आग उगल रहे थे, जिसके कारण शिव उनके निकट नहीं जा पा रहा था, शिव असहाय सा देख रहा था, उन सर्पों ने ब्रहसपति को घसीड कर नागा के पहुचा दिया, आत्यधिक रोधित शिव नागा के और मुड़ा, प्रभूश्री रुद्र कृपा करें, शिव फुस्पुसाया, बुरी तरह से घायल द्रपकु नागा के पास अपने घुटनों के बल जुका हुआ था, पराजित असहाय मृत्य की प्रतीक्षा में, द्र भी थी, वही इस्त्री जिससे शिव बचा नहीं पाया था, वही जिसका बचाओ उसने नहीं किया था, वो इस्त्री जिससे बचाने तक का उसने प्रियास नहीं किया था, सहायता करें, ऐसा दुस्साहस मत करना, शिव ने नागा को चितावनी देते हुए कहा, नागा ने ब मुझ के अंदर फैले अंधकार को देखा उसने अपने हाथ पर दृष्टी डाली उसमें सर्प बना हुआ वो बाजुबंद था उसने बाजुबंद को जमीन पर फेक दिया और अपनी शैया पर लेट गया उसका सिर भारी था बहुत भारी मदुमती उस रात शांती से बह रह होगा वरना रक्त का भेना नहीं रुकेगा वो पुना कुलहाडी की तेज धार करने में जुट गया उसने एक बार फिर उसकी धार का परिक्षन किया धार अत्यधिक पैनी थी उससे बहुत ही सफाई से प्रहार किया जा सकता था उसने पीछे मुड कर देखा वहां कोई नह किया था उसने उस पेड़ के तने के निकले हुए भाग को पकड़ा उसे कसकर पकड़ लिया जिससे अपना कंधा खीच पाया वो तना इससे पहले उसके कई शत्रों के सिर धर से अलग करने में प्रियुक्त हो चुका था उस पेड़ पर उन दुर्भा के शाली पीड़तों का रक्त गिर गिर कर कहरे लाल रंगे दाग बन गए थे अब वही उसका रक्त उन से मिलने जा रहा था उसने अपने दाहिने हाथ से फरसा और उचा उठा लिया पर शुराम ने अंतिम बार से उठाकर उपर की और देखा और गहरी सांस ली मुझे शमा करे मेरे ब्रभू व परवतेश्वर और भगीरत द्रश्टी नीचे की हुए थे प्रभू का क्रोध नयोचित था वे शिव के तंबू में थे वो प्रथम प्रहर का अंतिम घंटा था सूर्य अभी अभी उदय हुआ था और उसी के साथ परशुराम के अद्रश्य होने पर प्रकाश पड़ा बा और किसी को नहीं देख रहा था शिव ने अपना बाया हाथ उचा उठाया अपने आदमियों से परशुराम को ना रोकने के लिए कहा पता नहीं किस कारण उसे अपनी तलवार तको उठाने के आवशक्ता अनुभाव नहीं हुई परशुराम ने अपना लबादा कसकर लप रहा था, उसकी आँखे बंध होती प्रतीत हो रही थी, परशुराम शीव के सामने अपने घुटनों के बल गिर पड़ा, तुम कहा गए थे, परशुराम ने उपर के उर देखा, उसकी आँखे विशात पूर्ण थी, प्रायश्चित प्रभू, शीव की भ्रकुटी तन गई उस दस्यों ने अपना लबादा नीचे गिरा दिया और अपने दाहिने हाथ से अपना बाया कटा हुआ हाथ शीव के चरणों में रख दिया, इस हाथ ने पाप किया, प्रभू मुझे शमा कर दे, शीव ने दहशत से अपनी स्वास रोक ली, परशुराम गिर पड़ा, वो हाथ से कसकर बाद दिया गया था, उसने शीव के और देखा, ये मूर्क भागेशाली है कि कुलहारी की धार तेज़ थी और वो साफ थी, इस प्रकार के घाव से हुई रख्त की कमी और संक्रमर प्रान घा तक सी दो सकते हैं, मैं नहीं समझता कि सफाई या अस्तर की हार अनायास ही थी, भगीरत फुसपुसाया, उसने ही ये किया था, वो जानता था कि वो क्या कर रहा है, परवतेश्वर परशुराम को एक डग घूर रहा था, विसमित, ये विचित रव्यक्ती कौन है, शिव ने अभी तक एक शब्द भी नहीं कहा था, वो केवल परशु होने में छे महीने का समय लग जाएगा, हम लोग इतने समय तक यहां नहीं रह सकते, मेरा सुझाओ है कि हम इस चोटी नाव में इसे ब्रंगा के सबसे निकट सीमान तचौकी तक लेकर चलते हैं, और उनके हवाले कर देते हैं, हम लोग ब्रंगा के सबसे बड़े वांशित अपराधी को उन्हें सौप कर इसके बदले में उनसे जहाज ले लेंगे, वे लोग जबरन इसे औशदी बनाने का तरीका ले लेंगे, और हम इन आगाओं तक पहुचने का मार्ग मिल जाएगा, शिव ने कुछ नहीं कहा, वो लगातार परशुरां को घूरे जा रहा था, परवतेश्वर को भगीरत को सुझाओ अच्छा नहीं लगा, लेकिन वो ये भी जानता था कि इस समय यही सबसे व्यवहारी को पाये था, उसने शिव की और देखा, प्रभू, हम लोग इसे ब्रंगा वालों के हवाले नहीं करेंगे, शिव ने कहा, प्रभू, भगीरत हैर जब वो होश में आएगा, तो मैं उससे पूछूँगा, लेकिन प्रभू, भगीरत ने कहना जारी रखा, ये एक अपराधी है, वो तब तक कोई सहायता नहीं करेगा, जब तक कि उस पर दबाव नहीं डाला जाएगा, मैं स्विकार करता हूँ किसने त्याक किया है, लेकि भगीरत नहीं रुका, जो नीलकंट सोच रहे थे, वो व्यावहारिक नहीं था, कृपय दुबारा कहने के लिए शमा करे प्रभू, लेकिन जहास प्राप्त करने का एक मत तरीका यहीं है, कि परशुराम को ब्रंगा वालों के हवाले कर दिया जाए, और ऐसा करने का ये एक मातर कारान भी नहीं है, परशुराम एक अपरादी है, एक नर संगहारी है, हम उसे ब्रंगा वासियों को उचित दंड के लिए क्यों नहीं सौप सकते, क्योंकि मैंने कहा है, ये कहकर शिव बाहर निकल गया, भगीरत बिना कुछ बोले पर वतेश्वर की और देखता रह ग की थी, योग ये ब्रंगाओं का आदेश मानने में कावस को कोई दुविधा नहीं हो रही थी, ब्रंगा के साथ आये वैद्यों ने सभी घायलों का उपचार कर दिया था, अब सभी स्वास्ते लाब करने लगे थे, सारे मृतकों की अंतियश्टी इच्छावर के मैदानों कर दी गई थी, हाला कि किसी को भी शेरनियों और बबबर शेर के पुना उस गाउं में आने की आशा नहीं थी, फिर भी साधानी के तोर पर गाउं के चारों और खाई खोद दी गई थी, ब्रंगा और काशी के सैनिक विद्याले के भवन में आस्थाई तोर पर निवास कर गाउं वालों को भोजन के आपूर्थी करने के लिए कह दिया गया था, यद्य पी गाउं वाले शेर के जुन्ड के नश्ट हो जाने पर प्रसन थे, तथा पी भै के कारण अभी भी सैनिको आदी से दूरी बनाए हुए थे, और विश्वदिम्न के आदेशों का पालन चु जलते कूदते और जब वो नकली गुसा करने के लिए अपना मुह बनाती तो वे खिलखिला कर हस पड़ते, बच्चों उनकी माने कड़ाई से कहा, वे मुड़े और अपनी मा के और भाग गए, उनकी धोती पकड़ ली, महतरानी ने काली से कहा, इसके लिए मुझे छमा करे रानी जी, वो आपको तंग नहीं करेंगे, काली का चहरा एक वयस्क विक्ति से बात करने पर पुना गंभीर हो गया, उसने केवल अपना सिर हिलाया और कुछ नहीं बोली, वो दाई और मुड़ी तो देखा कि गणेश सती की गोद में सिर रखे चैन की दीन्द सो रहा था, उसका चहरा परमनंद का प्रतीक बना हुआ था, उसके घाओं पर पट्टिया लगा दी गई थी, बैद उसके पैर पर शेरनी के काटे घाओं के बारे में अधिक चिंतित था, उसे भली भाती साफ करके पट्टियों से कसकर बांध दिया गया था, सती ने काली की और देखा और मुस्कुराई, उसने अपनी बहन का हाथ पकर लिया, काली नम्रता से मुस्कुराई, मैंने आज तक इसे इतने चैन से सोते हुए नहीं देखा, सती मुस्कुराई और उसने बड़ी लाड़ से गरेश के चहरे पर अपना हाथ फेरा, इतने लंबे समय तक इसका ध्यान के लिए तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद, ये तो मेरा कर्तवे था, हा लेकिन सभी लोग अपने कर्तवे का पालन नहीं करते हैं, धन्यवाद, वास्तों में मुझे इसमें आनंद मिला, सती मुस्कुराई, मैं कल्पना कर सकती हूँ कि तुम्हारे लिए जीवन कितना कठिन रहा होगा, मैं उसकी पूर्टी करूंगी, मैं वचन देती हूँ, काली ने अपनी वहों को हलके से उपर चड़ाया, लेकिन चुप रही, सती ने उपर देखा जैसे उसे कोई विचार सूजा हो, तुमने पिताची के बारे में कुछ कहा था, क्या तुम निश्चित कमजोर पर ऐसा कह सकती हो, वे कमजोर हैं लेकिन वे अपने परिवार से सपश्ट रूप से प्रेम करते हैं, मैं ये कलपना भी नहीं कर सकती कि वे जान भूज कर हम में से किसी को हानी पहुचा सकते हैं, काली का चेहरा सकत हो गया, अचानक गड़ेश की आवास सुन दोनों अपने बातें रोक दी, सती ने अपने पुत्र की ओर देखा, गड़ेश ने मूँ फुलाया, मुझे बूख लगी है, सती ने अपनी भोहें उठाई और खिलखिला कर हस पड़ी, उसने गड़ेश के ललाट को धीमे से चुमा, मुझे देखने दो कि अभी क्या मिल सकता है, जब सती वहां से चली गई तो काली इस प्रकार के विभार पर डाटने के लिए उसके और मुड़ी, लेकिन गड़ेश स्वेम भी तेजी से उठ चुका था, आप उन्हें नहीं बताएंगी मौसी, क्या, आप उन्हें नहीं बताएंगी, वो मूर्ख नहीं है, ये तुम जा प्रभू, परशुराम फुस फुस आया, शिव परवदेश्वर और भगीरत उस छोटे से तंबू में जमघट लगाये हुए थे, वो तीसरे प्रहर का अंतिम घंटा था, छिदिज पर सूरे डूब रहा था, और मधुमती के पानी को गुलाबी भूरी आभा परदान कर र मैं अपने एक आदमी से ब्रंगा लोगों को नागा औशुदी बनाने की विधी की सूचना उपलब्द करा दूँगा प्रभू, हम उनकी सहायता करेंगे, हम उने कलिंग में महेंद्र परवत तक ले जाएंगे, जहां हमें औशुदी को इस्तिर करने का तत्व प्राप्त ह शिव मुस्कुराया, धन्यवाद, आपको मुझे धन्यवाद कहने के आवशक्ता नहीं है प्रभू, ये आपको चाहिए, आपके लिए काम आना मेरे ले सम्मान की बात है, शिव ने सिर हिलाया, आपको जहाज की भी आवशक्ता है, परशुराम ने कहा, भगीरत खड़ा हो शिव ने सिर हिलाया, वो दस्यू ठका हुआ लग रहा था, शिव परशुराम के कंधे को इस परश करने के लिए जुका, तुम्हें आराम की आवशक्ता है, हम बाद में बात कर सकते हैं, एक और वस्तु प्रभू, परशुराम ने हट करते हुए कहा, ब्रंगा वाले तो के वल माध्यम है, शिव ने तेवरी चड़ा ले, आपका अंतिम लक्ष नागाओं की खोच करना है, शिव ने अपनी आखे संकुचित कर ले, मैं जानता हूँ कि वे कहा रहते हैं, परशुराम ने कहा, शिव की आखे आश्चरे में चोड़ी हो गई, दंडक वन के उस मार्ग परशुराम कहता गया, मैं जानता हूँ कि नागाओं का नगर कहा है, मैं आपको बता सकता हूँ कि वहां कैसे पहुचा जा सकता है, शिव ने परशुराम के कंधे पर थपकी दी, धन्यवाद, लेकिन मेरे एक शर्त है परभू, शिव ने अपनी तेवरी चड़ा ली, सर देप्रभू शीव ने सहमती में सिरह लाया तुम्हारे साथ यात्रा करना मेरे लिए सम्मान की बात होगी। सभी सैनिक जहाज पर चड़ चुके थे परशुराम के आदमी अब बंदी नहीं थे। उन्होंने सूर वंश्यों के सामान ही सुविधाय प्रदान की गई थी। शीव ने निजी रूप से पूरवक एवं परशुराम दोनों की सुविधाओं का ध्यान रखा था। आईरुवती ने अपने सहायक मंतरक को परशुराम के साथ रखा हुआ था। परशुराम अतिधिक रक्त के बह जाने के कारण अभी भी बहुत दुरबल था। जब वे ब्रंगा नदी के निकट पहुचेंगे तो एक अत्रिक्त तीवर चालित नौका राजार अंदरगेतु के मारदर्शन के लिए भेज दी जाएगी जिससे नागाओं के औशधियां प्राप्त करने वाले वैकलपिक सुरोत को ढूड़ा जा सके। वो आदमी ब्रंगरदाई में शिव के लोगों को भी सूचना देता जाएगा। कीवेत अत्काल शिव से वहाँ आकर मिले जहां मधुमदी ब्रंगा नदी से प्रथक होती है। उसके बाद उनका दल काशी की और वापस चल पड़ा। सती और कार्तिक से मिलने के लिए गांजे का कश ले रहा था। नंदी उनकी बगल में खड़ा था। वे बदुमदी के भवरदार जल को देख रहे थे। ये अभियान तो आशा से अधिक अच्छा रहा प्रभू। नंदी ने कहा। हाँ बात तो सही है। चिलम की और संकेत करते हुए शिव ने कहा। दुर लुहा के उपसिनापती ने इनकार कर दिया। शिव ने अपने कंधे उचकाए और एक कश और लिया। उसके बाद उसने चिलम वीरभद्र को पकड़ा दी। शिव का ध्यान भंग हो गया क्योंकि उसने देखा कि परवतेश्वर उनके निकट आया। जीजिका और फिर मु परवतेश्वर थोड़ी दूर पर ही खड़ा था। वो किसी गहरी सोच में डूबा हुआ था। सेनापती कुछ बोलू सेनापती। परवतेश्वर ने ततकाल ही पीछे मुणकर सैनिक का भिवादन किया। आप आग्या करें प्रभू। आग्या नहीं परवतेश्वर एक निवेदन है। परवतेश्वर ने अपनी तेवरी चड़ा ले। पवित्र जील के नाम पर बस एक बार अपने हिरदय की सुने। शिव ने कहा। प्रभू आप जानते हैं कि मैं क्या कह रहा हूँ। वो आपको प्रेम करती है। आप उसे प्रेम करते हैं। इसके अलावा कि प्रभुराम ने उद्देश पूर्ण धंग से आपको दुखी करने के लिए ये विदी बनाई थी। फिर मेरे पितामा की प्रतिग्या आप परियाप्त समय तक उसका सम्मान कर चुके हैं। मुझ पर विश्वास करें। उनकी भी यही इच्छा होती। प्रवतेश्वर कि उन्होंने ऐसा कहा होगा। शिव मुस्कुराया। वे अपने अनुयायों को कभी दुखी नहीं देखना चाहते थे। आप आनंद मई के साथ रहकर किसी अन्य को हानी नहीं पहुचा रहे। आपके पितामा के आरंब किये विरोध को आप कोई हानी नहीं पहुचा आपने उस उदेशी की परियापत पूर्ती कर ली है। अब आप अपने हिर्दय को किसी अन्य उदेश की पूर्ती करने दे। क्या आप निश्चित तोर पर ऐसा कह सकते हैं प्रभू। मैं इतना निश्चित तो किसी अन्य वस्तू के लिए कभी भी नहीं हुआ। को सैनिक अभिवादन किया और मुड़ गया विव्यक्ति एक विशेश कार करने जा रहा था वो दाव लगाने को तैयार आनंदमई जहास के जंगले से ठीकी ठंडी हवा का आनंद ले रही थी राजकुमारी जी आनंदमई अपने स्थान पर ही घूम गए और प्रवतेश्वर को वहां देखकर आश्यरे चकित रहे गई जो लज्जित सा खड़ा था अयोध्या की राजकुमारी कुछ बोलने ही वाली थी कि परवतेश्वर ने स्वयम को सुधारा मेरा आश्य है आनंदमई परवतेश्वर पुसपुसाया आनंदमई आश्यरे चकित से जियों कितियों की गहराई से मुस्कुराई हा सेनपती मैंने कभी नहीं सोचा था कि ऐसा भी दिन आएगा तो आनंदमई ने सिरह लाया वो चुप थी परवतेश्वर को पूरा समय दे रही थी वो समझ चुकी थी कि परवतेश्वर क्या कहना चाहते थे लेकिन वो भली भाती जानती थी कि मेलुहा के सेनपती के लिए वैसा कुछ भी कहना बहुत इकटिन था मेरी प्रतिग्या और सूरिवन्शी कानून मेरे जीवन की आधार शिला रहे हैं परवतेश्वर ने कहा निर्विवाद और अपरिवर्तिनिय मेरा प्रारब्ध मेरे जीवन का लक्ष उसमें मेरी भूमी का अब तक स्पष्ट रूप से परिभाशित रही है ये पूरवानुमान दिलासा देता है बलकि दिलासा देता रहा है विगत कई दश्कों से आनंदमी ने सिरह लाया वो चूप थी लेकिन परवतेश्वर ने कहा पिछले कुछ वर्षों से मेरा मन पूरी तरह से बदल गय अनंदमी लगतार अपनी सम्मती जता रही थी वो तेवरी चढ़ाने या हसने से बचने का पूरा प्रयास कर रही थी इस गरवीले वेक्ति को अपना दिल खोलते देखकर वो द्रवित हुई उसने तो सोचा था कि ये इतिहास में प्रिमालाप का सबसे भावहीन प्रयास हो जिसे मैं मित्ता कर सकता था जिसकी प्रशंसा कर सकता था और जिसे प्रेम कर सकता था मैं एक ऐसे चोराहे पर बहुत चुका हूँ जहां से मेरा लक्ष धुंदला गया है मैं नहीं जानता कि मेरे जीवन में क्या होने वाला है आगे का मार्ग नितांत असपष्ट है लेकिन आश्यर है कि मैं ऐसे में भी प्रसनता अनुभाव कर रहा हूँ, बहुत प्रसनत, जब तक कि तुम इस मार्ग पर मेरे साथ चलती रहोगी, आनंद मही मूग बनी रही, वो मुस्कुरा रही थे, उसके आखों में प्रसनता के आंसु चलचला रहे थे, आखिर कार उसने वो कह ही दिया, ये निश्चे ही एक अतिन्त आनंदाय क्यातरा होगी, आनंद मही आगे की और जुकी और उसने परवतेश्वर को कसकर चुम लिया, एक गहरा कामुक चुम्बन, परवतेश्वर ठगा सा खड़ा रहे गया, उसकी बाहें लटकी रहे गई, वो उस अकलपनी से प्रतिक्रिया दी जाए, प्रवुराम क्रपा करें, सेना पती फुस फुस आया, आनंद मही परवतेश्वर के निकटा पहुची और उसने अपने हाथ उसके चहरे पर फेरते हुए कहा, आपको पता नहीं कि अब तक आप किस सुक से अचुते रहे हैं, परवतेश्वर उ अब भी अपने घावों को चाट रहे थे, इच्छावड के ग्रामवासी इस शान्ती के समय का सदुपयोग कर अगले फसल की तयारी में जूट गए, यह समय प्रसनता और रहात का था, चंदरवंशी सनिक स्वास से लाप कर रहे थे, गणेश का घाव गहरा था, पैर में ल वेंजन को थाली से ढगते हुए गणेश की और देखा, पूरे सप्ता उसने काली से गणेश के भचपन की सारी बाते सुनी कि वो कैसे अपने सुख दुख में जीता, उसका विक्तित्व और चरित्र कैसा था, और उसका पसंदीदा वेंजन क्या था, जो कुछ भी उसने ज जाओंगा, मैं जानती हूँ, जो भोजन में तुम्हें दे रही हूँ, उसमें पुनर जीवन देने वारी जड़ी बुटिया है, वो तुम्हें शक्ति दे रही है, गणेश घुटने के बल जुग गया और उसने अपनी मा का हाथ पकड़ा, मैं जानता हूँ, सती ने अपन जानता है, देकर इसके बारे में कुछ न कहने की शपत दिलवादी है, गणेश ने उपहास करते हुए कहा, वे लोग हम नागाओं से बहुत डरते हैं, वे शपत को भंग करने की हिम्मत नहीं करेंगे, आपके साथ जो मेरे संबंद का रहस हैं, वो कभी बाहर नहीं आएग गणेश प्रभुराम के नाम पर ये तुम कैसी बाते कर रहे हो, मैं आपको शर्मिंदा नहीं करूँगा, आपका मुझे स्विकार करना ही मेरी आत्मा के लिए परियाबत हैं, तुम मुझे कैसे शर्मिंदा कर सकते हो, तुम मेरा गर्व हो, मेरी प्रसनता हो, माँ, क्या कहेगा मैं परवार नहीं करती लेकिन आपका पती वे तुम्हारे पिता हैं सती ने कड़ाई से कहा उनके बारे में समान से बात करूँ मेरा उनका अपमान करने का इरादा नहीं धमा लेकिन वे मुझे स्विकार नहीं करेंगे आप इस बात को अच्छी तरह से जानती हैं मैं एक नागा हूँ तुम मेरे बेटे हो तुम उनके भी बेटे हो वे तुम्हें स्विकार करेंगे तुम अपने पिता के हिरदर को नहीं जानते हो समस्त संसार उसमें समा सकता है लेकिन सती काली ने बीच में बोलने की कोशिश की कोई विवाद नहीं काली सती ने कहा तुम वे मुझे स्विकार करते हैं तो वे तुम्हें भी स्विकार करेंगे यदि वे तुम्हें अस्विकार करते हैं तो मैं भी यह समाथ छोड़ दूँगी। काली धीमे से मुस्कुराई उसके आँखें भराई थी। तुम्हारे बारे में मैं बहुत गलत थी दीदी। ये पहला औसर था जब काली ने अपनी बड़ी बहन सती को दिदी कहा था सती मुस्कुराई और उसने काली को गले लगा लिया अध्याय सत्रा प्रतिष्ठा का शाप मधुमती के युद्ध को समाप्थ हुए दस दिन बीच चुके थे पहले एक दूसरे के शत्र रहे अब मित्र हो चुके सूरिवन्शियों एवं परशुराम के आदमियों को ले जा रहा जहाज लंगर डाले हुए था जहां मधुमती ब्रंगा नदी से निकल कर अलग हो जाती थी वे लोग अपने साथियों के प्रतिक्षा कर रहे थे जो ब्रंग रिदाई से नदी मार्ग से उनसे मिलने आ रहे थे एक ब्रंगा पंडित को परवतेश्वर एवं आनंदमई का विवाह करवाने के लिए जहास पर बुलवा लिया गया था भगीरत चाहता था कि आयोध्या पहुँशने तक प्रतिक्षा की जाए तक कि वो अपनी बहन के विवाह का आयोजन एक राचकुमारी की भाती भविता के साथ कर सके लेकिन आनंदमई इस बात के लिए तैयार नहीं थी वो ये आउसर गवाना नहीं चाहती थी परवतेश्वर ने हां कहने में ही इतनी देर लगा दी थी और वो चाहती थी कि जितनी जल्दी हो सके उसका संबंद सुद्रण हो जाए जैसे है शिव ने नौ दमपती को आशिरवाद दिया तो जल्दबाजी को लेकर होने वाले सभी तर्क वितर्क समाप्त हो गए शिव जहाज के जंगले के पास वीरभद्र के साथ चिलम से कश लगा रहा था प्रभू शिव पीछे मुण गया हे पवितर जी तुम यहां क्या कर रहे हो परशुराम भैबीच शिव ने पूछा तुम्हें विश्राम करना चाहिए मैं उप गया था प्रभू लेकिन तुम तो कल भी विवाह के लिए लंबे समय तक जाके हुए थे दो दिनों की वेगतिविदिया तुम्हारे लिए बहुत ठकाओ रही होंगी आयुर्वति का क्या कहना है मैं कुछी देर में चला जाओंगा प्रभू परशुराम ने कहा मुझे कुछ देर के लिए अपने निकट खड़ा रहने दे इससे मुझे शांती मिलती है शिव ने अपनी भावें चड़ाई मैं कोई विशेश नहीं हूँ ये बस तुम्हारे मन में है मैं असहमत हूँ प्रभू लेकिन यदि ये सत्य है तो भी आप मुझे अपने हिड़ा का कहा मानने दे शिव ठहा का मार कर हस पड़ा तुम बाते तो बड़ी अच्छी बनाते हो एक शिव अचाना की रुग गया एक दसी होकर भी परशुराम बनावटी हसी हसा मेरा आशे अनादर करने का नहीं था शमा करना आपको शमा मांगने की कोई आवशकता नहीं है प्रभू ये सच है मैं एक डाकू था इस विचित्र डाकू की बातों में विर्भदर की रुची लगातार बढ़ती जा रही थी वो धिमान परिशान और शिव की भगती में उग्रो रोप से तल्लीन उसने विशे बदलते हुए कहा सेनापती परवतेश्वर एवं आनदमई की विवाह से आप बहुत प्रसनत है मुझे वो बहुत रुचिकर लगा ऐसा है कि वे दोनों एक दूसरे से नितांत उलट है परशुराम ने कहा व्यक्तितु में सोच में आस्था एवं तर्क में वास्तों में लगभग सभी चीजों में वे तो दो विपरीद धुरुव हैं दोनों ही सूरिवन्शी एवं चंदरवन्शी विचारों के चरम बिंदु हैं परंपरा गत रूप में उन्हें एक दूसरे का शत्रु होना चाहिए था परंथु वो एक दूसरे के प्रेम में लिप्त हो गए मैं ऐसी कथाएं पसंद करता हूँ ये मुझे मेरे माता पिता का स्मरण कराते हैं शेव ने तेवरी चढ़ा ले उसने उस भयानक अफवास सुनी हुई थी कि परशुराम ने अपनी मा का सिर्व धर्ण से अलग कर दिया था तुम्हारे माता पिता? जी हाँ प्रभू मेरे पिता जमदग में एक ब्रामण विद्वान थे मेरी मा रिनु का छट्री एकुल की थी शासक जो ब्रंगों की दास थे तो फिर उनमें विवाह कैसे हुआ? शिव मुस्कुराया मेरी मा के कारण परशुराम मुस्कुराया वो बहुत ही द्रण चरित्र की स्त्री थी मेरे माता पिता में प्रेम था लेकिन ये मेरी मा के चरित्र और निश्ठा कबल था कि उसने उनके प्रेम को एक तरक्युक्त निश्कर्श तक पहुँचाया शिव मुस्कुराया वो उनके गुरुकुल में काम करती थी जो उनके कुल की मर्यादा के भी विरुद्ध था विद्याले में कारे करना कैसा विद्रो है क्योंकि उनके कुल में इस्त्री का बाहर जाना और कारे करना प्रतिबंधित था वे कारे नहीं कर सकती थी क्यों मैं कुछ जातियों के बारे में जानता हूँ जिनके ऐसे नियम है कि उनकी इस्त्रियां मूर्खों में से एक मेरी मा का कुल भी था परशुराम ने कहा मेरी मा के लोगों का मानना था कि इस्तरियों को घर पर ही रहना चाहिए उन्हें किसी अपरिशित वेक्ति से नहीं मिलना चाहिए क्या भकवास है शिव ने कहा बिल्कुल सच चाहे जो भी हुआ हो जैसा कि मैंने बताया कि मेरी मा हटी थी साथ ही अपने पिता की दुलारी थी इस प्रकार उसने मेरे पिता की गुरुकुल में कारे करने के लिए अपने पिता को मना लिया था शिव मुस्कुराया निसंदे मेरी मा के मन में कुछ और ही था पर शुराम ने कहा वो प्रेम में पागल थी उसे मेरे पिता को मनवाने के लिए समय चाहिए था कि वे अपनी प्रतिग्या छोड़ उससे विवाह कर ले प्रतिग्या को छोड़ दे मेरे पिता वासुदेव ब्राहमण थे और एक वासुदेव ब्राहमण विवाह नहीं कर सकता था अन्य जातियों के वासुदेव विवाख कर सकते थे लेकिन ब्राह्मण नहीं ब्राह्मण के अलावा अन्य जाति के वासुदेव भी होते हैं निसंदे लेकिन ब्राह्मण ही समुदाय को चलाते हैं वासुदेव के उद्देश्यों के प्रती सच्चाई सुनिश्चित करने के लिए उन्हें धन प्रेम परिवार आदी जैसे सांसारिक बंधनों को त्यागना पड़ता है इसलिए उनकी एक मातर प्रतिग्या होती है आजीवन ब्रह्मचर्य शिव ने अपनी तेवरी चड़ा भारतियों के बीच में सांसारिक आसकतीयों को छोड़ने का ये कैसा पागलपन है पवित्र जील के नाम पर ये कैसे सुनिश्चित हो सकता है कि कोई इसके कारण एक बहतर व्यक्ति बन जाएगा इस प्रकार परश्राम ने कहना जारी रखा उसकी आखों के नीचे सिल्वट कि यहीँ नहीं मा ने अपने इस संबंद को आशिरवाद देने के लिए अपने पिता को भी मना लिया जैसा कि मैंने पहले ही बताया था उन्होंने जो कुछ कहा उसे प्राप्त करके दिखा दिया मेरे मातां पिता का विवा हुआ और उनके पांच पुत्र करना चाहिए था परशुराम गंभीर हो गया मैंने उसका सिर क्यों काड़ दिया तुम्हें उस संदर्भ में कुछ भी बोलने की आफशक्ता नहीं मैं उस मीड़ा की कलपना भी नहीं कर सकता परशुराम ने गहरी स्वास भरी और बेचैन सा छटकी जहास पर बैड़ गया शि परशुराम ने अपनी आखें बंद कर ले वो प्रभु रुद्र को सिर नवाकर लगातार मंत्रु चार कर रहा था ओम रुद्राय नम्ह ओम रुद्राय नम्ह शिव ने उस ब्रामण युद्धा को शांती से देखा मैंने इसके बारे में आज तक किसी को नहीं बताया है प कोई ऐसा विक्ति है जो मेरा उधार कर सकता है तो वो आप हैं मैंने अपनी सिक्षा तभी पूरी की थी और अपने पिता के समान ही वासुदेव बनने का इच्छुग था वे ऐसा नहीं चाहते थे वे अपने किसी भी पुत्र को वासुदेव नहीं बनाना चाहते थे जब उन्होंने मेरी माता के साथ विवाहा का चैयन किया तो उन्हें जाती से बहिश्क्रत कर दिया गया था वे नहीं चाहते थे कि हमारे साथ कुछ भी ऐसा हो वीरभद्र भी अब बैढ़ गया था वो भी परशुराम की कहानी में रम गया था लेकिन मुझ में मेरी मा की द्रण किया मेरे पिता ने वासुदेव की राजधानी उजयन में कुछ वरिष्ठ लोगों को एक पत्र लिखा कई लोग ऐसे थे जिनकी सहानुबूती मेरे पिता के साथ थी पिता ने उनसे निवेदन किया कि मुझे स्विकार किया जाए जब वे माने तो मैं एक निकटम वासुदे यह वे वे सदेव से लिना चाहते थे प्रतिष्ठ अए तु हत्या पर शुरामने शिव की और देखा जब कुल में लोग ऐसा विश्वास कर लेते हैं कि उनके समुदाये में एक इस्तरी ने उनके परिवार की प्रतिष्ठ अहान इपहुंचाय तो उस इस्तरी ईवम उसके परिवार के लोगों का वद्ध करने का अधिकार प्राप्त हो जाता है शिव ने एक तक देखा वो हैरान था इस बरबरता में कैसी प्रतिष्ठा हो सकती है मेरे माग के परिवार के पुरुशों ने उनके अपने भाईयों और चाचाओं ने मेरे पिता के कुल पर हमला कर दिया परशुराम ने बोलना बंद कर दिया बहुत ही लंबे समय से रोके आसू उसकी आँखों से जरजर बह निकले उन्हों ने परशुराम ने अपनी स्वास रोके और उसके बाद बोलने की इस प्रकार के पागलपन और उस निर्दैता की कलपना करके ही वीरभदर को छटपटा हाट हो रही थी लेकिन उन्होंने मेरी मा का वद नहीं किया उन्होंने उससे कहा कि वे उन्हें जीवीत रखना चाहते थे ताकि उसे वो दिन बार बार जीना पड़े उसे एक उधारण बनकर जीना था ताकि फिर कोई भी इस्तरी उनके परिवार को अपमानित करने की हिम्मत न जुटा सके मैं वापस पहुचा जो देखा कि मेरे पिता का गुरुकुल नश्ट हो चुका था मेरी मा मेरे पिता का सिर अपनी गोद मेलिये घर के बाहर बैठी हुई थी ऐसा प्र शुराम ने बोलना बंद कर दिया और नदी की और देखने लगा उस भयावा दिन के बाद आज पहली बार वो अपनी इमा के बारे में बात कर रहा था उसने मुझे ऐसे देखा जैसे मैं कोई अपरचित वेखती हूँ और उसके बाद उसने जो शब्द बोले मैं मुझे ज जमसका और उसके बाद उसने आदेश दिया मेरा सिर्ध धर से अलग कर दो मैं नहीं जानता था कि मुझे क्या करना चाहिए मैं जिचका उसके बाद उसने एक बार फिर कहा मैं तुम्हारी मा हूँ तुम्हे आदेश देती हूँ कि मेरा सिर्ध धर से अलग कर दो शिव ने परशुराम के कंधे को दबाया मेरे पास विकल्प नहीं था मेरी माँ अपना मांसिक संतुलन खो बैटी थी मेरे पिता के प्रेम के बिना वो एक खाली कवच समान थी और कुछ नहीं जैसे ही मैंने उनके आदेश का पालन करने के लिए गुलहारी उठाई तो उसने सीधा मेरी आखों में देखा अपने पिता का प्रतिशोध लो इश्वर की रचनाओं में वे सर्वस्रेश्ट थे उनका प्रतिशोध लो उनमें से प्रतेक कवध कर दो प्रतेक का परशुराम चुप हो गया शिव एवं वीर्भद्र इतने हैरान थे कि कोई प्रतिक्रिया देने की इस्थिती में ही नहीं थे नीरवता च्छा गई एक मात रधोनी जहाद से टकराते निद्रालू मधुमती के पानी के लहरों की थे मैंने वही किया जो उसने कहा था मैंने उसके सिर को धर से अलग कर दिया परशुराम ने एक गहरी स्वास लेते हुए और अपने आसू पोच्टे हुए कहा उसके बाद उसे याद कर प्रोध में दाथ पीस्ते हुए उसके बाद मैंने उन सभी हरामियों को खोच-खोच कर मार डाला मैंने उन में से परते एक किस सिर को धर से अलग कर दिया एक एक किस सिर को काट डाला वासुदेवों ने मुझे निशकासित कर दिया उन्होंने कहा कि मैंने उनके कुल की अनुमती के बिना ही लोगों के वद कर डाले थे उन्होंने कहा कि मैंने गलत किया था क्या मैंने गलत किया था प्रभू शिव ने सीधा परशुराम की आखों में देखा उसका दिल भारी था वो उस ब्राह्मन के संताप को अनुभाव कर रहा था वो जानता था कि प्रभुराम ठीक वैसी प्रतिक्रिया करते जैसी वासुदेव ने की महान सूरिवन्शी कार को भासम कर देता नहीं तुमने कुछ भी गलत नहीं किया तुमने जो किया वो न्याय था परशुराम ने गहरी स्वास छोड़ी और उसके आसुआ का वेग तूट पड़ा जो मैंने किया था वो न्याय था शिव ने परशुराम की कंदे को सहारा दिया हुआ था वे मुझे अपने पसंदीदा जागिरदारों को मारने के अपरात के लिए दंड दिना चाहते थे उन्होंने एकिस बार मुझे पकड़ने के लिए इस दलों को भेजा और एकिस बार मैंने उन्हें पराजित किया उसके बाद वे रुख गए लेकिन तुमने ब्रंगाओं से अकेले युद्ध कैसे किया वीर बदर ने पूछा मैं अकेला नहीं था कुछ देवदूतों को ये पता था कि मैं किस अन्याय से गुजरा था उन्होंने मुझे इस स्वर्ग में पहुचा दिया उन्होंने मुझे कुछ दुर्भा के शाली बहिश्क्रत दस्यों से मिला दिया जो यहां पहले से ही रहते थे मैंने अपनी सीना का निर्मार किया उन्होंने मुझे आशदी दी ताकि मैं अस्वच्छ पानी और भोजन के बावजूद तब तक जीवित रह सकूँ जब तक कि मैं अपने लोगों को जंगल में इस्थापित न करलू उन्होंने मुझे लड़ाई करने के लिए हतियार उपलब्द कराए और बिना मुझे से कोई आशा किये उन्होंने ये सब किया ब्रंग रिदाई से युद्ध को समाप्त कर दिया गया क्योंकि अंतता उन्होंने ब्रंगा राजा को धमकी दी और चंदर केतु उन्हें इंकार नहीं कर सकते थे वे हम में से सबसे अच्छे लोग हैं ऐसे देदूद जो उत्पीड़तों के लिए संघर्ष करते हैं शिव ने तेवरी चणाई कौन? नागा लोग परशुराम ने उत्तर दिया किया? जी हाँ प्रभू इसी कारण आप उन्हें खोज कर रहे हैं ना? यदि आपको बुराई का पता करना है तो आपको अच्छाई से मित्रता करनी पड़ेगी है ना प्रभू? ये तुम कैसी बाते कर रहे हो? वे किसी भी निर्दोश की हत्या नहीं करते हैं अपने प्रती हुए अन्यायों का सामना करते हुए भी वे न्याय के लिए संघर्ष करते हैं जहां भी और जैसे भी संभव हो वे उत्पीर्दों की सहायता करते हैं वे सच में ही हम सब में स्रेष्ट हैं शिव ने बिना कुछ बोले पूरी तरह से विचलित होकर परशुराम को गहरी दरश्टी से देखा आप उनके रहस्य को जाना चाहते हैं है ना? परशुराम ने पूछा क्या रहस्या? मैं नहीं जानता लेकिन मैंने सुना है कि नागाओं का रहस्य बुराई से गहरा संबन्ध रखता है क्या ये वही कारण नहीं है जिसके लिए आप उनके खोज कर रहे हैं? शिव ने उत्तर नहीं दिया वो छितिच की ओर देख रहा था और गहरी सोच में डूग गया था उस बबबर शेर के जुंड के साथ हुए संगर्ष को दो सपता हो चुके थे सभी घायल सनिक स्वस्त होने लगे थे लेकिन गणेश के पैर का घाओ अभी भी पूरी तरह से भरा नहीं था सती इच्छावर गाओं की परिधी में भविश में होने वाले परश्वों की हमले से बचाओ के लिए बनाये जा रहे बाड़े के निर्मार का परिवेक्षन कर रही थी वो शिविर में वापस आई तो उसने देखा कि काली गणेश की घाओ की पट्टी को बदल रही थी काली और गणेश दोनों ही संभवतेया सती की उसके स्वरूप की सुईकरती से प्रोसाहित होकर पिछले दो सब्ता से मुख़टा नहीं पहने रहे थे हाला कि चंदरवंशी सेनिक अभी भी उनसे दृष्टी मिलाने से घपराते थे काली ने नीम की पट्टी बांध कर अपना काम समाप्त कर दिया उसने गणेश की सिर पर थपकी दी और जलती हुई आग की और बढ़ गई सती उसका अर्थ समझ कर मुस्कराई वो कावस की और मुड़ी और उसको काम को चालू रखने का आदेश दिया उसके बाद वो काली के पास गई घखाव कैसा है एक सप्ता और लगेगा दीदी पिसली सप्ता से घखाव का भरना कम हो गया है सती ने आप रसनता से मूँ बिच गया बेचारे बच्चे ने बहुत रक्त बहाया है चिंता मत करो दीदी काली ने कहा वो बहुत ही ताकत पर है वो बहुत जल्दी ही ठीक हो जाएगा सती मुस्कुराई काली ने पट्टी को आग में फिक दिया जो लेप पट्टी पर लगा था उसने बहुत संक्रमाण सोख लिया था इसलिए जलते हुए नीली पड़ गई सती ने काली के ओर देखा और एक गहरी स्वास लेते हुए पूछा कि जब से वे मिले थे तो वो परिशान लग रही थी क्यों? काली ने तेवरी चढ़ा ली तुम लोग अच्छे लोग हो मैंने देखा है कि तुम कैसे गणेश और अपने आदमियों की देखभाल करती हो कठोर लेकिन पक्षपात रहे तो फिर तुम लोगों ने ऐसे भायानक कारी क्यों किये? काली ने अपनी स्वास कुछ छड़ के लिए रोकी उसने आकाश के उपर की ओर देखा और फिर अपना सिरह लाया एक बार फिर से सोचो दीदी हमने कुछ भी गलत नहीं किया है काली हो सकता है कि तुमने और गड़ेश ने निजी रूप से कुछ गलत ना किया हो लेकिन तुम्हारे लोगोंने गंभी रपराद किया है उन्होंने निर्दोशों की जाने लिए है मेरे लोग मेरे आदेश के अनुसार काम करते हैं दीदी यदि तुम उन लोगों को दोश देती हो तो मुझे भी निरपराद नहीं बता सकती एक बार फिर सोचो किसी भी हमले में कोई भी निर्दोश नहीं मारा गया है मुझे छमा करना काली लेकिन ये सत्य नहीं है तुम लोगोंने निहत्थों पर भी आकरमर किये हैं मैं बहुत लंबे समय से ये सोच रही हूँ मैं इस बात को मानती हूँ कि नागाओं के साथ पक्षपात पूर्ण वेभार हुआ है जिस प्रकार से मेलुहा एक नागा शिचु के साथ वेभार करता है वो अन्याय पूर्ण है लेकिन इसका ये अर्थ नहीं कि प्रतेक मेलुहा वासे जिसने तुम्हारे साथ कोई अन्याय नहीं किया वो भी तुम्हारा शत्रू है दीदी क्या आपका मानना है कि हम लोग उन पर केवल इसलिए हमला करेंगे क्योंकि वे एक ऐसी विवस्था की हिस्सा है जिसने हमें अपमानित और चोटिल किया है ये गलत है हमने किसी ऐसे वेक्ति पर हमला नहीं किया जिसने हमें सीधे तोर पर हान इनना पहुचाई हो नहीं तुमने किया है तुम लोगोंने मंदिरों पर आक्रमण किये है निर्दोशों की जाने ली है अवद्निये ब्रामण को भी तुम लोगोंने मारा है नहीं हमने प्रतेख हमले में मंदिर के ब्रामणों को छोड़कर सबको भागने का मौका दिया है सबको कोई निर्दोश नहीं मारा गया है कभी नहीं लेकिन तुमने मंदिर के ब्रामणों की हत्याई की हैं वे योद्या नहीं हैं वो निर्दोश हैं मैं असाहमत हूँ, क्यों? क्योंकि वे सीधे तोर पर हमें हानी पहुचाते हैं क्या? कैसे? मंदिर के ब्रामणों ने तुम लोगों के साथ क्या गलत किया है? मैं बताती हूँ शिव के जहाजों का काफिला वैशाली पर रुका हुआ था जो गंगा नदी पर बसा ब्रंगा राज का एक सुन्दर पड़ोसी नगर था। परशुराम से मिद्रता करके शिव को तीन सब्ता का समय बेच चुका था। वैशाली में एक विशाल काई विश्रो मंदिर था जो विख्यात मत से देवता को समर्पित था। पर शुराम ने नगाओं के बारे में जो कुछ भी कहा था उससे शिव बहुत परिशान था। वो किसी वासुदेव से बात करना चाहता था जो उस बहिश्क्रत ब्राहमर्ण च्छत्री वासुदेव से भिन हो। समय और स्थान ने उस जाती के विरुद उसके क्रोध को मलिन कर दिया था। नगर के पतन से वो मंदिर बहुत निकट था। वहां राजा सहीद विशाल जनसमूँ शिव के स्वागत के लिए खड़ा था। लेकिन शिव ने निवेदन किया कि वे उनसे बाद में मिलेंगे। वो सीधा मत से मंदिर की और बढ़ गया। वो मंदिर सब्तर मीटर से कुछ ही अधी कूचा था। जो वासुदेवों की रेडियो तरंगों को प्रसारीत करने के लिए परियाप्त होता है। वो मंदिर गंगा के तड़ पर निर्मित था। सामान तेया मंदिरों में बाहर की और मैदान हुआ करते थे जिसमें उध्यान और प्रांगल बनाये जा सके। ये मंदिर भिन था। बाहर का हिस्सा नहरों से भारा पूरा था। गंगा का पानी नहरों दौरा मुख्य मंदिर के चारों और प्रवाहित हो रहा था। वे नहरे अलोकिक तरह से निर्मिती जैसा शिव ने पहले कभी नहीं देखा था। वो प्राचीन भारत का एक मानचित्र प्रस्तुत कर रहा था जो उस समय का था जब समुद्र का इस्तर काफी नीचे हुआ करता था। चोर पर गर्बग्रय को देखा। वो बहुत बड़ा था। आज तक उसने जितने भी मंदिर देखे थे वो उन सब मंदिरों से बड़ा था। संभवतया अपने ईश्वर की अत्यधिक विशाल प्रतिमा को रखने के लिए ये आवश्यक था। एक उचे चबूतरे पर प्रभूमत से विराजमान थे। एक विशाल मत से जिरों ने श्री मनु और उनके अनुचरों को संगम तमिल से एक सुरक्षत इस्थान पर पहुचने में सायता की थी। वैदिक सब्यता के संस्थापक मनु ने अपने उत्तरादिकारियों को इस पश्ण निर्देश दिया था कि प्रभूमत से को सवय और प्रथम विश्णु के रूप में समान दिया जाएगा और उनकी पूजा की जाएगी। ने नहीं आया। क्या यहां कोई वासुदेव नहीं है। निश्टबदता चाही रही। क्या ये वासुदेव मंदिर नहीं है। क्या मैं गलत इस्थान पर आगया हूँ। शिव ने सिवाए मंदिर के प्रांगण में चलते हुए फवारे की धीमी खनेक्ती आवास के कुछ भी नहीं सुना लानत है शिव ने महसूस किया कि संभवतेया उसने गल्दी कर दी थी वो मंदिर संभवतेया वासुदेवों का इस्थल नहीं था उसकी सोच उस सुजाव की और गई जो सती ने उसे दी थी हो सकता है जो सती ने कहा था वो सही हो संभवतेया वासुदेवों मेरी सहायता करने का प्रतने कर रहे थे उन्होंने मेरी सहायता की भी यदि कार्थी को कुछ हुआ होता तो मैं पूरी तरह से धुस्त हो चुका होता एक शांत और स्पष्ट स्वर उसके सिर में गुंजा आपकी पत्नी बहुत बुधिमान है है महादेव किसी वेक्ति में ऐसी सुंदरता और बुधिमत्ता का होना दुरलब है शिव ने इधर उधर अपने चारोड देखा वहाँ कोई नहीं था वो सुर किसी अन्यमंदिर के वासुदेव का था उसने पहचान लिया था ये वो सुर था जिसने काशी के वासुदेव को नागा और शधी देने के लिए आदेश दिया था क्या आप अगवा हैं पंडी जी नहीं मित्र अगवा तो आप हैं मैं तो मातर आपका अन्याई हूं और मैं वासुदेव को अपने साथ लाता हूं आप कहा है उजैन में शान्ति बनी रही आपका नाम क्या है पंडी जी मेरा नाम गोपाल है मैं वासुदेवों का प्रमुक मार्ग दर्शक हूँ मैं उस प्रमुक कारे को करता हूँ जो प्रभुराम ने हमें करने के लिए कहा था आपके कर्म में आपको सहायता करना मुझे आपके सुझाव क्या वशकता है पंडित जी जैसी आपकी इच्छा है महान निलकंट आप क्या बात करना चाहते हैं सतीकाली गणेश और ब्रंगा काशी के सैनिक काशी की ओर चल पड़े थे उनके बीच में होने वाले जोर जोर के वारतालाप ने जंगल की शांति को भंग कर दिया था विशिद्म ने गणेश की ओर मुड़ा प्रभू क्या आपको जंगल कुछ अजीब सा शांत प्रतीत नहीं हो रहा है गणेश ने अपनी भौहें उपर उठाई क्योंकि सैनिक कुछ अधिक ही शोर कर रहे थे क्या तुम सोच रहे हो कि हमारे सैनिकों को और भी अधिक जोर से बात नहीं करनी चाहिए नहीं प्रभू हम लोग बहुत अधिक शोर कर रहे हैं वो तो मैं शेश जंगल के बारे में बात कर रहा हूं जो अत्यधिक शांत है गणेश ने अपना सिर जुकाया विशिद्म ने सही था किसी एक भी पक्षी और पशु का स्वर सुनाई नहीं पड़ रहा था उसने अपने चारो ओर देखा उसके बोध ने उसे जता दिया था कि कहीं कुछ गड़बड आवश्य था उसने जंगल में घूर कर देखा उसके बाद अपना सिर हिला कर उसने सामने देखा और अपने अशु पर उचल कर चड़ता हुआ उस दिशा में सरपड भागा कुछ ही दूरी पर एक विशाल का एक घायल पशुट जिसका घाव आंशिक रुप से भर चुका था धीरे से आगे बढ़ा एक तूटे हुए तीर की डंडी उसके कंधे में धासी हुई थी जिसके कारण वो बबबर शेर लंगडा कर चल रहा था दो शेरनिया शांती से उसके पीछे चल रही थी अध्याय अठारा बुराई की भूमिका ये देश बहुत भ्रामक है गोपाल ने नमरता से सोचा आप ऐसा क्यों कर रहे हैं मित्र नागा लोग इस पश्ट रूप से बुरे हैं है न लगबख सभी लोग इसे सुईकार करते हैं उसके बाद भी नागाउने न्याय की रक्षा के लिए एक ऐसे वेक्टी की सहायता की जिसे इसकी आवशक्ता थी बुराई से ऐसा आपेक्षित नहीं ये बहुत ही अच्छा बिंदू है हे महानीलकंट जो गलती मैंने पहले की है उसे देखते हुए मैं किसी पर भी आक्रमाण नहीं करूँगा जब तक मुझे पक्का विश्वास नहीं हो जाता ये एक अत्यन्त ही वो धिवानी भरन रने है तो क्या आप भी ऐसा सोचते हैं कि नागा लोग बुरे नहीं है इसका उत्तर मैं कैसे दे सकता हूं मित्र मेरे पास इस उत्तर को प्राफ्ट करने का विवेक नहीं है मैं निलकंठ नहीं हूं शिव मुस्कुराया किन्तो आपका अपना मद तो है क्या नहीं है शिव ने गोपाल के बोलने के प्रतिक्षा की जब वासुदेव पंडित ने कुछ हत्तर नहीं दिया तो फिर एक खिली हुई मुस्कान उसके मुख पर उबरी उसने इस चचा को समाप्त कर दिया उसके बाद एक परिशान करने वाले विचार ने उसे घेर लिया क्रिपिया ये ना कहें कि नागा लोग भी नीलकंठ की पौरानी कथा में विश्वास रखते हैं गोपाल कुछ छण के लिए चुप रहे गया शिव ने दुपार अपनी तेवरी जणा कर कहा पंडी जी क्रिपिया मुझे उत्तर दे क्या नागा लोग नीलकंठ की पौरानी कथा में विश्वास करते हैं जो मुझे पता है हे महान महादेव उनमें से अधिकतर नीलकंठ में विश्वास नहीं रखते लेकिन क्या आप सोचते हैं ये उन्हें बुरा बना देता है शिव ने सिरह लाया नहीं निसंदेह नहीं कुछ समय तक चुपी च्छाई रही शिव ने गहरी स्वास ली तो फिर उत्तर क्या है मैंने भारत के प्रतेक हिस्से में यात्रा की नागाओ के सिवा लगभक सभी समुदायों से मिला और यदि कोई भी बुरा नहीं है तो बुराई ने अपना सिर नहीं उठाया है संभव है कि मेरी आवशक्ता ही नहीं है क्या आप निश्चित तोर पर कह सकते हैं कि केवल मानव ही बुरे हो सकते हैं मित्र कुछ लोगों की बुराई में आ सकती हो सकती है संभव है कि उनमें बुराई का एक छोटा अंशी हो किन्तु एक बड़ी बुराई जिसका समधान केवल नील कंठ के पास है वो मानविय सत्ताख से परे औरों में भी हो सकती है शिव ने अपनी तेवरी चढ़ाई मैं समझा नहीं जब बुराई इतनी बड़ी है तो क्या वो कुछ ही लोगों में संकेंद्र करह सकती है शिव चुप्रहा प्रभु मनु ने कहा था कि लोग बुरे नहीं है सच्ची बुराई का अस्तित्व उनसे परे है वो लोगों को आकरशित करती है वो अपने शत्रों के मध्य में गड़बड़ी उत्पन करती है लेकिन बुराई स्वयम में इतनी बड़ी है कि इसे कुछ लोगों तक ही सीमित नहीं किया जा सकता है शिव ने तेहरी चणाई आपके कहने से कुछ ऐसी अनुभूती हो रही है कि बुराई एक शक्ती है जो अच्छाई के समकक्ष है और ये स्वयम ही कारे नहीं करती बलकि लोगों को अपना माध्यम बनाती है संभव है कि अच्छे लोग भी किसी उदेश्य के चलते बुराई की सेवा करते है यदि बुराई किसी उदेश्य को पूरा करती है तो उसे कैसे नश्ट किया जा सकता है बुराई एक उदेश्य की सेवा करती है ये बहुत ही मनुरंजक विचार है निलकंट कैसा उद्देश विद्वश का उद्देश ब्रह्मार्ण उसकी योजना क्यो बनाएगा चलिए इसे दूसरे प्रकार से दिखते हैं क्या आप मानते हैं कि ब्रह्मार्ण में कुछ भी अन्यमित नहीं है और प्रतेक वस्तु जो अस्तितु में है उसका कोई कारण है साथी प्रतेक वस्तु का एक उद्देश है हाँ यदि कोई वस्तु अन्यमित प्रतीत होती है तो इसका आर्थ है कि हमने अभी तक उसके उद्देश को आविशक्रत नहीं किया है तो इस प्रकार बुराई क्यों अस्तित में है उसे एक बार में सदैव के लिए क्यों नश्ट नहीं कर सकते जब वो नश्ट हुई प्रतीत होती है तब ही पुना प्रकट हो जाती है संभव है वो बहुत दिनों के बाद आए संभवतिया किसी दूसरे रूप में आए किन्तो बुराई पुना अवश्य प्रकट होती है और बार बार हमारे मध्य प्रकट होती रहती है क्यों गोपाल की शब्दों को पुरी तरह से समझते हुए श्रीव ने अपनी आखे संकुचित की क्योंकि बुराई भी किसी न किसी उदेश्य की सेवा करती है यही प्रभू मनु का भी मानना था और महादेव की विवस्था को इसके संतुलन हे तो कारे करना है उस उदेश्य के नियंतरण के लिए उचित समय पर उसी समीकरन से बुराई को बाहर निकालने के लिए समीकरन से बाहर निकालने के लिए? आश्रेचे के शिव ने पूछा हाँ यही प्रभू मनु ने कहा था उनके धर्मादेश में ये एक पंक्ती मात्र थी उन्होंने कहा था कि बुराई के बिनाशक को इसका अर्थ समझ में आएगा इसके संबंद में मेरी समझ या है कि बुराई को पूर्टहा नश्ट नहीं किया जा सकता और उसे पूर्टहा नश्ट करना भी नहीं चाहिए उचित समय में इसे समीकरण से बाहर निकाल देने की आवशक्ता है उस समय जब ये पूर्ण विध्वन सेतु खड़ी हो जाती है क्या आप ऐसा सोचते हैं कि वही बुराई किसी अने समय में किसी अच्छाई के उदेश्य को पूर्ण कर सकती है मैं यहां उत्तर पाने के लिए आया था मित्र किन्तो आप तो मुझे पर प्रश्णों की वौचहार कर रहे हैं गोपाल धीमे से हसा मुझे शमा करे मित्र हमारा कार आपको उन संकेतों के बारे में बताना है जो हम जानते हैं हम आपके निर्णे में हस्तक शेप नहीं कर सकते क्योंकि उसमें बुराई की जीत होने के संभाव ना है मैंने मनु के बारे में उन्हें ये कहते सुना है कि अच्छाई और बुराई एक ही सिक्के के दो पहलू है हाँ उन्होंने ऐसा अवश्य कहा था वे एक ही सिक्के के दो पहलू है उन्होंने इसके आगे इसकी व्याक्या नहीं की थी विचित्र इसका कोई अर्थ नहीं निकलता है गोपाल मुस्कुराया ये सुनने में विचित्र आवश्य लगता है कि तो मैं जानता हूँ कि जब विचित्र समय होगा आप इसका सही अर्थ निकाल लेंगे शिव कुछ समय के लिए चुप रहा उसने मंदिर के स्तंभों के बाहर देखा वैशाली के लोग कुछ दूर बने मंदिर के द्वार पर खड़े थे वे नीलकंट के दर्शन के लिए धैर सा प्रतीक्षा कर रहे थे शिव ने उन्हें घूर कर देखा और उसके बाद पुना प्रभुमत से की प्रतीमा को देखा गोपाल मेरे मित्र वो कौन सी बुराई थी जिसे प्रभुरुद्र ने समीकरण से बाहर निकाला था मैं जानता हूँ कि असुर बुरे नहीं थे उन्होंने किस बुराई को नश्ट किया था आप उत्तर जानते हैं नहीं मैं नहीं जानता हाँ आप जानते हैं इसके संबंद में सोचे प्रभु निलकंट प्रभु रुद्र की चिरस्थाई विरासत क्या है शिव मुस्कुराया उत्तर स्पष्ट था धनिवाद पंडित जी मैं सोचता हूँ कि आज के लिए आपने परियाप्त बाते कर ली है आपके पहले प्रश्ण पर क्या मैं अपनी राय दे सकता हूँ शिव चकित हो गया नागाओ के संबंद में हाँ निसंदे कृपा कर बताएं ये सपष्ट है कि आप ये महसूस करते हैं कि आपका ध्यान नागाओ के और जान बूच कर खीचा गया है शायद आप मानते हैं कि बुराई का मार्ग उनके मद्य से ही गुजरता है हाँ ये दो कारणों से हो सकता है जा तो वो मार्ग आपको बुराई तक ले जाएगा अत्वा बुराई ने उस मार्ग में अपना सबसे बड़ा प्रहार किया है शिव ने गहरी स्वास ली आपके कहने का अर्थ है कि नागा लोग वे हैं जो बुराई के हातों सबसे अधिक पीडित हुए है संभव है शिव इस्तंब से टिक गया उसने अपनी आखे बंद कर ली संभव है कि नागा लोगों का पक्ष भी सुना जाए संभव है कि अन्ये सभी लोगों ने उनसे अन्याय किया हो उन्हें एक ऐसा आफसर तो दिया जाना चाहिए किन्तो उन में से किसी एक को तो मुझे उत्तर देना होगा ब्रहस्पती की हत्या के लिए कोई एक तो आवश्य दंडी के प्रतिक्षा कर रहा है वोपाल जानता था शिव किसके बारे में सोच रहे थे वो चुप रहा अतितिकव के निजी कक्षु में उनके सामने सती खड़ी थी उसके साथ ही काली और गणेश खड़े थे विस्मित काशी नरेश नहीं जानते थे कि कैसी प्रतिक्रिया दी जाए उसी दिन प्राथा सती इच्छावर से 27 शेरों की खालों के साथ नर्भक्षी जुन्डे के विद्वन्ज का प्रमार लेकर वापस लोटी काशी के जो वीर सैनिक वहां मारे गए थे उनके लिए काशी विश्वनात मंदिर में विशेश पूजा की गई कावस को प्रोणनती देकर मुख्य दलपती बना दिया गया ब्रंगा के पल्टन के साहस की भी सराहना की गई काशी के ब्रंगा वालों को तीन महीनों के लिए कर्मे छूट परदान कर दी गई थी किन्तु ये विश्च समस्या अतितिक विकले जटिल थी सती की बगल में खड़े दो नागाओं पर वो किस प्रकार प्रतिक्रिया करे वो ये नहीं जानते थे नीलकंट की पत्नी के संबंधियों को काशी नगर से निश्काशित करने के उनकी हिम्मत नहीं थी दूसरी और वे उन्हें काशी में सारजनिक रूप से निवास करने के अनुमती भी नहीं दे सकते थे उसकी प्रजा इसे एक अपराद मानेगी नागाओं के बारे में गहरा अंद्विश्वास था देवी हम इसकी अनुमती आपको कैसे दे सकते हैं अथितिग्व ने साउधानी पुर्वक कहा काली अथितिग्व को घूर रही थी वो भी एक रानी थी किन्तु जो अपमान उसका किया जा रहा था उस पर वो बहुत अधिक नाराज थी उसने सती की बहां को छू कर कहा दीदी भूल जाओ इसे सती ने मातर अपना सिर हिलाया महराजा अथितिग्व भारत के अंदर काशी सहनशीलता का दीप्तिमान प्रकाश है ये सभी भारतियों को स्विकार करता है चाहे उसकी आस्ता कुछ भी हो या उसकी जीवन शैली कुछ भी हो कुछ अच्छे और वीर लोगों को इसलिए सुईकार ना करना क्योंकि वे नागा है ये उन तथ्यों के विरुद नहीं है ये नगर प्रताडितों और हाश्ये पर रहने वालों को आशा देता है आथितिग्व ने नीचे क्योर देखा किन्तु देवी मेरी प्रजा महराज क्या आप अपने लोगों के पक्षपात का साथ देंगे या फिर उन्हें एक अच्छे मार्ग पर चलने का नेतर थुपरदान करेंगे काशी नरेश अस्थिर लेकिन शान्त बैठा रहा कृपिया ये ना भूले महराज कि आज ये दिकाशी के सैनिक वापस आएं हैं और इच्छावडगाओं के लोग जीवित हैं तो वे एक काली गणेश और उसके सैनिकों की वीरता के कारण ही हम सभी लोग उन शेरों दोरा मार डाले गए होते उन्होंने हमारी रक्षा की है क्या वे इसके बदले में सम्मान के पातर नहीं है अतित्यग उने हिचकिचाते हुए सहमती में सिरह लाया उन्होंने अपनी नीजी कक्ष की खड़की से बाहर देखा पुर्वी महल का प्रतिवे में लिए दूर गंगा नदी उत्साहीन प्रवाहित हो रही थी वहाँ उसकी प्यारी बहन माया किसी बंदी के समान एक नेकरिष्ट जीवन जी रही थी वे अपने लोगों में नागाओं के प्रति भहे को हटाना चाहते थे आज जब उनके सामने निलकंट की पत्नी अपने परिवार के साथ खड़ी थी तो उनको साहस मिला क्योंकि निलकंट को चुनोती देने की हिम्मत कौन करेगा सभी लोग जानते थे कि शिवने कैसे अनुचित विधानों की एक समूग को समाप्त कर दिया था तो इस प्रकार नागाओं के लिए भी ऐसा ही क्यों नहीं हो सकता राजा सती की और मुडे आपका परिवार रह सकता है देवी मेरा विश्वास है कि प्रभु निलकंट के लिए नियत किये गए काशी महल के हिस्से में वे आराम पूरवक रह सकेंगे मेरा विश्वास है कि ऐसा ही होगा मुस्कुराती हुई सती ने उत्तर दिया बहुत बहुत धन्यवाद महराज शिव जहाज के अगरभाग पर खड़ा था परवतिश्वर साथ था मैंने अगरणी जलियान की गती को दोगुना कर दिया है प्रभू परवतिश्वर ने कहा शिव ने परवतिश्वर से आगरह किया कि उनके जलियानों के समूव को शीघर ही काशी पहुचा दिया जाए उसे अपने परिवार से अलग रहते दो वर्ष बीच चुके थे ये एक लंबा समय था और वो उनसे मिलने के लिए बेचैन हो रहा था धने वाद सेनपती शिव मुस्कुराया परवतिश्वर सम्मान में जुका और गंगा नदी को देखने के लिए पुना मुण गया शिव मुस्कुराते हुए बुला तो फिर आपका वैवाहिक जीवन कैसा है सेनपती परवतेश्वर ने एक चौड़ी मुस्कान के साथ शिव को देखा स्वर्ग परभू स्वर्ग पूर्टा स्वर्ग यद्यपी अत्यधिक प्रचंड स्वर्ग शिव मुस्कुराया सामान नियम लागू होता प्रतीत नहीं होता है है न परवतेश्वर ठाहा का मार कर हस पड़ा आनंद मैं प्रते दिन नियम परिवर्टित करती रहती है और मैं मात्र उसका अनुसरान करता हूँ शिव भी ठाहा का मार कर हस पड़ा और उसने अपने मित्र के कंधे पर थपकी दी उन्यमों का अनुसरान करो मित्र उन्यमों का अनुसरान करो वो आपसे प्रेम करती हैं आप उसके साथ बहुत सुखी रहेंगे परवतेश्वर ने हिर्दय से सहमत होते हुए सिर हिलाया आनंदमई ने मुझे बताया कि उसने एक तेज चलने वाली नौका को समराड दिलीब के पास भेजा है ताकि आपके विवाह संसकार समबंधी जानकारी उन्हें दी जा सके शिव ने कहा जी हाँ उसने भेजा था परवतेश्वर ने कहा महराज हमारे स्वागत के लिए काशी पदार रहे हैं उन्होंने वचन दिया है कि काशी में हमारे आगमन के दस दिनों के भीतर ही एक भावे समारोह का आयोजन करेंगे ये तो बहुत ही आनंद दायक होगा जी प्रभू नंदी ने पूछा नंदी और भगीरत शिव के कख्ष में थे जब हम काशी पहुचे तो राजकुमार भगीरत के निकट रहना क्यों प्रभू भगीरत ने पूछा शिव ने अपना हाथ उपर उठाया मेरा विश्वास करें भगीरत ने अपनी आँखे संकुचित की मेरे पिता काशी आ रहे है शिव ने सहमती में सिरे लाया मैं राजकुमार की परच्षाई बन कर रहूँगा प्रभू नंदी ने कहा जब तक मैं जीवित हूँ उन्हें कुछ नहीं होगा शिव ने उसकी ओर देखा तुम्हें भी कुछ नहीं होना चाहिए नंदी आप दोनों ही अपनी आखे खुली रखें और साधान रहें मेरे बेटे सती ने कार्तिक को अपनी बाहों में लेते हुए कहा कार्तिक मातर तीन वर्ष का था किन्तु सुम्रस के प्रभाव के कारण वो छे वर्ष का प्रतीत हो रहा था वो चिलाया मा सती ने उसे अपनी बाहों में लेकर चारो और घुमा दिया मुझे तुम्हारी बहुत याद आई मुझे भी याद आई कार्तिक ने बहुत ही नम्रता से कहा वो अब भी आपरसन था कि उसकी माँ उसे छोड़ कर चली गई थी मुझे शमा करना मुझे जाना ही पड़ा मेरे बच्चे किन्तु मुझे बहुत भी महात्पूर कारे करना था अगली बार मुझे भी अपने साथ ले चलना मैं प्रयतन करूंगी कार्तिक मुस्कुराया ऐसा लगा जैसे वो इस सुनकर मान गया था उसके बाद उसने अपनी लकड़ी की तलवार म्यान से बाहर निकाली मा इसे देखो सती ने तेवरी चढ़ा ली ये क्या है जिस दिन आप मुझे छोड़ कर गई थी उसी दिन से मैंने सीखना प्रारंब कर दिया था कि युद कैसे करें यदि मैं एक अच्छा सैनिक होता तो आप मुझे भी साथ ले कर जाती न सती के मुस्कान खिल गई और उसने कार्तिक को उठा कर अपनी गोद में बिठा लिया तुम तो जनमजात सैनिक हो बेटे कार्तिक मुस्कुराया और अपनी मा से लिपड़ गया तुम्हें याद है ना कि तुम कैसे एक भाई के लिए पूछा करते थे कार्तिक कार्तिक ने जोर-जोर से सिरहिला कर कहा हाँ हाँ तो ऐसा है कि मुझे तुम्हारे लिए एक बहुत ही अद्बुत सा भाई मिल गया है एक बड़ा भाई जो सदैव तुम्हारा ध्यान रखेगा कार्तिक ने तेवरी चढ़ाली और दुआर की ओर देखा उसने एक दैत्याकार व्यक्ति को कक्ष में प्रवेश करते देखा उसने एक साधारन धोती धारन की हुई थी और अंगवस्तरम उसके कंधे पर धीला लटका हुआ था उसका विशाल का ये उदर प्रतेख श्वास के साथ धिरक रहा था किन्तो उसके मुख ने कार्तिक को विस्मित कर दिया मानो श्रीर पर एक हाथी का सिर रखा हुआ था गडेश खुल के मुस्कुराया उसका हरदय अनिश्चितता से धड़क रहा था कि कार्तिक उसे सुईकार करेगा या नहीं कैसे हो कार्तिक? कार्तिक सामानतया निडर कार्तिक अपनी मा के पीछे चुप गया कार्तिक सती उसके बड़े भाई के और संकेत करते हुए मुस्कुराई तुम अपने दादा को नमस्ते क्यों नहीं कहते? वो बालक लगातार गडेश को गुरता जा रहा था क्या तुम मनुश्य हो? हा मैं तुम्हारा भाई हूँ गडेश मुस्कुराया कार्तिक ने कुछ नहीं कहा किन्तो सती ने गडेश को बहुत अच्छी सीख दे रखी थी नागा ने अपना हाथ बाहर निकालकर कार्तिक का सबसे पसंदीदा फल रसीला आम उसे दिखाया बालक तकाल ही प्रसंद हो गया और उस बे मौसम आम को देखकर चकित भी हुआ वो थोड़ा आगे बढ़ा क्या तुम्हें ये चाहिए कार्तिक? गड़ेश ने पूछा कार्तिक ने अपनी लखड़ी की तलवार निकाल कर त्याहरी चड़ाई तुम इसी देने के लिए मुझसे युद्ध तो नहीं करोगे न? गड़ेश हस पड़ा नहीं नहीं कदा पी नहीं किंदू इसके बदले में तुम्हें मुझे गले लगाना होगा कार्तिक हिचका और उसने सती की ओर देखा सती ने सिर हिलाया और मुस्कुराई तुम इस पर विश्वास कर सकते हो कार्तिक धीरे से आगे बढ़ा और उसने आम च्छीन लिया गडेश ने अपने भाई को अपनी च्छाती से लगा लिया जो ततकाल ही अपने पसंदीदा फल को चूसने में व्यस्त हो गया उसने गडेश की ओर देखा और मुस्कुराया वो उसाम को खाते होए फुस फुसाया वाह धन्यवा दादा गडेश पुना मुस्कुराया और उसने कार्टिक के सिर को धीमे से थपकी दी अग्रणी जहाज दशाव शमेग घाट पर रुका जब जहाज से उतरने के लिए संक्री सीडियां लाई जा रही थी तो शिव की उतेजी तांखे सत्ती को खोज रही थी वो अपने परिवार के साथ समराण दिलीब और राजा अतितिग्व को राजिसी वेदिका पर देख सकता था काशी की नागरिकों के जुन्ड के जुन्ड घाट पर एकत्र होते जा रहे थे किन्तु वो कहा है मैं उन्हें ढून कर लाता हूं प्रभू भगीरत ने जहाद से उतरते ही कहा उसके पीछे ही नंदी था और भगीरत जी हाँ प्रभू भगीरत ने रुकते हुए कहा जब सब समाप्थ हो जाए तो कृपया पूरवक को राजा के महल में ले जाए महल के मेरे पारिवारिक छेतर में उनके आराम की विवस्था करें जी हाँ प्रभू भगीरत ने कहा और अपने पिता दिलीप और स्वधीप के समराट को अंदेखा करता हुआ वहां से निकल गया किन्तु नंदी समराट में परिवर्तन को देखकर आशेरे चकीत था दिलीप कम से कम दस वर्ष युवा दिख रहे थे और उनका मुख अच्छे स्वास्त के कारण दीप्तमान हो रहा था भगीरत के और दौल कर चलने के पहले नंदी ने अपनी तेवरी चड़ाई शिव जहाज की सीड़ियों से उतरने लगा दिलीप ने शिव के और मुढ़ने से पहले अपने पुत्र को जाते हुए देखा और अपना सिर हिलाया उसने नीचे जुक कर शिव के चरण सपरश किये आपका राजवन शिनिरंतर यश प्राप्त करे महराज शिव ने सिर जुका कर दिलीप को नमस्ते किया इस बीच वीरभदर कृतिका से मिला उसे अपनी बाहों में भर लिया अत्यदिक आनंदित हुई कृतिका शर्मा गई उसने अपने पती की बाहों से छूटने का सफल प्रयास किया ये कहते हुए कि वे इस प्रकार का प्रेम प्रदर्शन ना करे अत्य थिग्व भी आगे बढ़े और उन्होंने शिव का आशिर्वात प्राप्त किया आप चारिकताओं को पूर्ण कर निलकंठ अपने परिवार के खोज में घुमे मेरा परिवार कहा है महराज बाबा शिव एक चोड़ी मुस्कान के साथ मुणा कार्टिक दोरता हुआ उसकी ओर आ रहा था उसने अपने पुत्र को अपनी बाहों में उठाते हुए कहा पवित्र जील की सौगंध आप तो बहुत बड़े हो गए हो कार्टिक मुझे आपकी बहुत याद आई अपने पिता से कसकर लिपड़ते हुए कार्टिक ने कहा मुझे भी तुम्हारी बहुत याद आई शिव ने कहा अपने पुत्र को देखने का आनंद उस समय आश्चर में बदल गया जब उसे मुँ में पानी ला देने वाले पके आम की सुगन धाई इस मौसम में आपको आम किस ने दिये ठीक उसी समय सती शिव के सामने प्रकट हुई मुस्कुराते हुए शिव ने अपने दाहिने हाथ में कार्टिक को थामा और बाएं हाथ से सती को अपने घेरे में ले लिया अत्यधिक निकट पूरी तरह से अंजान बनते हुए कि सहस्तरों लोग उन्हें घूर रहे थे मुझे तुम दोनों की बहुत याद आई और हमें आपकी भी बहुत याद आई सती ने अपना सिर पीछे कर अपने पती को देखते हुए कहा शिव ने उसे फिर अपने निकट खीच लिया उसकी आखे बंद थी वो अपने परिवार के इस परश का सुख ले रहा था और उसकी पत्नी और बेटा उसके कंधे पर अपने सिर रखे हुए थे चलो घर चलते हैं काशी के पवितर मार्ग से शिव की सवारी धीमे धीमे चल रही थी आयोध्या के समराट और काशी के राजा की सवारिया उनके पीछे थी जबकि वो दल जिसने शिव के साथ यात्रा की थी वो उन सब के पीछे चल रहा था धाई वर्षों के बाद अपने प्रभू की जलक पानी के लिए काशी के नागरी गलियों में पंक्ति बद्ध थे रत पर सवार शिव लोगों का अभिवादन कर रहा था सती उनके बगल में थी और कार्ती गोद में था शिव और सती दोनों ने एक ही साथ कहा मुझे कुछ कहना है शिव हसने लगा तुम पहले बताओ नहीं नहीं आप पहले सती ने कहा मैं आगरह करता हूँ कि तुम पहले बताओ सती ने थूक निकला आपने नागाओ के संबध में क्या जानकारी प्राप्त के शिव वासनों में देखा जाए तो बहुत ही आश्चरेजनक जानकारिया संभव है मैंने उनके बारे में गलत अन्मान लगाया था हमें उनके बारे में और अधिक जानकारी प्राप्त करने के आवशकता है संभव है कि वे सभी बुरे ना हो अनिसमुदायों के समान ही संभव है कि उन में कुछ गलत तत्व सम्मिलित हो सती ने गहरी स्वास छोड़ी एक सर्प के समान जो तनाव उसके भीतर कुंडली मार कर बैठा था उससे थोड़ी राहत मिली क्या हुआ? अपनी पतनी को घूर कर देखते हुए शिव ने पूछा हम मैंने भी हाल ही में कुछ जाना है ऐसा कुछ जो बहुत ही आश्चेरे जनक है ऐसा कुछ जो मुझसे अब तक छुपाया गया था ये नागाओं के संबंद में है क्या? मुझे पता चला कि सदी को इतना घवराते देखकर शिव चक्कित हुआ क्या बात है प्रिय? मुझे पता चला है कि मैं उनसे संबंदेत हूँ क्या? हाँ ये कैसे हो सकता है? तुम्हारे पिता नागाओं से घ्रणा करते हैं ये घ्रणा से अधिक अपराद बोध हो सकता है अपराद बोध मेरा जन्व अकेले नहीं हुआ था शिव ने तेवरी चड़ा ली मेरे साथ मेरी जुड़वा बहन का भी जन्व हुआ था मेरी एक बहन है शिव स्तब्ध था कहा है वो किसने उसका अपराण किया ये मेलूहा में कैसे हुआ उसका अपराण नहीं हुआ था सती फुस फुसाई उसे त्याग दिया गया था त्याग दिया गया था शिव ने अपनी पत्नी को देखा उसे प्रतिक्रिया देने के शब्द नहीं मिल पा रहे थे शिव ने सती का हाथ थाम लिया तुमने उसे कहा ढूंडा क्या वो ठीक है सती ने शिव के और देखा उसकी आखें नम थी मैंने उसे नहीं ढूंडा बलकि उसने मुझे ढूंडा उसने मेरी जान बचाई शिव मुस्कुराया नागाओ की एक और वीर और देयलुता के बारे में सुनकर वो आश्चरे चेकित नहीं हुआ उसका नाम क्या है काली, रानी काली रानी? हाँ वो नागाओ की रानी है शिव की आँखे आश्चरे से फटी की फटी रहे गई हो सकता है, वो काली ही हो जो ब्रहस्पती के हत्यारे को ढूंने में उसकी साहयता कर सकती है संभावे इसी कारण भागे ने इन दोनों को मिलाने के शड़ियंत रचा होगा वो कहा है? यही काशी में हमारे महल के बाहर आप से मिलने के प्रतिक्षा कर रही है आपके सुईकार करने के प्रतिक्षा कर रही है शिव मुस्कुराया उसने सिर हिलाया और सती को अपने निकट खीच लिया वो तुम्हारा परिवार है इसी कारण वो मेरा भी परिवार है मेरे स्विकार करने का प्रशन ही कहा उड़ता है शिव के कंधे पर अपने सिर को विश्राम देते हुए सती धीमे से मुस्कुराई किन्तु वो एक मातर नागा नहीं है जो आपकी स्विकृति के लिए प्रतिक शारत है शिव ने तेवरी चड़ा ली एक अन्य इससे भी दर्दनाक रह से मुझसे छुपा कर रखा गया था सती ने कहा क्या नब्वे वर्श पहले मुझे बताया गया था कि मेरा प्रथम शिशु मृत पैदा हुआ था किसी बुथ सा शिव ने सिर हिलाया वो अच्छी तरह समझ रहा था कि सती का संकित किस ओड़ था अता हुसने अपनी पत्नी का हाथ कसकर पकड़ लिया वो एक जूट था सती सुबकते हुए बोली वो वो जीवित है अभी भी जीवित है शिव का मुझ हैरानी से खुला रह गया तुम्हारे कहने का आर्थ है मेरा दूसरा पुत्र भी है सती ने शिव की ओड़ देखा उसकी आँखें मुस्कुरा रही थी पवित्र जील के नाम पर मेरा दूसरा पुत्र भी है सती ने सहमती में सिर हिलाया वो शिव के आनंद को देखकर प्रसंद थी भद्र तेजी से चलाओ, मेरा पुत्र मेरी प्रतिक्षा कर रहा है अध्याय उन्निस नील कंठ का क्रोध शिव की सवारी अथिथिग्व के महल के द्वार पर तेजी से मुड़ी जैसे ही सवारी केंद्री उद्यान का चक्कर काट कर द्वार के निकट रूकी तो शिव ने ततपर कार्टी को अपनी बाहों में उठा लिया और द्वार के निकट पहुँच गया यहां उसने कार्टी को नीचे उतारा, उसका हाथ पकड़ा और तेजी से अंदर की और जाने लगा सती उसके पीछे थी जैसे ही उसने काली को देखा तो वो मार्ग में ही रुग गया स्वागत के लिए काली पूजा की थाल पकड़े सामने खड़ी थी अरी ये क्या शिव के सामने सती का प्रतिरूप खड़ी थी उसके आखे, मुख, उसका आकार सब कुछ सती के समान ही था मातर उसके शरीर का रंग काला था जबकि सती का गे हुआ सती अपने बालों को अच्छी तरह से जूड़े में बांध लिया करती थी जबकि उसे भिन काली के बाल खुले हुए थे वो इस्तरी राजिस्ती वस्त्र और आभूशड पहने हुए थी एक दूधिया शुएत एवं लाल रंग का अंगवस्त्रम उसके पूरे बदन को ढखे हुए था उसके बाद उसने उसके कंधे पर दो अतरिक्त हाथ देखे घबराए हुई काली शिव को अनिश्चित होकर घूर रही थी उसे तब आश्र हुआ जब शिव आगे बढ़ा और उसे नम्रता से इस प्रकार गले लगा लिया कि पूजा की थाली को कुछ नहो तुमसे मिलकर अत्यधिक पर सनता हुई शिव ने चौड़ी मुस्कान के साथ कहा काली हलके से मुस्कुराई वो शिव के इस गर्मजोशी भरी मुद्रा से स्तब्द थी और उसे बोलने के लिए शब्द नहीं सूज रहे थे शिव ने पूजा की थाली के और संकेत करते हुए कहा स्वागत है तो ये थाली तुमें शायद मेरे मुख के चारो और छे या साथ बार गुमानी होगी काली हंस पड़ी मुझे शमा करें बस मैं थोड़ी घबराई हुई थी घबराने की कोई बात नहीं है शिव ने अपने दात निपोरते हुए कहा बस थाली को चारो और घुमाओ फूल को मेरे उपर फेको और एक बात का ध्यान रखो कि दीपक नीचे नहीं गिरे आग की जलन बहुत पीड़ा देती है काली और खिलखिला कर हस पड़ी और उसने शिव के ललाट पर लाल तीलाक लगाते हुए और अब शिव ने कहा मेरा दूसरा पुत्र कहा है काली एक और हो गई शिव ने गड़ेश को दूर आतितिकों के मुख्य महल की और जाने वाली उपर की सीड़ी पर खड़े देखा वो मेरे दादा है कार्थिक ने प्रसन होकर पिता की और देखते हुए कहा शिव कार्थि को देखकर मुस्कुराया चलो चल कर मिलते हैं गड़ेश लाल धोती और शुएत अंगवस्तरम पहने हुए महल में अपनी मा के कक्षी के दुआर के पास लगभग पहरेदार की भाती खड़ा था जैसे ही शिव उसके पास पहुचा तो गड़ेश अपने पिता के चरण उसपरष करने के लिए जुका शिव ने गड़ेश के सिर को धीमे से चुआ और उसके कंधों को पकड़ कर अपनी और खींचते हुए आशिरवाद दिया आईश्मान भव मेरे जैसे ही उसने बादाम के आकार वाली उसकी आखों को देखा तो वो चुप हो गया उसके हाँ गड़ेश के कंधे पर जम गए और आखे संकुचित थी गड़ेश ने अपने भाग एको कोसा और अपनी आखे बंद कर ली वो जानता था कि उसे पहचान लिया गया था शिव के आखे गड़ेश के मुख पर गड़ी हुई थी सती आश्चेर करते हुए फुसपुसाई क्या बात है शिव शिव ने सती को अंसुना कर दिया और गड़ेश को लगातार दबे हुए करोध के साथ घूरता रहा उसने अपनी थैली में हाट डाला मेरे पास कुछ है जो तुम्हारा है गड़ेश शांत बना रहा शिव को एक तक देखते हुए उसकी आँखे विशात पूर्ण थी उसे वो देखने के आवशकता नहीं थी जो शिव अपनी थैली से निकाल रहा था मुझानता था कि ये उसका वही बाजू बन था जो तूट गया था और मंदार परवत पर कहीं खो गया था उसके किनारे घीसे हुए थे और अगनी की लपटों ने उसे जुलसा दिया था उस पर कड़ाई किया हुआ ओम का प्रतीक अभी भी जियों का तेओ था किन्तु वो सामान ने ओम का प्रतीक नहीं था प्राचीन पवितर शब्द के प्रतीक की रशना सर्पों से की गई थी वो सर्प वाला उम था गड़ेश ने शान्ती पूर्वा को बाजुबंद शिव के हाथ से ले लिया सती ने अविश्वास पूर्ण आखों से शिव के और देखा शिव ये क्या हो रहा है शिव के आँखों से भैंकर क्रोध फूट रहा था शिव अपने पती के कंधे को चिंते थोकर स्परश करते हुए सती ने कहा शिव ने सती के हाथ को जटक दिया तुम्हारे पुत्र ने मेरे भाई की हत्या की है शिव गरजा सती इस्तब्द थी उसे विश्वास नहीं हो रहा था शिव ने दुबारा कहा इस बार उसका स्वर कड़ा और भैंकर था तुम्हारे पुत्र ने ब्रहस्पती की हत्या की है काली उचल कर सामने आई किन्तु वो तो गणेश के संकेत की कारण नागाओं की रानी चुप हो गई नागा एक टक शिव की और देख रहा था वो कोई स्पष्टी करण नहीं दे रहा था वो निलकंठ के निरने की प्रतिक्षा कर रहा था अपने दंड की शिव गणेश के बहुत निकट आया अत्यधिक निकट उसकी क्रोध से गर्म स्वास गड़ेश को जुलसा गई तुम मेरी पतनी के पुत्र हो ये एक मातर कारण है जोकि मैं तुम्हें प्रान दंड नहीं दे रहा गड़ेश ने अपनी दृष्टी नीचे कर ली उसके हाथ याचना में जुड़े हुए थे वो कुछ भी बोलने को तयार नहीं था मेरे घर से बाहर निकल जाओ शिव ने गर्जना की इस भूमी से बाहर निकल जाओ मुझे अपना मुख फिर कभी नहीं दिखाना अगली बार मैं इतना छमाशील नहीं रहूँगा किन्तु शिव वो मेरा पुत्र है सती ने जाचन की उसने ब्रहासपती की हत्या की है शिव उसने ब्रहासपती की हत्या की है ये स्वर निर्णायक एवं पूर्ण ब्रमान को सुनाई देने वाला था सती ने भावशू ने दृष्टी से देखा उसके गाल पर आसू जर जर बहते जा रहे थे शिव वो मेरा पुत्र है, मैं उसके बिना नहीं रह सकती, तो फिर मेरे बिना रहो सती भोचक्की रह गई, शिव ऐसा ना करे, आप मुझसे ऐसे चैन के बारे में कैसे कह सकते हैं गणेश ने अंतता चुप्पी तोड़ी, पिता जी मैं शिव ने बीच में ही गुसे में उसे टोक दिया, मैं तुम्हारा पिता नहीं हूँ गणेश ने सम्मान में अपना सिर जुकाया, उसने एक गहरी स्वास लिय और पुना कहा हे महान महादेव, आप अपनी निस्पक्षता के लिए जाने जाते हैं, आप न्याय के लिए पहचाने जाते हैं, अपराद मेरा है मेरे पाप के लिए मेरी माता को दंडेना दे, गणेश ने एक चाकू निकाल लिया, ये वही चाकू था जो सती ने आयोध्या में उस पर फेका था, मेरा जीवन समाप्त कर दे, किन्तो मेरी माता को ऐसा शाप ना दे, जो मृतियों से भी अधिक दर्दनाक है, वो आपके मे उसने चैन कर लिया है, उसने कार्ति को अपनी गोद में उठा लिया, शिव, सती ने अनुनाई किया, कृपा कर मत जाएं, कृपा करें, शिवने सती की और देखा, उसके आखे नम थे, किन्तो उसका स्वर निष्ठुर था, मैं इसे स्विकार नहीं कर सकता सती, ब्रहस्पत ने कहा, आतितिक्व के महल में काली और गणेश सती के कक्ष में बैठे हुए थे, लंबे समय बाद मिले अपने पुत्र के मुहों और पती के प्रती भक्ती के मद्य सती फंस गई थी, वो शिव को मनाने ब्रंगाओ के भवन में गई, जहां शिव ने आस्थाई निवास बन जा सकता है, मैं ऐसा होते निकट भविश्य में नहीं देख पा रहा हूँ, लेकिन कम से कम अपनी मा को तो बता सकते हो, वचन का सम्मान मा के समक्ष भी किया जाना चाहिए, दीदी पीडा में है, मैंने सोचा था कि तुम उनके लिए किसी भी सीमा तक जा सकते हो, कुछ भी दस दिनों में, जब मेलुहा के सेनपती और चंदरवंशी राजकुमारी के विवाह का उत्सफ समाप्त हो जाता है, उसके बाद पिता जी घर वापस लोट सकते हैं, तुम्हारी मा इसके अनुमती नहीं देगी, इससे कोई अंतर नहीं पड़ता, मैं चला जाओंगा, मैं माता-पिता के वियोग का कारण नहीं बनूँगा, महराज, मेलुहा के प्रधान मंतरी कनकला ने कहा, बिना अपचारी का मंतरण के स्वधीप के लिए आपका जाना उचित नहीं है, ये नयाचार के विरुद्ध है, क्या बकवास है, दक्ष ने कहा, मैं भारत का समराठ हू कनकला एक निश्ठावान प्रधार मंतरी थी, किन्तु वो अपने समराठ को ऐसा कोई काम करते नहीं देखना चाहती थी, जिससे समस्त सामराज को लज्जित होना पड़े, किन्तु आयोध्य समझोतों की शर्त के अनुसार स्वधीप हमारी जागीर नहीं है, अपनी भूमी कनकला ने अपनी तेउरी चड़ा ली, महराज, आपके मातर एक पुत्री है? हाँ, हाँ, मुझे पता है, दक्ष ने अपना हाथ आहिंकार से लहरा कर कहा, देखे, मैं तीन सप्ता में प्रस्थान कर रहा हूँ, आप एक संदेश्वाहा को स्वधीप अनुमती हे तुम भीने में आयोध्या पहुचेगा, तब तक आप स्वयम काशी पहुच जाएंगे, दक्ष मुस्कुराया, हाँ, आवश्य में पहुच जाओंगा, जाएं और जाकर मेरे प्रस्थान के रवस्था करें, कनकला ने लंबी सांस चोड़ी, सिर जुका कर सम्मान किया, और कक्ष नहीं जा सकता था, वो इश्वर का अनादर होता, जबकि सभी प्रकार के आनंदोत्सों को कुछ समय के लिए टाल दिया गया था, किन्तु प्रात्मिक देता हूं, अगनिवाय और प्रिक्थवी वरोन, सूरे और सोन की पूजा को तैकारे करम के अनुसार ही किया जा रहा थ असी घाट से थोड़ा दक्षिर की और परीतर मार्क पर स्थापित सूरी मंदिर में देलता सूरी की पूजा का आरोजन किया रहा था, मंदिर के रास्ते में एक विशालका ए वेदिकार के निरमाण किया जा रहा था, शिव और सती अपने विशे शिरासन पर बैठे होए थ शिव के करोध से अब तक अन्भीग काशी के नागरिक अंदर ही अंदर परेशान थे किन्तु कार्टिक से अधिक नहीं। वो अपने माता पिता से पुनहा एक साथ हो जाने के लिए लगतार अनुने विनय कर रहा था। ये जानते हुए कि जब वो शिव और सती को एक साथ देखी गा तो वो इस बात पर अधिक बल देगा। इसलिए शिव ने कर्टिका से कार्टिक को निकट के संकट मोचन मंदिर के उद्ध्यान में ले जाने के लिए कहा था। शिव के साथ ही उस वेदिका पर काली भगीरत, दिलीप, अथितिग्व और आयूर्वती के लिए सिंगासन लगे हुए थे। परवतीश्वर और आनंदमई मंदिर की वेदिका पर थे, जहां सूरी पंडित उन्हें सूरी दिवता के आशिरवात से अपने प्रेम को प्रतिश्चत करने में सहायता प्रदान कर रहा था। उसने कार्ति को कृतिका के साथ पांच अंग्रक्षकों की निगरानी में छोड़ दिया था। कि उसका शेष जीवन अभी अपनी माता के लिए तरस्ते हुए ही बीतेगा क्योंकि उसने अपनी माता की ममता का अनुभाव कर लिया था। जब उसने उद्यान से कार्तिक का हुरदंग भरा कुला हाल सुना तो वो मुस्कुराया। आत्मा की वो उन्मुक्त थासी जो अपनी मा की ममता से पालित पोशित हो। गड़ेश ने एक लंबी स्वास भरी वो जानता था कि ऐसी उन्मुक्त थासी उसके जीवन में कभी नहीं आने वाली। उसने अपनी तलवार निकाल ली एक सपाट पत्तर खीचा और वो किया जो कोई छट्री अपने खाली समय में करता है अर्थात तलवार की धार को तेज करना। अपने विचारों में गड़ेश इतना डूबा हुआ था कि उसे बहुत देर में इसका भान हुआ। उद्यान में कुछ विचिक्त्र हो रहा था उसने अपनी स्वास रोके और सुना और उसके बाद उसे बोध हुआ। कार्तिक कृतिका और उसके साथियों की हसी को क्या हो गया था। गड़ेश तेजी से उट खड़ा हुआ। उसने अपनी तलवार म्यान में रखी और उद्यान के और तेजी से बढ़ चला। तब उसने सुना। एक धीमी गुर्रहट और उसके बाद एक कान फोडू गर्जना। जान लेवा आक्रमार निकट था। शीर। गड़ेश ने अपनी तलवार निकाली और दोड़ना प्रारम कर दिया। एक आदमी लड़ खडाता हुआ उसकी ओर आ रहा था। वो काशी का एक सैनिक था जिसकी बहाँ पर चीरा लग गया था। वो इस पश्टूप से पंजो का निशान था। कितने हैं। गड़ेश इतनी जोर से बोला कि उस काशी के सैनिक को दूर से भी सुनाई पढ़ सकता था। किन्तु काशी के उस सैनिक ने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी। वो इस तब्द सा लड़ खडाता हुआ अगे बढ़ता जा रहा था। गड़ेश छण भर में ही उसके पास पहुँच गया। उसने जोर से जंजगोरा और दुबारा पूछा कितने हैं। तीन सैनिक ने कहा महादेव को बुला लाओ। सैनिक अभी बिस तब्द दिख रहा था। गड़ेश ने उसे जोर से दुबारा हिलाया महादेव को बुलाओ अभी इसी समय। वो सैनिक अथर का सहारा लिया बिना कोई ध्वनी किये बाड़े के उपर से उस उद्यान में पहुच गया। वो दूसरे दिखा में पहुचा जहां एक शीरनी निकट में ही एक सैनिक के तूटे हुए गाल को अपने जबडों के मद्ध दबाकर उसका दम निकालने का प्रयातने कर र हुए थे। उनकी इस सिद्य को देखते हुए कहा जा सकता था कि पहले दो सनिक थे जो काल का ग्रास्त बने। गणेश उशलकर करतिका के दिशा में हो गया। वे लोग एक और से एक शेरनी और बबबर शेर द्वारा घेरे जा चुके थे। भूमी देवी क्रपा करें ये विच्छावर से ही हमारा पीछा करते आएं हैं। दूसरी और से उस शेरनी ने उनका रास्ता रोक रखा था जिसे गणेश के प्रहार ने घायल कर दिया था और जिससे कंदे से तेजी से रखत प्रभा हो रहा था। कार्तिक ने अपनी लकड़ी की तलवार बाहर निकाल र कहा। गड़ेश जानता था कि क्रितिका एक प्रशिक्षित योद्धा नहीं है। उसके मातरत्व का बोध उसे कार्तिक की सुरक्षा करने के लिए प्रेरित करेगा। किन्दु संभवतया वो किसी भी शेर को मार सकने में समर्थ नहीं हो पाएंगी। दूसरी और खड़ा स पुए शेर उनें के और से घेर रहा था और दोनों शेरनीया दोनों और से घेरर ही थे। गड़ेश जानता था कि बस कुछी समय की समय की बात थी। वे उन पर हमला करने की तैयारी कर रहे थे। पीछे हट जाएं। गड़े बर्गरत के पेड़के मु्खे तने में खोसा बना हुआ था गणेश ने कार्थी को समें डाल कर उन शेरों से उसे बचाने की युजना बना ली थी हम अधिक देर तक जीवित नहीं रह सकेंगे कृतिका ने कहा मैं उन्हें भढ़काने का प्रयास करती हूँ आप कार्थी को लेकर भाग जाए गणेश कृतिका के और नहीं मुड़ा बल्कि वो बबबर शेर को लगातार घूर रहा था किन्तु वीर्भदर की पतनी के लिए उसका समान और बढ़ गया था वे उसके छोटे भाई के लिए जान देने के लिए तयार थी ये संभव नहीं है गणेश ने कहा कार्थी को लेकर मैं अतनी तेज नहीं दोर सकता कि इनसे बचकल निकल जाओ कुछ ही देर बाद कार्थी को बरगत के तने में बने खोह में डाल दिया गया था और पेडो की जडो से उसे इस प्रकार घेर दिया गया था कि वो किसी भी प्रकार से आकरमन करने के उदेश से बाहर की ओर ना निकल पाए वो सुरुक्षित था कम से कम तब तक जब तक वहां गणेश खड़ा था उन बिल्लियों ने आकरमन कर दिया गणेश उस लंगडाती शेरनी को आगे बढ़ता देखकर आश्यर चकित था कृतिका उस ओर से मैदान संभाले हुए थी नीचे की ओर जुक कर रही है गणेश चिल लाया वो कृतिका की सहायता करने के लिए वहां से हट नहीं सकता था क्योंकि बबबर शेर इस मद्य खुली जगह देकर कार्तिक पर हमला कर सकता था कृतिका जी जुकी रहे वो घायल है वो हावा में उचा नहीं उचा सकती कृतिका ने अपनी तलवार नीचे कर रखी थी और उस घायल शेरनी को अपने तका जाने के प्रतिक्षा कर रही थी किन्तों उसे तब आश्यर हुआ जब शेरनी अचानक ही दिशा बदलते हुए बाई और घुम गई जैसे ही कृतिका उसके पीछे आकरमल करने के लिए दोड़ना ही वाले थी कि उसने रक्त जमा देने वाली चीक सुनी दूसरी और वाली शेरनी ने इस भटकाओ का लाब उठाया और काशी के सैनिक के निकट पहुँच गई थी वो पीड़ा से चिला रहा था क्योंकि उस शेरनी ने उसके शरीर को पीछे की और धखका दे दिया था और उसके शरीर पर अपने पंजों से काट कर घाव बना दिया था वो सैनिक चिलाता हुआ अपनी तल्वार के दूरबल प्रहारों से उस शेरनी को दूर करने के प्रयास में प्रहार करता जा रहा था वो लगातार ही उसे काटती जा रही थी और अंतता शेरनी ने उस सैनी का गला दबा दिया कुछी छण के बाद वो मर चुका था बबर शेर गड़ेश के सामने स्थिर बना हुआ उसके भागने के मारगों को रोके हुए था उस दूसरी शेरनी ने म्रत सैनी के शरीर को वहीं छोड़ दिया और पुना अपनी पुरानी स्थिती में आ चुकी थी गड़ेश ने धीमे से स्वास ली वो उन पशों के जुंड के शिकार करने की बुद्धिमत्ता की प्रिशंसा किये भी नहीं रह सका जुककर रहे गड़ेश ने कृतिका से कहा मैं इस बबबर शेर और शेरनी को इस और से रोकूंगा आपको मातर उस घायल शेरनी पर ध्यान के इंद्रित करना है मैं इन तीनों को एक साथ नहीं देख सकता ये पशों जुंड में शिकार करते हैं जो भी छण भर के लिए इन से ध्यान हटाएगा वो मारा जाएगा कृतिका ने सिर हिलाया और उस घायल शेरनी को देखने लगी जो मंथर गती से उसके और बढ़ने लगी थी अपनी चोट के कारण उसका बहुत रक्त बह चुका था वो अपनी चाल में धीमी पड़ गई थी अचानक ही उसने कृतिका पर आक्रमन कर दिया निकट आशेरनी ने हवा में चलांग लगई उतनी ही उची चलांग जितना कि उसका घायल कंधा अनुमती देता था वो चलांग दुर्बल थी कृतिका नीचे जुग गई और उसने परी तलवार उची कर ले शेरनी गिरते हुए उसकी तलवार का शिकार हो गई वो शेरनी कृतिका के उपर आगिरे और शेगरी अपने प्रान गमा बैठी गईश ने अपनी आखों के किनारे से कृतिका को देखा मर कर गिरने से पहले उस शेरनी ने कृतिका के कंधे पर अपना प्राहार कर दिया था और उसके कंधे का एक हिस्सा कार दिया था कृतिका के कंधों से रक्त बह निकला वो उस शेरनी के मरत शरीर के नीचे गतिहीन हो चुकी थी उस शेरनी के मरत शरीर उसके ऊपर था जिसे हटाना कठिन था किन्तू वो जीवित थी वो गणेश को देख सकती थी गणेश ने अपनी ढाल पीट से पीछे सरकाली उसने अपनी छोटी तलवार निकाल ली और उस बर्गत के पेड़े के पास खड़ा रहा वो एक दो धारी तलवार थी जो शत्रु के शरीर में भूग कर कैची की तरह चलती थी ये एक भायाना खतियार था क्योंकि वो बार बार काटता चल रहा था गणेश रुका रहा वो महादेव के आने के प्रतिक्षा में था बबबर शेर गणेश के दाई और गया शेरनी बाई और दोने के मदे परियापत दूरी थी अब ताग गणेश को दोनों पर नज़र रखने में कठिनाई हो रही थी दोनों पश्वों ने एक सुरक्षात्मा के स्थान इस्थापित करके आगे की दिश्या में साथ साथ बढ़ने लगे शेरनी ने अचानक ही आकरमन कर दिया गणेश ने अपने बाई हाथ को गुमाया ठीक उसी जगा जहां पर इच्छावण में गणेश को चोट लगी थी गणेश दर्द से चिला पड़ा और उसने दाहिने हाथ से अपमी तलवार हवा में लहरा कर बबबर शेर के चहरे पर प्रहार किया बबर शेर पीछे हट गया किन्तु इससे पहले वो गणेश की जांक से मास्क का टुकडा काट चुका था गणेश का रक्त बह रहा था वो बरगत की पेड़ पर जुकता हुआ पीछे हटा उसका नन्धा साबाई पीछे से चीक चिला रहा था वो शेयोर कर रहा था कि उसे भी बाहर निकाल कर शेयर से युद्ध करना है गणेश टस्स से मस तक ना हुआ और उन शेयरों ने पुना हामला कर दिया इस बार बबबर शेयर पहले आया बबबर शेयर धीमा हो गया और वो शेयरनी तेजी से आई गणेश ने पनी छोटी दलवार सीधे उसके कंधे में गढ़ा दी लेकिन इससे पहले उस शेयरनी ने गणेश के एक अंगो को काट खाया छोटी तलवार कंदे में पूरी धसी होने पर भी शेरनी गड़ेश के भाई हाथ पे अपने दाद गड़ाने के बाद ही पीछे हटी गड़ेश जानता था कि अब बहुत देर तक टिक नहीं सकता उसका रख्त तेजी से बह रहा था वो इधर उधर गिरना नहीं चाहता था क्योंकि तब तक कार्टिक दृष्टी में आ जाता वो पीछे के और गिरा और उस पेड़ से टिक कर बैड़ गया उसने उस खोव को अपनी शरी से ढख लिया उसके भाई तक पहुँचने के लिए उन पशों को उसे मारना होगा रख्त के बहुत अधिक बह जाने के कारण गड़ेश की दृष्टी धूंदलाने लगी थी लेकिन फिर भी वो देख सकता था कि शेरने का घाउ गहरा था वो उससे अभी कुछ दूरी पर ही अपने घाउ से जूज रही थी अपनी चोट को चाटने का प्यास कर रही थी और सीधा खड़ी होने में अक्षम हो रही थी उसके हिलने पर वो दो धारी तलवार कैंची के तरह कंधे की हड़ियों को काटती चली गई उसने देखा कि बबबर शेर दाई और से बढ़ता हुआ बहुत निकटा चुका था बबबर शेर ने उसे घेर लिया और अपने पंजे से पर जपटा मारा तब ही गड़ेश ने अपनी तलवार हवा में लहरा कर उस पर प्रहार किया बबबर शेर के पंजे ने गणेश का चेहरा चीर दिया इससे गणेश की लंबी नाग पर गहरा घाओ हो गया ठीक उसी समय गणेश के प्रहार ने बबबर शेर की बाई याँ को भेद डाला वो पशु पिगड़ा में चिलाता हुआ पीछे हड़ गया लेकिन जो कार्टिक ने देखा था वो गणेश ने नहीं देखा था वो अपनी लकड़ी की तलवार से पहुचने का प्यास कर रहा था लेकिन वो उतनी दूर तक नहीं पहुच सकता था दादा उधर देखो शेरनी ने गणेश के इस दिहान भंग होने का लाब उठाकर उसके निकट पहुचने में सपलता पाली थी उसने आगे के और जपटा मारा और गणेश के सीने को काट खाया गणेश ने अपी तलवार से उसके चेहरे को घायल किया वो शेरनी भी पीड़ा से छट पटाती कोई पीछे हटी लेकिन जाते जाते उसने गणेश के धड़ का मांच शीर कर बाहर निकाल दिया था नागा का हरदा जो शरीर के पोशड के लिए रक्त प्रवाहित करता था अब वेर्थ में घावों से रक्त बाहर की और फेक रहा था गणेश जानता था कि उसका अंतर निकट है वो बहुत देर तक जीवित नहीं रह सकता और उसके बाद उसने युद्धी की तीवर गरजना सुनी हर हर महादेव एक नर्म आरामदायक अंधिकार गणेश को अपनी और खीच रहा था उससे जागने के लिए संगर्श करना पड़ रहा था लगबग पचास भायानक सुरिवन्शी योद्धाओं ने उद्ध्यान में आकरमण कर दिया वे उन दो अत्यधिक बड़े शेरों पर कूट पड़े थे पहले से ही उन दुर्बल पच्वों के लिए कोई असर ना था और वे बहुत ही जल्द अपने प्राण से हाथ दो बैटे आंखों के सामने अंधिरा चाने के बावजूद गड़ेश को ऐसा लग रहा था सोचकर वो बहुत प्रसन था कि उसके संसार के सबसे महात्रपूर्ड लोगों के लिए उसके पास एक शुब समाचार है आप चिंता ना करें बाबा गड़ेश ने पने पिता से कहा आपका पुत्र सुरक्षित है वो छुपा हुआ है मेरे पीचे इतना कहकर गड़ेश गिर पड़ा अचेत अध्याई 20 तुम अकेले नहीं हो दादा गड़ेश को लगा कि उससे पीड़ा का अनुभा होगा लेकिन ऐसा कुछ नहीं था उसने अपनी आखे खोली वो मुश्किल से आहुवती को देख पा रहा था उसने अपने छट विछट शरीर पर एक दृष्टी डाली तुचा फटकर अलग हो गई थी शरीर के कई हिस्सों से मान से लटक गया था शरीर पर जगा जगा रखते के ठके जमें हुए थे हाथ की हड़ी बाहर निकल आई थी सीने में गहरा गड़ा बना हुआ था छाती की हड़िया तूट गई थी और बाहर से दिख रही थी फूमी देवी कृपा करें मेरे जीवी तरहने को कोई अशर नहीं गड़ेश अंधकार में फिर डूब गया उसके सीने में तीवर पिड़ा हुई उसन धीरे से अपनी आँखे खुली कठिनाई से संक्री सी दरार से आयूरवदी को पट्टी बिदलते देख सका वो पुना अनुभाव कर सकता था एक अच्छी बात है ना वो सप्न जगत में पुना लोट गया हलके से ममता भरा इस पर्श फिर वो हाथ दूर चला गया नेंद के गोते लगाते गड़ेश ने सिर हिलाया वो उस हाथ का इस पर्श पुना चाहता था वो हाथ अब उसके मुग को सहला रहा था उसे धीमे धीमे थपकी दे रहा था गड़ेश ने अपनी आँखे खुली नाम मातर को सती उस पर जुकी हुई थी उसकी आँखे सूजी हुई थी लाल मा किन्तु सती ने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी संभवतया उसे गड़ेश की आवाज नहीं सुनाए पड़ी गड़ेश सती के पीछे खिड़की से बाहर देख सकता था बारिश हो रही थी मानसूर मैं कितने समय तक है चेत पड़ा रहा गड़ेश ने खिड़की के निकठी दिवार पर जुके हुए एक वेक्ति को देखा वो बहुत ही शक्तिशाली वेक्ति था जिसकी साधहराण दया चंचल आखे भावशूने थी वो एक नीले गले वाला वेक्ति एक वेक्ति जो उसे गहरी दृष्टी से देख रहा था वो वेक्ति उसे जानने का प्रयास कर रहा था नींदर ने गड़ेश को एक बार फिर अपने आचल में समेट लिया उसकी बाहाँ पर एक गर्म स्पर्श कोई उसके शरीर पर लेप लगा रहा था नागा ने अपनी आँखे धीमे से खोली और वो शरीर पर लेप लगाते उस हाथ को देखकर आश्चरे चकित रह गया वो हाथ जो इतनी कोमलता से उस पर लेप लगा रहा था वो किसी इस्तरी का नहीं बलकि किसी शक्तिशाली पुरुश का था उसने उस दयावान वैद को देखने के लिए अपनी आँखे धीरे से घुमाई उसका धर सबल और मानसल था किन्तो उसका गला वो बिलकुली भीन था उससे दिव्य नीला प्रकाश प्रस्फुटित हो रहा था गडेश भोचक का रह गया उसके मुँसे एक निश्वास निकल गई और शदी लगाने वाले हाथ रुग गए गडेश महसूस कर सकता था कि एक जोड़ी आँखे उसे घूर रही थी और उसके बाद नीलकंट उटे और उसका क्षे से बाहर निकल गए गडेश नी अपने आखी पुनहा मूंद नी अंतता गडेश एक लंबे अंतराल के बाद पुनहा जागा इस बार उसे फिर से निद्रा का आश्रे लेने के आवशकता नहीं पड़ी वो बारिश की बूंदों की टपटप सुन रहा था उसे मानसून बहुत पसंद था जीवनदान देने वाली धरती की सोंधी सुगंद उसे बहुत पसंद थी साथ ही उसे पसंद था भारिश के गिरने का मधूर संगीत उसने अपने सिर को हलका सा बाई और गुमाया सती को जगाने के लिए इतना बहुत था वो ततकाल ही उस कक्ष में एक छोर पर लगी अपनी श्रिया से उठे और गड़ेश के पास पहुंची उसने एक कुरसी खीचले और गड़ेश के पास बैट गई तुम कैसे हो पुत्र गड़ेश धीरे से मुस्कुराया उसने अपने सिर थोड़ा और गुमाया सती मुस्कुराया और उसने अपने पुत्र के चहरे पर उंगलिया फेरी वो जानती थी कि गड़ेश को ये बहुत पसंद है कृतिका जी वो अब बहुत अच्छी है सती ने कहा वो तुम्हारी तरह घायल नहीं हुई थी वास्तों में वो अयूराले से स्वस्थ होकर शीगरी चली गई थी मातर दो सप्ताह में ही कितने समय से तुम यहां कितने समय से हो गड़ेश ने उत्तर में अपना सिर हिलाया साथ दिन चेतना वस्ता से कभी अंदर कभी बाहर बारिश मौनसून लगभग समाप्त हो चुका है नमी ने जचिलता बढ़ा दी थी इसके कारण उप्चार में देरी हुई थी गड़ेश ने गहरी स्वास ली वो ठग चुका था तुम सो जाओ सती ने कहा आयुर्वती जी का कहना है कि अब तुम स्वस्त हो जाओगे तुम शेगरी यहां से जा सकोगे गड़ेश मुस्कुराया और पुरा नींद की गोद में चला गया गड़ेश को अचानक ही जगाया गया आयुर्वती उसे घूर कर देख रही थी मैं कितनी देर से सो रहा हूँ पिछली बार से कुछ गंडे मैंने तुम्हारी माता को घर भेज दिया है उन्हें आराम किया शक्ता है गड़ेश ने सहमती में सिरे लाया आयुर्वती ने तयार किये हो अलेप अपने हाथ में लिया अपना मूँ खोलो गड़ेश ने उस लेप की खराब गंध पर नागवां सिकोड़ा ये क्या है आयुर्वती जी ये पीड़ा को हर लेगा लेकिन मुझे कोई पीड़ा नहीं है जब मैं मरहम लगाऊंगी तब पीड़ा होगी इसलिए अपना मूँ खोलो और इसे अपनी जीब के नीचे दबा कर रखो आयुर्वती ने औशदी के प्रभावी होनी की प्रिदिक्षा की उसके बाद उसने गड़ेश के सीने की पट्टी खोल दी उसका घाव नाटकी ये धंग से भर गया था हड़ियों पर मांस की नहीं पड़ते आने लगी थी कुछ दिनों में तोचा साफ हो जाएगी सैयत स्वर में आयुर्वती ने कहा मैं एक योद्धा हूँ गड़ेश मुस्कुराया हमारे शरीर पर साफ तोचा की तुलना में घावों के निशान अधिक स्वागती होगे है आयुर्वती ने गड़ेश को गहरी दृष्टी से भावशून ने होकर देखा उसके बाद उसने एक कटोरी उठाई जैसे ही आयुर्वती ने आउशदी का लेप लगाना प्रारंब किया तो गड़ेश ने पनी सांसे रोग ली निश्चेता के बावचूद भी आउशदी का लेप चुब रहा था आयुर्वती ने शीगरता से लेप लगाया मैंने सोचा भी नहीं था कि मैं जीवित रहूँगा आपकी प्रतिश्चा सचमुछ ही योग है आयुर्वती जी आयुर्वती ने अपनी तेवरी चढ़ा ले तुमने मेरे बारे में कहा सुना मैं इच्छा वड में भी गाया लो गया था माने मुझे बताया कि आपने मुझे उनसे दोगुना गती से ठीक कर दिया होता उन्होंने मुझे कहा था कि आप विश्व की जबसे अच्छी वैद है आयुर्वती ने अपनी भौहें उपर की तुमारी जीवा में जादू है वो किसी को भी मुस्कुराने पर विवश कर सकती है बिल्कुल नीलकंठी की दरा किंदू ये वड़े खेत की बात ही कि तुम्हारा हरदय निश्कलंक नहीं है गडेश मौन साधे रहा मैं ब्रहस्पती का बहुत सम्मान करती थी विना केवल एक अच्छे व्यक्ती थे बलकि वे घ्यान के स्रोध भी थे समय से पहले जब उनकी मृत्य हुई तो पूरा विश्व इससे पीडित हुआ है गडेश ने कोई पृतिक्रिया नहीं दी उसकी संतप्त आखे वैदी की आँखों में गहरे देख रही थी अब मुझे वो बाजू देखने दो अईरुवती ने कहा उसने जटका देकर पट्टी को खोल दिया इतनी कडाई से कि वो चुभे किन्तो इतनी कोमलता से कि वो कोई गंभीर हानी ना पहुचा सके गडेश के मुँपर पीड़ा की शिकन तक नहीं आई दूसरे दिन गडेश उठा तो उसने पनी मा और मौसी को उस कक्षे में फुस फुस आते हुए देखा मा मौसी गडेश फुस फुस आया दोनों ही बहने उसकी और मुड़कर मुस्कुराई क्या तुम्हें खाने या पीने के लिए कुछ चाहिए सती ने पूछा हा मा किन्तु क्या मैं आज तहलने के लिए बाहर जा सकता हूँ मैं पिछले साठ दिनों से सो रहा हूँ ये बहुत ही कश्ट धायक है काली मुस्कुराई मैं आयूर्वती से बात करूँगी अभी लेटे रहो जब काली आयुर्वती से बात करने के लिए बाहर निकल गई तो सती ने एक उर्सी खीचे और गड़ेश के निकट बैड़ गई मैं तुम्हारे लिए पराठे लेकर आई हूँ सती ने गजदंत का एक छोटा सा वकसा खोलते हुए कहा जो अपने साथ लेकर आई हुई थी गड़ेश का चहरा खिल उठा उसकी मा के हाथ के बने हुए भरवा पराठे उसे बहुत पसंद थे लेकिन उसकी मुस्कुराहट उतनी ही तेजी से चले गई जितनी तेजी से वो आई थी क्योंकि उसे याद हो आया कि उसके सौतेली पिता शिव को भी वो बहुत पसंद थे आईरवती ने गड़ेश के खाना खाने से पहले कुला करने के लिए जिस द्रवी को निर्धारित किया था उसे ढोड़ने के लिए सती उठी क्या पिता जी आपके महर में लोट आये हमा सती ने औशदियों की अलमारी के पास से गड़ेश को देखा अब तुम इन सब चीजों के बारे में चिंता मत करो उन्होंने आपसे बोलना शुरू किया या नहीं तुम्हें इसके बारे में चिंता करने के आशकता नहीं है सती ने गड़ेश की और आते हुए कहा नागा छट को गूर रहा था अप राग बोच से उसका हरदय चलनी हुआ जा रहा था उसने अपनी आखे संकुचित की हाँ वे आये थे सती ने उत्तर दिया शिव प्रत्य एक दिन तुम्हारा परिक्षार करते हैं आते रहे हैं किन्तु मुझे नहीं लगता कि वे आज के बाद यहां आएंगे गड़ेश दुखी मन से मुस्कुराया और अपने होट काटने लगा सती ने उसकी सिर पर थपकी दी सही समय आने पर सब कुछ ठीक हो जाएगा काश में मंदार परवत पर होने वाली घटना का वारणान कर पाता कि वहां क्या हुआ था काश में बता पाता कि वो क्यों हुआ था मैं नहीं जानता कि वो मुझे छमा करेंगे या नहीं किंतु कम से कम वे समझेंगे अवश्य, काली ने मुझे थोड़ा बहुत बताया है, मैं कुछ-कुछ समझ पा रही हूँ, किंतु ब्रहस्पती जी, ते एक महान विक्ती थे, जब उनकी मृत्यू हुई, तो जगत ने कुछ खो दिया, यहां तक ही मैं भी पूरी तरह से समझ नहीं पाई हूँ, और शिव उनको अपने भाई के समान प्रेम करते थे, हम उनसे इसे समझने की आशा भी कैसे कर सकते हैं, गणेश ने सती को दुख भरी आखों से देखा, पर उन तो तुमने कार्ति के जीवन की रक्षा की है, सती ने कहा, तुमने मेरी रक्षा की है, मैं अयूराले के कक्ष से बाहर निकला आया, काली के गंधे पर सहारा लेकर गणेश धीरे-धीरे टहल रहा था, उसके दूसरे हाथ में एक गंडा था, जिस पर उसने अपना लगभग सारा वजन डाल रखा था, वो अकेले ही टहलना चाहता था, कि दुकाली ने उसकी बात नह चलो चलें, नागारानी ने गणेश की सहायता करके उसे उद्यान के मद्य भाग में पहुचा दिया, इस बीच गणेश उस अभ्यास की आ रही धोनी के आधार पर उसकी गुणवत्तवर टिपड़ी कर रहा था, बहुत ही तेज गती, ये सपात की तलवारे हैं, जो अभ्य प्यास के लिए नहीं होती है, सधे हुए योधा ही इससे द्वंदयुद कर सकते हैं, काली गणेश को बाड़े वाले प्रवेश द्वार के ओर ले गई, जैसे ही वो इस प्लांगर में प्रवेश्ट है तो गणेश हिचक कर रुप गया, काली ने उस पर अपनी मजबूत प छोटा लग रहा था, मेलूहा के सेनापती अपनी तलवार बहुत ही तेज और कड़ाई से लहरा रहे थे, किन्तु कार्तिक उससे बचने के लिए अपने छोटे आकार का उप्योग बहुत ही प्रभावी और ध्वनसात्मक रूप में कर रहा था, वो नेचे जुका तकि पर रोकने और लहराने की छमता थी, उसने अपनी तलवार इस प्रकार से लहराई जो किसी भी वयास्क व्यक्ति के लिए रोकना असंभव था, कुछी पलों में कार्तिक तीन घहा तक प्रहार करने से रुका था, जो मेलूहा के सेनापती के निश्ने धढ़ पर लग सकते थी, गणेश विसमे से मूँ बाय खड़ा था, जबसे तुम घायल हुए हो, वो प्रते दिन अभ्यास कर रहा है, काली ने कहा, गणेश इस बात पर भी आश्यरे चेकित था कि कार्तिक ऐसी कला का प्रतशन कर रहा था, जो मुठी बर योधा ही कर पाते हैं, कार्तिक एक साथ दो जो कोनी में एक उचे स्थान पर खड़ी हुई थी, आपको बाधा पहुचाने के लिए शमा करें पित्रतुल्य, सती ने परवतेश्वर से कहा, किन्तु संभवतेया कार्तिक अपने दादा से मिलने का उच्छुक हो, परवतेश्वर ने गणेश के ओर देखा, मेलूहा के स जन्हे बालक से निर्दोष्टा अब नहीं रही, उसमें द्रहता थी, विशुद बिना मिलावट वाली लोह सी द्रहता, तुम बहुत ही अच्छी लड़ाई करते हो भाई, गणेश ने कहा, मुझे नहीं पता था, कार्तिक ने अपने भाई को कसकर गले लगा लिया, उस आ नाखे नम दी, नागा ने देखा कि सती और काली चुप थे, उसने परवतेश्वर को देखने के लिए दरिश्ट गुमाई जो द्वार की ओर थे, परवतेश्वर ने अपनी मुठी को छाती पर मरा और नीचे की ओर जुका, उसने मेलूहा के सैनिक नमस्ते को बूरा किया, गणेश उस दिशा में मुड़ा जिधर परवतेश्वर देख रहे थे, दौर पर शिव खड़े थे, उन्होंने अपनी बाहें चाती पर मोड रखी थी, उसका मुख भावहीन था, उनके बाल हवा में लहरा रहे थे और उनके वस्तर हवा से फटपड़ा रहे थे, वे गण गांजा के धुएं को अंदर लेते हुए कहा, शिव ने भावहीन मुख से देखा, नंदी ने वीरभदर को अकस्मिक भाय से देखा, किन्तु वीरभदर हट करता रहा, हमें उसके बारे में कुछ भी नहीं पता है शिव, मैंने परशुराम से बात की है, वो गणेश ही था जिसने उसे अन्याय के विरुद युद करने में हर प्रकार से सहायता की थी, ऐसा हुआ था कि जब ब्रंगाओं ने उस पर आकरमन किया तो परशुराम बहुती गंभीर रुप से घायल हो गया था, गडेश ही था, जिसने उस घायल ब्राहमन को मधुमती के तर्टपर से ब दिकिया था, जैसे उस कार्तिक की रक्षा करने के लिए ही बनाया गया हो, करतिका को चरित्र की अच्छी पहचान है, वो कहती है गडेश का हरते खरा सोना है, धुआ छोड़ते हुए शिव चुपी साधे रहा, मैंने रानी काली से सुना है, विर्भदर ने कहना जारी रख कि वो गडेश ही था, जिसने उस नागा औशधी की व्यास्था की थी, जिसने जन्मे के समय कार्तिक की जान बचाई, शिव ने उसकी राश्चर से देखा, उसने अपनी आखे संकुचित की, वो एक विजित रादमी है, मुझे नहीं पता कि मैं उसे क्या समझू, उसने मेर पुत्र की जान बचाई है, दो बार, यदि मैं तुम्हारा विश्वास करूँ, उसने मेरी पतनी की भी इच्छावण में रक्षा की थी, इन सब के लिए मुझे उसे लगाओ होना चाहिए, किन्तु जब मैं उसे देखता हूँ, तो मेरे कानों में ब्रहस्पती की गुहार गुंचती है, और उसके बाद मैं बस उसका सिर काड़ देना चाहता हूँ, विर्भदर ने शिव को अपरसनता से देखा, निलखंठे ने अपना सिर हिलाया, किन्तु मैं एक ऐसे विक्ति को जानता हूँ, जिन से मैं निश्ची तुर्प से उत्तर पाना चाहता हूँ, वि समराड दक्ष के पास कोई विकल्प नहीं था, वो एक कानून है, एक नागा शिशु मेलोहा में नहीं रह सकता, तो फिर क्या ऐसा नहीं है कि नागा की मा को भी समाद चोड़ना पड़ता है, और क्या किसी मा को उसके बच्चे के बारे में सच नहीं बताना चाहिए, शिव उन्होंने ये तथ्य उससे पूरे जीवन चुपा कर रखा, उन्होंने उसकी जुड़वा भेहन के सच को भी चुपा कर रखा, मैं सदेव ही सोचता था कि उन्होंने जिस तरह कार्ति के जन्म के समय उसके शरीर का परक्षन किया था, वो बहुत विचितर था, अब उसका परकार्त मुझे समझ में आ रहा है, जिस प्रकार से उन्होंने वो कारे किया था, उससे परष्ट पता चलता था कि उन्होंने एक अन्य नागा के जन्म के आशक की थी, हम्, वीर्भद्र ने कहा, मुझे एक और घणासपत अनुबूती हो रही है कि कहानी यही समाप्त नही होती है, आपके कहने का क्या रत है, मेरा संदे है कि चंदरधोज की मृत्यू प्राकृतिक नहीं थी, उनका पहला पती, हाँ, यह मान लेना बहुत ही सरल है कि वे उस दिन डूब मरे जिस दिन गणेश का जन्म हुआ, प्रभू, नंदी ने हैरानी से कहा, किन्तु यह सच न पूरा नहीं है, वे या तो शक्तिशाली होते हैं या फिर दुर्बल, शक्तिशाली वेक्ति अपनी नयतिक्ताव पर ठीके रहते हैं, चाहे कितनी ही परिक्षा हो या संकट आए, दुर्बल वेक्ति अधिकतर समय इस बात का अनुभाव भी नहीं करते कि वे कितना नीचे गिर चुके हैं, रंदी चुप रहा, विर्भदर ने शिव की ओर देखा, यदि आप जो सोच रहे हैं, वो सच निकले तो मुझे कोई आश्रे नहीं होगा, संभवे की महराज ने सोचा कि विसाती के लिए अच्छा कर रहे हैं, पुस्तक के अध्या पठन की यात्रा में साथ देने के लिए आप सभी का धन्यवाद, यदि आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए, अपने मित्रों के साथ शेर कीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब हीजिए, अलविदा नमस्कार, आप सभी का मोटिवेशन टू रीड में स्वागत है, आज हम जिस पुस्तक का सास्वर पठन करने वाले हैं, वो शिव रचनत त्रही की दूसरी पुस्तक, नागाओं का रहस से है, जिसके रचनाकार हैं अमीश्त्रिपाठी, और अनुवादक हैं विश्वजीत सपन, इकीस्वी कहानी, मैका का रहस्या, इस बात को तीन महीने हो चुके थे जब गणेश ने कारतिक की रक्षा की, यद्देपी वो अभी भी लगडा कर चल रहा था, फिर भी वो जानता था की पंचवटी लोटने का समय आ गया है, लगभग एक महीने से वो पूर्टया सचेत था, जब वो सोकर उड़ता तो उसे अपनी मा की पीडा यादा थी, शिव एवं सती के मध्य आई ये दरार उसके लिए अस्य है थी, जहां तक उसका अपना प्रशन था, केवल एक ही मार विशेश था, कि वो चला जाए, कल हमें निकल जाना चाहिए मौसी, गणेश ने कहा, तुमने अपनी मा को बता दिया है, काली ने पूछा, मैं उनके लिए एक पत्र लिखकर रख दूँगा, काली ने अपनी आखे संकुचित की, वो मुझे जाने नहीं देंगी, चाहे वो कितना भी आवश्यक क्यों नहों, काली ने एक गहरी स्वास भरी, तो इस प्रकर तुम उसे ऐसे ही भूल जाओगे, गणेश दुखी होकर मुस्कुराया, मुझे पिछले कुछ महीनों में उनका इतना लाण मिल चुका है, कि वो मेरे लिए जीवन भर के लिए परियाप्त ह होगा, मैं अपनी यादों पर जीवित रह सकता हूँ, किन्तु वो निलकंट के बिना नहीं रह सकती, चिंतिच शिव अतित्रिगव का स्वागत करने के लिए उठ खड़ा हुआ, इससे पूर्व काशी नरेश ने ब्रंगाओं की बस्ती में कभी भी कदम नहीं रखा था, वे सदैव ही निलकंट के लिए उस बस्ती के बाहर प्रतीक्षा करते थे, क्या बात है महराज, प्रभू मैंने अभी अभी ये संदेश प्राप्त किया है कि समराज दक्ष काशी पधारने वाले हैं, शिव ने तेवरी चड़ाई, ऐसी क्या बात हुई मैं नहीं समझ पा र वो इतना आशेर चकित हुआ कि उसके पास अभीवेक्ते करने के लिए शब्द नहीं बचे थे, प्रभू अथितिग्व ने कहा, मैं आप से ये कहने की प्रात्ना करना चाहता हूँ कि आप शेरासन कक्ष में परधार कर अपने उचित स्थान को ग्रान करें, ताकि हम के आने पर उनका स्वागत कर सके, मैं आऊंगा, शिव ने कहा, किन्तु कृपया सुनिश्चित करें कि वहां केवल आप ही हो, मैं आप के किसी और सभासत के साथ उनका स्वागत नहीं करना चाहता, ये आप आरंपरिक था, अथितिग्व ने तेवरी चढ़ाई, किन्तु व वे उस आदेश का पालन करने के लिए वहां से निकल पड़े, नंदी परवतेश्वर और भगीरत को भी संदेश दे दिया गया होगा, शिव ने कहा, किरपिया उन्हें मेरी और से ये संदेश बिजवा दे कि वे राज सभा में ततकाल ना जाए, हम लोग महराज का अपचा होता कि काली और गणिश यहां है, तो वे यहां नहीं आते, वे यहां शीगरता में आये हैं बिना किसी सिष्टाचार संबंधी बातों का ध्यान रखे हुए, ये कार ये एक पिता का है, किसी समराट का नहीं, वे संभवतेया सती और कार्तिक से मिलने को आतूर है, आप क्या के लिए ये आशा करता हूँ, शिव ने कहा, कि मेरा संधे गलग सिद्धो, काश्वे कुछ ना जानते हो, और जो भी हुआ है, वो मैका के प्रशास्कों ने कानून का पालन करते हुए किया था, किन्तु आपको डर है कि आप सही है, वेर भदर ने कहा, हाँ, और उस दिन व पड़ेश को अचाना कि उनके सामने उपस्तित करवाने वाला हूँ, शिव ने कहा, उनका चहरा स्वयम ही सब कुछ बता देगा, महराज यहां क्या कर रहे हैं, परवतेश्वर ने पूछा, किसी ने भी उनके यहां आगमन के बारे में मुझे इससे पहले नहीं बताया, का परवतेश्वर हका बक्का रहे गया, मिलूहा की कूटनीती की प्रक्रिया में ऐसी गलती उसने आज तक कभी नहीं सुनी थी, भगीरत ने अपना कंधा उचका कर कहा, सभी राजा एक जैसे ही होते हैं, आचार वेभार एवं शिष्टाजार के आभाओं के बारे में अपने साशक के संबंद में इस प्रकार के वेंगो को परवतेश्वर ने अंसुना कर दिया, उसने नंदी से कहा, प्रभु नीलकंठ हमें शेराशन कक्ष में ना आने के लिए क्यों कह रहे हैं, मैं नहीं बता सकता प्रभु, नंदी ने कहा, मैं मात्र उनके आदेश का पालन कर र वीर भद्र पूरी तरह से ब्रहमित हो गया था, काली के कक्ष में न केवल गणीश उपस्तित था, बलकि सती भी वहीं थी, दक्ष के काशी में उपस्तित होने की इस्तिती में उसे काली और गणीश को सिराशन कक्ष में शीगरते शीगर उपस्तित करा ना था, इससे पहले रहा हूँ देवी आदेश का पालन करने का अर्थ ये नहीं कि आप कुछ नहीं जानते हैं कि क्या हो रहा है वे उन्हें कुछ दिखाना जाते हैं भद्र सती ने कहा मेरे पती आपके सबसे अच्छे मित्र हैं आप मेरी सबसे अच्छी मित्र के पती हैं मैं आपको जानती मैं अपने पुत्र को तब तक नहीं जाने दोंगी जब तक कि आप मुझे सही काराण नहीं बताते वीर भदर ने सती की इस हट पर अपना सिर हिलाया उनकी आस्थाई दूरी के बावजूद वो देख सकता था कि किस वश्तुने शिव को सती की और खीचा था देवी आपके पिता यहां है सती आश्यर चकिती अंश्ता अपने पिता की अगोशित उपस्थिती के कारण और उससे भियादिक शिव द्वारा काली और गणिश को दक्ष से मिलाने के लिए बुलावा भीजने के कारण शिव के दिल में कही न कहीं ये भाव अवश्य है कि मेरी बहन और मेरे पुत्र के साथ अन्याय हुआ है क्या तुम जाना चाहती हो सती ने काली से पूछा नागा रानी ने अपनी आँखे संकोचित की उसका हाथ उसकी तलवार की मोहट पर था हाँ जंगली अश्व भी मुझे जाने से नहीं रोक सकते सती अपने पुत्र के ओर मुड़ी वो इस प्रकार का टकराओ नहीं चाहता था वो नहीं चाहता था कि सचुजागर हो जो उसकी मा को और अधिक चोड पहुचाने वाला हो उसने अपना सिर हिलाया वो नहीं जाना चाहता था काली ने आश्वर से कहा क्यों तुम किस बात से डर रहे हो मैं ये नहीं चाहता मौसी गणेश ने उत्तर दिया किन्तु मैं चाहती हूँ सती ने कहा तुमारी उपस्तिती 90 वर्ष्टों से मुझसे छुपा कर रखी गई थी किन्तु वे नियम थे मा गडेश ने कहा नहीं नियम ये है कि एक नागा बालक मेलुहा में नहीं रह सकता किसी मा से सच छुपाना नियम का हिसा नहीं है यदि मैं जानती तो मैं भी मेलुहा को छोड़ चुकी होती यदि नियम तोड़े भी गए हैं तो वो अतीद बन चुके हैं कृपा कर मा इसे भूल जाए नहीं मैं नहीं भूलूंगी मैं नहीं भूल सकती मैं जानना चाहती हूँ कि वो कितना जानते हैं और यदि वे जानते हैं तो उन्हों जूट क्यों कहा, अपने नाम की रक्षा के लिए, ताकि कोई उन्हें नागाओं के जनक के रूप में दोशी न बता सके, ताकि वे शासक बने रहें, मा इस प्रकर हमारे हाथ कुछ नहीं आएगा, गणेश ने कहा, काली हसने लगी, गण गणेश तिल मिलाते हुए उनकी और मुड़ा, जब तुम पूरे भारत वर्ष में सती का सामना करने के लिए मारे मारे फिर रहे थे, तब मैंने तुम से यही कहा था, काली ने कहा, और तुमने क्या कहा था, तुम उत्तर चाहते थे, तुम ये जानना चाहते थे, कि तुम् मिल जाता तुम्हे शांती नहीं मिलेगी, तभी तुम्हे तुम्हे पूर्ड़ा पर आप होगी, तो फिर तुम्हारी मा अपने पिता से वैसी ही आशा क्यों नहीं कर सकती, किन्तो ये पूर्टा नहीं है मौसी, गणेश ने कहा, ये मात्र टकराओ और पीड़ा है, पूर् पूतर चाहिए, सती ने कहा, वीर भदर ने थूक निगर लिया, देवी शिव ने केवल रानी काली और गणेश के लिए ही कहा है, आप के लिए नहीं, मैं भी चल रही हूं भदर, सती ने कहा, और आप भी इस बात को अच्छी तरह जानते हैं कि मुझे अवश्य जाना वीर भदर ने नीचे की ओर देखा, सती का कहना उचित था, उन्हें वहां रहने का अधिकार था, मा, गणेश फुस फुस आया, गणेश में जा रही हूं, सती ने द्रड़ता से कहा, तुम चाहो तो आ सकते हो, विकल्प तुम्हारा है, किन्तु तुम मुझे रोक नहीं सक अधितिग्व ने भारत के समराट के सम्मान में जुकते हुए कहा, दक्ष ने सेरहिलाया, जैसे ही विराज सभा के उपकक्ष में प्रविष्ट हुए, ये मेरा समराज है अधितिग्व, मेरे विचार से कभी-कभी मुझे भी लोगों को हैरान करने का अफसर मिलना चाहिए आतितिग्व मुस्कुराएं, दक्ष के साथ उनके पत्नी वीरिनी भी थी, उनके पीछे प्रसिद अरिष्टने में योध्धा माया श्रेनिक और विद्युन माली ततपरता से चले आ रहे थे, स्वधीप से परवदेश्वर की अनुपस्थिति के कारण माया श्रेनिक को आ आमात्र शिव एवं नंदी थे, नंदी ने ततकाल ही अपनी मुठी को सीने से लगाया और समराट के सम्मान में नीचे जुगा, दक्ष नंदी पर मित्रता पूंध धंग से मुस्कुराया, शिव ने नमस्ते की मुद्रा में अपने हाथ जोड़े किंतु हो अपने शेरासन की मांग थी कि उसे समराट के सम्मान में उठना चाहिए था, इससे पूर्व शिव ने भी सदय ऐसा ही किया था, यह अपमान जनक था, आप कैसे हैं दमाज जी, दक्ष ने अपने क्रोध को कबू में रखने का प्रयास करते हुए कहा, मैं ठीक हूं महराज, आप मेरी बगल में आकर क्यों नहीं बैटते, दक्ष बैट गया, अधितिक्व और वीरिनी भी बैट गये, अधितिक्व की ओर मुड़कर दक्ष ने कहा, ऐसे शोरगुल वाले नगर में ऐसा प्रतीत होता है कि आपकी राजसभा बहुत ही शान्त रहती है, अधितिक्व मुस्कुराया, न कहा है प्रभु नीलकंट, ठीक उसी समय वीरभद्र ने प्रवेश किया, सती उसके पीछे थी, मेरी बच्ची, शिव की ओर से किये गए अपमान को भूलते हो, मुस्कुराते हो, दक्ष ने कहा, तुम मेरे नादी को अपने साथ क्यों नहीं लाई, मैं लाई हूँ, सती ने कहा, गडेश ने कक्ष में प्रवेश किया, उसके पीछे काली थी, शिव दक्ष के मुख को लगतार भूर रहा था, मिलुहा के समराट के आखे पहचान की मुद्रा में अचानक ही बड़ी हो गई, उनके जबड़े हैरानी में खुल गए, वे जानते हैं, उसके बाद पर टेड़े हों मुस्कुराने की कगार पर थे, उनकी आखे नम थी, वे भी जानती हैं और उनसे प्रेम करती हैं, दक्ष अथितिग्विकी और मुड़ा और उस पर क्रोध से बिगड़ पड़ा, आपने आतंकियों के साथ मितरता करने की हिम्मत कैसे की काशी नरेश, वे उनसे बात मत करी पिता जी, सती ने कहा, मुझसे बात करें, किसलिए, दक्ष ने काली और गणेश की और संकेत करते हुए कहा, तुम्हें उनसे क्या ले न देना है, सब कुछ, उनका स्थान मेरे साथ है, उन्हें सदैव से ही मेरे साथ होना चाहिए था, क्या, अधम नागा हुआ और सती की निकट आ गया, बहन, पुत्र, ये क्या बकवास है, ये दुष्ट जो कहते हैं, उन बकवासों पर विश्वास मत करो, निसंदेवे मुझसे घ्राना करते हैं, वे मुझे बदनाम करने के लिए कुछ भी कह सकते हैं, मैं उनका सबसे बड़ा शत्रु हूँ, मैं मेलुहा का साशक हूँ, उन्हें नष्ट करने के लिए सौगंध लिये हुए हूँ, काली ने अपनी तलवार पकड़ ली, मैं अभी इसी वक्त तुम्हें अगनी परिक्षा के चुनौती देने की इच्छा रखती हूँ, हे घरनास पदबकरे, तुम्हें कुछ भी शर् ज़्जद भी नहीं बताया है पिता जी, सती ने कहा, किंतु उनका अस्तित्व में होना आपके बारे में बहुत कुछ बता रहा है, वो मैं नहीं था, तुम्हारी मा के कारण हुए अस्तित्व में हैं, उसके पूर्वजन के पापों ने ये परिनाम दिया है, उसके आने से पहले हमारी परिवार में कभी भी नागा को अस्तित्व नहीं रहा था। सती का चहरा उतर गया। वो पहली बार देख रही थी कि उनके पिता कितना नीचे गिर सकते थे। वीरिनी दक्ष को घूर रही थी। उसकी आँखों में क्रोध साफ जहलक रहा था। ये पूर्वजन जग से लड़ाई की है तुम मुझपर विश्वास करोगी या फिर कुछ विक्रत पशू पर। वे विक्रत पशू नहीं है वे मेरा परिवार है। तुम इन लोगों को अपने परिवार बनाना चाहती हो। वे लोग जिन्होंने तुमसे जूट बोला है। जिन्होंने तु के लिए संघर्ष कर रहा हो। उसके बाद सती के और देखा। तुम समझती क्यों नहीं हो। तुम्हारे अच्छे के लिए ही मैंने तुमसे जूट कहा था। कै तुम जानती हो कि यदि तुम्हें एक नागा की माता घोशित कर दिया गया होता तो तुम्हारा जीवन कैसा ह हो गया होता इपक्षी के साथ होती क्या भख्वास है तुमने क्या किया होता तुम मेरी पुत्री हो दक्ष चिल लाया मैंने तुम्हें सदय वही सबसे अधिक प्रेम किया है मैं तुम्हें पंच्वटी में दुख जहन लें के लिए कभी नहीं छोड़ता विकल्प चुनने का आउसर आपका नहीं था पूरी तरह से कुरुद दक्ष शिव की और मुड़ा आप ही इसे कुछ समझाए प्रभु निलकंट शिव के आँखे संकुचित थी वो जानना चाहता था कि उस धोके का जल कितना लंबा चौड़ा पहला हुआ था क्या आपने चंदन धोज की हत्या करवाई थी महराज दक्ष श्वेत पड़ गया उसके मुग पर भै की लकीरे खीचाई उसने तीवरता से सती को देखा और फिर शिव की और घूमा हे प्रभु इन्होंने ये भी किया है सती का सिर्च चक्रा रहा था वो इस तब्द थी काली और गणेश को बिलकुल आश्चरे नहीं हुआ दक्ष ने ततकाल है अपना नेंतरान पा लिया उसने अपनी उगले शिव की और उठाई उसका शरीर काप रहा था ये सब आपका कियाधरा है तो ये आपका बुना हुआ जाल है शिव शान्त बना रहा आपने मेरी पुत्री को मेरे विरुद्ध कर दिया दक्ष चिलाया महर्शी भ्रगु ने सच ही कहा था दुष्ट वासुदेव आपको नियंतरित करते हैं शिव दक्ष को एक टक ऐसे देख रहा था जैसे उन्हें पहली बार देख रहा हो दक्ष उबल रहा था आप हैं कौन? एक बरबर भूमी के एक बेवकूफ आदिवासी मैंने आपको नीलकंठ बनाया मैंने आपको शक्ति प्रदान की मैंने ये किया ताकि आप चंद्रवंशियों को मेलुहा के नियंतर में लाने में सफल होंगे ताकि मैं भारत में शांती की स्थापना कर पाऊंगा और आपने मेरी ही दी हुई शक्ति को मेरे विरुद्ध उप्योब करने का दुस्सा हस किया? शिव अभी निश्क्रिय बना रहा ताकि दक्ष और विश्व उगल सके मैंने आपको बनाया और मैं आपको नश्ट भी कर सकता हूँ दक्ष ने अपनी कटार निकाली और सामने के और उचला नंदी शिव के सामने उचल कर खड़ा हो गया दक्ष का प्रहार नंदी की ढाल पर लगकर बेकार चला गया उधर नंदी ने अपनी तलवार मातर इसलिए नहीं निकाली क्योंकि उसका मेलूहा का सैनिक परसिक्षन अपने समराड पर तलवार निकालने से मना करता था हाला कि काली और गड़ेश के लिए ऐसा कुछ बंदन नहीं था उन्होंने रतकाल ही अपनी तलवारे दक्ष पर तांदी विद्यून माली ने जैसे ही अपनी तलवार निकाली तो गणिश अपनी तलवार निकाल कर शिव के सामने आ गया उधर माया श्रेनिक हैरानी से बिना कुछ किये खड़ा रह गया वो एक निश्थावान मेलूहा वासी था जो अपनी जान देकर भी मेलूहा के राजा की रक्षा करता किन्तु वो हत्प्रव था वो हर्दय की गहराई से शिव का भग्त था वो अपनी तलवार निलकंट के विरुदु कैसे निकाल सकता था शान्त हो जाएं शिव ने अपना हाथ उठा कर कहा विद्युन माली ने अभी तक अपनी तलवार युद्य की मुद्रा में निकाल रखे थे दक्ष का चाकू नंदी की ढाल से टकरा कर नीचे गिर चुका था शिव ने एक बार पुनहा कहा नंदी गणेश काली पीछे हट जाओ अभी जैसे ही शिव के योधाओं ने अपनी तलवार नीचे कर ली तो विद्युन माली ने भी अपनी तलवार मियान में रख ली महराज शिव ने दक्ष को संबोधित किया दक्ष के आखे आसूँ से भीगी हुई सती पर्टिकी हुई थी जिसने अपनी तलवार दक्ष के गले से कुछ इंच की दूरी पर ही साधी हुई थी उसके मुख पर सपष्ट जलक रहा था कि उसके साथ धोखा हुआ सती एक मात्र ऐसी थी जिसे दक्ष ने सचमुच ही अपने प्राणों से अधिक प्रेम किया था सती शिव फुस फुसाया करपया नीचे कर लो वे इस योगी नहीं है सती की तलवार और निकट चली गई शिव धीमे से आगे बढ़ा सती सती की हाथ काप रहे थे उसका क्रोध उसे उनमादित कर रहा था शिव ने उसके कंधे को धीमे से सपर्ष किया सती नीचे रख दो शिव के सपर्ष ने सती को संकट से वापस खीच लिया उसने अपनी तलवार को थोड़ा नीचे कर दिया उसकी आँखे संकुजित थी उसकी स्वास भारी थी उसका शरीर तना हुआ था दक्ष लगतार सती को घूर रहा था मुझे शर्म आती है कि आपका रक्त मेरी धमनियों में बहता है सती ने कहा दक्ष के आँखों से आसु बह निकले निकल जाएं सती ने दाद पीषते हुए कहा दक्ष जडवत रहा चले जाए यहां से सती चीख पड़ी सती के उस तीखे स्वर से वीरिनी को जटका सा लगा उसके मुकपत पीड़ा और क्रोध का मिला जुला भाव उभरा वो दक्ष के निकट गई चलिए दक्ष को जैसे लगवा मार गया हो वो इस प्रकार की अनायाज घट्ना पर पूरी तरह से हैरान था चलिए भी वीरिनी ने अपने पती की बाह को पकड़ कर खीचते हुए और उँचे स्वर में कहा माया श्रेनिक विद्यून माली चलो चले भारत की रानी अपने पती को लगवा खीच कर उस कक्ष के बाहर ले गई सती पूरी तरह से तूट कर बिखर चुकी थी उसने अपनी तलवार गिरा दी आसुओं का वेक थम नहीं रहा था गणेश उसकी ओर दोड़ा कि उसके गिरने से पहले शिव ने उसे थाम लिया था सती बिलक बिलक करो रही थी तब शिव ने उसे अपनी बाहों में उठा लिया अध्याए बाइस एक सिक्का दो पहलू तो फिर तुम क्या सोच रहे हो काली ने पूछा गणेश और काली नागारानी के आवास में थे उस नाटा के बाद शियो सती को उठा कर अथितिक्व के महल के अपने आवास में चला गया था डक्ष वीरिनी और उनके अनुगामी दल ततकाल ही मेलुहा की राजधानी देवगिरी के लिए रवाना हो चुगे थे हुई थी उसका बाहर निकला हुआ दात और बाहर निकलाया तुम्हारा यही चेहरा मैं एकसर देखना चाहती हूँ काली ने कहा वास्तों में तुम इसमें बहुत प्यारे लगते हो गणेश पुना गंबीर हो उसने भोजपत्र का एक चिठा उठाया पंचवटी से एक संदेश था यह नहीं होता तो मैं हस रहा होता मौसी आब किया काली ने तेवरी चड़ा कर पूछा यह सफलता है फिर से हाँ फिर से लेकिन मैंने तो सोचा था हमने गलत सोचा था मौसी काली ने बुरा भला कहा ग किद्धो अब इसकी पूरी संभावना थी कि उन्होंने अब तक जो कुछ भी किया था वो नश्ट हो जाएगा क्या हम फिर से प्रयत्न करें काली ने पूछा मेरे विचार से हमें अंतरता सचको स्विकार करना ही होगा मौसी यह मार्ग कही नहीं जाता हमारे पास कोई विक काली ने अपनी भवों को उचा किया आपने उनका नाम नहीं लिया आपने नील कंट कहा आप भी उस पौराणी गाथा में विश्वास करती हैं काली मुस्कुराई मैं पौराणी गाथाओं में विश्वास नहीं करती ना कभी मैंने विश्वास किया और ना कभी करूंगी लेकिन मैं उनमें विश्वास करती हूँ, मेरा जीवन कितना भिन होता, यदि भाग इन्हें मुझे शिव जैसा जीवन साथी प्रदान किया होता, संभव है कि दीदी की तरह मेरे जीवन का भी सारा विश्ट निकल गया होता, संभव है कि मैं भी सुख और शान्ती प्राप्त कर पाती, हमें उन्हें रहस्त दिखाना होगा, काली की सोच के बीच में अनाधिकार प्रवेश करते हुए गणेश ने कहा, दिखाना होगा, मुझे नहीं लगता कि ऐसा यहां संभव है, है ना, उन्हें स्वयम भी चल कर देखना चाहिए, तुम उन्हें पंच्वटी ले जाना चाहते हो, क्यों नहीं? गडेश ने पूछा, क्या आप उन्पर विश्वास नहीं करती? मैं संदे है, मैं उन पर विश्वास करती हूँ, मैं उन पर आँख मूंद कर विश्वास करती हूँ लेकिन वे अकेले नहीं आएंगे कुछ अन्य लोग भी उनके साथ होंगे यदि हम उन लोगों को साथ में ले चलते हैं तो वे लोग जान जाएंगे कि पजवटी कैसे पहुचा जा सकता है यह हमारी सुरक्षा के लिए घाता को सकता है मेरे विचार से प्रवतेश्वर और भगीरत जैसे वेक्ति विश्वास करने योगे हैं मैं नहीं समझता कि वे कभी भी निलकंट के विरुद जाएंगे वे उनके लिए अपने प्रान तक त्याग देंगे मैं इतना समझती हूँ कि किसी वेक्ति को अपने विश्वास की सीमा बहुत फैलानी नहीं चाहिए और जो नाहीं बिना बात स्वयम ही किसी निसकर्श पर पहुँचना चाहिए काली ने कहा गडेश ने अपनी तेवरी चढ़ाई यदि आप उनके सभी अनुयाईयों पर संदेही करती हैं तो परशुराम के बारे में आपका क्या विचार है वो पहले से ही मार्ग जानता है आप निलकंट में उसकी भक्ती के बारे में भी जानती है तुम्हें याद है मैंने कहा था कि परशुराम को पंच्वटी मत लाओ लेकिन तुमने मेरी एक न मानी तो फिर क्या करें मौसी हम लोग उन्हें ब्रंगाओं की ओर से ले चलेंगे वे पंच्वटी पहुचने का मार्ग जान पाएंगे किन्तु वे मातर चंदरकेतु के अधिकार छेतर से ही वे अपने सामराजे से सीधे हम तक कभी नहीं पहुच पाएंगे यदि वे प्रेतन करेंगे तो दंड़क का वन उन्हें नष्ट कर देगा हम ब्रंगाओं वालों पर इस बात के लिए विश्वास कर सकते हैं कि वे अपने राज जिसे बिना हमारी अनुमती के किसी को गुजरने नहीं देंगे यहां तक कि परशुराम को भी कोई दूसरा मार्क नहीं पता गरेश ने सहमती में सिरिलाया यह बहुत ही उत्तम विचार है प्रभु को धन्यवाद की मैंने अतिशीग्रता में ऐसा कोई काम नहीं किया जिसके लिए मुझे बाद में खेट करना पड़ता सती ने कहा शिव अपने कक्षमे ख्रिकी के समीब एक लंबी कुरसी पर बैठा हुआ था सती उसकी गोध में थी उसका सिर्ष शिव की मांसल चाती पर जुका हुआ था उसकी आँखे सूचकर लाल हो चुकी थी काशी के महल की उस उचाई से पवितर मार्ग छेतर और विश्वनात मंदर इस पर श्रूप से दिखाई पड़ रहे थे उससे दूर महाकाई गंगा प्रवाहित हो रही थे तुम्हारा क्रोध नयायोचित था प्रिय सती ने धीमे धीमे स्वास लेते हुए अपने पती की और देखा क्या आप क्रोधित नहीं है उन्होंने आपकी हत्या करने का प्रेद निकिया था शिव ने अपनी पत्नी के आँखों में आखे डालते हुए अपने हाथ से उसका मूँ सैनाया मुझे तुम्हारे साथ किये गए अन्याय पर क्रोध है न कि मेरे साथ किये गए वैवहार पर किन्तों आपके उपर तलवार तंग देने की विद्यूमाली की हिम्मत कैसे हुई सती फुस्पुसाई भगवान का शुक्रता की गणेश सती रुग गई क्योंकि उसे भै हुआ कि ऐसे में गणेश का नाम लेना इस छण के आनंद को नश्ट कर देगा शिव ने उसे हलके से दबाया वो तुम्हारा पुत्र है सती चुप रही उसका शरीर अकड़ा हुआ था वो शिव की उस पीडा कानुभा कर रही थी जो उसे ब्रहसपती की मृत्य के कारण होई थी शिव ने सती के मुक को अपने दोनों हाथों में थामा और सीधा उसकी आँखों में जाका मैं चाहे जितना प्रयत्न करलू तुम्हारी आत्मा के किसी भी हिस्से से घ्रणा नहीं कर सकता सती ने एक गहरी स्वास छोड़ी आसों की नई धार बह निकली उसने शिव को कसकर जकर लिया समराट में चंदन धोच की हत्या करवाई थी स्तब्द परवतेश्वर ने पूचा जी हां से न पती वीरभद्र ने कहा परवतेश्वर सदमे में सुन पड़ गया उसने आनंदमी और मगीरत की ओर देखा उसके बाद वीरभद्र की ओर देखा महराज अभी कहा है वे मेलुहा के लिए रवाना हो चुके हैं श्रीमान वीरभद्र ने कहा परवतेश्वर ने अपना सिर पकड़ लिया उसके समराट ने उसके मातर भूमी मेलुहा का अनादर किया था वो उस पीड़ा के बारे में कलपना भी नहीं कर सकता था जो इस रहस्योद घाटन में उस इस्तरी को होई होगी जिसे वो सदैव ही अपनी पुत्री के समान मानता था सती कहा है वे श्युव के साथ है श्रीमान आनंदमई ने परवतेश्वर के और मुस्कुराते हुए देखा इस घटिया प्रसंग से कम से कम खुछ तो अच्छा हुआ था मिलुह का राजसी जल्यान गंगा में उपरी धारा के दिश्या में चल पड़ा था सूरिवंशी नौसेना शिष्टाचार के अनुसार चार जल्यान घेरा बनाकर चल रहे थे दक्ष के अनुगामियों का दल अपने घर की ओर चल पड़ा था अब वे काशी से एक दिन की दूरी पड़ थे माया श्रेनिक नेत्रत नौका में था और एक इस्थिर गती रख रहा था काशी की घटना के कारण वो अब तक हिला हुआ था उसने आशा की थी कि उसके समराट और निलकंट के मद ये मनमुटाव शीगर समाप्त हो जाएगा वो इच्छा कर रहा था कि अपने बुरे भाग गी की कारण उसे अपने देश के प्रती स्वामे भगती और ईश्वर के प्रती आस्था के मदे चयान ना करना पड़े विद्धिन माली दक्षि के जल्यान का सुरक्षा प्रभारी था निलकंट के अन्यौई द्वारा समराट पर हो सकने वाले किसी भी प्रकार के आकरमान से सुरक्षा प्रगान करना उसका करता वे था हालाकि ये दुरलब था फिर भी वो सभी प्रकार की सावधानिया बरत रहा था जल्यान के मध्ध में वीरिनी राजिसी कक्ष की एक ख्रिकी से गंगा के जल का जल्यान पर हिलोरे मारना देख रही थी उसे आभास था कि अब उसने अपनी सभी संताने खो दी है उसने क्रोध में अपने पती की और देखा दक्ष रिया पर लेटे हुए थे उनके आँखे उजार थी उनके मुक पर सब कुछ खो जाने वाला भाव था जिसे पहली बार नहीं था जब उन्होंने ऐसी भयावे परस्थितियों का सामना किया हो और पूर्टेया पराजित हुए हो काश इनोने मुरी बात मानी होती वीरिनी को वो घटना उसी तरह से याद धी जैसे कि वो कल की ही बात हो वो हर दिन सोचती थी कि यदी वैसे नहीं हुआ होता तो उसका जीवन कैसा होता ये घटना एक सो साल पहले की थी सतीमیکा के गुरुकूल से लोटी ही थी वो एक 16 साल की हटी आदरश्वादी लड़की थी अपने चरितर के अमसार वो एक आप्रवासी महिला की जान बचाने के लिए जंगली कुटों के बीच में कूद पड़ी थी परवतेश्वर और दक्ष उसको बचाने के लिए दौर पड़े हाला कि वे उन कुटों को भगाने में सफल हो गए थे लेकिन दक्ष गंबी रुप से घायल हो गए थे वीरिनी दक्ष के साथ आयूराले गई थी जहां वैद उनका उपचार कर सकते थे सबसे चिंता वाली चोट उनके बाएं पाव पर लगी थी जहां एक कुटे ने उनके मुख्यनस को काड़ते हुए कुछ मांस नोचकर निकाल डाला था रक्ति की अत्यदी खानी ने दक्ष को अचेत कर दिया था कुछ घंटों के बाद जब उन्होंने आखे खोली तो उनके मन में जो सबसे पहला विचार आया था सती वो परवतेश्वर के साथ है वीरीनी अपने पती के निकड़ गए और उनका हाथ पकड़ कर कहा उसके बारे में चिंता ना करे मैं उस पर चिलाया था उसे दुख पहुचाने के मेरी मंशा नहीं थे मैं जानती हूँ वो मातर अपना करतव ये निभा रही थी एक महिला की रक्षा करने का प्यास करके वो एक उचित कारे कर रही थी मैं उसे ये बता दूँगे नहीं नहीं मैं अभी भी यही सोचता हूँ कि उसे उस महिला के लिए अपनी जीवन को संकट में नहीं डालना चाहिए था मैं उस पर चिलाना नहीं चाहता था बस इतना ही मुझे कहना था वीरीनी की आखे संकुचित हो और छोटी हो गई उनके पती किसी भी सूरिवन्शी से कम नहीं हो सकते वो कुछ बोलने ही वाली थी तभी द्वार खुडा और ब्रह्मनायक ने अंदर प्रवेश किया दक्ष के पिता और मेलुहा के शासक ब्रह्मनायक एक लंबे कद के अत्यधिक प्रभावशाली वेक्ति थे लंबे घने कालेवाल सवरी हुई दाड़ी लगबग रोह रहत शरीर सयमी मुकट और मित्वेश शुएत वस्त्र उस वेक्ति के अदम में उत्सा को फीका नहीं कर पा रहे थे वेमातर सम्मानी थी नहीं थे बलके मेलुहा में उनका आतंक भी था अपने सम्मान एवम आदर को लेकर जो उनकी अपेक्षाएं थी उस इसतर पर उनका पुत्र खरा नहीं उतर रहा था दक्ष में साहस एवम चरित्र का भाव उनके क्रोध और निराशा का स्रोध था वीरिनी ततकाल ही उड़ गए और धीमे से एक और हो गई ब्रह्मनायक वीरिनी से तभी बोलते थे जब कोई आदेश देना होता था ब्रह्मनायक के पीछे वो दयालू वैदे खड़ा था जिसने दक्ष के छट विछट कर दिये गए पैर का उपचार किया था ब्रह्मनायक ने अपने पुत्र के पैर को देखने के लिए चादर उठाए नीम के पत्तों की पट्टे पैर के चारो और बंदी होई थी वैदे मिलनसारिता से मुस्कुराया महराज आपके पुत्र एक ये दो सब्ता में अपने पैरों पर खड़े हो जाएंगे मैंने बहुत ही सावधानी बढ़ती है चोट का निशान भी हलका रहेगा दक्ष ने पलभर के लिए अपने पिता की ओर देखा उसके बाद उसका सीना फूल उठा वो फुस पुसाया नहीं वैदेजी चोट के निशान च्छत्रियों को गर्व होते हैं ब्रह्मनायक ने अपने नतुना फुलाया एक छत्रियों होने के बारे में तुम क्यों जानोगे दक्ष चुप कर गया वीरीनी गुस्से से खौल रही थी तुमने कुछ कुटों को यह करने दिया ब्रह्मनायक ने तिरसकार पूर्ण धंग से पूछा मैं मेलुहा में हसी का पात्र बन गया हूँ संभावतया पूरे विश्यु में मेरा पुत्र स्वय मुकुत्ता भी नहीं मार सकता दक्ष अपने पिता को एक टक घूरे जा रहा था इस प्रकार के जगडे को आगे बढ़ने से रोकने के लिए और अपने रोगी की मानसिक स्थिती के रक्षा के लिए वैद बचाव को आया महराज मुझे आपसे कोछ चर्चा करनी है क्या हम बाहर जाकर बातचीत कर सकते हैं ब्रह्मनायक में सहमती में सिर हिलाया मेरी बात अभी पूरी नहीं हुई है बाहर निकलने से पहले उन्होंने दक्ष के और मुड़ते हुए कहा था अत्यधिक नाराज विरिनी अपने पती के पास गई जो रो रहे थे आप कब तक ये सहन करते रहेंगे दक्ष अचानक ही अत्यधिक क्रोध से भर गया वे मेरे पिता हैं उनके बारे में आदर से बात करो आपके बारे में उनको कोई चिंता नहीं है दक्ष विरिनी ने कहा वे मातर अपनी विरासत के बारे में चिंतित रहते हैं आपको तो राजा बनने का भी लोब नहीं है तो फिर हम यहां क्यों है मेरा करतब बे मुझे उनके साथ रहना है मैं उनका पुत्र हूँ वे ऐसा नहीं सोचते आप एक ऐसे वेखती हैं जो उनकी विरासत को आगे ले जाने के माध्यम है बस इतना ही दक्ष चुप हो गया उन्होंने आपके एक पुत्री को छोड़ देने पर विवश किया अब आप और कितना त्याक करेंगे वो मेरी पुत्री नहीं है वो आपकी पुत्री है काली भी उसी प्रकार आपकी रक्त और मांस का अंश है जिस प्रकार सती मैं दुबारा इस पर चचा नहीं करना चाहता आपने इस पर कई बार सोचा है बस एक बार इस पर अमल करने की हिम्मत करें हम पंचवटी में क्या करेंगे इससे कोई अंतर नहीं पड़ता अंतर के वर इससे पड़ता है कि हम क्या होंगे दक्ष ने अपना सिर्ह लाया और तुम क्या सोचती हो कि हम क्या होंगे हम प्रसंद होंगे किन्तु मैं सती को अकेले नहीं छोड़ सकता आपको उसे अकेले छोड़ने को कौन कह रहा है बस मैं के वर इतना चाहती हूँ कि हमारा परिवार एक साथ हो जाए क्या? सती क्यों पंचवटी में रहे? वो नागा नहीं है तुम्हारे और मेरे पूर्वजन के पाप है जिनका प्रैस्चिक करना है हमें वे पाप जिनके लिए हमें दंड दिया गया है वो क्यों दंड जहले? वास्तविक दंड तो ये है कि वो अपनी बहन से अलग है वास्तविक दंड तो ये है कि उसके पिता को प्रते दिन अपमानित किया जाता है दक्ष चुप रहा, वो काप रहा था दक्ष मुझ पर विश्वास करें वीजनी ने कहा हम पंचवटी में सुखी रहेंगे यदि कोई दूसरा इस्थान होता जहां हम काली और सती के साथ सुखी रह सकते तो मैंने वो इस्थान चुना होता किन्तो ऐसा अन्य कोई स्थान नहीं है दक्ष ने गहरी स्वास ले किन्तो कैसे वो आप मुझपर छोड़ दें मैं सारे प्रबंद कर लूँगी आप केवल हां कहें आपके पिता कल कर्चप जा रहे है आप इतनी बुरी तरह से घायल भी नहीं है कि यात्रा ना कर सकें इससे पहले कि वे ये जान पाएं कि आप कहां जा चुके हैं हम पंचवटी में होंगे दक्ष ने वीरिनी को एक तक देखा किन्तु विश्वास करें करपया मुझपर विश्वास करें यह हम सब की अच्छाई के लिए है मैं जानती हूँ कि आप मुझसे प्रेम करते हैं मैं जानती हूँ कि आप अपनी पुत्रियों से प्रेम करते हैं मैं जानती हूँ कि आप इसके अलावा किसे अन्यवस्तु की परवाह नहीं करतें बस मुझपर विश्वास करें दक्ष ने सहमती में सिर्ह लाया वीरिनी मुस्कुराई जुक कर अपने पती के निकट गई और उन्हें चूंग लिया मैं सारे प्रभंध कर लूँगी प्रस्वन होती हुई वीरिनी मुड़ी और कक्षी के बाहर निकल गई उसे बहुत सारे काम करने थे जैसे ही वो बाहर निकली तो उसने बाहर सती और प्रभ्रतेश्वर को बैठे हुए देखा उसने सती के सिर पर थपकी दी जाओ मेरी बच्ची जाकर अपने पिता से कहो कि तुम उन्हें कितना प्यार करती हो उन्हें तुम्हारी आशकता है मैं शीगरी वापस आती हूँ जब वीरिनी तेजी से जा रही थी तो उसने देखा कि ब्रह्मनायक उसके पती के कक्ष में वापस जा रहे थे डॉल्फिन के चिलाने से मेलुहा के रानी पुना वर्तमान में आय पहुची एक सदी पुरानी याद ने उसकी आँखों में आसू ला दिया थे उसने अपने पती की और मुड़कर देखा और सीर लाया उसे कभी भी ये समझ में नहीं आया कि उस दिन अंत्ता हुआ क्या था ब्रह्मनायक ने क्या कहा था किन्तो जब अगले दिन वो भागने की योजना के साथ दक्ष के कक्ष में गई तो उन्होंने मेलुहा छोड़ने से मना कर दिया उन्होंने निर्णे लिया था कि उन्हें समराट बना था आपके बेकार के एहम और पिता के अनुमोदन की आवशक्ता ने हमारा जीवन नष्ट कर दिया रहस्य? परशुराम के साथ भारतला को याद करते हुए शिव ने पूछा परशुराम परवदेश्वर बीरभद्र इवन नंदी के साथ शिव बैठा हुआ था काली ने अभी अभी कक्ष में प्रवेश किया था गणेश जो अभी शिव के साथ अपने संबंदों को लेकर असमंजस में था पीछे के और एक किनारे पर शांत खड़ा था शिव ने सती के बड़े पुत्र के प्रवेश को मातर सीर हिला कर अनमोदित किया था बस जी हाँ मेरे विचार से आपको ये जाननी की आशकता है काली ने कहा ये भारत वर्ष की आशकता है कि जो रहसिव नागा लोग अब तक छुपाए हुए थे वो निलकंठ को जानना चाहिए उसके बाद आते निरने कर सकते हैं कि जो कुछ भी हमने किया है वो सही है या गलत निरने करें कि हमें क्या करना चाहिए तुम मुझे यहीं क्यों नहीं बता सकती आपको मुझे पर विश्वास करना होगा मैं नहीं बता सकती शिव ने काली की आँखों में जागा उनने कोई कपट नहीं था उसने अनुभाव किया कि वो काली पर विश्वास कर सकता था पंच्वटी पहुँचने में कितने दिन लगेंगे एक वर्ष से कुछ ही अधिक दिन काली ने उत्तर दिया एक वर्ष? जी हाँ प्रभु निलकंट हमें ब्रंगा राजिका मधुमती नदी में धारा के साथ नौका से जाना पड़ेगा उसके बाद दंडका रने में पैदल चलना पड़ेगा इस यात्रा में समय लगेगा कोई सीधा रास्ता नहीं है काली मुस्कुराई किन्तो उसने कुछ कहने से मना कर दिया वो दंडक्वन के मारकी के बारे में नहीं बताना चाहती थी उसके नगर का वो प्रात्मिक सुरक्षा घेरा था मैं तुम पर विश्वास कर रहा हूँ क्या प्रबंद कर सकते हैं से न पती प्रबंद हो जाएगा प्रभू पुर्वद्व ng शिव ने कहा मलीने शिव के और सम्मान में वन्हें स्थिर जुकाया और अपने दूसरा हां जदैसके लिए फैलाया और क् प्रभुरुद्र का आशिरवाद प्राप्त करने के लिए वे एक विशेश पूजा करने वहाँ आए हुए थे पूजा समाप्त करने के बाद वे मंदिर के एक स्तंभ से सटकर बैठे हुए देवी मोहिनी की पृतिमा को निहार रहे थे जो प्रभुरुद्र की पृतिमा के प क्यों नहीं स्विकारा गया साथ विश्णु के बार संख्या क्यों बंध हो गई हो सकता है कि भविश्य में और भी विश्णु हो किन्तु सभी लोग इनका विश्णु के रूप में सम्मान नहीं करते क्या तुम करती हो एक समय मैं नहीं करती थी किन्तु अब मैं इनकी महानत किये था वे तब भी अनुची थी थे सूर्यवंशी जो पूर्टा प्रभुराम का अनुसराण करते हैं उनके लिए इन्हें समझना कठें है तो फिर आप क्या बदल गया है मैं उनके बारे में और अधिक जान गई हूं इस बारे में कि उन्होंने क्या किया था और क्यों किया शिव ने सती की ओर देखा वे सच में हो सकते हैं संभव हैं कि छोटा सा पाप बड़ी अच्छाई में सहायक बना हो शिव ने सती को गहरी दृष्टी से देखा वो समझ गया था कि वो क्या कहना चाह रही थी जीवन में दयाहींता के बावजोर दिदी कोई विक्ति कि सती गणिश के बारे में बात कर रही थी क्या तुम जानती हो कि जो सने किया वो क्यों किया सती ने गहरी श्वास ली नहीं सती मारी जान बचाई उसने कार्टिक की जान बचाई इसके लिए मुझे उससे लगा होना चाहिए उसने इतना कुछ किया है कि अब मैं यह सोचने पर मजबूर हूं कि वह एक अच्छा मेक्ती है सती चुकचाप शिव की बाते सुनती रहें किन्तु शिव ने एक पुना लंबी स स्वास दी किन्तु यह मेरे लिए सरल नहीं है सती मैं ऐसा नहीं सती में दुख भरी स्वास छोड़ी संभवत या पंचवटी जाने से सब कुछ इस पश्ट हो जाए प्रभू आप क्या कह रहे हैं मैं यह कैसे कर सकता हूं बहुचक के दिलीप ने पूछा दिलीप आयोध् अपना जादू भी खेर रही थी दिन प्रति दिलीप और अधिक स्वस्त होते जा रहे थे क्या आप सहायता करने से मना कर रहे हैं महराज महार्शी का सुर्थ दुर्भावना पूर्ण था उनके आंके संकुचित होकर छोटी हो गई थी नहीं मुनिवर्ण निसंदेह नहीं किन्तु यह संभाव है मैं आपको मारख दिखाऊंगा किन्तु मैं केवल अपने आप यह कैसे कर सकता हूँ आपके पास मित्र होंगे मैं इसकी प्रतिभूती देता हूँ किन्तु एक हमला इस प्रकार का यदि किसी को पता चल जाता है तो फिर क्या होगा मेरे अपने लोग ही मेरे विरुदू हो जाएंगे किसी को कुछ भी पता नहीं चलेगा दिलीप परिशान दिखा मैंने स्वयम को किस मुसीबत में डाल लिया है क्यों क्यों इसकी आवश्यक्ता क्यों है महारशी जी भारत की अच्छाई के लिए दिलीप शांत बने रहे उनके मुग पर चिं से बचाना चाहते हैं तो आपको ऐसा करने की आवशक्ता है महाराज दिलीप ने ब्रगु को एक टक देखा धंकी इस पश्टो प्रकट थी उसने अपना सिर जुकाया बताएं कि कैसे करना होगा महारशी नागारानी के शिव से अनुरोत करने के दो महीने की भीतर ही परवत देश्वर ने पंच्वटी की यात्रा करने का सारा प्रबंध कर लिया था शिव के अनुगामियों की संक्या तब से बहुत अधिक बढ़ गई थी जब वो उस नगर में आया था जहां दैवी प्रकाश चमकता है शिव के साथ इस यात्रा में उसका पूरा परिवार था क्य इसलिए नहीं कि वे एक दूसरे से मिल नहीं सकेंगे बलकि वो जानता था कि इतने लंबे समय तक कार्टिक से दूरी वो सहन नहीं कर पाएगी आयरुवती का चैन चिकित्सा के रोप में सौभावित था शिव सौयम भगीरत और परश्राम की उपस्तिती भी चाहते थे और और उसका सेना पती और सुरक्षा प्रभारी परवतेश्वर आनंदमई के बेना नहीं रह सकता था परवतेश्वर ने उनके साथ यात्रा करने के लिए दो दलों का प्रबंद किया था इस प्रकार सूरिवनशी एवं चंदरवनशी दोनों के 2000 सैनिक 9 जहाजों में सके काशी से चले दो महीने बीच चुके थे और अब वेशाली के निकटा पहुंचे थे मासुदेव के मुख्या गोपाल से अपने वारतलाप को याद करते हुए शिव वीर्भदर नंदी और परशुराम की और मुड़ा नंदी के लावा सभी जहाज की छत पर बैठकर चि शिव ने गांजे का एक गहरा कश लिया धुआ बाहर निकाला और वीर्भदर को चिलम दे दी भदर तुम इससे क्या समझते हो सच कहूं तो आपके वासुदेव मित्र जो अधिकतर बाते बताते हैं वे बकवास है शिव ठाहा का मारकर हस पड़ा उसके अन्य मित्र भी हस पड़े मैं बिल्कुल वैसा ही नहीं कह सकता वीर्भदर शिव पीछे के और मुणा तो गणेश को देख वो विस्मित रह गया शिव चुप हो गया मस्करी का वाता परां सहसा भंग हो गया पर शुराम ने ततकाल ही गणेश के समान में अपना सिर जुकाया किन्तु कुछ क कि एक संकेत है वीर्भदर पर मुस्कुराते हुए गणेश ने कहा संकेत शिव ने कौतुहल से पूछा संभवतेया यह निलकंट के लिए एक संकेत है कि वे किसकी खोच करें ठीक है बोलते रहो अच्छाई और बुराई एक ही सिक्के के दो पहलू है और इस प्रकार निलक को थपकी दी निसंदेह इसके बजाए पूरे सिक्की की खोच करनी है गणेश ने मुस्कुराते हुए सिर्ख लाया शिव ने गणेश को गहरी दृष्टी से देखा निलकंट के मन में एक पिचार उत्पन हो रहा था अच्छाई की खोच और आपको उस खोच में बुराई में कुछ भी नहीं पड़ पाया हा मैं कोशिश करना चाहूंगा वो बैठ गया और उसने वीर्भदर से चिलम ले ली अपने मुह के पास इसे इस प्रकार रखें अपने हाथ उसे चिलम को पकाड़ने का प्रदर्शन करते हुए वीर्भदर ने कहा और मुह से कश खीच ले गड़ेश ने वैसा ही किया और जैसा उसे कहा गया था और वो फिर खासते खासते गिर पड़ा सबी लोग ठाहा का मारकर हस पड़े शिवाय शिव के जो भावहीन उसे अभी भी घूर रहा था वीर्भदर ने हाथ आगे बढ़ा कर गड़ेश की पीट को थपकी दिय और चिलम उसकी हाथ से ले ले गड़ेश लगता है आपको इस बुराई ने कभी चुआ नहीं लेकिन पक्का है कि मैं इसे पसंद करने लगूँगा थोड़ा शर्माते हुए गड़ेश ने छड़ भर के लिए शिवक्यों देखते हुए का और उसने पुना चिलम लिने के लिए अपना हाथ बढ़ा दिया विर्भदर ने चिलम को उसकी पहुँच से दूर करते हुए का नहीं गड़ेश आपको निर्दोश ही रहना चाहिए जहाजों का बेड़ा ब्रंगाओ के दौर पर था पर्वतेश्वर आनंदमई और भगीरत नेतरत जहाज में दौर से अंदर जाने वाले कारियों के निरिक्षन हेतु चले गए थे मैंने इसे पहले भी देखा है मुझे पता है आनंदमई ने दौरों को घुरते हुए कहा किन्तु मैं अभी भी उनके अति सुन्दर चातुरी पर आश्चर चकित हो पर्वतेश्वर मुस्कुराया और उसने अपनी बाहों से आनंदमई को घेर लिया और लगभग उसी समय आनंदमई की जुझलाहट को बढ़ाते हुए अपने काम पर लग गया उत्तंक दूसरा जहास पर्याप्त रूप से उचा नहीं है ब्रंगाओ को बताओ कि वे और अधिक पानी उसमें भर दें पर्वतेश्वर ने देखा भी नहीं कि इसमत आनंदमई ने अपनी भौहें उपर उठाई और अपना सिर हलके से हिलाया उसके बाद वो मुड़ी औ पर्वतेश्वर मुस्कुरा उठा बास बास प्रेम पंचियो भागीरत ने कहा थोड़ा धैरे से आनंदमई खिलखिला कर हस पड़ी और उसने अपने भाई की कमर पर एक चपत लगा दी पर्वतेश्वर मुस्कुराया और उसके बाद वो द्वारों से प्रवेश करने की गतिवधी का निरिक्षन करने लगा ये प्रवेश ठीक तरह से हो जाएगा से नपती भागीरत ने कहा निश्चिंत रहे हम जानते हैं कि ब्रंगा लोग क्या कर रहे हैं यहां कोई विस्मे करने वाली वस्तु नहीं है परवेश्वर ने प्रितेवरी चढ़ा कर भागीरत क योड़ देखा आयोद्या के राजकुमार ने जो सेनवपति शब्द का उप्योग किया था उस पर वह विस्मित था वह आसानी से बात को समझ सकता था कि उसका साला कुछ कहना चाहता था लेकिन वह सतर्क था खुल कर भूलो भगीरत तुम क्या कहना चाहते हो हम इस मार्को परमेश्वर ही जाने कि उन मार्कों पर कैसी कैसी विसमेकारी वस्तुएं चुपी हुई है क्या उन पर इस प्रकार अंधा विश्वास करना बुद्धिमानी है हम लोग नागाओं पर विश्वास नहीं कर रहे हैं बगीरत आनंदमई ने बीच में ही टोक दिया हम लोग न भयंकर दंडक वन में नगाओ के मारदर्शन में जा रहे हैं क्या एक मात्र मैं ही हूँ जो चिंता कर रहा हूं सुनो आनंदमई ने चिट्चिडा कर कहा प्रभू नीलकंठ रानी काली पर विश्वास करते हैं जिसका सीधा सा आर्थ है कि मैं उन पर विश्वास करती हूं और उसी प्रकार तुमको भी करना चाहिए भगीरत में बना सिर्ख हिलाया आप क्या कहते हैं प्रभू मेरे प्रभू है यदि वे आदेश देते हैं तो मैं अगनी की दिवारों पर चढ़ जाओंगा प्रभू ने कहा और वो बाहर नदी के किनारे के और देखने लगा जहा जहास को अत्यदिक बल के साथ खीचा जा रहा था मेलूहा का सिनापती भगीरत के और मुडा परंतु मैं कैसे भूल सकता हूं कि मेलूहा के सबसे महान व्यग्यानिक ब्रहस्पती के हत्या गणेश ने की है और मैं ये भी नहीं बूल सकता कि उसने सामराज के हिर्दय मंदा शिखर को नश्ट किया है इन सब के बावजूद मैं उन पर कैसे विश्वास कर सकता हूं आनंदमई ने परवतिश्वर की और और उसके बाद अपने भाई की और असहचता से देखा नहीं कृतिका आयुर्वति ने कहा मैं ये नहीं कर सकती उनके जहास की किनारों में इस समय का सदूपियोग आयुर्वति से बाते करने में कर रही थी आयुर्वति जी कृपिया मेरी बात सुनिये आप जानती है कि मुझे इसकी आवशकता है नहीं तुम्हें इसकी आवशकता नहीं है और मुझे पक्का विश्वास है कि यदि तुम्हारे पती को ये पता हो वे भी इसके लिए नहीं कहते उन्हें जानने की आशक्ता नहीं है कृतिका मैं ऐसा कोई भी काम नहीं करने वाली जिससे तुम्हारी जान को संकट हो क्या यह सपष्ट है आयुरुवति कार्थिक के लिए कोई आशधी तयार करने लगी उसे परवतेश्वर के साथ अभ्यास क चुपा लिया आपको परिशान करने के लिए मुझे श्हमा करें कृतिका ने कहा आयुरुवति पीछे की और मुड़ी मुझे श्हमा करना यदि मैं तुमसे असब ही रूप से पेश आई कृतिका परंतु ये तुम्हारी अपनी भलाई के लिए ही है कृपा कर मेरे पती को ना बताएं निसंदे हैं नहीं आयुरुवति ने कहा परंतु तुम्हें वीरभदर से सोयम कहना चाहिए है ना कृतिका ने सहमती में सिर्ख लाया और कक्षे से बाहर निकलने ही वाली थी कि आयुरुवति ने उसे पुकारा उसके अंगवस्त्रम की और संकेत करते हुए ब किया तुमने निलकंड से कुछ भी नहीं सिखा है तुम्हें एक संपूर्ण इस्त्री हो चाहे जैसी भी हो तुम्हारा पती इसलिए तुमको प्रेम नहीं करता है कि तुम उसे कुछ दो बलकि इसलिए करता है कि तुम वह हो जो हो कृतिका ने बुद्बुदा कर एक विनम धारा मधुमती पर आगे बढ़ गया कुछ सपताहों बाग उन्हों ने उस इस्थान को पार किया जहां शुव ने परशुराम से युदि किया था युद किया था पूर्वदस्यों की पीट पर थपकी मारते हूए शुव ने कहा परशुराम ने शिव की और देखा और उसके बाद सती की और देखा वास्तों में ये वो इस्थल है जहां प्रभूने मेरी रक्षा की थी सती परशुराम को देखकर मुस्कुरा दी वो जानती थी कि ऐसे में कैसे लगता है शिव दौरा बचाया जाना उसने अपने पती की और प्रेम से एक ऐसे वेक्ति को जो अपने आसक्वास के वेक्तियों के जीवन से विष्ट को निकाल सकने की छम्ता रखता है जबकि वो सुयम अपनी यादों के विष्ट का वमन नहीं कर पाया था और आज भी उन यादों के दानों से पीड़ित थे उसने चाहे जितने प्रियत्न किये वो उनके अतीत को भूलवा पाने में सफल नहीं हो पाई थी संभवतिया यही उसका भाग गया था सती का चिंतन चक्र परशुराम ने तोड़ दिया ये वो इस थल है जहां हमें मुड़ना है प्रभू सती ने उस ओर देखा जिस ओर उस निशकासित वासुदेव ने संकेत किया था वहां कुछ भी नहीं था ऐसा प्रतीत हो रहा था कि नदी सुन्दरी व्रक्षों के जुर्मुट का घागरा पहने हुए आगे बढ़ती हुई पूर्वी समुद्र के और चली गई थी कहा शिव ने कहा उन सुन्दरी व्रक्षों को देखें प्रभू परशुराम ने अपने कटे होए बाए हाथ से जुर्मुट के और संकेत करते हुए कहा वे इस छेत्र को अपना नाम देते हैं सुन्दरवन सुन्दरवन सती ने पूछा जी हाँ देवी परशुराम ने कहा वे एक अती सुन्दर रहस को भी छुपा कर रखते हैं काली के आदेश पर नेत्रत्व जहाज उस जुर्मुट के और मुड़ गया जिसकी और परशुराम ने संकेत किया था अपने जहाज से दूरी होने पर भी सती देख पा रही थी कि परवतेश्वर भी जहाज की छट पर थे और काली के और देखते हुए नागारानी से विवात कर रहे थे काली ने उन्हें अंसुना कर दिया और उधर जहाज उस ओर आगे बढ़ने लगा जिस ओर जाना घा तक लग रहा था वे क्या कर रहे हैं गबराहट में सती ने पूछा वे भूमी से ठकरा कर रटक जाएंगे उनको उस समय हैरानी हुई जब नीतरत्व करने वारा जहाज उन पेड़ों को धक्का देता हुआ आगे की और बढ़ गया पवित्र जील के नाम पर ये क्या है विसमित शिव फुस पुसाया जड़ वहिन रक्ष जड़ वहिन नहीं प्रभू परशुराम ने कहा उनमें जड़ हैं किंतुवे भूमी में नहीं लगे हुए हैं जड़ दलल में तैरते रहते हैं परंदु ऐसे व्रक्ष कैसे जीवित रह सकते हैं सती ने पूछा ये कुछ ऐसा है कि जो मैं भी नहीं समझ पाया हूँ परशुराम ने कहा संभवतिया ये नागाओं का जादू है राजिसी जहाज के पीछे अन्य जहाज भी सुंदरी ब्रक्षों के तैरते जुर्मुट में सरलता से प्रवेश कर गये और उसके बाद वे एक जील में प्रविश्ट हुए जहां मधूमती का जल्द विनम्र तर परशुराम ने बाद कर दस जहाजों को खड़ा कर घुनारों पर लगे लंबे खंबों में बांद कर दस जहाजों दिया गया उन्हें एक दूसरे से तैरते हुए ही बांद कर घने सुंदरी व्रक्षों के जुर्मुट में चुपा दिया गया आगे कमार्ग पैदल तै करना था दो हजार सैनिकों को दंडकारनी के बीच से होकर जाना था उन सबको नेत्रत्व जहास के आसपास जमा होने के कहा गया काली मुख्य मस्तूल पर चड़ गई ताकि सभी लोग उसे देख सकें आप सभी सुनें सभी लोग शान्त हो गए काली का सरतत्काल ही अनुपालन की मांग कर रहा था आप सभी लोगोंने दंडकारनी के बारे में अफवाहें सुनी होंगी आपने सुना होगा कि दं के राही को नश्ट कर देते हैं ये वन विश्युक्त व्रक्षों से भी भरा पड़ा है और जो लोग मुर्खतावश कुछ खा लेते हैं या उन्हें चूते हैं वे भी समाप्त हो जाते हैं सैनिकों ने चिंता से काली की और देखा ये सभी अफवाहें सही हैं अत्यधिक भ प्रवेश भी कर रहे थे इन शापित वनों में कोई अतिसाहसिक बनकर अपने भागे को आजमाने की सोच भी नहीं रहा था काली के शब्द ने उनके द्रण विश्वास को मात्र पक्का ही किया था मेरे अलावा केवल गणेश और विश्वदिम नहीं इन मृत्यों समान मार वर्गों के बारे में जानते हैं यदि आप जीवित रहना चाहते हैं तो हमारे आदिशों का पालन करें और वही करें जो हम कहें यदि ऐसा आप नहीं करेंगे तो मैं वचन देती हूं कि आप पंचवटी जीवित नहीं पहुच पाएंगे सैनिको ने जोशीले ढंगे से सिर हिला कर सहमती प्रकट की दिन के बचे हुए समय में आप जहाजों पर विश्राम कर सकते हैं भोजन करें और एक नींद ले लें सूर्योदे के साथ ही हम रवाना हो जाएंगे आज कोई भी सुन्दरवन में अकेले इधर उधर विश्राण नहीं करेंगा हो सकता है कि वे जान जाएंगे कि इन वनों में सुन्दरता कम और क्रोडता अधिक है काली मस्तूल से नीचे उतरी तो उसने देखा कि शिव और सती नीचे खड़े थे दंड़कवन यहां से कितनी दूर है सती ने पूछा काली ने आसपास देखा और उसके सती के और देखा हम लोग एक बहुत बड़े काफिले में यात्रा कर रहे हैं साम मानते हैं यह दूरी एक महीने में तैह हो जाती है लेकिन मुझे लगता है कि हमें दो से तीन महीने लग जाएंगे हाला कि इसमें कोई बुराई नहीं मैं मृत्यू की अपेक्षा धीरे चलन लगेगा जब हम दंड का रहने पहुचेंगे तब उसके बाद पंचवर्टी पहुचने में और छे महीने लगेंगे शिव ने कहा जहाज से हमें प्रयाप्त मात्रा में खाने का सामान लेकर चलना चाहिए इसकी कोई आवश्यकता नहीं है शिव काली ने कहा अतरिक्त भार हमें धीमा कर देगा ये वन ने आवश्यक भोजन से परिपूर्ण है हमें मातर साल्थान रहना है कि हम वो नहीं खाएं जो हमें नहीं खाना चाहिए परन्तु भौजन ही एक मातर समस्या नहीं है हम लोग नौ महीने वनों में बिदाएंगे कई अन्य संकड भी आ सकते हैं क जिसमें अनेक लोग एक अत्यधिक विशाल पत्तल में मिलकर खाना खाते हैं ये पत्तल केले के पत्तों को एक साथ जोड़कर बनाए रहाते हैं शिव, सती, काली, गणेश, कार्तिक, प्रवतेश्वर, आनंदमई, भगीरत, आयुर्वती, परशुराम, नंदी, वीरभद्र प्रवतेश्वर को ये प्रथा अजीब और आस्वास्तिकर प्रतीत हुई, किन्तु सदैव की तरह उसने शिव के आदेश का पालन किया, इस प्रथा के पीछे कारण क्या है महारानी, भगीरत निकाली से पूछा, हम नागा लोग भोजन की देवी अनपूर्णा में आस्थ की जाती है, जब हम यात्रा कर रहे होते हैं तो इसी प्रकार अपना भोजन करते हैं, अब हम सभी भाई बहन हैं, हम लोग इस यात्रा में एक जैसे भागे वाले बन चुके हैं, ये बात तो सच है, भगीरत ने कहा, और साथ में ये भी सोच रहा था कि सामुदाएक भोज बचने का एक बहुत ही अच्छा तरीका है, क्या सचमुच ही दंडग भायानक है महारानी, पर्वतेश्वर ने पूछा, जब फिर ये अफ़वाहे अनुशासर सुरिश्चित करने के लिए हैं, एक वन बहुत अधिक देखरेक करने वाली किसी दयालू माता की तरह हो सकता ह यदि हम उसके नियमों का पालन करें, लेकिन यदि हम रास्ते से भटक जाते हैं तो वो एक दानब की तरह हो सकता है, जो आपको ततकाल ही परास्त कर देगा, अफवाहे अवश्य ही अनुशास्चित करने का माध्यम बनती हैं, नौ महीने का समय एक ही मार्क पर चलने के लि बहुत चर्चा हो गई, अब हमें भोजन करना चाहिए, और इन सब के मध्य आयुर्वतिक करतिका और विर्भद्र को देख रही थी, कौर लेने के बीच वीच में विर्भद्र कार्तिक की और संकेत कर रहा था, वे दोनों ही कार्तिक को प्रेम भरे भाव से ऐसे देख रहे सबसे आगे काली और गणेश थे, कोई मार्ग दिखाई नहीं पड़ रहा था, हर दिशा को सगन जाडियों ने पूरी तरह से ढखा हुआ था, विर्भद्र को देखकर प्रवतेश्वर थोड़ा शांत हो गया, क्या प्रभू आ रहे हैं, नहीं सिनपती, केवल मैं, प्रव प्रवतेश्वर के आखें जुझलाहट में संकुचित हो गई, देवी मैं अपने धैरे की अंतिम सीमा पर हूँ, या तो आप सीधे सीधे उत्तर दे, या फिर मैं अपने आदमियों के साथ जहास से रवाना हो जाऊंगा, मुझे नहीं पता कि आपका विश्वास जीतने के मुझे क्या करना चाहिए सेना पती, क्या अभी तक की यात्रा में मैंने ऐसा कोई काम किया है जिससे आपके लोगों को कोई कष्ट पहुचा हो, काली ने पश्चिमी दिशा में संकेत करते हुए कहा, आपके सैनिकों को मात्र इतना ही कि इस दिशा में सो मीटर तक जाड़ि जा रहे थे जो अवेदिय थी, गणेश और विश्वदिम ने उस पंक्ति के दोनों छोरों पर थे, वे बाहर की और देखते हुए अपनी तलवारे निकाले हुए थे, उनकी मुद्राओं से इस प्रश्ट था कि वे उन सैनिकों की रक्षा किसी अंजान संकट से कर रहे थे कुछ देर के बाद विरभद्र और सैनिक तब आश्यर चकित रहे गए जब वे उस सघन जाड़ियों से निकल कर एक रास्ते पर आ गए, वो इतना चोड़ा था कि दस अश्व एक साथ चल सकते थे, हरे प्रभु राम के नाम पर ये कहां से निकल आया, आश्यर चकित विरभद्र थोड़ा बढ़कर गया और आगे जाने वाले सड़क मारगों को विश्मे से देखा, वो एकदम ही सीधा सपाट सामने दूर तक जाता दिख रहा था, वो पत्रों भरा एक मारग था जिसे बहुत हद तक समतल कर दिया गया था, उस सड़क मारग के समनांतर दोन कावली लताओ से बने हुए हैं, काली ने कहा, यदि आप चाहें तो इनकी पतियों को खा भी सकते हैं, लेकिन जो बाड़ा बाहर जंगल के और लगा हुआ है, वो बहुत विशाक्त है, यदि उनके काटे भी आपको चूप जाएं, तो आपको अपने ईश्वर से प्रातना करने तक का समय नहीं मिल पाएगा, परवतेश्वर ने अपनी भौहों को उचा किया, इन लोगों ने इन्हें कैसे बनाया, वेरभदर काली के और मुडा, महरानी जी क्या ये बस इतना ही है, क्या हमें बस इतना ही करना है, इस सड़क मार्क को खोजना है और आगे बढ़ते वो अपनी कीरति के नुसार प्रकाश भैलाते और गर्मे प्रदान करते हुए चमकने वाला था, हाला कि उस सघन सुंदरबन में सूरज अपने अगनिमे स्वरूप की छाया मातरी था, शिव के काफिले की चलने के लिए मार्क दिखाने के लिए उसकी कुछ किरने ही उस सघ पत्तियों से छंकर धरती तक आने में सफल हो पा रही थी, नागाओं की सड़क तक सफाई किये हुए इस्थान पर एक सव आदमियों का एक दल छोड़ दिया गया था, उन्हें इस पश्ट आदेश दे दिया गया था, जंगल की और से आने वाले किसी भी पशुआ किसी अन नामदायक और सुरक्षित रास्ते की, जुलूस के दोनों किनारों पर घुरसवार दल थें जो मशाले लेकर मार्गों को प्रकाशित कर रहे थे, काले अश्वपर सवार विशुदिमनी के साथ परवतेश्वर भगेरत और आनंदवई भी आगे आगे चल रहे थे, क्या हमें सचमुछ ही पीछे की और पहरा देनी क्या शकता है गणेश? वीरभद्र ने पूछा, तैरते हुए सुन्दरी के जुर्मुट को ढूंड पाना लगबग असंभव है, हम लोग नागा है, सभी हमसे ग्रणा करते हैं, हम कभी भी आसाधान नहीं रह सकते, ये अंत दोनों ही दोनों और से उसकी सुरक्षा कर रहे थे, वहाँ में कुछी दूरी पर थे कि एक जंगली सुर चहल कदमी करता हुआ उनकी और आया, वीरभद्र ने आज तक जितने सुर देखे थे उनमें वो सबसे बड़ा था, वो लगबग दो मीटर लंबा और एक मीटर रू था और उसी मध्य उसने धीमे से परशुराम को अपना सिर हिलाया, परशुराम आगे के और उचला और उसने अपनी कुलहाडी को हावा में लहराया, जिसकी धार से उस सुर का सिर एक ही वार में धर से अलग हो गया, वीरभद्र परशुराम की और उसकी सहायता के लिए धी ये देरे बढ़ रहा था कि तभी गणेश ने तेजी से उसे रोकते हुए कहा आप दूसरी और अपनी आखों को केंद्रित करते रहें वीरभद्र परशुराम इससे संभालने में सक्षम है परशुराम इस बीच उस पशु के शरीर को जगा जगा से काड़ दिया था उसके ब लिया था वो मुणा और सड़क की और चल पड़ा उसके पीछे वीरभद्र और परशुराम थे जैसे ही वे सड़क पर पहुंचे तो वीरभद्र बोल पड़ा वो एक विशालकाई जंगली सूर था वास्ताव में वह बहुत ही चोटा था क्योंकि वह अभी युआ ही था ग प्रतिक्षा कर रहे थे वो गणेश की और मुणा अब क्या करना है अब हम प्रतिक्षा करते हैं अपनी तलवार निकालते हुए गणेश ने कहा उसका स्वर शांत था हमें इस प्रवेश द्वार को कर प्राता तक सुरक्षित रखना है जो कोई भी इसमें प्रवेश करने क प्रयास करता है उन्हें नश्ट कर देना है केवल कल तक ही तब तक क्या ये जाड़ियां पूरी तरह से उख जाएंगी बिल्कुल सही ऐसा ही होगा एक शेर की तीर गुराहट को सुनकर वीर्भद्र उठ बैठा कोई पशु संभावतया एक हिरन उस विशालकाय बिल्ली की प यातरा प्रारंभ कर दी थी वीर्भद्र ने अपने अंगवस्त्रम को शरीर पर लपेट लिया और हथेलियों पर फूप मारी बहुत ठंड थी उसके पास उसने देखा कि परशुराम खराटे लेता हुआ अपना मू आधा खोले हुए गहरी निद्रा में डूबा हुआ था वीर्भद्र अपनी कोहनी के बल उठा और पीछे मुड़ा अन्य पचास सैने पहरे पर खड़े हुए थे उनकी तलवारे बाहर निकली हुई थी उन्होंने अपने अन्य साथियों से पहरे का भार आधी रात में लिया था गणेश मैं यहाँ हूँ वीर्भद्र गणेश न ही है कि जैसे यह कभी काटी ही नहीं गई थी अब सड़कमार्ग पूरी तरह से सुरक्षित है अब हम यहां से आगे बढ़ सकते हैं आधा दिन यदि हम तेजी से चले तो शेश लोगों तक पहुच जाएंगे तो फिर हम किस चीज की प्रतिक्षा कर रहे हैं तुम्हें काफिले के मद्ध से निकल कर अपने पती के साथ रहने के उद्देश से काफिले के पीछे की ओर चली गई थी वो गणेश के साथ वारतालाप का आनंद ले रही थी और धीरे अपनी राजकुमारी के बड़े पुत्र से उसे लगाओ होने लगा था गणेश जिसका अश्व परशुराम ने अपने अश्व को थोड़ा धीमा किया ताकि वो उनके साथ हो जाए वो उत्सुत था क्या आप जानते थे क्रितिका ने पूछा हां क्रितिका गणेश के चहरे पर गुस्सा और घ्रणा के भाव ढोन रही थी लेकिन वहां ऐसा कुछ भी नहीं था क्या आप प्रतिशोद का अनुभाव नहीं करते क्या आपको नहीं लगता कि यह एक अन्याय था मैं प्रतिशोद यह अन्याय का अन्याय करता क्रितिकाजि गणेश ने कहा बर हमान्ड की अच्छाई के लिए न्याय का स्थित्व होता है ताकि संतुलन बना रहे मनिष्यों में परशुराम ने बीच में ही टोका, किन्तु क्या प्रतिशोद आपको अच्छा अनुभाव नहीं कराएगा? आपने प्रतिशोद ले लिया, आपने लिया ना? गणेश ने परशुराम से पूछा, क्या आप पहले से अच्छा अनुभाव करते हैं? परशुराम ने गहरी स्व शवास ली व अच्छा महतोस नहीं करता था तो इस प्रकार आप दख्ष के साथ कुछ भी नहीं करना जाते वीर्भद्र ने पूछा गढ़ेशनें अपनी आखे संकुझेत की मैंसकी कोई पर्वाह नहीं वीरभद्र मुस्कुराया परशुराम ने वीरभद्र के प्रतिक्रिया पर अपनी तियोरी चढ़ा ली परशुराम ने पूछा यूज़ अधिक नहीं वीरभद्र ने बस इतना है कि अंतता मैं आज उस बात को समझ गया जो एक दिन शिव ने मुझसे कहा था उन्होंने कहा था कि प्रेम का विपरित गरणा नहीं होता गरणा मात्र उतना ही है कि जब प्रेम बुरा हो जाता है प्रेम का विपरित वास्तों में उदासीनता है जब आप इस बात की कोई परवार नहीं करते कि उस वेक्ति के साथ क्या होता है और क्या नहीं होता भोजन बहुत स्वादिष्ट है शिव ने मुस्कुराते हुए कहा सुन्दरी व्रक्षों के जुर्मुट से निकल कर चलते हुए शिव और उसके साथियों को दो महीने बीच चुके थे वे लोग अभी अभी भायानक दंडक वन में प्रविश्ट हुए थे सडक मारक समाप्त हो चुका था और एक बहुत बड़े खुले छेत्र में परवर्टी थो चुका था इस छेत्र में शिव के दल के अलावा और अधिक संख्या में लोग समा सकते थे जैसा कि नागाओं की प्रथा थी समोह में लोग विशालकाय पत्तलों पर सामोही करात्री भोजन कर रहे थे काली मुस्कुरई वन में वे सभी कुछ है जिनकी हमें आवशकता है सती ने गडेश की पीट पर थपकी मारी वो शेश परिवारों से अलग सवारी कर रहा था अतास्ति समोही करात्री भोज का आनंग ले रही थी जहां वो अपने बड़े पुत्र के साथ बाचीत कर सकती थी क्या भोजन ठीक ठाक है बहुत अच्छा है मा गडेश मुस्कुराया गडेश कार्तिक के और मुड़ा और इसने एक काम उसके और खिसका दिया कार्तिक जो इन दिनों बहुत ही कम मुस्कुरा रहा था उसने अपने बड़े भाई के और लगाउ से देखा धन्यवाद दादा भागीरत ने काली के और देखा वो स्वयम को अब और अधिक रोक नहीं पा रहा था महरानी जी ये पांच मार्ग इस खुले छेतर से बाहर की और क्यों निकल रहे है मैं सोच ही रही थी कि अभी तक आपने ये प्रश्ट पूछने से स्वयम को रोका कैसे हुआ था सभी लोग काली के और मुण गए बहुत ही सरल इनमें चार मार्ग आपको दंडक वन के और अधिक सघन वन की और ले जाते हैं इतने सघन के आप विनाश को पहुच जाते हैं कौन सा सही मार्ग है भगीरत ने पूछा मैं आपको कल प्राताह बताऊंगी जब हम यहां से प्रिस्थान करेंगे ऐसे खुले छेतर और कितने हैं काली शिव ने पूछा काली के होट एक बड़ी सी मुस्कान में खिज गए पंच्वटी के रास्ते में ऐसे पांच खुले छेतर हैं शिव प्रभू राम दया करें प्रवतेश्वर ने कहा इसका अर्थ है कि तीन सहस्त्र अवसरों में मातर एक अवसर है जब हम पंच्वटी के लिए सही मारगे का चैन कर सकते हैं हाँ काली मुस्कुराई आनंद में खीज भरी हसी हस रही थी काली ने सती शिव और नंदी को थोड़ा आगे सवारी करते हुए देखा शिव ने अभी अभी ही कुछ ऐसा कहा था कि सती और नंदी खिलकिला कर हास पड़े थे इसके बाद नीलकंठ नंदी के और मुड़े और उसकी और आर्थपूर्ण धंग से अपनी पलके जपकाई काली आहिरुवती के और मुड़ी उनमें यही कुछलता है वे पंचवटी के और जाने वाले उस काफिले के बीच चल रहे थे मदुमती नदी के पास से उनकी यात्रा को आरम हुए तीन महीने बीच चुके थे दंड़क जैसे सघन बन में होते हुए भी उनकी यात्रा आश्चेर जनक रूप से शांती पूर्ण रही थी यद्देपि धकाउ अवश्य रही ऐसे वारतलाब से ही उब कम की जा सकती थी कौनसी कुशलता आईरुवती ने पूछा लोगों के दुख हरके उनमें शुक शांती लाने की कुशलता काली ने कहा हाँ वो तो है आईरुवती ने कहा किन्तु वो उनकी कई कुशलताओं मेंसे एक मातर है ओम नमस्शिवा है कालिव इसमित थी मेलुहा की वैद ने पुराने मंतर को भरष्ट कर दिया था ओम और नमाह शब्द केवल देवों के लिए ही उप्योग किये जाते थे किसी भी जीवित मनुश्य के लिए नहीं नागारानी ने आगे जाते हुए शिव को देखने के लिए अपना चहरा गुमाया और मुस्कुराई कभी कभी एक सामान आस्था गहन शांती प्रदान कर देती है काली ने आयुर्वती की कही हुई पंक्ती को दोराया ओम नमस्शिवा है समस्त ब्रह्मान प्रभुशिव के समक्ष सिर जुकाता है मैं प्रभुशिव के समक्ष सिर जुकाती हूँ आयुर्वती कार्ति की और मुड़ी जो थोड़ा पीछे सवाली कर रहा था वो बालक चार वर्ष की आयू से कुछ महीने अधिक का था लेकिन वो नौ वर्ष का प्रदीत हो रहा था उसे देख मन विचलित हो रहा था उसकी बाहें और मुख पर चोट के निशान थे उसके पीट के ओपर दो तलवारे एक दूसरे को आर पार करती हुई टंगी हुई थी धाल का कहीं अता पता नहीं था उसकी आँखे बाड़ो पर टिकी हुई थी जो आने वाले संकट की खोज कर रही थी लगभग अपनी जान पर खेलते हुए जिस दिन उसके भाई ने अकेले ही शेरों से उसकी जान बचाई थी उस दिन से कारतिक पूरी तरह से अंतर मुखी हो चुका था अपने माता पिता कृतिका और गणेश के अलावा वो किसी अन से ना के बराबर बाते करता था वो कभी मुस्कूराता तक नहीं था वो सदै और शिकारी दलों के साथ वनों में जाता था कई बार उसने अकेले ही पश्वों का शिकार किया था विस्मित सैनिको ने आयरुवती को कारती के कारनामों का वर्णन दिया था कि वो कैसे शिकार करते समय शांत केंद्रित और प्रूर बन जाता था आयरुवती ने एक आहा भरी जबसे उन्होंने काशी को छोड़ा था तब से पिछले कुछ महीनों में काली का आयरुवती के साथ बहुत अच्छा संबंध हो चुका था वो फुस्फुसाई मेरे विचार से आपको प्रसंद होना चाहिए क्योंकि उसने अपने जीवन से उचित सीख ली है वो अभी बालक है आयरुवती ने कहा अभी उसे बड़े होने में बहुत साल लगने वाले है उसे कब बड़ा होना है ये निर्णे लिने वाले हम कौन होते हैं काली ने कहा ये चैन उसका अपना है एक दिन वो हम सबको गरवानवित करेगा मधुमती के तट से चले हुए आठ महीने बीच चुके थे काफिला नागाओं की राजधानी पंजवटी से केवल एक दिन की दूरी पर था वे एक सड़क के किनारे शिवर लगाय हुए थे जो एक विशालकाय नदी के निकट था ये नदी उतनी ही बड़ी थी जितनी प्रारंभ में सरस्वती हुआ करती थी भगीरत ने सोचा था कि ये महान नदी वही पौरानिक नर्मदा नदी होगी वो सीमा जिसके बारे में प्रभु मनु ने कहा था कि उसे कभी भी पार नहीं करना है वे इस समय उस नदी में उतरी किनारे पर थे ये अवश्य ही नर्मदा होगी भगीरत ने विशुदिम ने से कहा मेरा नुमान है कि हम इसे कल पार करेंगे प्रभु मनु हम पर दया करें परवतिश्वर बोल पड़ा हाँ यही होगी नर्मदा दक्षर छेतर में एक मातर ऐसी नदी है जो सरस्वती के समान विशाल काये है विशुदिम ने मुस्कुराया वे लोग पहले से ही नर्मदा से बहुत दूर दक्षर में आ चुके थे महोदय कभी कभी हमारा मन हमें भुलावे में डाल देता है ध्यान से देखे हमें इस नदी को पार करने की कोई आवशक्ता नहीं है आनंदमई के आखे आश्चर में बड़ी हो गई बहान भगवान रुद्र के नाम पर ये नदी तो पश्चिम से पूर्व के और बहती है विशुदिम ने ने सहमती प्रकट की जी हाँ ऐसा ही है राजकुमारी जी ये नर्मदा नहीं हो सकती उस नदी के बारे में तो हमें पता है कि वो पूर्व से पश्चिम के और बहती है प्रभूर राम दया करे भगीरत चिला पड़ा ऐसी बड़ी नदी का अस्तित्व हमसे कैसे चुपा रह सकता है ये समझत भूमी ही गोपनी है राजकुमार विशुदिम ने कहा ये गोदावरी है और आप देख सकते हैं कि जब ये पूर्वी समुदर तक पहुशती है तो कितनी बड़ी हो जाती है परतेश्वर ने विसमे से घूर कर देखा उसने अपने हाथ जोड़े और बहते हुए पानी को जुक कर नमस्ते किया गोदावरी एक मातर ऐसी नहीं विशुदिम ने कहा मैंने अफवाहे सुनी है कि सुदूर दक्षण में ऐसी कई अन्य दैत्याकार न दिया है भगीरत ने विशुदिम ने की और ये सोचते हुए देखा कि अगले दिन ना जाने और कितनी चीज़े होंगी जो उन्हें आश्यर में डाल देगी गणेश नंदी ने कहा हाँ दलपती नंदी गणेश ने भी पूछा नंदी काफिले के पिछले भाग की और चला गया था उसे काली का संदेश गणेश तक पहुचाना था नागाओं की सीमाओं की चौकी काफिले के साथ मान की वेवहार ही करेगी उन्हें इस बात से कुछ भी लेना देना नहीं है कि काफिले में रानी और लोकादीश भी यात्रा कर रहे हैं जब भी गभी उनके कल्यान की बात आती थी तो काली सदैव ही साधान रहती थी इसका परोग शूप में ये अर्थ था कि उस काफिले की निगरानी नागाओं की रजधानी तक होने वाली थी ताकि किसी भी प्रकार के संभावित संकट को प्रभावहीन किया जा सके गणेश ने सहमती प्रकट की धन्यवाद दलपती नंदी ने नागाओं की उस चौकी को देखा जिसे उन्होंने अभी अभी पार किया था ये सव आदमी के सुरक्षा प्रदान कर सकते हैं गणेश ये लोग यहां एकांत में नगर से एक दिन की दूरी पर हैं इस चौकी में कोई दुर्ग भी नहीं है आप तक नागाओं की विस्तरत सुरक्षा विवस्ता को देखकर ऐसी विवस्ताएं जो प्रवीरता की चरम पर हैं इस चौकी का धे समझ में नहीं आ रहा है गणेश मुस्कुराया अपनी सुरक्षा के विवरणों के बारे में वो समानतया किसी भी ऐसे विक्ति से बाते नहीं करता जो नागा नहीं था परन्तु ये नंदी था शिव की परच्छाई उस पर संदेह करने का अर्था था शिव पर संदेह करना ये मार्क पर बहुत अधिक सुरक्षा प्रतान नहीं करते परन्तु यदि ऐसा कोई आक्रमण होता है तो ये पूर्व जेतावनी का कारे करते हैं तब इनकी भूमिका पंचवटी के मार्क में नगर तक जाल बिचाने की होती है जो कि ऐसा पीछे हटते होए करते हैं नंदी ने तेवरी चड़ा ली एक सीमान्त चौकी केवल जाल बिचाने के लिए परन्तु ये उनका प्रात्मिक कारे नहीं है गडेश ने अपनी उंगली से संकेत करते होए कहना जारी रखा उनकी सबसे प्रमुग भूमिकर नदी की ओर से किसी भी प्रकार की आक्रमर से हमें बचाना है नंदी ने गुदावरी कोड देखा निसंदे ये अवशी ही कहीं जाकर पूर्वी समुद्र में मिलती होगी ये एक ऐसा प्रवेशद्वार जिसका लाब उठाया चा सकता था नागाओं ने सच में अच्छी योजना बना रखे थी पूर्ण चंद्रमा के मध्धम प्रकाश ने दंडक वन के पशुओं को जूटी सुरक्षा का आस्वासन दे दिया था चंचंगर आ रही चांधनी में वे सुस्त पड़ गए थे शिव के शिविर में शांती चा गई थी सभी लोग सो रहे थे अधिकतर लोग देर राग तक जगे हुए थे वे लोग सुंदर बन एवं दंडक के संकट पूर्ण वनों से आश्चर जनक रूप से बिना किसी घटना के इतनी लंबी यात्रा पर वाद विवाद कर रहे थे पंचवटी मात्र एक दिन की दूरी पर था आचानक शंक ध्वनी के कर्ण भेदी सुर ने रात्री की शांती को भंग कर दिया वास्तों में एक नहीं अनेक शंकों की ध्वनिया आने लगी थी उस विशाल का शिविर के मध्य में काली ततकाल ही उट खड़ी हुई उसी के साथ शिव सती और कार्टी भी शिव क्या भकवास है इसको लाहल पर शिव चिलाया काली नदी के और देख रही थी वो इस्तब्दी थी ऐसा इससे पहले कभी नहीं हुआ था वो शिव के और मुणी उसने दात पीसते हुए कहा आपके लोगों ने हमें धोका दिया है सारा शिवर जग चुका था और शंक के शैल लगातार चेतावनी दे रहे थे गणेश जो इन शंकों की गरजना के सबसे निकट नदी के समीब शिवर में था वो सीधा उस और भागता जा रहा था नंदी वीरभदर और परशुराम उसके पीछे थे ये क्या हो रहा है वीरभदर अत्यदिक बल लगाकर चीखा ताकि उसको लाहाल में उसकी आवास सुनाई दे सके शत्रों के जहास गुदावरी में हमारी और चले आ रहे हैं गणेश चिलाया उन्होंने हमारी चेतावनी विवस्था को भंग कर दिया है अब क्या करें नंदी चिलाया सीमान त्चौकी पर चलना है हमारे पास गुप्त नौकाएं है नंदी पीछे मुड़ा और से तीन सो सैनिकों तक आदेश पहुचा दिया उन्होंने संकट को सामने देख अपने मोर्चे संभाल लिये थे वे सैनिक उन चार विक्तियों को चुपचाप अनुसरन कर रहे थे वे तेजी से सीमान त्चौकी पर पहुचे जहां पहले से ही सो नागा सैनिक गुपत नौकाओं को पानी के अंदर धकेल रहे थे इसी बीच विश्वदिम्न जो शत्रों के संकट से सबसे दूर किनारे पर था उसने पहले तो इस अविश्वास से सोयम को निन्तृत किया और उसके बाद वो इस प्रकार की आपास तिस्तिती में अपनाई जाने वाली मान की प्रक्रिया की कारवाही करने लगा एक लाल जोला जलाई गई ताकि दूर पंचवटी को साधान किया जा सके इस बीच भगीरत विश्वदिम्न के पास भाग कराया नदी पर तुम्हारी क्या सुरक्षा ववस्ता है विश्वदिम्न ने भगीरत को जलती हुई आँखों से देखा उसने उत्तर देने से इंकार कर दिया उसे पक्का विश्वास था कि नागाओं के साथ कपड किया गया था भगीरत ने मना सिर्ह लाया और परवतेश्वर के और भागा जो पहले सही अपने सैनिकों को एकत्र करके उन्हें नदी के साथ साथ सुरक्षात्मक बनावट में न्यूक्त कर रहा था कोई सूचना परवतेश्वर ने पूछा वो नहीं बोलेगा सेना पती भगीरत चीखा मेरा भहत सच हो चुका है इन लोगों ने हमें धोखा दिया है हम सीधे इनकी जाल में फस चुके हैं अपने 500 सैनिकों को युद्धी की बनावट में देखते हुए परवतेश्वर ने अपनी मुठी भीच ली नदी की ओर से जो कोई भी आता है उसे नश्ट कर दो और उसके बाद आकाश चमक उठा भगिरत ने उपर की ओर देखा प्रभूर राम दया करें भायंकर जुलंद बाडों की बारिश आकाश से उनकी ओर आती हुई दिखाई दिया इस पश्ट रूप से वे कुछ दूरी से छोड़े गए थे उन्ही युद्धपोतों से जो गुदावरी में तेजी से उनकी ओर बढ़ते चले आ रहे थे ढ़ाले उपर परवतेश वर जोर से चिलाया बीच में शिव और काली ने भी वैसे ही आदेश दिया सैनिकों ने सुयम को ढ़ालों के नीचे छुपा लिया वे बाडो के इस जुरंद संगहार के रुकने के प्रदिक्षा कर रहे थे किन्तु अनेक बाडों ने वस्तरों को अगनी के हवाले करते हुए और शरीरों को भेटते हुए अपने लक्ष प्राप्त कर लिये थे उन बाडों ने अत्यधिक लोगों को घायल कर दिया था और कुछ दुर्बागे शालियों को मृत्यों के द्वार तक पहुचा दिया था कोई आउकाश नहीं था बाडों की बारिश लगातार होती जा रही थी एक बाड आयूरती के पाओ में जा लगा अपने धाल को निकट लाते हुए अपने पैर को खीशते हुए पीड़ा से चीक पड़ी अचानक और आक्रमण की उगरता ने शिव के शिवर के अधिता लोगों को धाल के पीछे दुबक जाने को विवश कर दिया था केंतो बास्तविक युद्ध गोदावरी में ही शिवर के स्थल के पास नदी के तट पर हो रहा था जल्दी से गणेश चीखा यदिबाडों के मुशला धार बारिश इसी तरह कुछ देर और चलती रही तो पूरा का पूरा शिवर धुस्त हो जाएगा उसे तेजी से अपना काम करना था सूरी वंशी, चंदर वंशी और नागा सभी सैने गोदारी नदी में तेजी से आते हुए उन पांच बड़े जहाजों की और अपनी छोटी सी नौकाओं को धक्का देते हुए ले जा रहे थे उन छोटी नौकाओं में चक्मक पत्थर के साथ सूखी हुई जो एक मोटे कपड़े से ढकी हुई थी जब वे एक निश्चित दूरी पर होंगी तो उन गुट नौकाओं को जला दिया जाएगा और उन्हें उन जहाजों से टक्रा दिया जाएगा ऐसे बड़े और लकड़ी के बने हुए जहाजों को निश्च करने के लिए आग सबसे अच्छा तरीका था वे जहाज नदी में आगे बढ़ते चले आ रहे थे और उनकी च्छतों से जुलंत बार लगातार छोड़े जा रहे थे उन जहाजों की उनमादित गती के कारां गणेश के सैनिकों को शत्त्रूओं के ये दुपोतों के पहुचने के लिए बहुत दूर तक तैरने के अवशकता नहीं पड़ी विगुपत नौकाएं अपने इस्थान पर पहुच चुकी थी उन्हें इस बनावट में लगा दिया गया था कि वे टकर मारने के लिए तयार थी उन में आग लगा दो गणेश चीखा सैनिक ने तुरंती प्रतेक नौका से कप्ला हटा दिया और चक्मक पत्थरों को एक दूसरे से रगड़ा इसे पहले कि हत्यारे कुछ प्रतेक्रिया कर पाते नौकाओं में दधकाली आग धदकने लगी थी गणेश के सिपाहियों ने उन नौकाओं को जहाज से धकेल कर टक्रा दिया उन जहाजों से सटाए रखो नंदी चीखा जहाजों में आग पकड़ना आवश्क है जहाज के पहरेदारों ने अपने धनुश नदी के हमलावरों के और मोड लिया बाडों के अनवरिश्टिन नदी में होने लगी अनेक अपंग हुए बहुतेरे मृत्यों के घाट उतारे गए और वीर सैनिकों पर भी आकरमन होने लगा गुप्त नौकाओं की आग में गणेश की सैनिक भी जुलसते जा रहे थे परंतु वे परिश्रम से तैरते हुए नौकाओं को उन शत्रों के जहाजों के और धका दे रहे थे कुछी छड़ों में पाचों जहाज आग की लप्टों से घीर गए थे परंतु तब तक वे बहुत हानी पहुँचा चुके थे नदी के किनारे वापस चलो गड़ेश चीखा मुझ जानता था कि उसे गोदावरी नदी के तड़ पर सैनिकों को एक पंक्ती की बनावट में तयार रखना था जैसे जैसे आग की लप्टे बढ़ती जाएंगी तो हत्यारे पानी में ये जीवन रक्षक नौकाओं में कूत पढ़ेंगे और नदी के तड़ पर पहुँचकर पुना युद्धारम कर देंगे गणेश के सैनिक नदी के तड़ पर अभी पहुचने ही वाले थे कि उन्होंने कर्ण भेदी विस्फोर्ट सुना उन्होंने मुल कर देखा तो इस्तब्द रहे गए शत्रों का सबसे पहला जहाद विस्फोर्ट में उड़ गया था उसके कुछ ही चड़ों के अंदर अन्य जहाद भी विस्फोर्टों के साथ भस्मों गए गणेश परसुराम की और मुड़ा वो पूरी तरह से स्तब्द था देवी इस्तर परसुराम ने सहमती में सिर हिलाया वो भी हैरान था मातर देवी अस्तरों से ही ऐसा विस्फोर्ट संबह हो सकता था लेकिन ऐसे अस्तरों पर कौन अपने हाट डाल सकता था और वो भी इतनी भारी मातरा में गणेश ने बिखरे हुए सैनिकों को एकतर कर व्यू हुरचना की और उन्हें गीना जिन 400 सैनिकों के साथ उसने हमला किया था उन में से कोई 100 सैनिक खेत रहे थे उन में से अधिकतर नागा सैनिक थे क्योंकि वे ही ऐसे युद कोशल में प्रसिक्षित थे लोकादीश ने गुसे में अपने दाथ पीसे और काली और शिव की खोज में शिवर की और चल पड़ा आपने हमें जाल में फसा दिया और रवतेश वर ने चीक कर कहा बाडो की उस अगनी वरिष्टे में उसके 20 सैनिक शहीद हो गए थे शिवर के मध्य में मरने वालों की संख्या अप एक शरक्रत अधिक थी लगवग 50 सैनिक मारे जा चुके थे निसंदे हैं सबसे अधिक मरने वालों की संख्या नदी के किनारे थी जो शत्रों के युद्धुपोतों के निकट थे एक सो सैनिक जन्हों ने युद्धुपोतों पर हमला किये थे उन्हें शामिल कर कुल 300 सैनिक वहां मारे जा चुके थे आयर्वधी अपनी जंगा में घुसे बान के साथ चिकित्सिकों के दल के साथ भाग कर सैनिकों की जीवन रक्षा में जुटी होई थी बकवास, काली चिलाई, आपने हमें धोका दिया है आज तक किसी ने भी गुदावरी की और से कभी हम पर हमला नहीं किया कभी नहीं, शांत रहो, शिव जोर से बोला वो वीर्भदर परशुराम नंदी और गणिश की और मुड़ा जो अभी अभी वहां पहुचे थे ये विस्फोर्ट कैसे थे परशुराम, दैवी अस्तर थे परभू, परशुराम ने कहा शत्रू के पांच जहाज उन्हें लेकर चल रहे थे, आग ने उनमें विस्फोर्ट कर दिया शिव ने गहरी स्वासली और दूर शूनी में देखा प्रभू, भगीरत ने कहा, हमें वापस लौट चलना चाहिए पंचवटी के मार्ग में और भी ऐसे घाता का आक्रमन हमारी प्रितिक्षा कर रहे है ये मात्र दो नागा है, सोचे की पचास हजार क्या कर सकते है काली गुसे से फट पड़ी, ये आप लोगों की करनी है पंचवटी पर आज तक कभी भी ये हमला नहीं हुआ है आपने अपने दोस्तों को यहां पहुचाया है ये तो सौभागी की बात थी कि गणेश ने मूतोर उतर दिया और आपके दस्तों को समाप्त कर दिया वरना हम सभी लोग मारे जाते सती ने काली को धीमे से सपर्ष किया वो ये बताना चाहती थी कि गणेश के साथ सूरिवन्शी और शिंदरवन्शी सैनिक भी युद्ध करते हुए मारे गए थे बहुत हो गया शिव चिलाया क्या आप लोगों में से किसी को भी ये भान है कि क्या हुआ है नीलकंठ नंदी और कार्तिक क्योर मुड़ा एक सो सैनिके साथ नंदी के तट पर जाओ देखो कि उन शत्रों के जहाजों में कोई जीवित है या नहीं मैं जानना चाहता हूँ कि वे कौन लोग थे नंदी और कार्तिक ततकाली वहां से रवाना हो गए शिव ने क्रोध की जुआला से खौलते हुए अपने आस पास के लोगों को देखा हम सब के साथ धोका किया गया है जो लोग भी हम पर बाणों की वर्षा कर रहे थे वे अपने लक्ष का चैन नहीं कर रहे थे वे हम सब को मुरत देखना चाहते थे परंतु वे गुदावरी तक कैसे आ गए काली ने पूछा शिव ने उसकी और तीक शुद्रिष्टी से देखा लानत है ये मुझे कैसे पता होना चाहिए हमारे अधित्तर लोग तो इसे नर्मदा नदी ही समझ रहे थे ये नागा लोग ही हो सकते हैं प्रभू भगीरत ने कहा इन पर विश्वास नहीं किया चा सकता क्या आपको पक्का विश्वास है शिव ने विंग्यात्मा कुरूप से कहा नागाओं ने अपनी ही रानी को मारने के लिए ये जाल बिचाया था और उसके बाद गणेश ने अपने ही लोगों के विरुद्ध प्रतियाकरमन किया और उन्हें दैवी अस्तरों से उड़ा दिया यदि उसके पास दैवी अस्तर थे और हम पर उप्योप करना चाहता था तो फिर उसने हम पर उन अस्तरों को उप्योप क्यों नहीं किया सब के सब मूख हो गए मेरे विचार से वे अस्तर पंचवटी को नश्ट करने के लिए थे उनकी योजना थी कि वे हमारन नरसंगार सरलता से करने के बाद नागाओं की रजधानी को भी नश्ट कर देंगे उन्होंने ये आशा नहीं की थी कि नागा अत्यधिक सतर्क होंगे और उनके पास अत्यंति प्रभावी सुरक्षा व्यास्था होगी जिसमें ये गुप्त नौकाय भी शामिल थी जिसके कारण आज हम बच गए निलकंट जो कह रहे थे अब उसका आर्थ सबको समझ में आ रहा था ये उचित प्रतीत भी हो रहा था गणेश ने भूमी देवी को मूँग धन्यवाद दिया ऐसी ही आपात इस्थितियों से निपटने के लिए नागा राजसवा ने गणेश के प्रस्ताव को मान गुदावरी की सीमानत चौकियों को अस्त शस्त से लैस करना स्विकार किया था कोई हम सब को मृत देखना चाहता था शिव ने कहा कोई ऐसा जो पर्याप्त रूप से शक्तिशाली है क्योंकि वो इतनी भारी मातरा में देवी अस्तरों का शस्तरागार प्राप्त कर सकता है ऐसा कोई जिससे सुदूर दक्षिर में इतनी विशालकाए नधी के अस्तित्व का पता है और उसके पास समुद्र से आते हैं इस मार्कों को जानने की छमता है कोई ऐसा संसाधन युक्त वेक्ति जो हम पर आकरमण करने के लिए युद्धुपोतों के एक बेड़े की विवस्ता कर सकता है उसके पास परियाप्त सैनिक है प्रश्न तो ये है कि वो व्यक्ति कौन है शितिच पर सूरज धीरे धीरे उगाया था उस्थाके हुए शिविर पर प्रकाश और लालिमा फैल गई पंच्वटी से एक राहत दल भोजन और आवशधियां लेकर पहुचा अंतता आयुर्वती ढिली पढ़ी गई थी और वो विश्राम करने के लिए एक तंबू में चले गए अधिकतर गायलों की देखभाल हो चुकी थी फिर अन्य किसी सैनिक के मृत्यू नहीं हुई यहां तक कि जो लोग घातक रुप से घायल थे उन्हें भी बचा लिया गया था कार्तिक और नंदी रात भर की खोच के बाद अपने दल सहिद शिविर में वापस आ गए वे सीधे शिविर के पास आये कार्तिक ने पहले कहा कोई भी जीवित नहीं बचा है बाबा से संदेह था कि आकरमन किसने करवाया होगा परंतु वो निश्चित तोर पर ऐसा नहीं कह सकता था उसने परवतेश्वर और भंगीरत को बुलाया आप दोनों ही अपने देश के जहाजों को पहचान सकते हैं मैं चाहता हूँ कि आप दोनों जहाजों के मलबों का ध्यान से परिक्षण करें मैं जानना चाहता हूँ कि उसमें से कोई भी जहाज मिलूहा या स्वधीप का तु नहीं परभू परवतेश्वर ने जोर से कहा आपकी जैसी आग्या प्रभू मेलूहा का सिनपती भगीरत के साथ वहां से निकल पड़ा क्या आपको लगता है कि ये आकरमण एक मातर सियोग था ये आपके रहस से जानने से ठीक एक दिन पहले क्यों हुआ शिव और सती शिविर के पास नदी के एक तट पर एक एकांत स्थर पर बैठे हुए थे वो प्रथम प्रहर का अंतिम घंटा था अंतियश्टी कर्म कर दिया गया था यद्देपी घाया लोग जात्रा करने की इस्थिती में नहीं थे किन्तु आम सहमती यही थी कि सुरक्षा की दृष्टी से पंचवटी पहुँचना अनिवार्य था नागाओ का नगर सड़क मार्ग के पास बने किसी शिविर से अधिक सुरक्षित होगा नागाओं ने पहिएदार गाड़ियों के विवस्था कर रखी थी ताकि गायलों को उनमें लाद कर काफिली के साथ ले जाया जा सके काफिला एक घंटे में रवाना होने के लिए तैयार था मैं नहीं कह सकता शिव ने कहा सती चुप रही उसकी दृष्टी दूर कहीं टिकी हुई थी तुम क्या सोचती हो कि तुम्हारे पिता हो सकते सती ने एक गहरी स्वास भरी हाल में जो मैंने उनके बारे में जाना है वे कुछ भी कर सकते हैं शिव ने अपना हाथ बढ़ाया और सती को थाम लिया परंतु मैं नहीं सोचती कि वे इतने बड़े आकरमन का आदेश अकेले दे सकते हैं सती ने कहना जारी रखा उनमें इतनी शमता नहीं है ये कटकुतली का खेल किसने रचा और वो ऐसा क्यों कर रहा है शिव ने सहमती प्रकट की यही रहस्य है परंतु इस से पहले हमें ये बड़ा रहस्य जानना है मिलूहा स्वदीप और पंचवटी में जो कुछ भी हो रहा है उसका इस रहस्य से गहरा संबंद है रक्त रंजित और ठका हुआ काफिला जब गुदावरी नदी के तट से नागाओ के राजदानी पंचवटी के लिए रवाना हुआ तो सूरज स्रिछ चड़ चुका था पंचवटी अर्थात पांच बर्गत के पेड़ों की भूमी वे मात्र पांच साधारान वट वरक्ष नहीं थे उनकी पाउरानी कथा एक हजार साल पहले प्रारंभूई थी अपने आयोध्या से निर्वासन के दौरान साथ विश्नु राम ने अपनी पतनी सीता और भाई लक्षमन के साथ इन वरक्षों के नीचे विश्राम किया था इनों ने इन वरक्षों के समी भी अपनी जोपड़ी का निर्माल किया था यही वो दुर्भाग शाली स्थान था जहां से राक्षसों के राजा रावण ने सीता का आपहरण किया था इसी के कारान राम से उसका युद्ध हुआ था उस युद्ध में रावण की सुनहरी और अत्यधिक संपन लंका का विनाश हुआ था गुदावरी के उत्री पूर्वी तट पर पंचवटी नगर बसा हुआ था वो नदी पश्चिम घाड के परवतों से बहती हुई पूर्वी समुद्र में मिलती थी पंचवटी के पश्चिम में वो नदी विचितर ढंग से 90 अंश के कोण से अचानक मुड़कर कोई एक किलो मीटर दक्षन की और बहकर पुनापूर्व की और मुड़कर समुद्र तक की अपनी यात्रा पूरी करती थी गोदावरी के इस घुमाओं ने नागाओं को नहर बनाने और दंडक वन के उस छेतर को साफ करके नागरी को खेती करने के अवसर प्रदान किये थे सूरिवन्शियों को उस समय आश्चरे हुआ जब उन्होंने देखा कि पंचवटी मेलुहा के नगरों की तरह उची वेदिका पर बसाया गया था पत्थरों की ताकत पर दीवार चारों और उची उठाई गई थी जिन में नियमित अंतराल पर आकरमनकारियों से सुरक्षा के लिए बुर्ज बने हुए थे दीवारों से लगे हुए छेतर को नागा लोग खेती के लिए उप्योग करते थे अतितिक रह की एक बस्ती बनी हुई थी जो ब्रंगा ब्रहमनकारियों के लिए बनाई गई थी एक दूसरी दीवार इन्हें घेरे हुई थी इस दूसरी दीवार के बाद भी वनों को साफ कर बनाया गया मैदानी छेतर तक फैला था ताकि शत्रों को आसानी से देखा जा सके पंचवर्टी के स्थापना भूमी देवी दौरा की गई थी उस गैर नागा रहस्यात्मक महिला ने नागाओं की वर्टमान जीवन शेली की स्थापना की थी कोई भी भूमी देवी के पूरुवत को नहीं जानता था और उसने सकती से आदेश देकर किसी भी सोरूप में अपना च्चितर बनाने से मना किया था अताह वर्टमान नागा सभयता के संस्थापिका की एक मातरस मुरती उनके कानून एवम उनके वक्ता वही थे पंचुऔरटी नगर उनकी जीवन शेली की प्रतीक थी जो सूरिवन्शियों, एममचंदरवन्शियों, जीवन्शैलियों की सबसे उत्तम तरीकों का मिश्रण थी उनकी अभिलाशा नगर द्वार पर उद्गोशित की गई थी सत्यम सुंदरम, अर्थात सची ही सुंदर है शिव के काफिले को बाहरी द्वार से प्रवेश की अनुमती दी गई और उन्हें ब्रंगा के अथिती ग्रहों में ठहराया गया काफिले के सभी सलस्तियों को एक आरामदाय कक्षि प्रदान किया गया था आप थोड़ा विश्राम क्यों नहीं कर लेते शिव काली ने कहा मैं रहस्रे का उधगाटन करूंगी मैं पंचवटी अभी ही जाना चाहता हूँ शिव ने कहा क्या आप अभी ही जाना चाहते हैं आप ठके हुए नहीं है निसंदे मैं ठका हुआ हूँ परन्तो मुझे उस रहस्रे को तुरंत जानने की आवशकता है तो ठीक है शिव के बाकी साथी अतिती ग्रहे में रुग गए शिव और सती काली और गणिश के साथ पंचवटी के ओर चल दिये जिस प्रकार के नगर की उन्होंने आशा की थी वैसा वहां कुछ भी नहीं था इसे एक निश्चित तरीके से जाल नुमा आकार में बनाया गया था जो बहुत कुछ मेलुःा के नगरों के समान था परंतो ऐसा प्रतीत होता था कि नागाओं ने मेलुहा की न्याय एवं समानता के आदर्श को तार्किक निश्कर्ष की ओर ले जाने में सफलता प्राप्तिक कर ली थी रानी के आवास समेथ प्रतेक आवास एक ही आकार प्रकार के बने हुए थे पचास हजार नागा लोग जो वहां रहते थे उन में से कोई भी अधिक धनी या निर्धन नहीं था सभी लोग पंच्वटी में एक ही तरह से जीवन जीते हैं सती ने गणिश से पूछा बिलकुल नहीं मा यहां प्रतेक विक्ति को अपने जीवन के बारे में निर्णे लेने का अधिकार है लेकिन राज जी उन्हें आवास जैसी आधार बूत एवं प्रात्मिक सुविधाय प्रदान करता है और उसमें पूरी तरह एक समानता है निलकंट को वहां से गुजरते हुए देखने के लिए सभी निवासी अपने घरों से बाहर निकल कर पंक्ति बद्ध होकर खड़े थे उन्होंने निलकंट के काफिले पर रहस्यात्माख हमले के बारे में सुन रखा था लोग भूमी देवी को धन्यवाद दे रहे थे कि उनकी रानी और लोकाधीश को कुछ नहीं हुआ शिव ये देखकर आश्यर चकित्था कि बहुत से लोगों को कोई भी विक्रती नहीं थी उसने बहुत से लोगों को नागाओं के शिशों को गोद में उठाए देखा ये गैर नागा लोग पंचवटी में क्या कर रहे हैं शिव ने पूछा ये लोग नागा बच्चों के माता पिता हैं काली ने बताया और वे यहां रहते हैं कुछ माता पिता अपने नागा बच्चों को छोड़ देते हैं काली ने कहा और कुछ लोग अपने बच्चों के साथ बहुत लगाव रखते हैं उनकी ममता में इतनी ताकत है कि वे सामाजिक पक्षपातों को नकार देते हैं हम ऐसे लोगों को पंचवटी में शरण देते हैं जिन नागा बच्चों के माता पिता उन्हें त्याग देते हैं उनकी तेकबाल कौन करता है आनंद मई ने पूछा संतान रहित नागा लोग काली ने कहा नागाओं की प्राकरतिक संतान नहीं हो सकती इसी कारण में मिलुहा और स्वधीब द्वारा त्यागे गए बच्चों को गोद ले लेते हैं और उन्हें अपनी संतान की तरह पालते पोजते हैं जो एक नौजात शिशु का जन्मा धिकार है नगर के मंद में वे चुप चाप चल रहे थे यही वो इस्थल था जो वट रक्षों के चारों और ऐसे भवनों में परिवर्टित हो चुका था जो सारवजनिक थे यह भवन पंजवटी के निवासियों के उपयोग के लिए बने थे यह स्वधीब शैली में भवे रूप से निर्मित थे वहाँ एक विद्याले था प्रभुरुद्र और देवी मोहिनी को समर्पित एक मंदिर था एक सारवजनिक इस्नान घर था और कला प्रदर्शन हे तो एक प्रेक्षा ग्रह भी था जहां वे पचास हजार नागरिक नियमित रूप से एक दूसरे से मिला करते थे संगीत मिरते और नाटक मनुरंजन के साधन थे नाकी ग्यान अरजित करने के वो रहसे कहां है व्याकुल होते हुए शिव ने पूछा यहां है प्रभु नीलकंट गरेश ने विद्याले के और संकेत करते हुए कहा शिव ने अपनी तियोरी चड़ा ली रहसे एक विद्याले में उसने आशा की थी कि वो रहसे नगर के मद्ध इस्थापित आध्यात में केंदर प्रभु रुद्र के मंदिर में होगा वो उस भावन में अंदर चला गया बाकी सभी लोग उसके पीछे पीछे अंदर गए वो विद्याले एक पारमपरिक शैली में निर्मित किया गया था स्तंभ वाली युक्त गलियारा एक आंगन के चारो और बना हुआ था उस गलियारे में दौर बने थे जो कक्षाओं की और जाते थे दूर किनारे पर खुलता हुआ एक विशाल कक्ष था वो पुस्तकाले था पुस्तकाले के साथ ही लगा हुआ एक और गलियारा था जो मुख्य भवन से बाहर एक खेल के मैदान में खुलता था उस मैदान के दूसरी और अनिस सुविधाय मौजूद थी जैसे सभाकक्ष और अभ्यास करने के लिए प्रियोक शालाएं आदी कृपया शांती बनाए रखें काली ने कहा कक्षाएं अभी भी चल रही है हम केवल एक कक्षा में बाधा डालेंगे सभी में नहीं हम किसी भी कक्षा में बाधा नहीं डालेंगे शिव ने पुस्तकाले की और कदम बढ़ाते हुए कहा जहां वो नागाओ के रहसे की आशा कर रहा था संभवतेया वो एक पुस्तक थी प्रभु नीलकंट गणेश कहा जिसे सुनकर शिव का बढ़ा हुआ कदम वही का वही रुख गया शिव रुख गया गणेश ने एक कक्षि के प्रवेश द्वार पर लगे परदे की और संकेत किया शिव ने तेवरी चड़ा ली आश्चर जनक रूप से एक जाना पहचाना स्वर दर्शन की व्याख्या कर रहा था परदे के पीछे वो स्वर पूर्टा इस पष्ट था आजकल का नया दर्शन प्रतेक बस्तु की कामना को दोश देता है कामना हर प्रकार के दुख है मिनाश का मूल है ठीक है जी हाँ गुरू जी शिश्चियों ने कहा इसकी व्याख्या करो अध्यापक ने कहा क्योंकि कामना आ सकती उत्पन करती है आ सकती जो इस विश्चियों के प्रती होती है और जब आपको वो प्राप्त नहीं होता है जो आप चाहते हैं या फिर वो प्राप्त होता है जो आप नहीं चाहते हैं तो दुख का अनुभा होता है ये क्रोध को जन्म देता है और जिसके परिणाम सुरोप, हिंसा और युद्ध उत्पन होते हैं इन सब का परिणाम अंतता विनाश होता है इस प्रकार यदि आप विनाश और दुख से दूर रहना चाहते हैं तो आपको अपनी इच्छा पर नियंतर करना होगा है ना अध्यापक ने पूछा इच्छा का जन्व हुआ यह इच्छा एक मौलिक बीज था जो रचना का एक अंकुर था और यहीं से हम सभी लोग जानते हैं कि मनुश्यों के प्रभूर प्रजापती ने ब्रहमांड और उसमें समस्त वश्तु की रचना की इस प्रकार कामना रचना का भी मूल है शिव परदे के उस और वाले स्वर से मंतरमुद था आती सुंदर बिंदू तो फिर यह कामना या इच्छा रचना एवं विनाश दोनों का ही सुरोत कैसे हो सकता है शिव पूरी तरह से शांत थे उन्हें उत्तर नहीं मिल पा रहा था इसके बारे में दूसरे प्रकार से सोचो क्या उस वस्तु का विनाश संभव है जिसकी रचना नहीं की गई है नहीं गुरुजी दूसरी और क्या ये सोचना उचित है कि कोई भी वस्तु या प्राणी जिसकी रचना हुई है उसका कभी न कभी विनाश होना ही है जी हाँ गुरुजी यही कामना का उद्देश्य है यह रचना एवं विनाश के लिए है यह एक यात्रा का आरंभ है और यही उसका अंत भी, बिना कामना के कुछ नहीं, शिव मुस्कुराया, इस कक्षा में अवश्य कोई वासुदेव पंडित है, निलकंट काली के और मुणे, हमें पुस्त काले की और चलना चाहिए, मैं रहसे को पढ़ना चाहता हूँ, मैं पंडी जी से बाग में काली ने शिव को रोक लिया, रहसे कोई वस्तू नहीं है, वो एक मनुष्य है, शिव विसमित रह गया, आश्चर में उसकी आँख्या चोड़ी हो गए, गडेश ने उस कक्षा के परदे वाले द्वार के और संकेत किया, और वे वहाँ आपके प्रतिक्षा कर रहे हैं, शि शिव ने कक्षा के अंदर प्रवेश किया, और उसने जो वहाँ देखा, उसे देखकर वो इस्तब्द रहे गया, अरे ये क्या, वो गडेश की और मुड़ा, किंतु पूर्टा किमकरत विवी मोड, लोकादीश धीमे से मुस्कुराया, प्रभु नीलकंठ अध्यापक की औ मुड़ गये, मैं आपकी प्रतिक्षा कर रहा था मित्र, अध्यापक ने कहा, वो मुस्कुरा रहा था और उसकी आँखें नम थी, मैंने आपसे कहा था कि मैं आपके लिए कहीं भी चला जाओंगा, यहां तकी पाताल लोग भी, यदि वो आपके लिए सहायक होगा, शिव इस पंक्ति को अपने मन में एक बार बार कई बार दोराया था, उसने कभी यह संदर्ब नहीं समझाता कि दानवों की भूमी का क्या अर्थ था, अब उसे सब कुछ समझ में आ रहा था, दाढ़ी कार्ट दी गई थी और उसके स्थान पर पतली मूच रख ली गई थी, कंध के बाल पहले की ही तरह मुंडित थे, उनकी चोटी अब अधिक लंबी और संवरी हुई थी, उनकी गहरी आखों में वही पुरानी शानती थी जिसने पहले शिव को अपनी उराकरशित किया था, वो उसका खोया हुआ मित्र था, उसका यार था, उसका भाई था, ब्रहस्प के अध्या पठन की यात्रा में साथ देने के लिए आप सभी का धन्यवार, यदि आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए, अपने मित्रों के साथ शेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब हीजिए, अलविदा